अथ चेत्त्वमिमं धर्म्यं संग्रामं न करिष्यसि ततः स्वधर्मं कीर्तिं च हित्वा पापमवाप्स्यसि। Hey guys, welcome to the largest and the most impactful live online tutoring platform, that is Physics Wallah. तो मेरे प्यारे बच्चों, दिल के सच्चों, अगर अपने प्यारे प्यारे सुनील भैया को यहां पर देख पा रहे हैं एंड सुन पा रहे हैं तो एक बार चैट बॉक्स में लगा देंगे फटाफट से नारा, भारत माता की जय। भारत माता की जय का नारा जयकारा लगा देंगे मेरे प्यारे प्यारे छोटे भाई बहन। अगर आप लोग मुझे देख पा रहे हैं एंड प्यारे बच्चों अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो एक बार चैट बॉक्स में भारत माता की जय का नारा जयकारा लगा दीजिए। हर चीज का नाम लेने से पहले हमेशा याद रखिएगा, आप भारत माता की जय जरूर बोलें। भले ही भगवान का नाम ले, उससे पहले आपको भारत माता का नाम लेना है, है ना? क्योंकि भगवान भी तो स्वयं धरती पे आए तो किसकी गोद में खेले? धरती माता, भारत माता की गोद में, है ना? तो भारत माता की जय। क्या बात है, आए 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 आए, क्या बात है, क्या बात है। Good evening, good evening guys and welcome to this amazing session on this particular chapter जिसका नाम है metals and non metals in one shot. तो आज की इस पर्टिकुलर क्लास के अंदर हम लोग metals and non metals को खत्म करने वाले हैं एक शॉट के अंदर। सुनील भाई जी क्या क्या पढ़ाने वाले हैं आप, फटाफट से बता दीजिए, फटाफट से बता दीजिए क्या क्या पढ़ाने वाले हैं, क्या क्या पढ़ाने वाले हैं, क्या क्या पढ़ाने वाले हैं, क्या क्या पढ़ाने वाले हैं। सबसे पहले पढ़ाएंगे physical properties of metals and non metals, then reactivity series संसार में कैसे आई, आयोनिक कंपाउंड्स एंड इनकी प्रॉपर्टीज, मेटलर्जी एंड then सबसे आखिरी में corrosion, its types and the ways to prevent it. ये सारी चीजें आज की इस पर्टिकुलर क्लास में कवर होंगी।
सिर्फ यही नहीं दोस्तों, और भी बहुत सारी चीजें यहां पर मैं कवर करूंगा। थ्योरी और कंसेप्ट्स के अलावा आपको एक्टिविटीज भी कवर्ड मिलेंगी यहां पे with explanation. In text and exercise के सवाल सारे कवर्ड होंगे, ncert का छिपा हुआ ज्ञान कवर्ड होगा, सैंपल पेपर कवर्ड है और प्रीवियस ईयर के सवाल भी कवर्ड है। ये सारी चीजें मैं आपको एक ही सेशन के अंदर देता हूं। वॉरियर के जितने सेशंस हुए हैं हर Chapter में ये सारी ऑफरिंग्स आपको मिली हैं। ठीक है सुनील भैया, तो इतनी चीजों के बाद क्या होगा, अभी मजा आएगा ना वीडियो। रेडी हूं मैं। Good evening, good evening, good evening. Class बहुत देर तक चलेगी, क्लास बहुत देर तक चलेगी। कोशिश करूंगा जल्दी खत्म करने की, छोटा करने की, लेकिन उस लेवल से पढ़ाऊंगा कि किसी को नहीं भी आता तो सब कुछ आ जाए। ठीक है, चलो कोशिश करूंगा कि आपको सब कुछ आ जाए। अब चालू करेंगे सबसे पहले physical properties of metals and non metals. हर एक चीज के बारे में पहले बेसिक्स बताऊंगा, टेंशन मत लीजिए। फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होती है? अरे भाई ये फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है सुनील भाई? फिजिकल गुण क्या है? फिजिकल प्रॉपर्टी, फिजिकल प्रॉपर्टी का मतलब होता है आउटर अपीयरेंस एंड बिहेवियर। मतलब बताता हूं फिजिकल प्रॉपर्टीज, जैसे कि आपको बोला जाए सुनील भैया की फिजिकल प्रॉपर्टी लिखो तो आप क्या लिखोगे? सुनील भैया का बायोडेटा जो शादी के लिए जाता है, अब उसमें होता है पांच फीट ग्यारह इंच हाइट है, चौसठ किलो वजन है, है ना, उसके बाद गेहुआ व्हीटिश कलर है बॉडी का टोन, लड़के की आवाज भारी है, चेहरे पे दाढ़ी है। तो ये सारी की सारी चीजें क्या है सुनील भाई की? ये सुनील भाई की फिजिकल प्रॉपर्टीज है जिससे सुनील भाई का ब्याह होगा। भाई होना तो इसी से नहीं चाहिए, मन की सुंदरता से होना चाहिए। अब लोग देखते हैं तन की सुंदरता तो हम क्या करें, व्यथा है हमारी, हम क्या कुछ नहीं कर सकते। बट ये फिजिकल प्रॉपर्टी जब आप मेटल नॉन मेटल की बात करें, यानी मेटल नॉन मेटल का बायोडाटा अगर आप निकालें तो ये बेसिकली आज आपको पढ़ना है। ठीक है भाई जी भाई सुनील भैया, मेटल को हिंदी में क्या कहते हैं? इसको कहते हैं बेटा धातु। क्या कहते हैं राजा बेटा? धातु। और राजा बेटा नॉन मेटल को क्या कहते हैं? अधातु। क्या कहते हैं? अधातु। आहा मजा आ गया, ओपी लग रहा है, बहुत बढ़िया। तो इनके सारा आउटर अपीयरेंस और बिहेवियर की चर्चा करेंगे, मजा आएगा? हाँ आएगा। भैया मैं मेटल और नॉन मेटल के कुछ नाम बताऊं, मेरे को याद ही नहीं है यार भैया, यार मैं नाइन्थ क्लास में पढ़ाई नहीं कर पाया, एट्थ में पढ़ नहीं पाया, अभी तो पढ़ रहा है तू, अब नाम याद कर। देख देख राजा बेटा, ये तत्वों के चार प्रकार होते हैं। एलिमेंट, एलिमेंट यानी तत्व है ना, तो एलिमेंट्स के चार प्रकार होते हैं जो कक्षा आठवीं और नौवीं में आप पढ़कर आते हैं। पहला होता है metals, फिर non metals, फिर मेटलॉइड्स और नोबल गैसेस। अभी डिस्कशन हमारा इसके ऊपर रहेगा, इसके ऊपर, दो के ऊपर, तो मैं यहीं पे गेम खेलूंगा। ठीक है बेटा जी।
सुनील भैया इसको हिंदी में क्या कहते हैं फिर से बता दीजिए, धातु कहते हैं। अब कुछ कॉमन धातु अगर मैं आपको बताऊं जिससे आप रिलेट कर पाओ तो लिथियम यानी Li, सोडियम यानी Na, पोटेशियम का सिंबल है K, मैग्नीशियम का सिंबल Mg, कैल्शियम है Ca, एल्यूमिनियम है Al, कॉपर है Cu, जिंक है Zn, सिल्वर है Ag और गोल्ड है Au। देखो यार, तुम लोग कुछ ज्यादा ही मेरे से पढ़ाई करके अप्लाई करने लगते हो। मेरे को एक स्टूडेंट ने बताया कि भैया जैसे आप Chemistry रेगुलर लाइफ में अप्लाई करते हो, मैंने भी करी। मैंने कहा फिर कहाँ करी? बोले मैं बताता हूँ। मैंने कहा कहाँ पे? कहता है भैया मेरे ना बड़े वाले भैया की है ना एक फीमेल दोस्त आई थी घर पे। मैंने कहा फिर? तो बोले कि भैया मैं उनसे बात कर रहा था तो मैंने पूछा आप क्या कर रहे हो, उन्होंने बोला सी ए। तो मैंने बोला क्या आप कैल्शियम कर रहे हो? सी ए। तो बेटा इतना भी अप्लाई नहीं करना, वो है ना कोर्स है चार्टर्ड अकाउंटेंसी का, है ना बेटा, इतना भी अप्लाई नहीं करना। <laughs> चलो, तो lithium, sodium, potassium, magnesium, calcium, aluminium, copper, zinc, silver, gold. राजा बेटा पहले आप इनके साथ दोस्ती करिए, ये आपके metals हैं, ठीक है जी भाई। अच्छा दूसरा, दूसरा, हाँ मतलब अप्लाई करो लेकिन ऐसे भी मत करो कि यार तुम हर चीज में ये चीज करने लग जाओ, है ना। नहीं अच्छी बात है, देखो मैं भी करता हूं, है ना। मेरे को कोई बोलता है how are you feeling, I say nice, chemistry, है ना। How do you look, I look cute, ये सब Chemistry की सिंबल है, है ना। कॉपर, टेल्यूरियम, निकल, सीरियम, अपन Chemistry लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब तुम इतना भी मत लगाओ। अब देखो उसके बाद क्या पता वो जो बड़ी वाली दीदी है उनके घर पे आने ही बंद कर दे, वो छोटा भाई बावड़ा है, कुछ भी पढ़ता रहता है। तो देखो दूसरा टाइप का एलिमेंट क्या है राजा बेटा, नॉन मेटल, जो मेटल ना हो। अच्छा अभी प्रॉपर्टी भी पढ़ेंगे। अब ये 11 याद कर लेना, 11 जो है ये फिक्स है, ये याद कर लेना। metals की लिस्ट बहुत लंबी है, इसीलिए मैंने कॉमन metals आपको बताए। non metals 11 फिक्स है, याद रखिए। कौन कौन से हैं 11 मेरे 11? देखो carbon, phosphorus, sulphur, selenium and iodine. पहले तो ये पांच याद करो राजा बेटा। सुनील भैया कौन सी स्टेट में होते हैं रूम टेम्परेचर पे? Solid state at room temperature. Room temperature कितना होता है भैया, मुझे तो याद ही नहीं है, 25 डिग्री सेल्सियस। अब याद हो गया? हाँ चल आगे चल, आगे चल मेरे साथ आगे चल। Carbon, phosphorus, sulphur, selenium, iodine, ये पांच नॉन मेटल सॉलिड स्टेट में होते हैं रूम टेम्परेचर पे। उसके बाद आगे चलो बेटा, hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine and chlorine, gas at room temperature. ठीक है बेटा जी भैया। उसके बाद ब्रोमीन, ओनली नॉन मेटल, इकलौता non metal found in liquid state at room temperature. भैया हमने आपसे कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स पढ़ा था, तो भैया वहां पर आपने एक चीज बताई थी, कौन से रंग का लिक्विड होता है, याद करो, रेडिश ब्राउन लिक्विड होता है, पढ़ाया था वहां पर, देखा है तुमने? हाँ देखा है भैया, रेडिश ब्राउन कलर का लिक्विड होता है। कौन से कलर का? रेडिश ब्राउन कलर का लिक्विड होता है। अरे वाह, मजा आ गया। तो पहले धातु और धातु से हमने दोस्ती कर ली, carbon, phosphorus, sulphur, selenium, iodine, ये आपके नॉन मेटल सॉलिड स्टेट में, hydrogen, nitrogen, oxygen, fluorine, chlorine, ये आपकी गैसेस रूम टेम्परेचर पे non metallic, and then bromine इकलौता नॉन मेटल जो कि लिक्विड स्टेट में है रूम टेम्परेचर पे, रेडिश ब्राउन लिक्विड। तो ये सॉलिड, ये गैस, ये लिक्विड। समझ में आ रहा है क्या? मजा आ रहा है? Is this recorded? अरे भैया इधर खड़ा हूं मैं, रिकॉर्डेड कैसे होगा? सर आवाज, आवाज तो सही है भैया, आपने ट्वेल्थ फेल देखी है? बिल्कुल देखी है, ठीक है भाई। रिकॉर्डेड होता तो मैं यहां खड़ा होता क्या? ये देखो मेरा हाथ हिल रहा है, हाय, हाँ रिकॉर्डेड नहीं लाइव है, ठीक है। हाँ फिर देखो लिख रहा है रिकॉर्डेड, जोशी का लिख रही है रिकॉर्डेड। बेटा तुम्हारा नाम कैसे लूंगा रिकॉर्डेड में? सीरू क्या मैं फ्यूचर देखता हूं क्या? जोशी का हाय, लाइव है। चलो अब इधर देखो, अब नहीं बताऊंगा कि लाइव है कि रिकॉर्डेड है। अब तुम सवाल का आंसर करना। कोई देखो रिकॉर्डिंग में पोल पे आंसर भी आता है क्या? <laughs> अब ये पोल पोल खेल लेते हैं, जैसे नहीं चूंटी भरते हैं तो पता लगता है। हाँ अब देखो, are mercury and bromine found in liquid state at room temperature. अभी देखो क्या पता रिकॉर्डिंग में पोल चल जावे, तुम्हारा नाम आ जावे। <laughs> कहीं चाल रहा भाई साहब, कहीं चाल रहा। अब देखो नाम भी लूंगा मैं रिकॉर्डिंग के अंदर, अंजलि, रुद्राक्ष, कृतिका, शिव, आकाश, तूती, क्या बात है। चलो बेटा आ जाओ। ओ भैया क्या हुआ आंसर? 96% बच्चों ने आंसर किया, रिकॉर्डिंग में नहीं बता सकता था मैं, लाइव में बता रहा हूं। यामिनी, पिकाचू, रवि, रंजीत, पूर्णेंदु, ओम प्रकाश ऑफलाइन, मक खान, श्री राधे, अमन, क्या बात है, बहुत बढ़िया। अब याद रखना बेटा इस चीज के बारे में, यस, तो मरकरी, मरकरी सिंबल होता है बेटा, इसका केमिकल सिंबल एच जी, ये है ब्रोमीन, इसका सिंबल होता है राजा बेटा बी आर, ठीक है। तो only metal, only metal, only metal found in liquid state at room temperature. Sunil भैया इकलौता मेटल जो कि रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में होता है मरकरी है, गैलियम सीजियम मत लिख देना, प्रूव भी करूंगा अभी। इकलौता मेटल जो लिक्विड स्टेट में रूम टेम्परेचर पे वो कौन है? वो है मरकरी। अच्छा दूसरा, ओनली नॉन मेटल, इकलौता non metal found in liquid state at room temperature, that is basically, that is basically bromine, that is bromine. ठीक है, समझ में आ गई बात? याद रहेगा, इकलौता मेटल जो लिक्विड स्टेट में है रूम टेम्परेचर पे मरकरी, यानी इकलौता धातु, इकलौता मेटल जो रूम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस पे लिक्विड स्टेट में है। लिक्विड मतलब ऐसा, ये देखो ऐसा लिक्विड स्टेट में है, तो इसे बेसिकली क्या कहते हैं? इसे कहते हैं मरकरी। इकलौता नॉन मेटल जो लिक्विड स्टेट में रूम टेम्परेचर, उसका नाम क्या है? ब्रोमीन। समझ में आ गया? समझ में आ गया जी भैया, समझ में आ गया। आ जाओ बेटा, आगे चलेंगे। अब देखो बेटा, physical properties of metals and non metals, यानी metals और non metals का बायोडेटा। जैसे सुनील भैया का बायोडेटा क्या था? 5 फीट 11 इंच हाइट, 64 किलो वजन, वीटिश कलर, भारी आवाज, दाढ़ी, है ना? हाँ, ऐसी। देखो पहला हार्डनेस। हार्डनेस भैया हमने नाइन्थ में पढ़ा है, जो हार्ड है वो टफ है, जो टफ है वो रिजिड है, गलत पढ़ा है। हार्ड, रिजिड, टफ, ब्रिटल सब अलग है। हार्ड, हार्ड का मतलब क्या होता है पता है? हार्डनेस का मतलब होता है कठोरता। हिंदी भाषा में समझते हैं इसको कठोरता। सुनील भाई मान लीजिए ये चीज है, अगर आप इसको घिसने की कोशिश करें मेरे राजा बेटा, या आप इसको काटने की कोशिश करें, तो ये आपको जो अवरोध लगाता है कि ए ना तो हम तुमको घिसने देंगे ना ही हम तुमको काटने देंगे, इस अवरोध को, इस रेजिस्टेंस को हार्डनेस कहते हैं। पढ़ा है ना रेजिस्टेंस, ओम्स लॉ पढ़ा है ना? हाँ, वो क्या है? Obstruction to the flow of the charges, है ना, अवरोध कि भैया भैया ना तो हम आपको खुद को काटने देंगे और ना ही हम आपको खुद को घिसने देंगे। तो जब आप किसी चीज को घिसने की कोशिश करें या काटने की कोशिश करें और वो चीज आपको अवरोध लगाए कि ए बाबू ना तो हम तुमको घिसने देंगे ना ही हम तुमको काटने देंगे, इस प्रॉपर्टी, इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं? हार्डनेस। समझ में आ रही है? एग्जाम्पलर कवर होगी, टेंशन मत लेना, ठीक है, ठीक है जी। तो ये तो हो गई हार्डनेस। अच्छा, तो हार्डनेस मतलब कठोरता, यानी कि सब्सटेंस जब एक रेजिस्टेंस ऑफर करता है कि ना तो हम तुमको खुद को काटने देंगे ना ही खुद को घिसने देंगे, इसे बेसिकली कहते हैं कठोरता। ठीक है, हाँ, क्या बात है, समझ में आ गई बात जी। अब हार्डनेस कहां पे अप्लाई होती है? It is only applied only on सॉलिड्स या डिफाइंड फॉर सॉलिड्स। अब आप मेरे बच्चों समझदार हैं, हार्डनेस क्या है? एक अवरोध जो एक सब्सटेंस लगा रहा है जब आप उसे काट या घिस रहे हैं। आप पानी को घिस और काट सकते हैं क्या? क्या आप हवा को घिस और काट सकते हैं? ए हवा मैं तुझे काटूंगा, ए हवा मैं तुझे घिसूंगा, सुन के कितना इलॉजिकल लग रहा है। तो ना तो आप हवा को घिस सकते हैं ना काट सकते हैं, ना ही पानी को घिस सकते हैं ना काट सकते हैं। हार्डनेस हमेशा सॉलिड्स के लिए डिफाइंड होती है। अब metals पे बात करते हैं। metals आपके जनरली हार्ड है। जनरली का मतलब क्या हुआ? मोस्ट ऑफ द केसेस में metals आपके हार्ड होते हैं, हार्डनेस को शो करते हैं। लेकिन, लेकिन एक्सेप्शन आया, जहां आई Chemistry वहां कहीं ना कहीं एक्सेप्शन भी आ जाते हैं। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। अब इनको क्या है, इनको हम बोलते हैं एल्कली मेटल, है ना। इनको हम क्या बोलते हैं? इनको हम बोलते हैं एल्कली मेटल। अब इनको एल्कली मेटल क्यों बोलते हैं ये भी मैं अभी आपको बताऊंगा। कट विद अ नाइफ, आप इनको आसानी से चाकू से काट सकते हैं, तो ये हार्ड नहीं है, सॉफ्ट metals है। लिथियम, सोडियम, पोटेशियम ऐसे metals हैं जिनको आप चाकू से काट सकते हैं इजीली, बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। टॉकिंग अबाउट non metals, अच्छा यहां पर सुनील भैया क्या मरकरी पे अप्लाई होगा? अच्छा मुझे एक बात बताओ, मरकरी कौन सी स्टेट में रूम टेम्परेचर पे? तुम बोलोगे सुनील भैया मरकरी तो लिक्विड स्टेट में है रूम टेम्परेचर पे, तो क्या वो हार्ड होगा? अभी क्या बताया, डिफाइंड फॉर सॉलिड्स। क्या मरकरी सॉलिड है? क्या मरकरी सॉलिड है? अरे लिक्विड है ना, ना तो लिक्विड पे अप्लाई होगा ना तो गैस पे अप्लाई होगा। हाँ भैया, हार्डनेस किस पे अप्लाई होती है? सॉलिड्स पे अप्लाई होती है। हम समझदार बच्चे हैं। अब they are generally soft. Non metals कर रहे हैं, अरे आप काटा, हमको काट दीजिए, हमको घिस भी दीजिए, हम तो कोई अवरोध नहीं लगाएंगे। हाँ भैया इधर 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 भैया इधर काट दो, हम नॉन मेटल है, हमको कोई दिक्कत नहीं। भैया घिस भी देना इधर, अच्छे से घिस देना, हाँ कोई दिक्कत नहीं भैया, ठीक, हाँ। लेकिन ये सारी चीजें होते हुए देखा किसने? डायमंड ने। डायमंड बोला रे मैं तेरा फेजल सबका बदला लेगा रे तेरा फेजल। कह रहा मेटल तुम झुंड बनाओगे क्या? हाँ। बोले हम मेटल सारे झुंड बनाएंगे, हम सब हार्ड, कुछ होंगे जो हार्ड नहीं होंगे। non metals को हरा रहे थे, नॉन मेटल में एक आया फेजल, एक फेजल आया, कह रहा मैं सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस बनेगा, सारे मेटलों को हरा दिया। ये शेर है और ये झुंड है जानवरों का, ये जीत गया, ये शेर है। हार्डेस्ट नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस कौन है? Diamond. Hardest naturally occurring substance.
ठीक है, अब सिंथेटिकली तो आपके पास बहुत सारे सब्सटेंसेस है, जैसे वुड्स बोरोन नाइट्राइड भी है, लेकिन अगर नेचुरली बात करें तो डायमंड सबसे हार्डेस्ट नेचुरली ऑकरिंग सब्सटेंस है। डायमंड आपने क्या पढ़ाया था सुनील भाई? फॉर्म ऑफ कार्बन होता है। जो बच्चे पढ़ चुके हैं कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स, मैंने आपको बताया था फॉर्म ऑफ कार्बन है, कार्बन का एक प्रकार है, यानी कि नॉन मेटल है। सारे नॉन मेटल बोले भैया हम सॉफ्ट है, हमको काट दो, हमको घिस दो। एक नॉन मेटल उठकर आया जिसका नाम था डायमंड, जो कार्बन का एक फॉर्म है, कह रहा सबसे हार्ड बनूँगा मैं, सारे metals को हराऊँगा मैं, मैं हूँ शेर, सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस। चलो फिर आई दूसरी प्रॉपर्टी की बात, बोले लस्ट्रस। लस्ट्रस का मतलब क्या होता है? लस्ट्रस का मतलब होता है धात्विक चमक। क्या होता है इसका मतलब सुनील भैया? इसका मतलब क्या होता है सुनील भैया? The ability of metals to reflect light due to which they have a shiny surface. यानी metals या धातुओं के पास यह एबिलिटी होती है कि वो उन पर पड़ने वाली रोशनी को रिफ्लेक्ट करते हैं। रिफ्लेक्शन पड़ा है ना, जिस मीडियम से रोशनी आती है अगर किसी सरफेस पे टकरा के अगर उसी मीडियम में चली जाती है तो इसे रिफ्लेक्शन कहते हैं। यूजुअली जब एक सरफेस पे गिरती है तो तीन फिनोमिनाज होते हैं, तो फिजिक्स में आपने पढ़ा ही होगा, अभी तो चलो मैं Chemistry Chemistry खिलाता हूँ। तो धातुओं की ये प्रॉपर्टी जिसकी वजह से वो लाइट को रिफ्लेक्ट करते हैं और उनकी सरफेस चमकती है, चमकीली लगती है, इसे कहते हैं धात्विक चमक यानी लस्चर। और जो भी लस्चर को शो करते हैं उन्हें हम कहते हैं लस्ट्रस। तो metals आपके लस्ट्रस होते हैं, वाइल ये आपके जनरली नॉन लस्ट्रस होते हैं, या फिर आप बोल सकते हैं जनरली नॉन लस्ट्रस या जनरली डल। डल शब्द का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, है ना। इनके जीवन में कोई चमक नहीं, कोई रंग नहीं है, ठीक है, ये एकदम जीवन से हार मान चुके हैं। फिर आया एक और, एक और आया, वो पिक्चर में था ना परपेंडिकुलर, हम्म, परपेंडिकुलर आ गया, कह रहा अब हम भी बदला लेंगे, वो तो खैर बदला ले नहीं पाया। ग्रेफाइट और आयोडीन बहुत बढ़िया से चमकते हैं, दोनों नॉन मेटल हैं, exception. Graphite again form of carbon. Sunil भैया मजा आ रहा है। तो आपके नॉन metals चमकते नहीं, डल सरफेस है उनका, चमकते वमकते नहीं है, लेकिन एक्सेप्शन फंसता है आयोडीन और graphite. Graphite again form of carbon है, डायमंड भी एक फॉर्म ऑफ कार्बन है, जिसे हमने चैप्टर 4 में एलोट्रोप पढ़ा था। क्या बात है, ये दो प्रॉपर्टी, दो खासियत आपको समझ में आई होगी दोनों के बीच में। अब चलिए आगे चलते हैं। आगे दो बहुत बढ़िया सी प्रॉपर्टी, एक का नाम है मेलिएबिलिटी, हिंदी वाले लोग इसको आघात वर्धनीयता कहते हैं। अब ये होती क्या है, बहुत सिंपल सी बात है। मान लीजिए मेरे राजा बेटा आपके पास एक मेटल है, बहुत बढ़िया है मेरे पास एक मेटल, बोले अपन इसको दबाएँगे। आ भैया जीवन का सच बोल दिया, संसार हमें दबा रहा है, हर कोई हमें दबा रहा है, बिल्कुल सही जानता हूँ मैं।
बिल्कुल सही, जानता हूं मैं। पर बेटा जब हाई प्रेशर और हाई टेम्परेचर अप्लाई होता है एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में, तभी तो डायमंड बनता है। अब अगर तुमको डायमंड बनना है तो हाई प्रेशर तो लेना पड़ेगा, हाई टेम्परेचर भी लेना पड़ेगा और एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन भी लेना पड़ेगा। जिंदगी बड़ी मुश्किल हो जाएगी, लेकिन उसके बाद डायमंड बन जाओगे, फिर चमकोगे और फिर तुम्हारी कीमत तुम खुद जानते हो। फोकस। तो मान लीजिए मेटल को अगर मैं इस प्रकार का फोर्स अप्लाई करता हूं, ऐसे दबा रहा हूं, दबाया मैंने, दबाया तो ये बेसिकली ऐसा चपटा हो गया। अरे कभी वो पापड़ वो आता है ना, पापड़ और पूड़ी मेकर आता है, उसके ऊपर अपन रखते हो, दूसरा उसके ऊपर दूसरी शीट लेके ऐसे दबाते हैं, ई करके दबाते हैं उसको, ऐसे जैसे दबाते हैं बढ़िया पापड़ बन जाता है। हाँ, तो ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा थिन शीट। क्या बन जाएगा? थिन शीट बन जाएगा। So the ability of metals to be converted into thin sheet. एक बच्चा बोला क्या थिक शीट नहीं बनाएंगे जो थिन लिख रहे हो? अरे थिन का मतलब जितना पतला बनाना चाहो उतनी पतली बना सकते हो। The ability of metals to be converted into thin sheets on the application of compressive forces. Hindi भाषा में इसको कहते हैं दबाव। तो दबाव लगाकर अगर हम metals को ऐसे दबाव लगाकर चपटा कर दे तो इस प्रॉपर्टी को आघातवर्धनीयता यानी मेलेबिलिटी कहते हैं। और metals आपके जनरली मेलिएबल हैं, एक्सेप्शन फर्स्ट टाइम मरकरी। अब आप बहुत समझदार पढ़े लिखे लोग हैं, आप जानते हैं कि रूम टेम्परेचर पे मरकरी लिक्विड है, आप पानी से पापड़ बना सकते हैं क्या नहीं? उसी प्रकार मरकरी भी लिक्विड में है, उससे शीट कैसे बनाएंगे? शीट मतलब सॉलिड स्टेट में है ना। अरे थिन शीट कौन सी स्टेट में होगी बेटा? सॉलिड स्टेट में होगी ना यार, पतली पतली शीट कौन सी स्टेट में होगी? सॉलिड स्टेट में होगी। अरे ये लिक्विड है, इससे कहां से तुम पापड़ बनाओगे मरकरी का पतला सा? नहीं बनेगा। समझदार है हम, ठीक। Zinc at room temperature, room temperature पे जिंक भी आपका मेलिएबल नहीं होता है। आईसीएसई वाले रिलेट कर पा रहे होंगे। रूम टेम्परेचर पे जिंक क्या होता है सुनील भाई? रूम टेम्परेचर पे जिंक आपका ब्रिटल होता है। ब्रिटल का मतलब क्या होता है? Breaks into pieces when force is applied, breaks into pieces when force is applied. अब ये एक्सेप्शन किताबों में नहीं है, लेकिन आपके लिए जानना जरूरी है। तो बेसिकली अगर हम मेलिबिलिटी की बात करें तो जो मेलिबिलिटी शो करते हैं उन्हें मेलिएबल कहते हैं। metals आपके मोस्ट ऑफ the cases में मेलिएबल है, एक्सेप्शन फंसता है आपका मरकरी जो कि रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में है, तो तुम उससे शीट कैसे बनाओगे? और दूसरी चीज, जिंक रूम टेम्परेचर पर ब्रिटल है और वो पीसेस में ब्रेक हो जाता है जैसे ही आप फोर्स लगाएंगे। तो सुनील भैया क्या मैं आपकी इस बात पे यह अज्यूम कर सकता हूं कि मरकरी हाई टेम्परेचर पे मेलिएबल बन जाएगा? हां, हीट ट्रीटमेंट कराने पे हाई टेम्परेचर पे वो मेलिएबल बन जाता है। टॉकिंग अबाउट non metals, ये नॉन मेलिएबल ही होंगे, इनको आप शीट में कन्वर्ट नहीं कर सकते।
अब इसका एक एग्जाम्पल भी मैं आपको दे देता हूं। सुनील भाई एग्जाम्पल दे दीजिए फटाफट से। हम स्कूल में खाना लेकर जाते हैं, कौन से फॉइल में? एल्यूमिनियम के फॉइल में लेकर जाते हैं। तो मेलेबिलिटी का एग्जाम्पल ही तो हुआ। दूसरा, मिठाई के ऊपर वरक। सुनील भाई चांदी का वरक, सोने का वरक, भाई शादी हो रही है मेटल ऑन मेटल की, मिठाई आएगी। चांदी का वर्क कराया कि मैडम जी सोने का वर्क करवाया है? मेटल की शादी नॉन मेटल से करवा रहे हैं अपन, समझ रहे हो? मेटल की शादी नॉन मेटल से करवा रहे हैं, आगे चल के मेटल नॉन मेटल में प्यार होगा तो आयनिक बॉन्ड बनेगा, उससे कंपाउंड बनेगा, याद रखना स्टोरी। तो मेटल को नॉन मेटल से प्यार होगा, अभी आगे शादी भी होगी, पर अभी इनकी बायोडाटा देख रहे हैं लोग, कंपैटिबिलिटी देखो सब चीजों में डिफरेंट है ये, फिर भी साथ रहेंगे। तो ये कह रहे हैं कि भाई साहब शादी होगी तो मिठाई पे कौन सा वर्क कराएंगे, क्या वो सिल्वर का या सोने का या चांदी का करा देंगे? तो सिल्वर और गोल्ड फॉइल, हाँ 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 मजा आया भैया, मिठाई खाने का मन कर रहा है मेरा भी। सिल्वर और gold foil on sweets, another application, समझ में आ रहा? अनदर एप्लीकेशन। अरे मिठाई के ऊपर सिल्वर का फॉइल लगा होता है ना, या चांदी का, चांदी यानी सिल्वर, गोल्ड, सोना और चांदी, इनका फॉइल लगाते हैं। कैसे बनाया फॉइल? क्योंकि मेलिएबल है ना, इसीलिए। एल्यूमिनियम के फॉइल में मम्मी खाना लपेट के देती है भैया। एल्यूमिनियम के फॉइल में क्यों लपेट के देती है? कागज में भी तो दे सकती थी। सोचना, कक्षा आठवीं का सवाल है, ठीक। हाँ, तो मेलिएबिलिटी क्या होती है? ऐसी एबिलिटी metals की कि अगर हम उन पे कंप्रेसिव फोर्स लगाएं तो पतली शीट में कन्वर्ट हो जाएंगे, इसे मेलिएबिलिटी बोलते हैं। metals जनरली मेलिएबिलिटी शो करते हैं, इसीलिए मेलिएबल हैं। non metals नॉन मेलिएबल हैं। एक्सेप्शन फंसता है मरकरी और जिंक एट रूम टेम्परेचर, क्योंकि रूम टेम्परेचर पे जिंक ब्रिटल है, फोर्स लगाते ही पीसेस में चटक जाएगा, टूट जाएगा, बिखर जाएगा। अच्छा, बात करते हैं डक्टिलिटी, इसको हिंदी में तन्यता कहते हैं। अब ये क्या होता है? Ability of metals to be converted into thin wires on application of tensile force. अब आपने किसी चीज को खींचा, खिंचाव लगाया, ऐसे खींचा, ऐसे खींचा, भैया हमको बहुत टेंशन होता है, टेंशन, खिंचाव है हर जगह से, खिंचाव, एक फोर्स नीचे एक फोर्स ऊपर, खींच रहे हैं, भाई सब सही में बाहर आ गया ये, ठीक है। हाँ, तो ये ऐसा फोर्स लगाए, मान लीजिए कि अपन ऐसा फोर्स लगा रहे हैं, ये ऐसा फोर्स लगा रहे हैं, ओ भाई साहब ये पतली तार बन गई ऐसे बढ़िया सी, क्या बन गई? थिन वायर। समझ रहे हो राजा बेटा? जी भैया। So the ability of metals to be converted into thin wires on the application of tensile force, यानी कि खिंचाव लगाने से पतली तार बन जाते हैं, ये प्रॉपर्टी डक्टिलिटी कहलाती है। क्या metals तार बना सकते हैं? यस, जनरली डक्टाइल। एक्सेप्शन है mercury and zinc at room temperature, क्योंकि रूम टेम्परेचर पे जिंक क्या होगा? अगेन ब्रिटल होगा, फोर्स लगाएंगे टूट जाएगा।
non metals की बात करें तो जनरली नॉन डक्टाइल यानी कि तारे नहीं बन सकती। एक्सेप्शन फंसता है कार्बन फाइबर। कार्बन फाइबर जो है ये पतली पतली आप नैनो ट्यूब्स या वायर्स के फॉर्मेट में बात कर सकते हैं कि यहां पर एक एक्सेप्शन पॉसिबल है। चलिए आगे चलते हैं। अगली प्रॉपर्टी है सोनोरिटी। सोनोरिटी, सोनोरिटी क्या है? खनकते हैं, एक रिंगिंग, डीप रिंगिंग साउंड निकालते हैं। जैसे आप है ना सिक्के लीजिए, सिक्का, सिक्का मेटल से बना है, इसको जमीन पे गिराइए, चन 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 ऐसे गिरेगा जाके। या मंदिर में घंटी बजाई है, टंग, हाँ इसके पीछे साइंटिफिक लॉजिक भी है, बताएंगे कभी और, क्लास पे डिस्ट्रैक्ट हो जाएंगे इसलिए अभी इतना पे रखते हैं। तो sonority produces deep ringing sound when struck hard. अगर आप यहां पर metals को जोर से मारेंगे तो ये एक डीप रिंगिंग साउंड निकालते हैं, इसे सोनोरिटी कहते हैं। सोनोरिटी शो करते हैं, इसीलिए सोनोरस कहलाते हैं। एक्सेप्शन एक याद कर लीजिए, मरकरी। अब एक बात बताओ, तुम समझदार हो, मरकरी लिक्विड स्टेट में कहां से छन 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 करेगा? वो कहेगा यार भाई साहब, यार भाई साहब मारे तो हाथ में कोई नहीं भाई साहब, भाई साहब मैं तो लिक्विड भाई साहब, भाई साहब मैं कैसे बजूंगा? बजाना है तो सॉलिड वाली चीजों को बजाओ, हम तो लिक्विड है, हमको कैसे बजाओगे? मंदिर में घंटा सॉलिड स्टेट में, मंदिर में स्कूल की घंटी ton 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 ton, घंटी सॉलिड स्टेट में। घर पे हम घंटी बजाते हैं ton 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 ton, है ना, बजाते हो ना, बजाते हो, बजानी चाहिए, अच्छी बात है, सॉलिड स्टेट में। non metals नॉन सोनोरस, आवाज आवाज नहीं करते भैया, आवाज आवाज नहीं करते भैया। ये देखो ये क्या कह रहा है, एक बच्चा कह रहा है सर टिप टिप तो करेगा ना। अरे बेटा मैं क्या बोल रहा हूं, deep ringing sound, deep ringing sound करेगा क्या? नहीं। अब तो तुम अलग अलग साउंड, उसको नीचे गिरा भैया ये आवाज आई, बोतल गिरी तो ये आवाज आई, ए तो ये प्लास्टिक की बोतल गिरेगी फिर भी आवाज आएगी, मैं नीचे गिरूंगा तब भी आवाज आएगी बेटा। हम बात करें डीप रिंगिंग साउंड, अरे रिंगिंग कंटिन्यूसली, सिक्का गिरता तो king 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 वैसा, समझे? हाँ ये देखो सुनील भैया क्लास में आके सुनील भैया भी साइंस लगा रहे हैं। <laughs> गुड वर्क, अच्छा लगा मुझे, नाइस वर्क डन। बिजली कंडक्टिविटी ये क्यों होती है? फिजिक्स में पढ़ा होगा, बिकॉज ऑफ फ्री या फिर डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स।
अब मेटल के अंदर क्या है, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स का ऐसे तालाब है, ऐसे तालाब है, फ्री इलेक्ट्रॉन बैठे घूम रहा था ऐसे ऐसे एकदम फ्री से बैठे वहां, भाई साहब क्या करना है मेरे को तो काम बताओ। पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया, इलेक्ट्रॉनिक करंट दौड़ने लगेंगे, फिर शांत बैठा तो शांत बैठ जाएंगे, भैया भैया पोटेंशियल डिफरेंस लगाओ, काम तो कराओ ना यार भैया यार काम कराओ, फिर भागने लगेंगे। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी क्यों होती है? बिकॉज ऑफ फ्री और डीलोकलाइज्ड इलेक्ट्रॉन्स। कन्वेंशनल करंट नहीं है ये, इलेक्ट्रॉनिक करंट की बात कर रहा हूं मैं। हाँ, अब मेटल हमारे क्या होते हैं? अच्छे बिजली के कंडक्टर होते हैं, बहुत बढ़िया कंडक्टर होते हैं बिजली के, मस्त बिजली कंडक्ट करते हैं। इसीलिए हमारे घर में तारे वारे जो होती है, ये चीजों में तारे लगती है, वो मेटल की लगती है। तो डक्टिलिटी एंड इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की वजह से तारे इनकी बनती है। क्या बात है। जनरली पुअर इलेक्ट्रिकल कंडक्टर्स, ये बिजली बिजली कंडक्ट नहीं करते भैया। हाँ, एक्सेप्शन ग्रेफाइट पढ़ाया था, चैप्टर 4 में भी पढ़ाया था, फॉर्म ऑफ कार्बन बिजली कंडक्ट करता है, याद है ना? हाँ। अच्छा भैया, ग्रेफाइट को करता है फ्री इलेक्ट्रॉन। बिजली का कंडक्शन हमेशा किस वजह से होगा? फ्री इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होगा, याद रखना हमेशा। ग्रेफाइट कहां देखूं? अरे बेटा तू पेंसिल को देखा है तूने कभी? क्या हां, ये पेंसिल का जो मुंडी है ना जिससे तू लिख रहा है, ग्रेइश ब्लैक कलर की मुंडी जिससे तू लिख रहा है, ये ग्रेफाइट, ये कार्बन है। इसको निकाल ले, या मार्केट में गुल मिलती है, गुल पेंसिल वाली, वो लेके आ, एक सर्किट बना, उसके अंदर बीच में लगा, देख लाइट जलेगी, तो बिजली का कंडक्टर होता है। देख रहे हो ये बदले ले रहे हैं, कह रहा मेटल तुमने बहुत ज्यादा दिक्कत दी है, हम बदला लेंगे। आखिरी में लड़ाई झगड़ा होगा, लेकिन ब्याह इन्हीं का होगा, आयोनिक कंपाउंड बनाएंगे ये। अभी तुमको बताएंगे इनकी ब्याह की कहानी। थर्मल कंडक्टिविटी अभी के लिए आप इसको समझ सकते हैं हीट कंडक्शन, अभी के लिए हीट कंडक्शन। मेरे राज दुलारो जो मुझसे पढ़ चुके हैं वो इस सत्य को जानते हैं, हीट का कंडक्शन सॉलिड्स में इलेक्ट्रॉन्स की वजह से नहीं होता। किस वजह से होता है? किस वजह से होता है? किस वजह से होता है राजा बेटा? एटॉमिक वाइब्रेशंस की वजह से होता है। एटॉमिक वाइब्रेशंस से क्या होता है? हीट ट्रांसफर इन सॉलिड्स। इसे कुछ ज्यादा पढ़े लिखे लोग फोनोनिक हीट ट्रांसफर भी कहते हैं, याद रखना। तो अगर आप ये कहते हो कि इलेक्ट्रॉन्स की वजह से हीट का ट्रांसफर होता है, इलेक्ट्रिक करंट के ट्रांसफर की बात नहीं कर रहा मैं, हीट कंडक्शन जो होता है एटॉमिक वाइब्रेशन की वजह से होता है। Heat transfer in solid takes place because of the atomic vibrations. मान लीजिए कि आप एक सिरे को गर्म करते हैं, इस सिरे को आपने गर्म किया तो इस सिरे पे जो काइनेटिक एनर्जी उसकी बढ़ेगी, वो पास वाले की काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगा, वो उसके पास वाले की काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगा, उसके पास वाले की काइनेटिक एनर्जी बढ़ाएगा। ऐसे देखो, यहां से तुमने गर्म करना चालू किया तो यहां पे जो एटम या पार्टिकल होंगे वो ऐसे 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 वाइब्रेट करने लगेंगे। ओ भैया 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 भैया, मान लो तुम्हारे नीचे में आग लगा तो तुम क्या करोगे, ऐसे भागने लगोगे, अरे भाई साहब आग लगी, अरे भाई साहब आग लग गई। ये भी ऐसे भागने लगते हैं। ये अपनी वाइब्रेशन को ट्रांसफर करते हैं एक एटम से दूसरे एटम पे। तो ये सिरे को गर्म किया, ये वाला भी गर्म हो जाता है, हाथ लगाओ गर्म हो जाएगा। इसे फोनोनिक हीट ट्रांसफर कहते हैं। ये ऐसे वेव्स के फॉर्मेट में होता है, ऐसे ऐसे वेव्स के फॉर्मेट में होता है। इसमें इलेक्ट्रॉन का योगदान नेग्लिजिबल है। तो metals are generally good thermal conductors, exception है लेड एंड मरकरी। ये रिलेटिवली पुअर कंडक्टर्स है हीट के, रिलेटिवली दूसरे metals के कंपैरिजन में हीट का कंडक्शन अच्छे से नहीं करते, उतना भयंकर नहीं करते। Generally poor thermal conductors, exception diamond ने कहा बदला लेके जाऊंगा, फैजल हूं मैं, बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट। लिख लो, नोट कर लो, गूगल पे सर्च कर लेना thermal conductivity value of diamond, silver से पांच गुना आएगी। Silver best conductor of heat है metals में, बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट सारे मटेरियल्स में एक नॉन मेटल है जो जीत चुका है, बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट। तो यहां पर अगर इलेक्ट्रॉन्स का योगदान होता, फ्री इलेक्ट्रॉन्स का, तो यह कभी भी बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट नहीं होता, metals होते हैं। बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट एक नॉन मेटल डायमंड है, सर्च कर लो मिल जाएगा। तो यूजुअली तो ये सारे के सारे क्या है, पुअर थर्मल कंडक्टर्स हैं, लेकिन एक्सेप्शन फंसता है diamond, best conductor of heat, best conductor of heat. ठीक है, पांच गुना ज्यादा तेज हीट ट्रांसफर करता है सिल्वर से। मतलब अगर सिल्वर में हीट ट्रांसफर हो रहा होगा, तुमने इस सिरे को सिल्वर को गर्म किया, इस सिरे तक हीट ट्रांसफर ऐसे होगा। अब डायमंड का दिखाऊं, ये देखो, ये सिल्वर, ये डायमंड, ये सिल्वर, ये डायमंड, ऐसे। तो संसार का सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट अगर हम बात करें सॉलिड्स के केस में, तो that is nothing but diamond. तो हीट कंडक्शन होता है एटॉमिक वाइब्रेशन से, एटम्स वाइब्रेट करना स्टार्ट करते हैं, इस वजह से एक जगह से दूसरी जगह यहां पर हीट का ट्रांसफर होता है। और metals जनरली अच्छे कंडक्टर्स हैं, एक्सेप्शन है लेड और मरकरी, ये पुअर थर्मल कंडक्टर्स हैं, यहां पर एक्सेप्शन फंसता है डायमंड। अब ये टॉपिक खुद में ही काफी एक डेढ़ घंटे का टॉपिक है, फोनोनिक हीट ट्रांसफर, तो हम उस पर इतना डेप्थ में नहीं जा रहे, पर आपको एक आइडिया मैंने दे दिया क्योंकि आप अपने ही बालक हो। अब मेल्टिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट को हिंदी मीडियम वाले कहते हैं गलनांक, यानी वो टेम्परेचर जिस पर कि एक सॉलिड पदार्थ लिक्विड बनेगा, है ना जी भैया।
अब इनके क्या होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है metals का। मेल्टिंग पॉइंट भाई साहब वो टेम्परेचर जिस पर एक सॉलिड लिक्विड बनेगा, मेल्टिंग पॉइंट है। अब इन metals के हाई मेल्टिंग पॉइंट होते हैं और इनके जनरली लो मेल्टिंग पॉइंट होते हैं। Generally high melting point, generally high melting point, generally low melting point. Exception फंसता है क्या फिर again diamond high melting point है इसका। या एक्सेप्शन फंसता है गैलियम, सीजियम एंड मरकरी। अब तुम्हारे दिमाग में एक सवाल आएगा, ए, सुनील भैया मरकरी तो लिक्विड स्टेट में पिघल कैसे सकता है? सुनील भैया मरकरी तो लिक्विड स्टेट में पिघल कैसे सकता है? सभी को लग रहा होगा हाँ मरकरी तो लिक्विड स्टेट में पिघलेगा कैसे? क्यों, कभी ना कभी तो सॉलिड बनेगा। टेम्परेचर नीचे लेके जाओ, माइनस अड़तीस डिग्री सेल्सियस ले जाओ, उसका फ्रीजिंग पॉइंट है ना। जो जिस सब्सटेंस का फ्रीजिंग पॉइंट होता है उसका मेल्टिंग पॉइंट भी वही होता है। पढ़ाया था कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में। पानी का फ्रीजिंग पॉइंट जीरो है और मेल्टिंग पॉइंट भी जीरो है। माइनस अड़तीस डिग्री सेल्सियस पे लेके जाऊंगा, वहां पर सॉलिड हो जाएगा ना, उसी टेम्परेचर पे मेल्ट भी होगा, होगा हाँ। तो इनके मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होते हैं। भैया गैलियम और सीजियम भी लिक्विड स्टेट में है क्या रूम टेम्परेचर पे? नहीं राजा बेटा आजा, तेरे को मैं बताऊं। अब देख कंफ्यूजन क्यों आता है मैं बताता हूं, और आना लाजमी भी है, कोई गलत बात नहीं है। इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है राजा बेटा 29.7 डिग्री सेल्सियस और सीजियम का होता है 28.4 डिग्री सेल्सियस। अच्छा, अब बच्चा किस चीज पे कंफ्यूज होता है मैं बताता हूं। बोले भैया देखो ये रूम टेम्परेचर है, मैं कहूंगा हाँ। कहेगा भैया देखो मैं हाथ में गैलियम को ले लेता हूं तो गैलियम पिघल जाता है। मैं कहा अच्छा। बोले देखो रूम टेम्परेचर है ना तो पिघल गया। तो मैं कहा काम कर, तेरा हाथ हटाओ टेबल पे रख, पिघल रहा है क्या? कहेगा नहीं। तो तेरा हाथ हटा ले और टेबल पे रख, पिघल रहा है क्या? नहीं। तो मतलब रूम टेम्परेचर पे कहां पिघला? तो बोले भैया हाथ की वजह से पिघल रहा है क्या? मैं कहा हाँ। क्यों? इसको मेल्ट होने के लिए कितना तापमान चाहिए? 29.7। इसको मेल्ट होने के लिए कितना चाहिए? 28.4। राजा बेटा तुम्हारे हाथ का टेम्परेचर कितना होता है? कक्षा सातवीं में पढ़ा है तुमने थर्मामीटर वाले चैप्टर में। नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है? नॉर्मल ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर कितना है? 37 होता है। नॉर्मल ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर कितना है बेटा? 37 है ना। अब तू गैलियम को यहां रख देगा तो पिघलेगा ही ऑब्वियसली। ये गैलियम ये रहा, it will melt, it will melt. अब अगर आप गैलियम को अपने हाथ पे रखोगे तो डेफिनेटली मेल्ट करेगा। GA means gallium, GA means gallium, ठीक है ना।
सुनील भैया क्या सीजियम मेल्ट नहीं करेगा? सीजियम भी मेल्ट करेगा, हाथ पे लेना मत, नहीं तो हाथ गायब हो जाएगा, काफी रिएक्टिव है। सीजियम विल आल्सो मेल्ट, लिख देता हूं, सीजियम विल आल्सो मेल्ट, पर यह हाथ पर लेना नहीं है, don't not safe to take on hand. हाथ पे ले मत लेना, नहीं तो हाथ उस दिन आखिरी बार देख रहे होगे तुम तुम्हारा। पहली बात सीजियम खुले में तो मिलता नहीं, कांच के अंदर बंद हुआ हुआ पड़ा रहता है। पर मान लो कि चलो तुमने देख भी लिया और तुमने हाथ पे ले लिया, तो उसके बाद तुम अपने हाथ को आखिरी बार देख रहे होगे, क्योंकि जिस फैमिली में पोटेशियम और सोडियम बिलोंग करते हैं उसी फैमिली में सबसे नीचे बिलोंग करता है सीजियम। फ्रांशियम तो रेडियो एक्टिव है, तो lithium, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium सबसे नीचे है। इतना ज्यादा रिएक्टिव है बेटा कि हाथ को गायब ही कर देगा, धमाका होगा चार गुना बड़ा, सोडियम और पोटेशियम से चार गुना बड़ा धमाका होगा, हाथ गायब कर देगा, हाथ पे मत लेना। पर यह मिसकंसेप्शन क्लियर कर देता हूं कि जनरली हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, यानी मोस्ट ऑफ द केसेस में पिघलने का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। एक्सेप्शन है गैलियम, सीजियम, मरकरी। गैलियम का 29.7, सीजियम का 28.4। बच्चा कहता है रूम टेम्परेचर पे पिघलता है, रूम टेम्परेचर पे नहीं, तेरे हाथ पे पिघल रहा है। क्यों बेटा? तेरे हाथ का टेम्परेचर कितना है ये भी तो देख, तेरे हाथ का टेम्परेचर 37 है, उसको पिघलने के लिए कितना चाहिए? 29.7 और 28.4। तूने तेरे हाथ पे रखा, उसको पिघलने के लिए कितना चाहिए था? 29.7 या 28.4। तूने 37 डिग्री सेल्सियस पे रखा तो, तो पिघलेगा, है ना? हाँ ठीक है, तो यहां पर ये पिघल जाएंगे। याद रही बात जी भैया। सीजियम भी पिघलेगा, लेकिन सीजियम को हाथ पे नहीं लेना है, सुनील भैया ने मना किया है, हाथ जला देगा। चलो आ जाओ बेटा, अब इससे रिलेटेड एक ncert एक्टिविटी का डिस्कशन भी कर लेते हैं। आ जाओ फटाफट से, फटाफट से आ जाओ। पीवाईक्यूज भी करवाऊंगा, अभी दिखाता हूं पीवाईक्यूज, इसी टॉपिक से related PYQs, PYQs, sample paper, activity सब खत्म करूंगा एक लेक्चर में, ध्यान से देखो। अब देखो बेटा ncert एक्टिविटी डिस्कशन, ncert एक्टिविटी 3.5, इससे पहले की जो 3.4 तक एक्टिविटी खत्म कर दी मैंने, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4 खत्म, चेक कर लो ना, हो गई। अब इधर देखो, कुछ नहीं करना है, क्या बोलना है मैं तुमको बताता हूं। तुमको एक एल्यूमिनियम या कॉपर का तार लेना है, प्यार नहीं तार बोला, नॉट प्यार, हाँ तार तार, हाँ। एक एल्यूमिनियम या कॉपर का तार लेना है, उसको एक सिरे से, एक सिरे से यहां पर बांध देना है इधर, तो हवा में क्या है, झूलने लगेगा ऐसे यूं, एक तरफ से फिक्स कर दिया, हवा में ऐसे झूलेगा। हाँ। अब क्या करना है, एक मोम आता है ना, मोम, वैक्स, वैक्स, कैंडल वैक्स, बेटा वो ले लेना, ठीक है भैया, हाँ जी भैया ले लेंगे। और इसके अंदर बेटा ये पिन लगा देना, वैक्स आता है मोम, हाँ उसको लगाया, उसमें एक छोटी पिन लगा दी अपन ने, क्या बात, बहुत बढ़िया। अब इसको यहां से गर्म करेंगे तो क्या होगा? अब बता बेटा, ये तो क्लास सिक्स सेवंथ एट्थ की चीज है बेटा। अगर ये तार को मैंने ऐसे फिक्स कर दिया, तार का एक सिरा इधर से फिक्स है और दूसरे सिरे पे मैंने वैक्स या मोम लगा के एक पिन को उसमें चिपका दिया ऐसे। अब यहां बीच में से गर्म कर रहा हूं तो बेटा क्या होगा, क्या होगा बेटा? ये कह रहा है heat the wire with the spirit lamp, candle और burner near the place where it is clamped. What do you observe after some time? ये दो सवाल पूछे जा सकते हैं। What do you observe after some time? Note your observations, does the metal wire melt? समझे? ऐसे सवाल आते हैं घुमाने के लिए, ऐसे घुमाने के लिए सवाल यहां से आ जाएगा, ठीक है। हाँ। इस बार जो मैंने एनालिसिस किया इससे मेजरली मेमोरी और Concept बेस्ड सवाल ही आएंगे, ज्यादा एनालिटिकल या एप्लीकेशन बेस्ड सवाल नहीं आएंगे इससे, इस Chapter से, इस Chapter से दूसरे Chapter से आएंगे। What do you observe after some time and does the metal wire melt? क्या ऑब्जर्व करेंगे? अरे क्या ऑब्जर्व करेंगे सुनील भैया? ये सॉलिड है, वो भी मेटल, और मेटल अच्छे हीट के कंडक्टर है। आप इधर से गर्म करेंगे, एटॉमिक वाइब्रेशंस की वजह से ये दोनों तरफ से गर्म हो जाएगी। अब जैसे ही यहां से गर्म होने लगेगी तो क्या होगा? वैक्स बोलेगी कि भैया मैं तो लिक्विड बन जाऊंगी, और वैक्स यहां पे लिक्विड बन के गिर जाएगी तो पिन टिकी रहेगी क्या? पिन भी नीचे गिर जाएगी। तो पिन गिर जाएगी, इससे तुम्हें समझ में आएगा कि हीट यहां से यहां तक पहुंच चुकी है और उस हीट ने मोम को पिघला दिया है, जिस वजह से पिन नीचे गिर गई है। समझे राजा बेटा? समझे जी भैया। We observe that on heating the wire near the clamp, after some time the pin falls down. ऐसा क्यों हुआ? अरे धातु से बनी हुई है तार मेरे यार, धातु से बनी है तार मेरे यार, जिस वजह से धातु क्या करता है? हीट को कंडक्ट करेगा एटॉमिक वाइब्रेशंस की मदद से। तुमने एक जगह से गर्म किया, दूसरा सिरा गर्म होगा, वैक्स मेल्ट होगी, पिन नीचे गिरेगी। इससे साबित होता है कि metals are good thermal conductors. This shows that the heat flows through the wire and melts the wax. ठीक है, इसीलिए पिन नीचे गिरती है। क्या वायर आपकी पिघलेगी? Further, the wire does not melt even after heating for a long time. This shows that metals have high melting point. ये कहलाता है एनालिटिकल माइंडसेट कि क्या तार पिघलेगी या नहीं।
अब आप इसको गर्म करेंगे तो ऐसे नहीं पिघलेगी, बहुत हाई मेल्टिंग पॉइंट है, पिघलने के लिए काफी सारा समय चाहिए, काफी ज्यादा हाई टेम्परेचर चाहिए। तो लेबोरेटरी में अगर आप करेंगे तो नहीं पिघलेगी, ठीक है। अगर आप बहुत हाई टेम्परेचर ले आए तो पिघल सकती है, लॉन्गर टाइम तक आप इसको हीट कर रहे हैं पिघल जाएगी। लेकिन इस केस में further the wire does not melt even after heating for a long time, this shows that metals have high melting point, यानी इनका गलनांक बहुत ज्यादा है। ठीक, चलो लो राजा बेटा एक सवाल करना जल्दी से, राजा बेटा एक सवाल करना जल्दी से, फटाफट से सवाल करो। Aluminium is used for making cooking utensils. Aluminium को हम बर्तन बनाने के लिए यूज करते हैं। Which of the following properties of aluminium are responsible for the same? कौन कौन सी प्रॉपर्टी रिस्पॉन्सिबल है, जल्दी बताएंगे। सरल सा सवाल, सरल सा सवाल, बहुत सरल सा सवाल है। प्यारे बच्चे कर देंगे आंसर, प्यारे बच्चे कर देंगे आंसर। ओके भैया, कुछ बच्चे कह रहे थे भैया एग्जाम्पलर भी होगी क्या? देखो एग्जाम्पलर भी लगभग कराने की कोशिश करूंगा, लेकिन जो वेरिएबल वाले सवाल है वो तुम्हें करने हैं। तो इस बार का जो मैं सैंपल पेपर एनालाइज कर रहा हूं, इस चैप्टर से इस तरीके के सवाल थोड़े कम आ रहे हैं, but still on the safer side तुम एमसीक्यू, एमसीक्यू तो सारे एग्जाम्पलर के कर लेना, उसके बाद short and long answer questions करना है। चैप्टर पढ़ने के बाद तुम्हारे हो जाएंगे सारे सवाल, देख लेना। Most of them are already covered, अभी देखोगे तो समझ में भी आएगा। ए, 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 आई, आई, आई। राज, Shri Radhe, neighbour spy, alone boy, games disease, Joshika, Utkarsh, Arpit, beast, Ayush, Pavitra. अब देखो तुम कैसे कंफ्यूज है वो मैं बताता हूं। सुनो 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 सुनो, एक बात बताना, ए राजा बेटा, ए राजा बेटा, तुम दिमाग तो चलाए लेकिन सोचे नहीं। अब देखो तुमको आता है, तुम बहुत प्यारे बच्चे हो, हम ये नहीं कह रहे तुमको नहीं आता, तुमको आता है, तुम अप्लाई नहीं कर पाए। अब देखो कैसे, सुनील भी हम एल्यूमिनियम का बर्तन बनाते हैं, aluminium is used for making cooking utensils, यानी बर्तन वगैरह बनाने काम में आता है। मान लीजिए, मान लीजिए ये कढ़ाई बनाई हमने एल्यूमिनियम की, है ना, और इसमें मैगी बना रहे हैं, ये मैगी यहां पे बन रही है अंदर, ये ऐसे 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 ऐसे, ऐसे मैगी पड़ी हुई है, मैगी नूडल्स।
ये मैगी पड़ी है अंदर। अब सुनील भाई मुझे मैगी बनानी है तो मुझे इसको गर्म करना पड़ेगा, तो मैं यही कहूंगा हाँ बेटा गर्म कर ले फटाफट से बढ़िया से। तो कहेगा हाँ भैया मैं गर्म करता हूं इसको बढ़िया से, कर दिया। अब मुझे बताओ कि एल्यूमिनियम का बर्तन मैंने क्यों बनाया, क्या माइंडसेट है मेरा एल्यूमिनियम का बर्तन बनाने के पीछे? तो सबसे पहली बात अगर मैं एनालाइज करूं, अच्छा हीट का कंडक्शन, बिल्कुल सही बात है। अरे भाई मैं इसको गर्म करूंगा और ये हीट कंडक्ट करके यहां पर मैगी को देगा तभी तो मैगी पकेगी। एक बात बताओ, समझदारी की बात है कि सुनील भाई हम इसको हीट देंगे और ये हीट इसको देगा कि बेटा गर्म हो जा रे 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 बेटा गर्म हो जा। तो भैया ये तो अच्छी बात है ना, गुड हीट कंडक्शन, हाँ ये तो सही है। अब दूसरा देखना बेटा, ए राजा बेटा, गुड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन, ये बर्तन लेके तार में लगाना है क्या? ये बर्तन लेके तार में लगाना है क्या? तुम क्या घर में बर्तनों को लेके तारों में लगाते हो क्या? क्यों भाई साहब बिजली आएगी जब बर्तन लगाएंगे बीच में, अरे वो बिजली कंडक्ट करे चाहे ना करे मेरा मतलब ही नहीं उससे। मेरा पर्पस समझो, खाना पकाना मेरा पर्पस है, तो मेरा बर्तन अच्छा हीट का कंडक्टर होना चाहिए। अरे बिजली का कंडक्टर है कि नहीं मेरे को क्या मतलब, ट्रांसफार्मर में जाके बर्तन लगाना है क्या है? या घर के बाहर जो हाई वोल्टेज लाइन जारी वो भाई साहब मारो बर्तन लगा दीजिए अटीने, लो भाई साहब मारो बर्तन लगा दीजिए अटीने, जो सप्लाई चाल है भाई साहब, ये अपने को बर्तन थोड़ी लगाना है यार, तुम समझ रहे हो? अरे नॉट रिक्वायर्ड हियर, जरूरत नहीं तुम्हारी, तुम समझ रहे हो, बर्तन बनाने के लिए जरूरत नहीं है। मैं ये चाहता हूं कंसेप्ट की एप्लीकेशन ये होती है जब एनालाइज करना आता है, कंसेप्ट आता है एनालाइज करना नहीं आ रहा ना, इसे कहते हैं एनालिटिकल स्किल का सवाल। समझ गए भैया? बार बार आप बोलते हो एनालिटिकल स्किल, एनालाइज करना आना चाहिए, ये सत्य है लेकिन जरूरत नहीं है तुम्हारी, आप दूर रहिए अभी। अब दूसरा डक्टिलिटी। अब मुझे एक बात बताओ, मुझे एक बात बताओ, तुमने कभी तुम्हारे माता पिता को देखा है क्या कि चलो हम लोग एल्यूमिनियम की कढ़ाई लाते हैं और फिर उससे बैठ के घर में तारे बनाएंगे? बर्तन डक्टाइल है या नहीं उससे मेरा क्या मतलब, उससे तार बनती कि नहीं बनती मेरा कोई मतलब नहीं है। एल्यूमिनियम इलेक्ट्रिकल कंडक्टर भी है, डक्टाइल भी है, लेकिन इसकी जरूरत नहीं है यहां पे। बर्तन बनाना है, तार थोड़ी बनानी है। हाई मेल्टिंग पॉइंट बिल्कुल होना चाहिए। अब क्यों? अरे भाई साहब तुम एलपीजी गैस के ऊपर इसको रखोगे, blue flame, high temperature, carbon compounds, नीले कलर की फ्लेम, हाई टेम्परेचर, अगर ये पिघल गया तो, बर्तन पिघल गया तो मैगी तुम्हारे कुकर वो जो स्टोव होता है उसके ऊपर चिपक जाएगी, बर्तन उसमें चिपक जाएगा। तो बर्तन का मेल्टिंग पॉइंट हाई होना चाहिए, समझ पा रहे हो? हाँ। क्या चाहिए मुझे फिर? मुझे ये दो चीजें चाहिए यहां पे, ये दोनों सत्य है लेकिन इनकी जरूरत नहीं है ना।
समझ रहे हो, समझ रहे हो? हाँ चलो चलो, हाँ ये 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 ऐसे तो अप्लाई कर पा रहे हो ना। हाँ चलो आ जाओ। अब देखो एक और ncert एक्टिविटी का डिस्कशन, इसके जस्ट अगली ncert एक्टिविटी 3.6 क्या कह रही है? Setup an electric circuit as shown in figure. ये रहा इलेक्ट्रिक सर्किट लगा दिया। Place the metal to be tested in the circuit between the terminals A and B. इन दो टर्मिनल्स के बीच में आप एक मेटल को लगा दीजिए, ठीक है। डज द बल्ब ग्लो? मान लीजिए मैंने यहां पर एक मेटल लगा दिया, यहां पर मैंने मान लीजिए एक मेटल लगा दिया, एक मेटल लगा दिया, ठीक लगा दिया। तो यह बोल रहा है कि does the bulb glow, what does this indicate? Simple सी बात है, सिंपल सी बात है, the bulb glows, yes, this shows that the electric current flows through the metal, यानी कि बिजली का कंडक्शन करते हैं आपके metals. ये तो हमें आता है भैया कि metals are the good conductors of electricity because of the free और the delocalised electrons, तो ये सत्य है, ठीक। दूसरा सवाल, दूसरा सवाल, why are electrical wires coated with PVC या रबर लाइक मटेरियल से क्यों कोट की जाती है? देखो ये जो तारे यहां पर यूज की होगी ना, ये तुम्हारे घर पे भी तुमने तारों को देखा होगा, उनके ऊपर क्या है देखा कभी? लाल कलर की कोटिंग, ग्रीन कलर की कोटिंग, काले कलर की कोटिंग होती है, होती है ना? हाँ। तो इससे क्यों करते हैं? सिंपल रीजन है, पॉलीविनाइल क्लोराइड इसको कहते हैं पीवीसी, या कोई भी अगर रबर लाइक मटेरियल का हम इस्तेमाल इसीलिए करते हैं because they are poor conductors of electricity, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रिकल वायर्स को हम पीवीसी या रबर लाइक मटेरियल से क्यों कोट करते हैं? अरे ताकि गलती से अगर हमारा छू भी गया हाथ तो हमें झटका ना लगे, because polyvinyl chloride या कोई भी अदर रबर लाइक मटेरियल होगा तो ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। मान लीजिए ये आपकी मेन तार है और इस पे आपने अगर पीवीसी की कोटिंग चढ़ाई तो ये पीवीसी कोटिंग होगी ऐसे, है ना, पता ही है तुम्हें, ये तुम्हारी पीवीसी की कोटिंग है, ठीक है। तो ये तुम्हारी पॉलीविनाइल क्लोराइड की कोटिंग या फिर रबर लाइक मटेरियल की कोटिंग होती है, क्योंकि ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। तो गलती से अगर ये तार पे हाथ भी लग गया तो झटका नहीं आएगा, बट जब भी सर्किट ऑन हो कोशिश करें कि आप उससे दूर ही रहें, ठीक है जी भाई। चलो अब कुछ फन फैक्ट्स, इससे रिलेटेड फन फैक्ट्स आपको बता देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए मेरे साथ साथ। अगर कोई आपको बोलता है सबसे ज्यादा मेलिएबल मेटल कौन सा है, तो याद रखिए gold. Gold, gold is the most malleable metal.
Even amongst all materials that is the most malleable substance which is gold. पहली बात। दूसरा, अब इस फैक्ट को मैंने अपडेट करके बताया है, platinum is the most ductile material या डक्टाइल मेटल, बट ncert में इसको गोल्ड दे रखा है। उन्होंने बता भी रखा है कि एक ग्राम गोल्ड से हम दो किलोमीटर लंबी तार बना सकते हैं, ऐसा कुछ एक फैक्ट लिखा हुआ है, है ना। तो ये फैक्ट आपको याद नहीं करना है। वन ग्राम गोल्ड है ना can be stretched to two kilometre wire, ऐसा ncert में एक लिखा हुआ है। पर इसका अपडेटेड फैक्ट ये है कि ncert तो काफी सालों से अपडेट नहीं हुई है, तो अपडेटेड फैक्ट ये है राजा बेटा कि प्लेटिनम सबसे डक्टाइल मेटल है, गोल्ड सबसे मेलिएबल है, प्लेटिनम सबसे डक्टाइल है, लेकिन बोर्ड में यह लिखना है कि गोल्ड ही सबसे ज्यादा मेलिएबल है। तुम कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देने जाओगे तो ये लिखकर आना, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम डायनामिक कंटेंट पे काम करता है, ncert के पुराने कंटेंट को एक्सेप्ट नहीं करता। ठीक है जी भैया। सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट मैंने क्या बताया, diamond is the best conductor of heat among all elements. उसके बाद silver, silver is the best conductor of heat amongst metals. तो अगर इन केस ऑफ metals आपसे पूछा जाए कि बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट कौन है, तो सिल्वर। सब एलिमेंट्स में सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ हीट, सब में metal, non metal, metalloid, noble gas, सब में मिला के diamond. Order of electricity conduction in case of metal, सबसे ज्यादा तेज इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है सिल्वर, फिर करता है कॉपर, फिर करता है गोल्ड और फिर करता है एल्यूमिनियम। सबसे बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है सिल्वर, फिर है कॉपर, फिर है गोल्ड, फिर है एल्यूमिनियम। वापस रिवाइज करते हैं, सबसे मेलिएबल मेटल गोल्ड, सबसे ductile metal platinum, but gold according to NCERT. Best conductor of heat सारे एलिमेंट्स या metals में, सारे एलिमेंट्स में diamond. Best conductor of heat metals में सिल्वर। इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन का जो ऑर्डर होगा सिल्वर, कॉपर, गोल्ड, एल्यूमिनियम। तो सुनील भाई सिल्वर की तारें क्यों नहीं बना सकते, गोल्ड की तारें क्यों नहीं बना सकते? तार लगाने के चक्कर में घर नहीं बन पाएगा ना, अगर सिर्फ तार लगाओगे ना तो प्यार होगा ना तो घर बन पाएगा। क्यों? तार बहुत महंगा आ जाएगा सिल्वर और गोल्ड का। दूसरा, काफी ज्यादा सॉफ्ट metals होते हैं, चटक जाएंगे, टूट जाएंगे, सर्किट टूट जाएगा। इसीलिए तार किससे बनता है? प्यार नहीं, तार, तार, तार कॉपर से और एल्यूमिनियम से बनता है। अब इनके भी यूजेस हैं। कॉपर की तार इलेक्ट्रिसिटी ट्रांसमिशन घरों में करती है, एल्यूमिनियम की तार ओवरहेड पावर केबल्स में करती है, जिसके पीछे भी कारण है। तो आपसे वो ना पूछा जाएगा ना भी आप उसको पीछे जाना है। ठीक, चलो बेटा, क्या बोलती है पब्लिक? आए भैया आए भैया बोलती है क्या? आए भैया आए भैया बोलती है क्या? क्या बोलती है पब्लिक? इधर एक प्रीवियस ईयर का सवाल था, एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलो कोई ना। <clears throat> इधर एक प्रीवियस ईयर का सवाल डाला था मैंने, चलो कोई ना, तुमने इतना पढ़ लिया, सारे सवाल हो गए तुम्हारे। साइड बाय साइड पानी पीते रहना राजा बेटा, कुछ खाते पीते रहना, है ना। माता जी को बोलना कि आपको स्नैक्स साथ में ही परोस दे। सपर खाते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। शाम के स्नैक्स को बोलते हैं सपर। क्या बोलते हैं बेटा? Supper. Breakfast, lunch, supper, dinner. ठीक है बेटा, हाँ चलो दूसरा topic, how reactivity series was built. Sunil भाई, रिएक्टिविटी सीरीज आपकी कैसे बनी, है ना? सुनील भाई, रिएक्टिविटी सीरीज कैसे बनी? एक बच्चा कह रहा है सफर नहीं सफर। <laughs> सफर नहीं करना बेटा, सफर करना है। चलो आ जाओ। अब ये रिएक्टिविटी सीरीज कैसे बनी दोस्तों, आइए इस चीज को देख लेते हैं। तो ऐसा तो नहीं है कि जो रिएक्टिविटी या एक्टिविटी सीरीज आपने देखी थी, जो मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाई, सेकंड चैप्टर में भी काम आई, कुड़ी नाल कार मांगो अल्टो, जिसको फिर लेकर हम चले मथुरा साथ घूमने प्रतीक, या please stop calling me a cute zebra liker calling mute smart goat Pablo, ये जो आपकी रिएक्टिविटी सीरीज है, ऐसा तो नहीं है कि परमात्मा ने आपको बनाकर दी थी। नहीं, परमात्मा ने धरती पे सारी चीजें दी और अब हम उस साइंस को डिकोड कर रहे हैं। तो ये साइंटिस्ट या केमिस्ट लोगों ने डिकोड करा कि सबसे पहले धातुओं को ऑक्सीजन से रिएक्ट करवाया, फिर उनको पानी से रिएक्ट करवाया, फिर उनको डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट करवाया, फिर उनको salt solution of other metal से रिएक्ट करवाया। इन चार चीजों के बाद हमारे पास सबसे कॉन्क्रीट चीज आई जो आपकी रिएक्टिविटी सीरीज या एक्टिविटी सीरीज ऑफ metals है। ठीक है, हाँ। अब आइए सबसे पहले फटाफट से इसका आंसर करेंगे राजा बेटा, देखते कितने बच्चों को याद है। Chapter 1 chemical reactions and equation से रिलेटेड है, जल्दी से बता देंगे फटाफट से आंसर। इसका आंसर क्या होगा सुनील भैया, फटाफट से बता देंगे क्या होगा इसका आंसर, क्या होगा, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर। <laughs> ए बी, यार मेरे को चैट में आता मजा आता है। एक बच्चा आता है कंफ्यूज करके सब कुछ चला जाता है, फिर एक मिनट रुको चैट में आते हैं, रुको आ जाओ। <laughs> चलो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। The metal which is more reactive than another metal lose electrons easily और फास्टर। क्या ये सत्य है, क्या ये असत्य है? इस क्वेश्चन का आंसर है सत्य ए। ठीक है, Tanishka Mathur, Ranjeet Krish, neighbours Ismail, funny vlog, Purnendu, Utkarsh, Harshit, Neeraj, Vijay and boss Ankit. क्या बात है। तो ये तो मैंने आपको पहले भी बताया था, करेक्ट आंसर है कि metals की रिएक्टिविटी किस पे डिपेंड करती है। हम एक मेटल को रिएक्टिव कब बोलते हैं? जब वो आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा दूसरे मेटल के कंपैरिजन में। So metal which is more reactive than another metal lose electrons easily, yes, ठीक है, यस दिस इज ट्रू। तो सुनील भाई अगर मैं ए को रिएक्टिव बोल रहा हूं बी से, इसका मतलब ए इजीली इलेक्ट्रॉन्स लूज कर रहा है एज कंपेयर टू बी। अगर एक मिनट, अगर if A is more reactive, A is more reactive than B, it means it loses electron or electrons easily than B. समझ में आ गई बात जी? अगर मैं बोल रहा हूं कि ए ज्यादा रिएक्टिव है, इफ मेटल ए, लिख लो, स्पेसिफाई कर लो, if metal A, if metal A is more reactive than metal B, अगर एक धातु ए दूसरे धातु बी से ज्यादा रिएक्टिव है, इसका यह मतलब है कि वो इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉन्स को आसानी से लूज कर देता है एज कंपेयर टू बी। पहली बात याद, कंसेप्ट नंबर पहला याद कर लीजिए, ये यहां पर रिएक्टिविटी सीरीज वाले कंसेप्ट पे अप्लाई करूंगा। कंसेप्ट पहला याद हो गया क्या? फर्स्ट कंसेप्ट याद हो गया क्या कि एक धातु ज्यादा रिएक्टिव है दूसरे धातु से तब, या एक मेटल ज्यादा रिएक्टिव है दूसरे मेटल से तब, जब वो इलेक्ट्रॉन्स इजीली लूज कर देगा। ठीक है, जब वो इलेक्ट्रॉन्स को इजीली लूज कर देगा। आगे चलते हैं, ठीक है। <clears throat> दूसरा, the metal which reacts at a lower temperature than the one which doesn't react or react slowly is more reactive. Is it true or false? एक मेटल दूसरे मेटल से ज्यादा रिएक्टिव है अगर वो लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट कर लेता है देन अनदर मेटल जो रिएक्ट नहीं करता या स्लोली रिएक्ट करता है। क्या होगा आंसर? जल्दी से बताओ फटाफट से, फटाफट फटाफट फटाफट। मान लीजिए मैंने बोला कि एक मेटल जो है वो बहुत लोअर टेम्परेचर, लोअर तापमान पर रिएक्ट कर लेता है दूसरे मेटल के कंपैरिजन में। जो दूसरा मेटल है वो रिएक्ट ही नहीं करता या बहुत धीरे से रिएक्ट करता है, है ना। तो metal which reacts at a lower temperature than the one which doesn't react और रिएक्ट स्लोली is more reactive. तो ये मेटल ज्यादा रिएक्टिव होगा क्या?
हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना, हाँ या ना? ऑब्वियसली हाँ यार, कोई दिक्कत नहीं है। जो लोअर टेम्परेचर पर रिएक्ट कर रहा है वो क्या है? Aanchal, AD gamers, Bhumika, Kiran Sharma, Ruby, never smile, Ayush, Shubham and Manish Patel. ठीक है, ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए। True. The metal which reacts at lower temperature, क्या मतलब है भाई इसका? अगर मैंने बोला कि एक धातु या एक मेटल लोअर टेम्परेचर पर रिएक्ट करता है दूसरे मेटल के कंपैरिजन में, जो या तो रिएक्ट नहीं करता या बहुत धीरे धीरे रिएक्ट करता है, तो मैं यहां पर क्या बोलूंगा राजा बेटा, मैं यहां पर क्या बोलूंगा राजा बेटा, याद करो ये कंसेप्ट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम कंफ्यूज होते हो। अब ये सारे के सारे कंसेप्ट देखना मैं कैसे तुम्हारी रिएक्टिविटी सीरीज बनाने के तरफ पे अप्लाई करूंगा। अगर मैंने बोला बेटा कि जो ए है वो लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट करता है, suppose A reacts at, suppose A reacts at a lower temperature than metal B, A react करता है lower temperature than metal B, तो मैं ये कह सकता हूं कि ए जो है वो ज्यादा रिएक्टिव मेटल है बी के कंपैरिजन में। समझ में आया? क्लियर हो गई बात? जी भैया, ठीक है, समझ में आ गई बात? हाँ। तो अगर ए जो है वो ज्यादा लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट करता है देन बी, here B दो कंडीशन शो कर सकता है, ईदर डजंट रिएक्ट और react slowly than B, react slowly than A. ठीक है, it means A is more reactive metal than B. तो अगर आपके पास दो धातु है, एक धातु दूसरे धातु के कंपैरिजन में ज्यादा लोअर टेम्परेचर पर रिएक्ट कर लेता है, अब ये या तो रिएक्ट ही नहीं करता या बहुत धीरे रिएक्ट करता है ए के कंपैरिजन में, तो आप ये बोलेंगे कि ए ज्यादा रिएक्टिव है, यानी वो आतुर बैठा है, कितना भी टेम्परेचर हो इलेक्ट्रॉन ले जाओ, इलेक्ट्रॉन ले जाओ, मैं आतुर बैठा हूं रिएक्ट करने के लिए, तुम आओ और रिएक्शन करो। जैसे मान लो सोडियम और पोटेशियम, पोटेशियम ऐसा, अरे कितनी भी ठंड भैया रिएक्ट कर लेंगे ना, बाहर टेम्परेचर नेगेटिव आ रहे, नेगेटिव पॉजिटिव जो टेम्परेचर लो भैया इलेक्ट्रॉन ले जाओ, इलेक्ट्रॉन ले जाओ, रिएक्शन करनी है। ये मैग्नीशियम होगा या और नीचे चले जाओ कॉपर, कॉपर बोला भैया रिएक्ट ही नहीं करना, धीरे धीरे करेंगे आराम से। सोडियम पोटेशियम, हाँ भाई साहब इलेक्ट्रॉन ले जाओ, ले जाओ, ले जाओ, जल्दी रिएक्शन करेंगे, है ना। हाँ, तीसरा देखो बेटा कंसेप्ट तीसरा, ये तीन कंसेप्ट तुम्हारी रिएक्टिविटी सीरीज एक ही बार में क्लियर कर देंगे बेटा। तीन कंसेप्ट। कंसेप्ट तीसरा क्या है भैया? The metal which reacts more vigorously, बहुत तेज रिएक्ट करता है, and generates large amount of heat and light energy than another metal when reacting with the same substance at the same condition is more reactive. क्या मतलब है? कहने का तात्पर्य यह है कि अगर एक धातु दूसरे धातु के कंपैरिजन में बहुत तेज रिएक्ट करता है, जैसे मान लो कि दो धातु है और दोनों को तुमने सेम सब्सटेंस से रिएक्ट करवाया सेम कंडीशन पे, एक धातु बहुत तेज रिएक्ट कर रहा है और दूसरा बहुत धीरे रिएक्ट कर रहा है, एक बहुत ज्यादा हीट और लाइट निकाल रहा है, दूसरा बहुत कम निकाल रहा है, कौन सा ज्यादा रिएक्टिव होगा? कौन सा ज्यादा रिएक्टिव होगा? बहुत बढ़िया। Anjali, Mohammad Iqbal, Monu, Ajit, Anika, Doraemon, neighbour smile, Ansh, Faraz and क्या है? क्या है आंसर? है भाई इसका ट्रू, ये है आंसर। तो जैसे मान लो, जैसे मान लो at same conditions, at same conditions, क्या कर रहा हूं मैं? सेम कंडीशन की बात कर रहा हूं। सेम कंडीशन पे तुम्हारे पास दो धातु है, ए और बी। सेम कंडीशन पे तुम्हारे पास दो धातु है, ए और बी, दो मेटल है ए और बी, जी भाई, और दोनों के दोनों मेटल, राजा बेटा दोनों के दोनों मेटल रिएक्ट करते हैं सेम सब्सटेंस सी से। मेरी बात समझ में आ रही है क्या? सेम कंडीशन यानी सेम तापमान होगा, ये चलो मान लो अगर तुम पानी यूज कर रहे हो तो सेम टेम्परेचर पे पानी होगा 25 डिग्री सेल्सियस। तो सेम कंडीशन हमने ली, तो सेम कंडीशन पे दो मेटल मान लीजिए ए और बी रिएक्ट करते हैं सेम सब्सटेंस सी से, ठीक है जी भैया। मेटल ए ने रिएक्ट किया सेम सब्सटेंस सी से, मेटल बी ने रिएक्ट किया सेम सब्सटेंस सी से, प्रोडक्ट्स बने, साथ में बना हीट और साथ में बना लाइट, प्रोडक्ट बने साथ में बना हीट और साथ में बना लाइट, ठीक है। अब अगर मैं यहां पर बोलता हूं कि जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है एंड जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज हुई इन केस ए, इस ए केस में जिस स्पीड से उसने प्रोडक्ट बनाए, साथ ही साथ जितना अमाउंट ऑफ हीट और लाइट एनर्जी उसने निकाला, जिस स्पीड से रिएक्शन हुई, साथ ही साथ जितना अमाउंट ऑफ हीट और लाइट एनर्जी उसने निकाला वो ए में ज्यादा है बी से, तो इसका क्या मतलब है कि A is more reactive than B. Simple सी बात। तीन बात बताई मैंने, एक धातु दूसरे धातु से तब ज्यादा रिएक्टिव है जब वो इलेक्ट्रॉन्स को आसानी से रिलीज कर दे।
दूसरा मैंने क्या बताया, अगर एक धातु दूसरे धातु के कंपैरिजन में ज्यादा लोअर टेंपरेचर पे रिएक्ट कर जाता है, जैसे ए मेटल लोअर टेंपरेचर पे रिएक्ट कर रहा है लेकिन बी रिएक्ट नहीं कर रहा, या बहुत धीरे रिएक्ट कर रहा है ए के कंपैरिजन में, तब भी ए ज्यादा रिएक्टिव है। तीसरा मैंने बोला कि सेम कंडीशंस पे दो मेटल ए और बी है, दोनों सी सब्सटेंस से रिएक्ट करते हैं, metal A plus substance C, metal B plus substance C, product के साथ हीट और लाइट बनाते हैं, लेकिन जिस स्पीड से रिएक्शन हुई इससे तेज है। जो ए, ए सी से रिएक्ट कर रहा है और बी सी से रिएक्ट कर रहा है, ये जो स्पीड है इसके कंपैरिजन में ये तेज है और ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट निकल रही है, इसका मतलब ए ज्यादा रिएक्टिव है बी से। समझ गए? समझ गए? हाँ भैया। अब बस तीन कंसेप्ट, इन तीन कंसेप्ट से सारी चीजें मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। तुम याद रखना है तीन कंसेप्ट हर जगह लगाऊंगा, रिएक्टिविटी सीरीज में दूंगा, हाँ भैया ये तो लग गया यहां पे, देखो अब कैसे। सबसे पहला बेटा, ओ मेरे राजा बेटा, ओ मेरे राजा बेटा, ध्यान से देखो, reaction of metals with oxygen, धातु की अधातु से रिएक्शन हो रही है, ये मेटल या नॉन मेटल, इससे रिएक्शन हो रही है। पहली बात, almost all metals combine with oxygen to form metal oxides, यानी मोस्ट ऑफ द धातु एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से रिएक्ट करके मेटल का ऑक्साइड बनाते हैं। जैसे ये हमारे पास मेटल, मेटल में हमारे पास है कॉपर। कॉपर कौन से रंग का होता है? रेडिश ब्राउन रंग का होता है। क्या बात है भैया, बहुत बढ़िया। उसके बाद ऑक्सीजन जो हवा में प्रेजेंट है, ऑक्सीजन एक अधातु एक नॉन मेटल है, ठीक है। हाँ, जब आपने इन दोनों को गर्म किया बढ़िया तरीके से तो इन्होंने मेटल का ऑक्साइड दिया, दैट इज बेसिकली कॉपर का ऑक्साइड जो काले कलर का है। अब पहला डाउट, क्या हर केस में गर्म करना पड़ेगा? नहीं। क्या हर केस में मेटल को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में गर्म करना पड़ेगा? नहीं। अब यही चीज प्रूव करूंगा। बेसिक कंसेप्ट क्या है कि मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके मेटल का ऑक्साइड बनाता है। मेटल ऑक्सीजन मेटल का ऑक्साइड, मेटल ऑक्सीजन मेटल का ऑक्साइड।
ठीक जी। तो सुनील भाई, most of the metals oxygen के साथ रिएक्ट करके मेटल का ऑक्साइड बनाते हैं। हम राजा बच्चे हैं, हमें यह बात समझ में आ गई। आपने बताया कॉपर ऑक्सीजन की प्रेजेंस में रिएक्ट करता है, यानी जो हवा में 20.95% ऑक्सीजन है, इसके प्रेजेंस में आप कॉपर को गर्म कीजिए, कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा काले कलर का। ठीक है, समझदार बच्चे, आगे आगे चले। ठीक है, अब मैं कंडीशन क्या ले रहा हूं मेरा राजा बेटा, रूम टेम्परेचर या फिर लो हीटिंग। अब मैं ये देखना चाहता हूं कि कम टेम्परेचर पे कौन रिएक्ट करता है। The one which reacts at the lower temperature is more reactive. अभी पढ़ाया, ऐसा धातु जो कम टेम्परेचर पे रिएक्ट करे वो ज्यादा रिएक्टिव, जिसको मुझे ज्यादा टेम्परेचर देना पड़ रहा है वो तब रिएक्ट कर रहा है, वो कम रिएक्टिव होगा। अब इसके पीछे भी साइंस है। जब हम ज्यादा किसी चीज के टेम्परेचर को बढ़ाते हैं तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ने लगती है, वाइब्रेशंस बढ़ने लगते हैं, तो वो फटाफट से रिएक्ट करता है। लेकिन जो लो टेम्परेचर पे भी रिएक्ट कर जाए वो तो नेचुरली क्या बोलेंगे आप, ये तो भयंकर है। लो रिएक्टिव हाई रिएक्टिव में क्या मतलब हुआ? जैसे कि जो लो टेम्परेचर पे रिएक्ट कर रहा है और हाई टेम्परेचर पे रिएक्ट कर रहा है, क्या डिफरेंस हुआ? लो टेम्परेचर वाला वो बच्चा है जिसको बोलने की जरूरत नहीं पड़ रही है, खुद से पढ़ रहा है। यानी लो टेम्परेचर पे वो मेटल है जिसको हमें खुद से पुश करने की जरूरत नहीं पड़ रही, खुद ही रिएक्ट कर रहा है। और हाई टेम्परेचर पे यानी कि वो बच्चा जिसको हमें बोलना पड़ रहा है पढ़ाई कर पढ़ाई कर पढ़ाई कर, हाई टेम्परेचर पे वो मेटल वो धातु है जिसे हमें टेम्परेचर देना पड़ रहा है, अरे रिएक्ट कर कर, समझे? हाँ, तो वो कम रिएक्टिव हुआ। अब जैसे रूम टेम्परेचर यानी कि 25 डिग्री सेल्सियस या फिर आप लो हीटिंग करेंगे तो क्या होगा? अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। सबसे पहले सिल्वर गोल्ड एंड प्लेटिनम ना तो रूम टेम्परेचर पे रिएक्ट करेंगे ना ही लो हीटिंग पे रिएक्ट करेंगे, सीधा लिख दो नो रिएक्शन। ऑक्सीजन से कोई रिएक्शन नहीं करेंगे, सिल्वर गोल्ड और प्लेटिनम कोई रिएक्शन ही नहीं करेंगे। अच्छा ठीक है, अब देखो इनके जस्ट अपोजिट, इधर आओ पोटेशियम पे आओ और सोडियम पे आओ, कुछ मत करो, चुपचाप रूम टेम्परेचर पे रख दो। इतने खतरनाक है, रूम टेम्परेचर पे आग लग जाएगी इनमें, आग। भाई साहब ये इतने खतरनाक मेटल है, आप ये देखिए, ये बोल रहे हैं हम तो रेडी बैठे हैं, तुम तो भाई साहब हमको ठंड में रख दो, हम तो ठंड में भी रिएक्ट कर जाएंगे। यानी कितनी भी कठिन परिस्थिति हो हम रिएक्ट करेंगे, यानी हम पढ़ाई करेंगे। ये पढ़ाकू बच्चे हैं।
समझ गए? तो ये प्रोडक्ट बनाएगा पोटेशियम ऑक्साइड, ये बनाएगा सोडियम ऑक्साइड। अभी मैं पर ऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड कंसेप्ट पे नहीं जा रहा, only oxide, potassium oxide, sodium oxide. कौन से कलर का? ये पीले कलर का, ये सफेद कलर का। ये रूम टेम्परेचर पे पड़े पड़े जल रहे भाई साहब, रूम टेम्परेचर पे बैठे हैं, रूम टेम्परेचर रख दिया, ओ भैया आग लग गई। कौन से कलर की आग? लाइलैक या फिर पेल पर्पल। भैया याद करना है क्या? अगर इस चैप्टर से एनालिटिकल स्किल का सवाल आया तो ऐसे ही सवाल आएंगे। एग्जाम्पलर में एक सवाल है कि एक मेटल जलता है गोल्डन येलो फ्लेम से, गोल्डन येलो फ्लेम से जलता है कौन? कौन जलता है? या गोल्डन कलर की फ्लेम से कौन जलता है? सोडियम। तो पोटेशियम और सोडियम को तुमने रूम टेम्परेचर पे रख दिया, भाई साहब ये बना देंगे पोटेशियम ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड, पीले कलर का प्रोडक्ट, सफेद कलर का प्रोडक्ट, लाइलैक कलर की फ्लेम से जल भी रहे, आग लग गई आग, और ये ऑरेंज या गोल्डन येलो कलर की फ्लेम से जल रहे हैं। देख रहे हो, अलग ही चल रहा है भाई साहब। क्या है भाई, क्या खाते हो तुम लोग? बात करो calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, ये जितने metals हैं ये एयर से रिएक्ट करके, एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन से रिएक्ट करके calcium oxide, magnesium oxide, aluminium oxide, zinc oxide, iron two comma three oxide है ये फेरस फेरिक ऑक्साइड, और ये पीबीओ। ये कौन से कलर का होगा? ये अगेन आपका व्हाइट कलर का होगा, इसका मतलब है व्हाइट। ये भी आपका कौन से कलर का होगा? व्हाइट। ये भी आपका कौन से कलर का होगा? व्हाइट। ये भी आपका कौन से कलर का होगा? व्हाइट। ये होता है F E O dot F E two O three. ये कौन से कलर का होगा? ये होगा ब्लैक। ये पीबीओ येलो। रूम टेम्परेचर पे ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करके खुद के ऊपर क्या बना देते हैं? Protective layer, protective layer of oxides. ठीक है जी। अब अगर हम लो हीटिंग पे जाएं तो कॉपर क्या करता है? लो हीटिंग पे अभी जस्ट बताया था, जब हम कॉपर को लो हीटिंग करते हैं, लो हीटिंग, इनको अगर आप रूम टेम्परेचर पे रख देंगे या इनको अगर आप लो हीटिंग करेंगे तो ये ये बिहेवियर शो करते हैं। लेकिन अगर आप कॉपर को रूम टेम्परेचर पे रख देंगे कोई रिएक्शन नहीं होगी। ऑन लो हीटिंग वो रिएक्ट करेगा और वो क्या बनाएगा? कॉपर का ऑक्साइड बनाएगा जो काले कलर का होगा। क्या इनमें से कोई भी रूम टेम्परेचर पे या हल्का सा गर्म करने पे जलेगा? नहीं जलेगा। तो यहां पर लिख दीजिएगा नो फ्लेम, नो फ्लेम इसका मतलब, इसका मतलब नो बर्निंग। पढ़ाया था जिन्होंने मेरे से पढ़ा है, कंबशन का एक प्रकार होता है बर्निंग। अगर आपके कंबशन प्रोसेस में लाइट एनर्जी फ्लेम के फॉर्मेट में है तो बर्निंग, और अगर आपके कंबशन के प्रोसेस में लाइट एनर्जी ग्लो के फॉर्मेट में है तो स्मोल्डरिंग। जैसे मोमबत्ती जलती है तो फ्लेम आती है पीले कलर की, that is burning. अगरबत्ती जलती है तो लाल कलर का एक टिंज आता है, इसे कहते हैं ग्लो, स्मोल्डरिंग। पढ़ा चुका हूं, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में भी देखा था तुमने। तो अगर इनको रूम टेम्परेचर या लो हीटिंग पे मैं रखता हूं तो पोटेशियम और sodium, potassium oxide, sodium oxide, पीला प्रोडक्ट, व्हाइट प्रोडक्ट, लाइलैक कलर की फ्लेम, पेल पर्पल फ्लेम, ये ऑरेंज और ये गोल्डन येलो फ्लेम, ऐसे जलते हैं। और magnesium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead अपने ऊपर प्रोटेक्टिव लेयर बना लेते हैं। और कॉपर अपने ऊपर हल्का सा अगर आपने गर्म किया, कॉपर रूम टेम्परेचर पे रिएक्ट नहीं करता, लेकिन आपने अगर इसको गर्म किया तो एक कॉपर ऑक्साइड बना लेगा जो कि काले कलर की लेयर होगी। क्या ये कोई फ्लेम से जलते हैं? नहीं। ये बात कब की है? ये बात है रूम टेम्परेचर या फिर लो हीटिंग की। अब इससे रिलेटेड एक एक्टिविटी है कि अगर आप इसको लेबोरेटरी में हाई टेम्परेचर पे गर्म करें, बंसन बर्नर के ऊपर गर्म करें तो क्या होगा? अब मान लीजिए आपने स्ट्रॉन्ग हीटिंग कर रहे हैं in the presence of oxygen, एकदम तगड़ा गर्म कर रहे हैं, ठीक है, रूम टेम्परेचर वाली भी क्या है, इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन ही है, इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन ही है ये। उसी प्रकार अब अगर आप इनको एकदम तगड़ा गर्म करें, अब देखो राजा बेटा तुम क्या कर रहे हो, टेम्परेचर को बढ़ा रहे हो, समझ में आ रहा है, टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हो। इससे एक बात समझ में आती है, जो धातु जितने कम टेम्परेचर पे रिएक्ट करता है और ज्यादा तेज रिएक्ट करता है, ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट निकालता है, ज्यादा रिएक्टिव। सुनील भैया, सुनील भैया, कम टेम्परेचर पे ये दोनों तेज रिएक्ट करते हैं और ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट एनर्जी निकालते हैं। अरे फ्लेम्स निकालने लग रहे हैं, आग लग गई है, लेकिन उसी सेम तापमान पे ये कुछ नहीं कर रहे, ये तो रिएक्ट ही नहीं कर रहे, और ये कर रहा है तो भी ये फ्लेम नहीं निकाल रहा। तो ये जितने भी हैं रिएक्ट तो करेंगे लेकिन फ्लेम नहीं निकालेंगे। रिलेट कर पा रहे हो? ये लो टेम्परेचर पे बहुत तेज रिएक्ट कर रहे हैं इन सबके कंपैरिजन में, और ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट एनर्जी निकाल रहे हैं इनके कंपैरिजन में, तो ज्यादा रिएक्टिव यही हुए। पर चलो मैं तापमान को थोड़ा बढ़ाता हूं तो देखता हूं कोई रिएक्ट करेगा क्या। अब मैंने तापमान को थोड़ा बढ़ाया है, स्ट्रांग हीटिंग मतलब मैंने तापमान को बढ़ा दिया, स्ट्रांग हीटिंग का मतलब मैंने तापमान को बढ़ा दिया। अब देखता हूं कौन ज्यादा तेज रिएक्ट करता है। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। समझ पा रहे हो? किताब में एक एक्टिविटी देके छोड़ दिया है, ध्यान से समझो, बहुत बढ़िया Concept है।
अब इनको गर्म किया, पोटेशियम और सोडियम कह रहे देख बावड़ा हो गया ये, है ये बावड़ा हो गया, मैं तो बिना हाई टेम्परेचर के ही बहुत तेज रिएक्ट कर रहा हूं, अब तू मुझे हीट देगा तो मैं और तेज रिएक्ट करूंगा, धमाका कर दूंगा, धमाका धमाका मतलब इतनी तेज रिएक्शन करूंगा कि तेरे को बोलना पड़ेगा हाईली विगरस। भाई जब मैं लो टेम्परेचर पे रिएक्ट कर रहा हूं तो तेरे को ये नहीं समझ में आ रहा कि तू मुझे गर्म करेगा तो मैं और तेज रिएक्ट करूंगा। मैं तो रूम टेम्परेचर पे ही धमाका कर रहा हूं, तू गर्म करेगा तो मैं तो और तेज धमाका करूंगा। तो अब ये प्रोडक्ट क्या बनाएगा? पोटेशियम का ऑक्साइड, सोडियम का ऑक्साइड। बाप रे, इसका रंग क्या होगा? ये होगा पीला, ये होगा सफेद। लाइलेक फ्लेम यानी कि पेल पर्पल फ्लेम होगी, और ऑरेंज का मतलब हो गया कि गोल्डन येलो, ऑरेंज या फिर गोल्डन येलो फ्लेम होगी। अब गेम थोड़ा पलटते हुए नजर आएगा। अब हम स्ट्रांग हीटिंग दे रहे हैं, बहुत तेज गर्म कर रहे हैं, तो कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम भी उठ के आएंगे, बोलेंगे भैया हमका भी रिएक्ट करना दो ना। विग्रस, विग्रस, इनकी सबसे तेज, इनकी थोड़ी धीरे। समझ में आ रही है बात? क्लियर है बात? क्लियर है? क्लियर है? चलो, इनकी सबसे तेज होगी, इनके कंपैरिजन में इनकी थोड़ी सी धीरे होगी। अब देखो मस्त बात बताता हूं, तुम कहते हो कि सिर्फ एक मेटल सफेद कलर की फ्लेम से जलता है, ऐसा नहीं है राजा बेटा, ऐसा नहीं है मेरे राजा बेटा। अब सुनील भैया की क्लास में आए हो तो ये भी जान के जाओ, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम को जब आप एयर के प्रेजेंस में स्ट्रांगली हीट करेंगे तो प्रोडक्ट क्या बनेगा? Calcium oxide, magnesium oxide, aluminium oxide, सफेद सफेद सफेद। मजे की बात, फ्लेम कौन सी होगी? White white white, white dazzling flame, तीनों में व्हाइट डेजलिंग फ्लेम। तो तीन metals हैं जो व्हाइट डेजलिंग फ्लेम से बर्न करते हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, और तीनों जो ऑक्साइड बनाएंगे, metal plus oxide will give metal oxide, तो तीनों का जो ऑक्साइड बनेगा सफेद कलर का बनेगा, व्हाइट डेजलिंग फ्लेम से बर्न करेंगे। इस फ्लेम में, इस फ्लेम में रेडिश टिप भी आएगी। कैल्शियम के केस में एक रेडिश कलर की टिप आती है फ्लेम में। जब आप इसको जलाते हैं तो व्हाइट डेजलिंग फ्लेम होती है, लेकिन ऊपर हल्का सा एक रेडिश फ्लेम आता है। क्योंकि इसलिए बता रहा हूं भाई, आपने पहले क्यों नहीं बताई ये वाली बात, क्योंकि इस वाले में मैं एक ncert एक्टिविटी बताऊंगा जहां पर फ्लेम टेस्ट भी है। तो ये कुछ लोग बोलते हैं डायरेक्टली रेड है, प्योरली व्हाइट होती है और ऊपर जो आखिरी वाला पार्ट है कॉर्नर, वो रेडिश होता है। मतलब पूरी व्हाइट फ्लेम होगी और इसका जो टिप होगा वो रेडिश होगा।
ठीक है, तो अब जब मैं तापमान बढ़ा रहा हूं तो ये तो बहुत भयंकर तेज रिएक्ट कर रहे हैं, ये इनसे थोड़ा धीरे रिएक्ट कर रहे हैं, ये मेटल के ऑक्साइड बना रहे हैं, ये भी मेटल के ऑक्साइड बना रहे हैं, ये पीला सफेद, इन सबका भी सफेद, और इनका फ्लेम निकल रही है, इनका भी फ्लेम निकल रही है, जल रहे हैं बिल्कुल एकदम भयंकर फ्लेम निकाल रहे हैं। अच्छा बहुत बढ़िया, मैग्नीशियम वाला तो दिखा भी चुका हूं। फिर आता है कौन? जिंक। अब इसकी जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है मॉडरेट है, मॉडरेट स्पीड ऑफ रिएक्शन। अब इतना तेज गर्म करने के बाद भी क्या है? मॉडरेट, मतलब मम्मी पापा ने कितना भी डांट दिया, कह रहा है तो भी थोड़ा ही पढ़ूंगा, एवरेज पढ़ाई करूंगा। तो क्या है? जिंक ऑक्साइड का फॉर्मेशन करता है, सफेद कलर का बनता है ये पाउडर, कौन से कलर का? व्हाइट कलर का पाउडर होता है। ठीक है, कौन से कलर की फ्लेम से बर्न करता है? याद कीजिए लाइट ब्लू कलर की फ्लेम से बर्न करता है आपका जिंक, लेकिन जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है अभी भी मॉडरेट है। उसके बाद बात करते हैं आयरन की। आयरन को अगर आप बहुत तेज गर्म करेंगे तो बनाएगा Fe3O4, काले कलर का ऑक्साइड होता है। Fe3O4 is nothing but FeO.Fe2O3, एक मिक्स्ड ऑक्साइड है, पढ़ा चुका हूं। ये स्पार्कल्स प्रोड्यूस करता है, कोई फ्लेम नहीं। अब देख रहे हो तुम जैसे जैसे नीचे भी आते जा रहे हो तुम्हें एक चीज ऑब्जर्व हो रही है। तो ये मैंने अरेंज किया है इस फॉर्मेट में रिएक्टिविटी सीरीज के, लेकिन ऐसा तब लोगों को पता नहीं था, वो अरेंज करना चाहते थे। तो तुम ऐसे ऑब्जर्व करके देखो तो ये फ्लेम प्रोड्यूस कर रहा है, ये कर रहे हैं, कर रहे हैं। अब धीरे धीरे स्पीड ऑफ रिएक्शन भी घटती जा रही है, amount of heat and light generation घटता जा रहा है। जब यहां से नीचे आ रहे हैं ये फ्लेम जनरेट करना ही बंद कर देगा, मतलब कम amount of heat and light निकलेगी। मैंने आपको बताया था कि सेम कंडीशन पे अगर एक सब्सटेंस सेम सब्सटेंस से रिएक्ट कर रहा है, सेम कंडीशन पे अगर एक मेटल सेम सब्सटेंस से रिएक्ट कर रहा है, सेम कंडीशन यानी strong heating in the presence of oxygen, strong heating is the same condition. और ये जो metals है ये किससे रिएक्ट कर रहे हैं? सेम सब्सटेंस ऑक्सीजन से रिएक्ट कर रहे हैं। तो जो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा वो ज्यादा रिएक्टिव, साथ ही साथ ज्यादा amount of heat and light generate करेगा। ये देखो ज्यादा amount of heat and light generate करेंगे, ये कम करेंगे, ये और कम, ये बिल्कुल ही नहीं करेंगे। इसका मतलब ये रिएक्टिविटी सीरीज का ऑर्डर बनता जा रहा है। समझ रहे हो? हाँ। आयरन के केस में स्पार्कल्स निकलेंगे, कोई फ्लेम नहीं निकलेगी। भैया ये क्या बोल दिया आपने? डेली लाइफ से लिंक करो, करता हूं। लोहे के सरिये को कटते हुए देखा है कभी? लोहे का सरिया होता है ना, उसको ऐसे लेके काटते हैं। जब लोहे के सरिये को काटते हैं तो बहुत ज्यादा चिंगारी निकलती है, स्पार्कल्स निकलते हैं। क्यों?
एयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट है, हाँ। लोहा ये रहा, हाँ। काट रहे हो, हाँ। जब काटोगे तो लोहे के बीच में, जिससे कटर से काट रहे हो लोहे के बीच में क्या होगा, फ्रिक्शन, फ्रिक्शन से निकलेगा हीट, मतलब तुमने स्ट्रांगली हीट किया आयरन को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, चिंगारी निकलेगी। क्या निकलेगी? चिंगारी। लोहा है उसको काट रहा हूं, कटर से काटूँगा, कटर से काटूँगा तो लोहे और कटर की वजह से क्या होगा भाई, दोनों ये मूव करेंगे, कांटेक्ट में होंगे, तो फ्रिक्शन फोर्स, फ्रिक्शन से हीट जनरेट होगा। हीट मिल रहा है आयरन को in the presence of oxygen, Fe3O4 बनाएगा, साथ ही साथ स्पार्कल जनरेट करेगा, कोई फ्लेम जनरेट नहीं करेगा, चिंगारी निकलेगी, चिंगारी। सुनील भी अगर मैं पाउडर्ड ले लूं तो, अगर आपने पाउडर्ड, पाउडर्ड आयरन अगर आपने ले लिया, या फिर अगर आपने छोटे आयरन फाइलिंग्स ले लिए, मतलब आयरन के छोटे छोटे टुकड़े या फाइलिंग्स ले ली, तो ये बर्न करेंगे with the flame, burn with the flame, याद रखना। बट अगेन जो स्पीड ऑफ रिएक्शन है यहां से बहुत ज्यादा कम होगी। फिर सुनील भाई अगर हमने लेड को गर्म किया तो वो लेड ऑक्साइड बनाएगा, कॉपर को गर्म किया तो कॉपर ऑक्साइड बनाएगा, ये पीले कलर का, ये काले कलर का, लेकिन देयर इज नो फ्लेम, कोई फ्लेम जनरेट नहीं होगी। इससे हमें एक अंडरस्टैंडिंग आ रही है सुनील भाई, आपने बताया था same condition, strong heating, same substance, oxygen, अगर इनसे ये मेटल रिएक्ट करेंगे तो जो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, हाईली विगरस, विगरस, मॉडरेट, वो ज्यादा रिएक्टिव, साथ ही साथ जो ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट जनरेट करेगा, देखिए अमाउंट ऑफ लाइट धीरे धीरे घट रहा है, फ्लेम से अब ये क्या है स्पार्कल्स पे आ गया, यहां पे कोई फ्लेम नहीं है, तो इसका मतलब ये कम रिएक्टिव होते जा रहे हैं। और नीचे आओगे तो क्या मिलेगा, नो रिएक्शन, खत्म काम। अब इससे कंक्लूजन बताता हूं तुम्हें, एक कंक्लूजन तुम्हें बताता हूं, ध्यान से सुनना, एक कंक्लूजन बताता हूं, ध्यान से सुनना, एक कंक्लूजन बताता हूं, ध्यान से सुनना। कंक्लूजन, पोटेशियम एंड सोडियम, ध्यान से सुनना बेटा, potassium and sodium are most reactive, इतना तो तुम्हें पता लग ही गया होगा। अगर मैं तुमको यह चीज बताता और बोलता कि एनालाइज करो तो तुम यह बोलते कि सुनील भाई आपने यह बताया था कि वो धातु जो लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट कर ले वो ज्यादा रिएक्टिव है, पर आपने बताया कि रूम टेम्परेचर और लो हीटिंग पे तो most of the metals react कर रहे थे। अच्छा, फिर दूसरी चीज मैंने क्या बताई कि अगर सेम मेटल, सेम मतलब जो आपके पास जो metals है वो किसी सेम कंडीशन पे सेम सब्सटेंस से रिएक्ट करें और ज्यादा तेज रिएक्ट करें, साथ ही साथ ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट जनरेट करें, ज्यादा रिएक्टिव है। पोटेशियम और सोडियम रूम टेम्परेचर के ऊपर या लो हीटिंग के ऊपर सेम कंडीशन है, सेम सब्सटेंस ऑक्सीजन है, हाँ।
क्या कर रहे थे? ज्यादा तेज रिएक्ट कर रहे थे, साथ ही साथ ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट जनरेट कर रहे थे। बाकी किसी ने तो यहां पे हीट और लाइट जनरेट नहीं किया, है ना। ये देखो रूम टेम्परेचर पे भाई साहब इनने हीट और लाइट जनरेट करा, इनने से किसी ने नहीं करा, तो ये सबसे ज्यादा रिएक्टिव। अच्छा, साथ ही साथ, साथ ही साथ ये सबसे ज्यादा रिएक्टिव, साथ ही साथ ये सबसे लीस्ट रिएक्टिव, ये तो रिएक्टिव ही कर रहे हैं। तो ये दो कंक्लूजन मेरे लिए सबसे इजी है कि ये सबसे आखिरी में होंगे, सबसे ऊपर होंगे। समझदार हो, अरे इसको सबसे ऊपर रखूंगा ना, क्योंकि ये इन सबसे तेज रिएक्ट कर रहे हैं, साथ ही ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट और लाइट निकाल रहे हैं, तो सबसे ऊपर, और ये सबसे नीचे होंगे क्योंकि रिएक्ट ही नहीं कर रहे। हाँ, ये दो चीजें हमें समझ में आ गई, ये दो कंक्लूजन तो समझ में आ गए। सुनील भाई, आपकी दोनों बातों से मैं अग्री करता हूं कि silver, gold and platinum are least reactive, पर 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 ये मोस्ट रिएक्टिव, ये लीस्ट रिएक्टिव। पर क्या आपको इसके बारे में पता है क्या? क्या आपको इसके बारे में पता है क्या? हमें यह पता है कि पोटेशियम और सोडियम मोस्ट रिएक्टिव है, हमें यह पता है कि silver, gold and platinum least reactive है, लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं इन दोनों के बीच में बताइए कौन ज्यादा रिएक्टिव कौन कम रिएक्टिव, आप नहीं बता पाएंगे। इन तीनों के बीच में कौन ज्यादा रिएक्टिव कम रिएक्टिव है, यह आपको पूछूं तो आप बता पाएंगे? नहीं बता पाएंगे। ठीक है, और सुनील भाई ये तो समझ में आ रहा है कि जो कैल्शियम है, एल्यूमिनियम है एंड मैग्नीशियम है, ये रिएक्टिव metals है, है ना। ये calcium, magnesium and aluminium are less reactive than potassium and sodium. इतना तो समझ में आ रहा है, क्योंकि ये सबसे तेज रिएक्ट कर रहे थे, ये उनसे थोड़ा धीरे रिएक्ट कर रहे थे, तो यार लेस रिएक्टिव देन दिस, है ना, are less reactive than this, इसको हटा देते हैं। बट अगेन अब इन तीनों में सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, क्या मुझे यह पता है क्या? क्या मुझे यह पता है इन तीनों में सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है? मैं आपसे पूछता हूं, क्या इन तीनों में सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, आप मुझे बता सकते हो? अभी नहीं। अच्छा, एक और सुनील भैया, सुनील भैया, zinc, iron, lead and copper, ये लेसर रिएक्टिव है than potassium, sodium, calcium, magnesium and aluminium. ये बात तो समझ में आती है कि zinc, iron, lead and copper इन सबसे कम रिएक्टिव है। क्यों? जिंक का स्पीड ऑफ रिएक्शन बहुत मॉडरेट है, आयरन तो फ्लेम निकालता ही नहीं है, लेड और कॉपर तो बिल्कुल ही फ्लेम या लाइट एनर्जी निकाल ही नहीं रहे हैं। ठीक है, ये लोग तो लाइट एनर्जी निकालते हैं, ये, ये दोनों, ये तीनों, तो इसका मतलब ये सबसे ऊपर होंगे, ये बीच में होंगे और ये उसके बाद होंगे। लेकिन, लेकिन इसमें एक और चीज है, क्या एक कंक्लूजन और है कि भाई जो जिंक है वो लाइट ब्लू फ्लेम निकालता है, और आयरन जो है वो स्पार्कल्स तो निकालता है एटलीस्ट। हाँ, तो इसका मतलब ये आयरन से ज्यादा रिएक्टिव है, और आयरन किससे ज्यादा रिएक्टिव है? लेड और कॉपर से। लेकिन which is more reactive between lead and copper ये नहीं पता। मैं क्या बोलना चाहता हूं, बहुत बहुत धन्यवाद मेरे भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। चलो, मुझे इतना एनालिसिस हो रहा है कि जिंक, आयरन, लेड और कॉपर मेरे इन एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच से कम रिएक्टिव है। मुझे दूसरी एनालिसिस ये भी हो रही है, मेरे पास यहां पर दो एनालिसिस है, इसी के अंदर मेरे पास दो एनालिसिस है, एक ये और दूसरी ये। दूसरी मेरे को ये कहती है कि चलो जिंक, आयरन, लेड और कॉपर में आपस में कंपटीशन करा के देखो, तो जिंक लाइट ब्लू कलर की फ्लेम निकाल रहा है, तो जिंक बोलेगा मैं लाइट तो निकाल रहा हूं ना। आयरन बोलेगा ऐसे तो मैं भी चिंगारी निकाल रहा हूं। लेड और कॉपर बोलेंगे हम तो कुछ निकाल ही नहीं रहे, तो बोले तुम नीचे बैठो। मैंने क्या बोला था, जो ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी निकालेगा वो ज्यादा रिएक्टिव है। अब ये निकाल ही नहीं रहे ये दोनों, तो ये दोनों नीचे आएंगे, लेकिन अब इन दोनों में ज्यादा रिएक्टिव कौन है अगेन नहीं पता। तो इतनी सारी दिक्कतें आने लगी। तुम इनको सबसे ऊपर रखोगे लेकिन फर्स्ट पे कौन, सेकंड पे कौन, ये नहीं पता। इनको बीच में रखोगे तो सेकंड के बाद थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ पे कौन, इनको सबसे नीचे रखोगे तो इनमें सबसे आखिरी में कौन, और इनको यहां पर इन, इन तीनों के तो ऊपर रखोगे और बाकी इन पांचों के नीचे रखोगे, लेकिन इसमें अब ऑर्डर क्या है, चलो जिंक के नीचे आयरन हो गया ये समझ गया मैं, लेड और कॉपर में क्या ऑर्डर होगा। तो यहां पर बहुत सारा कंफ्यूजन आ जाता है। तो केमिस्ट ने बोला चलो एक काम करते हैं, पानी से रिएक्शन करवाते हैं, पानी से रिएक्शन करवाएंगे। अब उससे पहले एक सवाल और सेकंड चैप्टर से लिंक कर रहा हूं, आर मेटल ऑक्साइड्स और hydroxides only basic in nature? Second chapter में कुछ पढ़ाया था मैंने इससे रिलेटेड, बताना तो। क्या मेटल के ऑक्साइड्स और मेटल के हाइड्रोक्साइड सिर्फ बेसिक है नेचर में है? ऐसा है क्या? <coughs> बहुत बढ़िया। All metal oxides and hydroxides are only basic in nature.
खत्म बात, नहीं है ऐसा। अब देखो यहां भी कंफ्यूजन है, क्लियर करेंगे इसको। मिनाली, सहर, केडी एडिट्स, अभिनव, अभिजीत, नंदू, सोनिया, यथार्थ, प्रखर एंड श्री राधे। जो आज आखिरी तक रुकेगा ना, मैं आखिरी में पोल करवाऊंगा एक, ठीक है। जो आखिरी तक रुकेगा एक पोल करवाएंगे, यहां से उसको कंपेयर कर लेंगे कौन कौन था। तो जो अभी टॉपर है वहां तक रुकेंगे तो मजा आएगा। सवाल पूछूंगा जो पढ़ा है उससे रिलेटेड, टेंशन मत लो। वैसे रैंडमली कोई भी आंसर नहीं कर पाएगा। देखेंगे तब लीडर बोर्ड को, कोशिश करेंगे ट्रैक कर पाए। आर मेटल ऑक्साइड्स और hydroxides only basic in nature? नहीं। तो फिर क्या क्या होते हैं सुनील भाई? देखिए मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं या मेटल के जो हाइड्रोक्साइड्स हैं, आपको यह बात समझनी पड़ेगी मेरे दोस्त कि ये दो कैटेगरी में आपके अलाइन कर जाते हैं। एक जिनको आप बोल रहे थे कि बेसिक है और एक जिनको आप बोलते हैं कि एम्फोटेरिक है, ठीक। हाँ, अब बेसिक जैसे कि मान लीजिए मैंने आपको बोला कि भाई सोडियम का ऑक्साइड हो गया है ना, मैंने आपको बोला मान लीजिए कॉपर का ऑक्साइड हो गया, मैंने मान लीजिए बोला पोटेशियम का ऑक्साइड हो गया, एटसेट्रा। ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे? बेसिक ऑक्साइड्स हो जाएंगे। मैं बोलता हूं एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। एम्फोटेरिक का मतलब क्या होता है? देखिए एम्फोटेरिक का मतलब होता है दोगुला, एम्फ का मतलब होता है बोथ। क्या मतलब हुआ इसका? बोथ। बोथ का मतलब acid as well as base. अरे क्या बोल रहे हो, देख बेटा मेरी बात समझ, एम्फोटेरिक को याद करने का तरीका समझ। एम्फोटेरिक को याद करने का तरीका, गंगा गाए तो गंगाराम, यमुना गाए तो यमुनाराम, गंगा गाए तो गंगादास, यमुना गाए तो यमुना दास। मतलब देख अगर इसको इससे भारी बेस मिल गया तो वो आगे बोला क्यों रे तू बेस है? कहा, नहीं भाई साहब मैं तो एसिड हूं, आपको किसने बोला? अच्छा मान ले इससे भारी एसिड आया, आ भाई मैंने सुना कि तू आजकल एसिड बन के घूम रहा है, किसने बोला भाई साहब मैं तो बेस हूं, मेरे से रिएक्ट करो, सॉल्ट और पानी बनाओ। आप बेसिक आदमी हो, हाँ मैं एसिड हूं, तो अपन दोनों रिएक्ट कर लेंगे तो सॉल्ट और पानी बन जाएगा, हाँ बस खत्म बात। ये एम्फोटेरिक, समझे? हाँ। अब एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स या हाइड्रोक्साइड्स किसके होते हैं? इसके लिए आपको एम्फोटेरिक मेटल जानना पड़ेगा। ये सेकंड चैप्टर में भी तो पढ़ाया था रे राजा बेटा, अरे पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था second chapter acid basis salt में? हैं, एसिड बेसिस सॉल्ट में नहीं आए थे ना तुम? नहीं आए थे ना नॉटी बॉयज, तुमको नहीं पढ़ाया कि मैंने वहां पे? एम्फोटेरिक मेटल ऐसे भी पीजेड, सब PZ, tin, aluminium, beryllium, lead, zinc. अपने कोर्स में कौन कौन से हैं अभी? एल्यूमिनियम, जिंक, और भी बहुत सारे होते हैं, एटसेट्रा लगा लेना बेटा। ऐसा नहीं कि यहीं पे गेम खत्म हो गया, अभी मैं एक्सेप्शन बताऊंगा तो फिर रोने लगोगे, ओ आयरन हाइड्रोक्साइड कैसे आ गया यहाँ पे, झूठ बोल रहे हो आप। इसीलिए सिर्फ इतने याद रखो, उसमें भी एल्यूमिनियम और जिंक याद रखो।
तो मेटल के ऑक्साइड्स या हाइड्रोक्साइड्स क्या बेसिक है सिर्फ नेचर में? नहीं, कुछ बेसिक है जैसे ये, कुछ एम्फोटेरिक है। एम्फोटेरिक मतलब दोनों acid as well as base दोनों की तरह बिहेव करेंगे। भारी बेस मिल गया तो भाई साहब मैं एसिड, भारी एसिड मिल गया तो भाई साहब मैं बेस, एसिड। तो इनके जो ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स होंगे वो बेटा दोगुले होंगे, दोनों तरफ खेलेंगे। कैसे सुनील भैया, मेरे को एग्जाम्पल दो, बिना एग्जाम्पल के मजा नहीं आता। कोई बात नहीं बेटा, तू एग्जाम्पल लेकर जा। देख बेटा, अब ये बहुत भारी एसिड आ गया, क्या नाम है इसका? HCl। स्ट्रॉन्ग एसिड है कि नहीं है? हाँ, पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था? हाँ। और ये मान ले बेटा बहुत स्ट्रॉन्ग बेस आ गया NaOH, दोनों खतरनाक पार्टी है। हाँ भैया आ गई। हाँ, अब देख दोनों तरफ Al2O3 आया। पहले एसिड आके बोला, अरे भाई मैं सुना आजकल तू एसिड की तरह रिएक्ट कर रहा है। भाई साहब किसने बोला आपको, मैं तो बेस हूं। बोले प्रूफ कर। बोले देखो भैया मैं बेस, बोले हाँ। बोले आप एसिड, बोले हाँ। बोले base plus acid will give salt plus water. देख बेटा base plus acid will give salt plus water, यानी यहां पर आपके पास क्या था, मान लो ये कटायनिक पार्ट, मान लो ये अनायनिक पार्ट, मान लो ये कटायनिक पार्ट, मान लो ये अनायनिक पार्ट। कटायन अनायंस को एक्सचेंज करो राजा बेटा, कटायन अनायंस एक्सचेंज करो राजा बेटा। तो क्या है, ये कटायन अनायन के साथ AlCl3 बन गया, वाह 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 राजा बेटा। और H और O, ये H2O बनाएगा, वाह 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 वाह, क्या बात है। टाइप ऑफ रिएक्शन, हम सुनील भैया के बालक हैं, हमको आती है बात। कौन सी है बेटा? डबल डिस्प्लेसमेंट। क्यों? इसका cation anion, cation anion, cation anion का एक्सचेंज हो गया ना बेटा, ये कटायन इस अनायन के साथ, ये देख, ये कटायन इस अनायन के साथ, ये देख, तो कौन सी हो गई? डबल डिस्प्लेसमेंट हो गई। आहा मजा आ गया भैया। डबल डिस्प्लेसमेंट में कौन सा? न्यूट्रलाइजेशन। अब जैसे ही इसने रिएक्ट किया एल्यूमिनियम ऑक्साइड ने हाइड्रोक्लोरिक एसिड से सॉल्ट प्लस वाटर बनाया, यानी एल्यूमिनियम क्लोराइड प्लस वाटर बनाया, तो यहां से सोडियम हाइड्रोक्साइड उठ के आ गया। तो अब वो आके इससे पूछ रहा है, क्यों रे मैं क्या सुन रहा हूं? क्या भैया? मैं सुना कि तू आजकल बेस बन के घूम रहा है।
नहीं भैया, मैं तो एसिड हूँ, एसिड।
बोले मतलब?
भैया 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 मैं अमल हूँ, अमल, एसिड, अम्ल अम्ल।
बोले तो रिएक्ट करके दिखा। बोले भैया देखो acid plus base will give salt plus water. इसको भी बावड़ा बनाया, इसको भी बावड़ा बनाया, <laughs> इसको मजा आ गया। तो acid plus base will give salt plus water, sodium aluminate. अब ये एल्यूमिनेट जो है या जिंकेट जो है, मुझसे पढ़ा है तो पता है कि ये मिक्सचर ऑफ अनायंस होता है, ऑक्सी अनायन की कैटेगरी में है, तो इसमें ज्यादा जाना नहीं है। सोडियम एल्यूमिनेट एंड साथ में पानी, Acid plus base will give salt plus पानी, यानी मेरे दोस्तों ये दोनों के दोनों न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। क्या बात है, समझ में आया? देखो कैसे दल बदल दिया इसने, ये दल बदलू लोग देख रहे हो, तुम्हारे जीवन में भी होते हैं दल बदलू, देखो। हाँ, कोई बाहर ही आ गया, भाई साहब मैं तो बोल ही नहीं रहा था, इधर से ये आ गया, भाई साहब मैं तो बोल ही नहीं रहा था। एसिड आया बाहरी, इससे बात की, भाई साहब मैं तो बेस हूं, रिएक्ट कर लो पता लग जाएगा आपको। बोले ठीक, बेस को पता लगा, बेस भाई साहब मैं तो एसिड हूं, रिएक्ट कर लो पता लग जाएगा, रिएक्ट करके पता लगा लिया। तो ये कहलाते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स, हाइड्रोक्साइड्स। याद रहेगा राजा बेटा, कौन कौन से मेटल अपने कोर्स में है? एल्यूमिनियम और जिंक। इनके ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड कैसे होंगे? कैसे होंगे इनके ऑक्साइड्स और हाइड्रोक्साइड्स कैसे होंगे बेटा? एम्फोटेरिक होंगे। ठीक है, हाँ। अब एक cbse का प्रीवियस ईयर का एक सवाल करते हैं, आजा। cbse 2012, cbse ने बोला choose the amphoteric oxide among the following. कर लेगा बेटा चूज? इजी है क्या? है बेटा देख, इजी है क्या? जल्दी बता, बता बता बेटा, जल्दी बता, जल्दी बता, चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स में, चैट बॉक्स, जल्दी जल्दी बेटा जल्दी, चैट बॉक्स में बेटा आंसर, आंसर। इनमें से कौन कौन सा होगा? अगर ये A B C D E है, कौन कौन सा होगा एम्फोटेरिक? कौन कौन सा एम्फोटेरिक? एम्फोटेरिक यानी एसिड और बेस दोनों की तरह बिहेव करेगा। हाँ ये है ना बालक अपने बढ़िया से। अब देख बेटा ये क्या है? ये ओनली बेसिक, अभी तो बताया रहे ये बेसिक। ये दोनों क्या होंगे? ये दोनों एम्फोटेरिक। ये कैसा होगा बेटा? एसिडिक। सेकंड चैप्टर पढ़ना जाकर, नॉन मेटेलिक ऑक्साइड्स पढ़ाया था, एसिडिक इन नेचर। ये नॉन मेटल का ऑक्साइड कौन सा है? Neutral, neutral non metallic oxide पढ़ाया था यार, ऐसे मत करके, बिल्कुल ऐसे मत कर यार। सुनील भैया को बुरा लगता है यार, भाई को बुरा लगाएगा तू? बता जल्दी से बता, भाई को बुरा लगाएगा तू? नहीं ना बेटा, ठीक है। हाँ ये कैसा है? मेटेलिक ऑक्साइड है, ठीक। हाँ अब देख बेटा ऐसे ऐसे सवाल आता है, अभी तो जस्ट दो मिनट पहले पढ़ा है तेरे को। देख ये बेसिक, ये एम्फोटेरिक होंगे, इनके ऑक्साइड्स क्या होंगे? एम्फोटेरिक होंगे। ये देख इससे रिलेटेड आंसर आएगा, कर लेगा बेटा ऐसे सवाल, इजी इजी सवाल आते हैं। देख अब देख बेटा, और 2015 का सवाल देख क्या है बेटा, देख क्या बोल रहा है, give one suitable word for the following. एक शब्द लिखना है, metal oxides which show basic as well as acidic behaviour, iodine a shining non metal. बेटा एक एक नाम बताओ, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है बेटा? मैंने कहा था ना पीवाईक्यू लाया उससे रिलेटेड, एक पीवाईक्यू आगे देख, हाँ देख कितने प्यारे प्यारे बच्चे, अरे बहुत बढ़िया बच्चे यार, मजा आ गया। तो ऐसे ऑक्साइड जो दोनों बिहेवियर शो करते हैं उसका नाम एम्फोटेरिक। क्या बात है बेटा। आयोडीन एक शाइनिंग नॉन मेटल है, इसको क्या बोलेंगे? लस्ट्रस है भैया। कैसा है? लस्ट्रस। बस एक वर्ड में आंसर लिखना था, हम सुनील भैया के बालक है, हम तो कर देंगे एक मिनट में आंसर, एक वर्ड में लिख देंगे। हाँ, अगर कोई बोले कि एक और नॉन मेटल बताओ शाइनिंग, तो बोल देना कि सुनील भैया ने बताया था ग्रेफाइट इज ऑल्सो शाइनिंग, बता दोगे ना? ग्रेफाइट इज ऑल्सो लस्ट्रस, पूछे तो बता देना। सही है, मजा आ रहा है क्या? हाँ क्या बात। तो आयोडीन एक शाइनिंग नॉन मेटल है, शब्द क्या हो जाएगा? लस्ट्रस। क्या बात है भैया, मजा आ गया। अब देखो बचपन के सवाल, बचपन का प्यार मेरा भूल नहीं जाना रे, बचपन का कंसेप्ट मेरा भूल नहीं जाना रे, कक्षा नौवीं का कंसेप्ट है, या तुझे है ना आंसर फिर कर दे मेरे प्यारे बच्चे। cbsE के सैंपल पेपर में सवाल आया, अब अपने बालक जाएंगे तो अपन को निराश थोड़ी करके आएंगे, को हम सुनील भैया के बालक हम तो ऐसे कर देंगे। Element with atomic number dash will form a basic oxide. अब पहले ये ढूंढो बेसिक ऑक्साइड कौन बनाता है, बेसिक ऑक्साइड मेटल बनाता है, इसमें से मेटल ढूंढ लो, आंसर आ गया। मेटल ढूंढेंगे आंसर आ जाएगा, खत्म बात। मेटल कौन? मेटल डी, खत्म बात। बहुत बढ़िया। Alia, alone boy, Krishna, Y and vice, Riya, Devangi, Srishti, unrelated, silent mind and Shubh Devgan, Devangan. अब ध्यान से देखो बेटा, पहले मेरे को बात बताओ, बेसिक ऑक्साइड कौन बनाता है? बेसिक ऑक्साइड कौन बनाता है? सुनील भाई आपने सिंपल बात बताई, बेसिक ऑक्साइड बनाएंगे कौन? metals. कौन बनाएंगे राजा बेटा? मेटल। अच्छा ठीक है। एटॉमिक नंबर सात किसका है बेटा? Hey Henry, hey Henry listen, BBC news, सातवां यानी नाइट्रोजन, न्यूज से आया एन यानी हो गया नाइट्रोजन, नाइट्रोजन एन यानी ये हो गया नॉन मेटल। अब सुनील भैया ने आपको सेशन स्टार्ट करने के पहले नहीं बताई थी क्या? स्टार्टिंग में ही बताया था, बिगनिंग में बताया था नॉन मेटल है नाइट्रोजन, बताया था। हाँ इसको भगा दो। सत्रह नारियल मैंगो आलू, यानी ग्यारह से नारियल मैंगो आलू सलाद पेप्सी सोडा कोका कोला, सत्रह कोका कोला यानी क्लोरीन, क्लोरीन यानी कि सीएल, यानी कि अगेन नॉन मेटल। अरे भाई साहब खतरनाक ओपी, मेरे को मेटल ढूंढना है। फोर्टीन नारियल, मैंगो, आलू, सलाद, sodium, magnesium, aluminium, silicon. Silicon, silicon क्या होता है सुनील भैया? सिलिकॉन बेटा मेटलॉइड होता है। हिंदी भाषा में इसको क्या कहते हैं? उपधातु कहते हैं। ठीक है बेटा। हाँ। अब बचा क्या? ग्यारह। ग्यारह क्या होता है? नारियल। नारियल मतलब सोडियम, सोडियम मतलब मेटल, मेटल मतलब Na, सोडियम Na, तो ये बेसिकली मेटल है। इसका जो ऑक्साइड होगा वो कैसा होगा? Na2O। अब बेटा थोड़ी देर पहले बताया था Na2O का ऑक्साइड का नेचर क्या है? बेसिक होगा। हाँ, तो एलिमेंट विद एटॉमिक नंबर ग्यारह will form a basic oxide. टिक लगा, आगे चला जा। अब देख बेटा, सारे सवाल रिलेटेड अभी करा रहा हूं, अभी रिएक्टिविटी सीरीज खत्म नहीं हुई, अभी चलना है वहां पे, इससे रिलेटेड सवाल करा रहा हूं। सैंपल पेपर दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस एक नंबर का सवाल, जल्दी कर ले बेटा फटाफट। जो जो अभी रिलेटेबल है सब खत्म कर रहे हैं। An element M has fifty percent of the electrons filled in the third shell as in the second shell. The atomic number of M is, जल्दी बेटा, बेसिक सी बात है ये। अभी रिएक्टिविटी सीरीज में हम चल रहे हैं बेटा, अभी पूरा नहीं हुआ रिएक्टिविटी सीरीज, है ना। रिएक्टिविटी सीरीज होगा फिर तुम खाना खाने चले जाना। An element M has fifty percent of electrons filled in the third shell as in the second shell. The atomic number of M is, atomic number of M कितना हो जाएगा राजा बेटा? ये हो जाएगा C. Yes, Mansi, Pikachu, Vimlesh, Palak, C, S R gaming, Anurag, Bhajan Sama, Bhajan Sama, Devesh, Kajal and Arif. क्या बात है बेटा, बहुत बढ़िया। एटॉमिक नंबर क्या हो जाएगा बेटा? फोर्टीन। अब ये सब बेसिक्स में पढ़ा चुका हूं मैं बहुत बार आप लोगों को, Chemistry के मेरे बेसिक्स भी देख सकते हैं आप, गूगल पे यूट्यूब पे अवेलेबल है। देखिए कह रहा है an element M has fifty percent, fifty percent of the electrons filled in the third shell as in the second shell. जैसे मान लीजिए कि थर्ड शेल क्या होता है, पहला शेल है के, दूसरा है एल और तीसरा है एम। ये कह रहा है तीसरे शेल में fifty percent of the electrons filled in third shell as in second shell. Second shell में पहले तो मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स कितने आते हैं और कैसे आते हैं, देखिए जब यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, इसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है दो की, जब ये पूरा फिल हो जाएगा तो इसकी फिलिंग स्टार्ट होगी, यहां पर आठ भरते हैं। जब ये पूरा फिल हो जाएगा तो अब एम की फिलिंग होगी। ये कह रहा है एम में पचास परसेंट इलेक्ट्रॉन्स है थर्ड शेल के कंपैरिजन में, fifty percent of electrons filled in the third shell as in the second shell. इसका पचास परसेंट कितना होता है? चार। तो दो, आठ और चार, इसका क्या मतलब हो गया बेटा कि इसके अंदर टोटल इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं? फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स है।
14 इलेक्ट्रॉन्स है और 14 इलेक्ट्रॉन्स है। और अगर हम इस स्पीशी को इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल माने, यानी कि जितने प्रोटॉन्स और उतने इलेक्ट्रॉन्स, तो बेटा कितना हो जाएगा? 14 प्रोटॉन्स हो जाएंगे, 14 प्रोटॉन्स हो जाएंगे ये, यानी एटॉमिक नंबर कितना हो गया? एटॉमिक नंबर या फिर प्रोटॉन नंबर जिसको कहते हैं, वो बेसिकली कितना हो गया? 14, यानी कि 14। समझ में आ गई क्या बात? आंसर क्या हो जाएगा राजा बेटा? 14, 14। ठीक है, समझ में आ गया? हाँ देख बेटा, तू लिख रहा है ना जो सिस, अब देख मैं सिस पे भी लगा देता हूं यहां पर Chemistry. ये देख एस आई सिलिकॉन और एस से बन गया सल्फर। एक बच्चा लिख रहा है सिस सिस सिस, ये देख बेटा ऐसे लगती है Chemistry. ये क्या है बेटा? ये है सिलिकॉन और दूसरा क्या है बेटा? सल्फर। तो ये कहना चाह रहा है कि तेरी जो सिस है वो सिलिकॉन और सल्फर से मिलकर बनी है। तू क्या ये बात कहना चाह रहा है क्या? ए मेरे राजा बेटा, यही बात कहना चाह रहा है क्या तू? हाय सिस, ये देख पूरे तेरी Chemistry लगाई मैंने। अब देख इधर देख, Chemistry लगाते हैं, इधर देख बेटा, तू क्या लिख रहा है? हाय सिस, ये देख हाय, तूने यही लिखा था हाय, ये देख हाइड्रोजन बेटा, आई से क्या हो जाएगा? आयोडीन। क्या बात है, हर जगह आया Chemistry लगा रहा बेटा तू, बहुत बढ़िया, ऐसे लगाता रहे हाय सिस, ऐसे लगाना बेटा Chemistry तू, ठीक है ना? हाँ ऐसे लगाना बेटा, बहुत बढ़िया। हाय सिस, तूने ये लिखा था चैट बॉक्स में, hi cis hydrogen iodine silicon sulphur. <laughs> अब अब तू ये भी लिख रहा होगा, मेरे को पता है, अब तू लिख रहा होगा <laughs> तो ये हीलियम हो गया बेटा, समझ रहा है? हाँ ऐसे लगानी बेटा Chemistry. ये क्या है बेटा? ये हीलियम है। हाँ अभी तू लगा रहा होगा ऐसे चैट बॉक्स, मेरे को पता है ना। हाँ तो <laughs> ये हीलियम है। अब तू बोलेगा नहीं, तो ऐसे बोलेगा नहीं भैया मैं तो नहीं लगा रहा, तो ये नहीं भी Chemistry है बेटा। देख ये देख, ये सोडियम, अपनी तो बातें भी Chemistry में होती है। ये देख ये हाइड्रोजन और ये देख बेटा आयोडीन, समझ रहा है? हाँ तो Chemistry को जब तक बेटा फील नहीं करेगा ना तू, तो जीवन नहीं चलेगा, फील करना पड़ेगा। Hi cis hydrogen iodine silicon sulphur, फिर तूने बोला <laughs> हीलियम हीलियम हीलियम, फिर तूने कहा नहीं तो सोडियम और हाइड्रोजन और आयोडीन, मैं तो हंस ही नहीं रहा था, तो ठीक है चलो बेटा आगे चलेंगे। कहां बोलती पब्लिक, यहां तक समझ में आ रही की बातें, सारी बातें समझ में आ रही क्या? आए भैया लिख देना भैया, आए भैया लिख देना भैया, यहां तक सारी बातें समझ में आ रही, मजा आ गया एकदम, ओपी लग रहा है, ठीक है भैया, एक बार आए भैया लिख देना, समझ गया? अरे भाई, भाई भी समझ गया, तुम भी समझ गए क्या? आ क्या मजा आया भाई, मजा आ गया, बहुत बढ़िया बेटा। साथ में पानी वानी पीते रहना, मैं पहले ही कहता हूं पानी पीने से बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेटेड रहेगा, बॉडी में फ्लूइड मीडियम बढ़ेगा, बुद्धि में दिमाग में खून की ट्रांसपोर्टेशन ज्यादा रहेगी, न्यूट्रिएंट्स का फ्लो ज्यादा रहेगा, और बार बार टॉयलेट करने जाते रहोगे तो इससे क्या बॉडी अलर्ट रहेगी।
जय जल देवता की। चलो अब, अब यहां पर क्या होता है कि जो साइंटिस्ट या केमिस्ट थे बोले कि यार ऑक्सीजन से रिएक्ट करा के हम एग्जैक्ट ऑर्डर नहीं बता पाए, तो बोले कि पानी से रिएक्ट कराओ। पानी क्या बोला, पानी से रिएक्ट कराएंगे। अच्छा पानी से रिएक्ट कराएंगे, क्या बात है। तो पानी से रिएक्ट कराने पे ऐसा होता है, ऐसा होता है क्या? हाँ देखो, देख बेटा, मेटल उठा तू सोडियम उठा लिया, उठाया पानी, पानी क्या होता है बेटा H2O, क्या बात है, रिएक्शन होगी बेटा, ये बना मेटल का ऑक्साइड Na2O, क्या बात है। फिर उन्होंने बोला और क्या बनेगा, बोले हाइड्रोजन बनेगा। अब सबसे पहली चीज जो दिमाग में आनी चाहिए कि सुनील भैया व्हाई दिस हैपेंस, पहला सवाल आपके दिमाग में आना चाहिए कि रिएक्शन कैसे हुई। तो मैंने बोलूंगा अरे हुई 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 हुई, कुणाल भाई बोलते ना हुई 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 हुई, कैसे हुई, हुई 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 हुई। अरे तो हुई के अंदर भी हमारी Chemistry है, कुणाल भाई ने हमारी Chemistry उड़ाई क्या? हुई हुई हुई, हाइड्रोजन, यूरेनियम, आयोडीन, हुई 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 हुई। हाँ अब ये रिएक्शन कैसे हुई? हाँ देख बेटा, ये बेटा क्या है, क्या सोडियम है, ये बेटा क्या है, हाइड्रोजन है। अब फर्स्ट Chapter में रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ाई थी तो बताया था कुड़ी नाल कार मांगो अल्टो, जिसको फिर लेकर हम कुड़ी नाल, सोडियम का रिएक्टिविटी हाइड्रोजन से ज्यादा है ऑब्वियसली, तभी तो क्या कर रहा है, इसको डिस्प्लेस करके क्या बना रहा है, यहां पर इसको डिस्प्लेस करके क्या बना रहा है, सोडियम ऑक्साइड और हाइड्रोजन बाहर निकला। तो हमें यह चीज पता है, सुनील भाई आपने बताया था कि यहां पर ऑब्वियसली क्या हुआ होगा कि रिएक्टिविटी जो है वो सोडियम की ज्यादा है हाइड्रोजन से। तो यहां पर क्या हुआ होगा, एक मेटल ने एक नॉन मेटल को किक आउट कर दिया होगा, metal non metal displacement reaction. अरे वाह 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 वाह, क्या बात कर दी आपने, मजा आ गया सुनील भाई यार। मतलब इस मेटल ने इस नॉन मेटल को डिस्प्लेस करके क्या बनाया, सोडियम ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। वाह मजा आ गया। अरे सुनील भाई आपने एक चीज और बताई थी ना कि डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस क्या होती है। Displacement reaction are redox and generally exothermic, most of the cases में एक्सोथर्मिक है। अपने कोर्स में तो सारी आपको एक्सोथर्मिक मिलने वाली है मोस्ट ऑफ द केसेस में। रिडॉक्स तो सारी की सारी है और एक्सोथर्मिक भी है। मतलब भैया यहां हीट निकलेगी क्या? हाँ यहां हीट निकलेगी। अच्छा ठीक है, सुनील भाई मेटल, सुनील भाई वाटर, मेटल का रिएक्टिविटी पानी में प्रेजेंट हाइड्रोजन से ज्यादा होगा तो मेटल हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके मेटल का ऑक्साइड साथ में हाइड्रोजन और साथ में हीट निकालेगा। क्या बात है। अब देख बेटा, इससे मैं तेरे को और Concept बताता हूं। ये तो हो गया Concept पहला, Concept दूसरा सीख बेटा। Concept दूसरा क्या है? क्या है भैया दूसरा Concept? बेटा दूसरा Concept ये है, जब लोग कहते हैं सोडियम में आग लगती है तो मैं कहता हूं ये बात गलत है। ना तो सोडियम में आग लगती है ना ही पोटेशियम में आग लगती है, आग तो हाइड्रोजन में लगती है। तो इस हीट की वजह से कैचेस फायर। कौन catches fire? Hydrogen gas catches fire. किसमें आग लगती है बेटा? हाइड्रोजन गैस आग लगती है। सोडियम को तुमने पानी में डाला, सोडियम ने पानी के अंदर प्रेजेंट हाइड्रोजन को उड़ा दिया, सोडियम ऑक्साइड बनाया, हाइड्रोजन निकली। Because ये रिएक्शन डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, रिडॉक्स भी है, साथ ही साथ यहां पे एक्सोथर्मिक है। एक्सोथर्मिक है तो मतलब हीट निकलेगी, जो हीट निकलेगी उसकी वजह से हाइड्रोजन गैस में आग लग जाएगी। हाइड्रोजन गैस का एक इग्निशन टेम्परेचर है, यानी कि एक तापमान जिसपे वो आग पकड़े, उतना तापमान या हीट एनर्जी उसको दे देगी तो आग लग जाएगी। लग गई आग, ठीक है जी। अब यहां पर एक और Concept आता है। अगर मैं आपको बोलता हूं, अगर मैं आपको बोलता हूं Concept तीसरा कि ये जो ऑक्साइड है पानी में सॉल्यूबल है, तो क्या बनेगा बेटा? तो क्या बनेगा बेटा? मेटल का हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा? मेटल का हाइड्रोक्साइड। इस केस में बनेगा सोडियम का हाइड्रोक्साइड। मैंने क्या बोला फिर से सुनना, मेटल पानी से रिएक्ट करेगा, मेटल पानी से रिएक्ट करेगा, और अगर इस मेटल की रिएक्टिविटी पानी में प्रेजेंट हाइड्रोजन से ज्यादा होगी तो ये इसको डिस्प्लेस करके मेटल का ऑक्साइड साथ में हाइड्रोजन साथ में हीट निकालेगा। इस हीट की वजह से ऐसा हो सकता है कि अगर हीट बहुत ज्यादा हो तो हाइड्रोजन में आग लग जाए। साथ ही साथ मैंने यह बताया मेरे राजा बेटा कि ये जो सोडियम का ऑक्साइड है यहां पे, ये ऑक्साइड अगर सॉल्यूबल होगा पानी में तो मेटल का हाइड्रोक्साइड बनेगा। कौन कौन से ऑक्साइड्स पानी में सॉल्यूबल होते हैं? अगर मान लीजिए सोडियम ऑक्साइड है, पोटेशियम ऑक्साइड है, कैल्शियम ऑक्साइड, याद करो calcium oxide plus water, CaO plus H2O will give CaOH whole twice, first chapter में पढ़ा था। तो are soluble in water, are soluble in water and forms metal hydroxide. आहा भैया मजा आ गया, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। इनके मेटल के ऑक्साइड क्या करेंगे? इनके मेटल के ऑक्साइड पानी में डिसॉल्व करके रिस्पेक्टिव हाइड्रोक्साइड्स बनाएंगे। समझ में आ रही है क्या बात? क्लियर हो रही है क्या बात राजा बेटा को? जी भैया।
तो ये तीन कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट थे। कौन कौन से मेटल ऑक्साइड पानी में घुल के मेटल का हाइड्रोक्साइड बनाते हैं? Sodium, potassium, calcium, magnesium. अभी हमको इतना ही पता होना चाहिए, इतना हमारे लिए सफिशिएंट है। सोडियम, पोटेशियम ये अभी हमारे यहीं पे आएंगे। कैल्शियम आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा है, कैल्शियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड आपकी लैब मैनुअल के अंदर प्रैक्टिकल में दे रखा है। तो ये चार इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो अब देखिए, केमिस्ट लोगों ने बोला देखो रिएक्शन का मैकेनिज्म क्लियर है, एक काम करते हैं। बोले क्या? बोले हमको एक बात पता है, एक धातु ज्यादा रिएक्टिव कब बोल रहे हैं हम? बोले भाई साहब हम ज्यादा रिएक्टिव तब बोल रहे हैं, आ, एक कंडीशन उसमें यह है कि वो दूसरे धातु के कंपैरिजन में ज्यादा लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट करे। बोले हां, इस बात को पकड़े रखो, तुम ये बोल रहे हो कि ए बी से ज्यादा रिएक्टिव तब है जब वो उससे लोअर टेम्परेचर पे रिएक्ट कर जाए। हां, तो एक काम करते हैं, पानी ठंडा लो, अब देखते हैं ठंडे पानी से कौन रिएक्ट करता है। अरे भाई साहब जैसे कि ठंडे पानी में डुबकी कौन लगाएगा? सब कहां पे, तो जो लगाएगा उसमें डिटर्मिनेशन स्ट्रांग है, ज्यादा रिएक्टिव है। चलो अब आई ठंडे पानी की बारी। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, ठंडा पानी, ओ भाई वो पी हो रहा है क्या भैया? आपने सोडियम हाइड्रोक्साइड क्यों लिखा बेटा? ये दो स्टेप में होती है, metal plus water will give metal oxide plus hydrogen. Metal oxide soluble है तो डायरेक्टली क्या लिख देंगे? मेटल हाइड्रोक्साइड। तो डायरेक्टली किताब में ये लिखा होता है मेटल हाइड्रोक्साइड, ठीक है। हाँ, अब देखिए सोडियम मेटल जो है और यहां पर पोटेशियम मेटल जो है, जैसे ही आप इनको ठंडे पानी में डालेंगे ये क्या करेंगे? ये यहां से ऑक्सीजन के साथ कंपाउंड बनाने लगेंगे और हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर देंगे। क्योंकि इनका रिएक्टिविटी हाइड्रोजन से ज्यादा है तो ये पानी से हाइड्रोजन को बाहर निकाल के फेंकेंगे और अपने मेटल के ऑक्साइड बनाएंगे। इनके ऑक्साइड पानी में सोल्यूबल है तो मेटल का हाइड्रोक्साइड बनेगा, जो मैंने बताया। साथ में हाइड्रोजन बाहर निकली, साथ में बहुत ज्यादा हीट निकलेगी। बहुत बढ़िया। अब देखना बेटा, सबसे पहला ऑब्जर्वेशंस को नोट करना। बहुत बढ़िया बढ़िया बातें बता रहा हूं बेटा, ध्यान से देखना। ऑब्जर्वेशंस सबसे पहली चीज, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, ध्यान से एकदम बिल्कुल।
डेंसिटी जो होती है, यानी जो जिसको घनत्व कहते हैं, सोडियम और पोटेशियम का जो डेंसिटी है वो बेसिकली पानी से कम होता है। सोडियम और पोटेशियम का डेंसिटी जो होता है पानी से कम होता है, तो पानी पे फ्लोट करते हैं। पहली बात, ये पानी पे फ्लोट करेंगे, क्या बात है। दूसरा चीज, दूसरा चीज, दूसरा observation, evolved hydrogen gas catches fire. मैं जो बातें बता रहा हूं सारे मिसकंसेप्शन बुद्धि से क्लियर हो जाएंगे। डेंसिटी सोडियम और पोटेशियम की पानी से कम है, घनत्व कम है, तो पानी में डालते ही तुम देखोगे पानी पे फ्लोट करते हैं। दूसरा, पानी में जैसे ही जाएंगे हाइड्रोजन को बाय बाय करके निकाल देंगे और साथ में इनके जो ऑक्साइड्स बनेंगे वो पानी में सल्यूबल है तो इनके हाइड्रोक्साइड्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब इस हीट से क्या होगा, evolved hydrogen gas catches fire, इसमें आग लग जाएगी, भयंकर आग, एक्सप्लोजन होगा। और तीसरा, हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, मैंने प्रैक्टिकली कई बार करा है, बता देता हूं आपको, इसका एक एक्सपेरिमेंट वीडियो भी डाल दूंगा, वादा कर रहा हूं, इसका एक एक्सपेरिमेंट वीडियो डाल के यूट्यूब के शॉर्ट्स में आपको दूंगा। इस चीज का, तीसरी चीज का एक एक्सपेरिमेंट शॉर्ट्स डालकर आपको दूंगा। क्या बोलना चाहते हैं, जो स्पीड ऑफ रिएक्शन होगी, आप देखेंगे speed of reaction of potassium with cold water is greater than speed of reaction of sodium with cold water. कैसे पता लगता है ये? तीसरी चीज कैसे पता लगती है? आप सेम साइज का पोटेशियम लीजिए, सेम साइज का सोडियम लीजिए, लिया, आप सेम कंडीशन लीजिए, सेम सब्सटेंस, यानी कि same condition, room temperature, same substance, ठंडा पानी, ये पोटेशियम ये सोडियम लीजिए, सेम टाइम पे गिराइए, पोटेशियम जैसे ही पानी में जाएगा वैसे ही जाते ही हाइड्रोजन गैस में धमाका करके आग लगा देगा। सोडियम में समय लगता है, पोटेशियम में समय नहीं लगेगा, सोडियम में समय लगेगा। इससे क्या प्रूव होता है कि पोटेशियम की रिएक्शन ज्यादा तेज हो रही है तो ज्यादा जल्दी हीट निकालेगा, तो हाइड्रोजन बोलेगी बाय बाय, मैं तो जल रही हूं। इसकी रिएक्शन धीरे होती है तो हीट धीरे धीरे निकल रही है, हाइड्रोजन के इग्निशन टेम्परेचर पे पहुंचने में समय लगेगा। तो ये यहां पर आपको बात याद रखनी है। ये कैसे पता लगता है? ये ऐसे पता लगता है, लिख देता हूं, evolved hydrogen gas, evolved hydrogen gas immediately catches fire, immediately catches fire in case of potassium. समझ गए? तो इससे हमारी एक बात क्लियर हो गई। जब हम यहां पर कंफ्यूजन में थे कि पोटेशियम ज्यादा रिएक्टिव है कि सोडियम, अब मेरे दिमाग में क्लैरिटी आती है कि पोटेशियम ज्यादा रिएक्टिव है सोडियम के कंपैरिजन में। मैं खुश हूं, मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे एक चीज पता लग गई, ठीक है। फिर आता है कैल्शियम। कैल्शियम, कैल्शियम को ठंडे पानी में डाला तो कैल्शियम ने भी यहां पर ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना डाला, और ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना डाला तो कैल्शियम ऑक्साइड बनेगा, और कैल्शियम ऑक्साइड पानी में सॉल्युबल है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। हाइड्रोजन गैस बाहर निकलेगी, साथ ही साथ हीट निकलेगी, ठीक है। अब ये रिएक्शन इन दोनों के कंपैरिजन में बहुत ज्यादा धीरे होगा, ठीक है, बहुत ज्यादा धीरे होगा। अब इसमें और क्या चीज होगी वो भी मैं आपको बताता हूं। आपको यह चीज जाननी चाहिए कि आपकी किताब यह क्यों बताती है कि कैल्शियम फ्लोट करता है। सुनील भैया, पोटेशियम और सोडियम भी तो पानी पे फ्लोट करते हैं। अरे वो पानी पे फ्लोट करते हैं क्योंकि उनके घनत्व कम है, कैल्शियम का घनत्व कम नहीं है, कैल्शियम की डेंसिटी ज्यादा है पानी से, लेकिन फिर भी वो फ्लोट करता है पानी पे। क्यों, मैं बताता हूं, इंपॉर्टेंट बात सुनना, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। जो डेंसिटी है कैल्शियम की, density of calcium is greater than that of water, sinks in water. Actually तो ये पानी के अंदर सिंक करना चाहिए, सिंक्स इन वाटर इनिशियली। आप जैसे ही इसको पानी में डालेंगे तो पहले ये पानी में नीचे सिंक कर जाएगा, डूब जाएगा। अब जैसे जैसे ये पानी के साथ रिएक्ट करेगा, जैसे जैसे हाइड्रोजन गैस निकलेगी, तो हाइड्रोजन गैस यहां पर आग नहीं पकड़ेगी क्योंकि इतनी हीट निकाल ही नहीं पाएगा ये। इनके कंपैरिजन में इसकी रिएक्शन और धीरे है। तो evolved hydrogen gas doesn't catch fire, not enough heat is released. अरे रिएक्शन ही धीरे धीरे हो रही है तो इतनी ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी निकल ही नहीं पाएगी, ठीक है। हाँ, अब यहां पर यह ऑब्जर्वेशन इंपॉर्टेंट बनती है कि एग्जाम में काफी बार आया है सवाल, कैल्शियम फ्लोट क्यों करता है? अरे नेचुरली कैल्शियम सिंक करता है, लेकिन पानी के अंदर क्या है, अब ये रिएक्शन करके हाइड्रोजन बना देगा ना, तो ये जो टाइनी बबल्स है हाइड्रोजन के, the tiny bubbles of hydrogen gas formed stick to the surface of calcium and hence it starts floating on the water. Important है बहुत।
कि भाई कैल्शियम का घनत्व तो ज्यादा है, ठंडे पानी में डाला तो पहले डूब जाता है, फिर वो पानी से रिएक्ट करके कैल्शियम ऑक्साइड बनाता है, कैल्शियम ऑक्साइड पानी में सॉल्युबल है तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, साथ में हाइड्रोजन गैस बनती है, हीट निकलती है। ये हीट इतनी नहीं निकलती कि हाइड्रोजन में आग लगे, तो ये बबल्स कैल्शियम पे चिपक जाते हैं और ये फिर सरफेस पे धीरे धीरे फ्लोट करता है, सरफेस पे तैरता है। और ज्यादा बहुत ज्यादा बड़ा मेटल डाल दिया, इतने बबल्स नहीं निकले तो नहीं करेगा float, most of the cases में करेगा। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट बात है कि नेचुरली तो नहीं करता है, तो फिर इस केस में क्यों कर रहा है? अरे इसीलिए कर रहा है कि भाई हाइड्रोजन में आग नहीं लग रही, बबल्स उसी के ऊपर चिपक जाएंगे, चिपक जाएंगे तो उसको लेकर ऊपर चल जाएंगे, ले बेटा चल हमारे साथ ऊपर चल, ऐसा। ठीक है, तो अब यहां से कंक्लूजन क्या आता है वो भी देखना। ठंडे पानी से सिर्फ पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम रिएक्ट करते हैं और कोई मेटल रिएक्ट नहीं करता। अब रिएक्टिविटी यहां से आपको समझ में आ रही है कि सुनील भाई आपने बताया सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है, पोटेशियम, फिर उसके बाद कौन सा होगा, सोडियम। क्यों? अरे सोडियम में इतना हीट तो निकल रहा है कि हाइड्रोजन में आग लगे, कैल्शियम में तो हीट ही नहीं निकल रही कि आग लगे। तो मैंने आपको क्या बताया था कि साथ ही साथ हमें यह ऑब्जर्व करना है कि कौन तेज रिएक्ट कर रहा है, सिमिलरली कौन ज्यादा amount of heat and light भी जनरेट कर रहा है। तो हमने यहां पर सेम कंडीशन ली, ठंडा पानी, सेम कंडीशन यानी ठंडा है, सेम सब्सटेंस पानी, ठंडा ठंडा ठंडा, पोटेशियम डाला, सोडियम डाला, कैल्शियम डाला, पोटेशियम बहुत तेज रिएक्ट कर रहा है, सोडियम थोड़ा धीरे, कैल्शियम और धीरे। पोटेशियम में इंस्टेंटली हीट एनर्जी निकल रही है, सोडियम में थोड़ा धीरे, कैल्शियम में और धीरे। पोटेशियम में इतनी ज्यादा हीट एनर्जी निकल रही है कि इंस्टेंटेनियसली हाइड्रोजन में आग लगी, सोडियम में थोड़ा धीरे लग रही है आग, कैल्शियम में लगी नहीं रही आग। ये ऑर्डर होगा। समझ में आ गया? समझ में आ गया? चलो अब देखो, तुमको थोड़ा एक वीडियो वीडियो दिखा के तुम्हारा थोड़ा मूड फ्रेश करते हैं। अब देखिए भैया, इस पे पानी वानी कैसे डालते हैं, देखो आपको पानी वानी दिखाते हैं, इस पे कैसे डलता है, ध्यान से देखना।
तो जलाएंगे किसको? सोडियम और पोटेशियम को। किसमें आग लगेगी? आग को देखते हैं इसको एक बार, धुआं धुआं कर देंगे, धुआं धुआं कर देंगे। तो बच्चा लोग, अगर आपको भी लगता है कि जब सोडियम की वाटर से रिएक्शन है या पोटेशियम की वाटर से रिएक्शन है और सोडियम और पोटेशियम जलते हैं, तो आप भी गलत हैं, और कुछ बच्चे जिन्होंने बोला कि सोडियम पोटेशियम जल रहे हैं वो भी गलत हैं। Because इस रिएक्शन में होगा क्या कि अगर सोडियम वाटर से रिएक्ट करता है तो सोडियम ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस निकलेंगे। अब रिएक्शन की हीट की वजह से हाइड्रोजन में आग लगती है। सिमिलरली पोटेशियम के केस में भी हाइड्रोजन में आग लगती है और इनके जो ऑक्साइड है पानी में सोल्यूबल है, इसलिए उनके पर्टिकुलर हाइड्रोक्साइड्स बन जाते हैं। अब मजे की बात आपके लिए यह है कि यहां पर अलग-अलग कलर की फ्लेम क्यों बनती है, इन बच्चों के लिए भी ये क्वेश्चन है और आप लोगों के लिए भी क्वेश्चन है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, stay healthy and stay awesome. जय जय Physics Wallah।
चलो समझ में आया?
क्लियर है बात? क्लियर है बात? चलो अच्छा सुनील भैया, इनको एल्कली metals क्यों कहते हैं? पोटेशियम और सोडियम, आ, पोटेशियम और सोडियम को एल्कली metals क्यों कहते हैं? एक चीज तो तुमको यहां से ये भी समझ में आएगी कि इनकी लो डेंसिटी है। ये जो metals हैं इनकी लो डेंसिटी होती है। कैसी होती है? Low density. जो एल्कली metals है उनकी जो डेंसिटी है वो कैसी है? लो डेंसिटी है। ये रहा। दूसरा, एल्कली metals क्यों बोलते हैं, अब आपको समझ में आएगा। Sodium and potassium forms water soluble base. अब ये वाटर सोल्यूबल बेस बनाते हैं एल्कली, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? बेसिकली एल्कली metals बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एल्कली metals. समझ गए राजा बेटा? पानी में घुलने वाले बेसिस बना रहे हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं? एल्कली मेटल। समझ में आ गया जी भैया? ठीक है भाई। पोटेशियम सोडियम ने पानी से रिएक्ट करके पानी में घुलने वाला सब्सटेंस बनाया जो बेसिक है, तो इनको क्या बोलते हैं? एल्कली बोलते हैं, इसीलिए इनका नाम क्या है? एल्कली metals, एल्कली बनाने वाले मेटल। ठीक है बेटा, चलो अब सुनील भाई हम क्या करते हैं, अब हम क्या करते हैं, पानी के तापमान को और बढ़ाते हैं। देखिए मैंने आपको बोला जो जितने ज्यादा लोअर टेम्परेचर पर रिएक्ट करेगा उतना ज्यादा रिएक्टिव है। अब हमने पानी को थोड़ा गर्म कर दिया, मतलब हमने क्या कर दिया, टेम्परेचर को थोड़ा बढ़ा दिया, टेम्परेचर को इंक्रीज कर दिया। भाई हॉट वाटर का मतलब क्या हो गया, गर्म पानी हो गया। हाँ, टेम्परेचर इंक्रीज किया। तो सबसे पहला कंसेप्ट क्या होगा कि अभी भी सबसे तेज रिएक्ट करेगा पोटेशियम, फिर रिएक्ट करेगा सोडियम, फिर रिएक्ट करेगा कैल्शियम विद हॉट वाटर। जब कोल्ड वाटर से सबसे तेज रिएक्ट कर रहे थे तो हॉट वाटर के साथ तो ऑब्वियसली और तेज रिएक्ट करेंगे। अब हॉट वाटर के साथ एक और मेटल रिएक्ट करता है जिसका नाम क्या है, मैग्नीशियम। अब मेरे राजा बेटा, आप मैग्नीशियम की रिएक्शन अगर गर्म पानी के साथ करवाते हैं तो यहां पर क्या होगा, मैग्नीशियम यहां पर हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। इसका ऑक्साइड पानी में सोल्यूबल है तो बनता है मैग्नीशियम का हाइड्रोक्साइड, साथ में बनती है हाइड्रोजन गैस, साथ में बनती है यहां पर हीट। लेकिन यहां पर सेम चीज होती है जो कैल्शियम के साथ ठंडे पानी में होती है, evolved hydrogen gas doesn't catch fire. पहली चीज। दूसरी चीज, एक तो इवॉल्व्ड हाइड्रोजन गैस जो है उसमें आग नहीं लगती, मैग्नीशियम की डेंसिटी पानी से ज्यादा ऑब्वियसली नीचे रहेगा, लेकिन स्टार्ट्स टू फ्लोट करने लग जाता है, तैरने लग जाता है, just because of evolved hydrogen gas. So यहां पर भी हाइड्रोजन गैस के अंदर आग नहीं लगेगी because not enough heat is released.
इतनी ज्यादा आग नहीं लगी है, इतनी ज्यादा हीट एनर्जी नहीं निकली है कि भैया इसमें आग लग सके। ठीक है जी भैया, समझ गए। दूसरा, तो फिर ये टाइनी बबल्स ऑफ हाइड्रोजन के साथ क्या होगा, ये जो टाइनी बबल्स है हाइड्रोजन के, ये बेसिकली आपके चिपक जाएंगे हाइड्रोजन के सरफेस पे एंड उसकी वजह से वो फ्लोट करने लग जाएगा। तो जैसा कैल्शियम के साथ ठंडे पानी में होता है वैसा ही मैग्नीशियम के साथ गर्म पानी में होता है। ठीक है जी। अब इससे कंक्लूजन क्या आता है ये भी देखना, क्या इनके अलावा कोई और मेटल हॉट वाटर से रिएक्ट करता है? नहीं। तो कौन कौन रिएक्ट करता है? पोटेशियम रिएक्ट करता है, सोडियम करता है, कैल्शियम करता है, मैग्नीशियम करता है, इसके अलावा कोई नहीं करता। तो यहां से ऑर्डर मेरे दिमाग में क्या आता है, सबसे ज्यादा रिएक्टिव है पोटेशियम, पोटेशियम के बाद है मेरे पास सोडियम, उसके बाद है मेरे पास कैल्शियम, उसके बाद है मेरे पास मैग्नीशियम। ठीक है, आगे चलते हैं। अब मैंने तापमान को और बढ़ा दिया, स्टीम, अब मैंने टेम्परेचर को और इंक्रीज कर दिया। पहला कंसेप्ट कि भाई रेट ऑफ रिएक्शन या स्पीड ऑफ रिएक्शन कैसे होगी, स्पीड ऑफ रिएक्शन। मान लीजिए अब आप स्पीड, मान लीजिए अब आप स्टीम से रिएक्ट करवा रहे हैं, तो सबसे तेज रिएक्ट करेगा पोटेशियम, फिर रिएक्ट करेगा सोडियम, फिर रिएक्ट करेगा कैल्शियम, फिर रिएक्ट करेगा मैग्नीशियम। अब एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन को हम रिएक्ट करवा रहे हैं स्टीम से। सबसे तेज तो स्टीम से रिएक्ट करेगा पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, क्योंकि ये तो ठंडे पानी से भी सबसे तेज रिएक्ट कर रहे थे। तो जो ठंडे पानी से कर रहा है, गर्म पानी से कर रहा है, स्टीम से तो और ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, स्टीम तो और गर्म होती है। हाँ, अब मान लीजिए आपने एल्यूमिनियम आप लेके आए, एल्यूमिनियम आप लेकर आए, जिंक आप लेकर आए और आयरन आप लेकर आए। अब आप जैसे इनके ऊपर से स्टीम को पास करेंगे, स्टीम को पास करेंगे, आपने इनके ऊपर से स्टीम पास करा, गर्म यानी वाटर वेपर जिसको आप बोलते हैं, स्टीम पास करा, तो aluminium being more reactive than hydrogen of the water will displace it, zinc being more reactive than hydrogen of the water will displace it, iron being more reactive than the hydrogen of water will displace it. तो यहां से हाइड्रोजन डिस्प्लेस करेगा, यहां से भी हाइड्रोजन डिस्प्लेस होगा, यहां से भी हाइड्रोजन डिस्प्लेस होगा, तो क्या बनेगा? मेटल का ऑक्साइड, यानी एल्यूमिनियम ऑक्साइड, जिंक ऑक्साइड और आयरन ऑक्साइड। फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट रिएक्शन थी ये, three F E plus four H two will give F E three O four plus four H two, याद है? साथ में हाइड्रोजन गैस, साथ में हीट, लेकिन इसमें आग नहीं लगेगी। अगेन आपको बता दूं, आग नहीं लगेगी। ये इतनी हीट निकाल ही नहीं पाएंगे कि हाइड्रोजन में आग लगा सके। ठीक है, hydrogen gas doesn't catch fire.
Hydrogen gas doesn't catch fire, ठीक है। तो ये इतनी हीट नहीं निकाल पाएंगे कि हाइड्रोजन गैस में आग लगा सके। ठीक है सुनील भाई, अब हमें यह समझ में आ रहा है कि सबसे ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम। इन यहां पर जो है इनका ऑर्डर हम नहीं निकाल पा रहे, because ये बहुत पुअर रिएक्शन शो करते हैं। Poor reaction, poor reaction with steam, यानी कि इतनी पुअर रिएक्शन है कि आप यहां पर डिफरेंसेस नहीं निकाल पाओगे कि इन तीनों में से ज्यादा रिएक्टिव कौन सा है। मतलब कि आप ये नहीं बता पाओगे कि इन तीनों में से ज्यादा रिएक्टिव कौन है। Poor reaction, hence we are unable, we are unable to tell which is more reactive. अब इन तीनों में से सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है हम ये पता ही नहीं लगा पा रहे, ये नहीं पता लगा पा रहे। सबसे पहली चीज, अगर आप स्टीम से रिएक्ट करा रहे हैं, मतलब आपने तापमान और बढ़ाया, स्पीड ऑफ रिएक्शन, सबसे पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, ये तीनों रिएक्ट करेंगे, metal oxide plus hydrogen gas बनाएंगे, साथ में हीट निकलेगी। हीट इतनी नहीं होगी कि हाइड्रोजन में आग लग पाए, साथ ही साथ बहुत पुअर रिएक्शन शो करते हैं, एक्सट्रीमली पुअर रिएक्शन शो कर रहे हैं। तो हम ये बता ही नहीं सकते कि यहां पर ये तीनों में ज्यादा रिएक्टिव कौन है, हम ये डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते। उसी के साथ साथ अगर मैं यहां पर इसको बात नंबर एक बोलता हूं जो यहां पे लिखी हुई है, इसको बात नंबर दूसरा बोलता हूं, इसको बात नंबर तीसरा बोलता हूं और इसको बात नंबर फिर चौथा बोलता हूं। चौथी बात यहां पर यह है कि जो लेड है, कॉपर है, सिल्वर है, गोल्ड है, ये तो किसी भी तरीके से ना तो ठंडे पानी से रिएक्ट करते हैं, ना गर्म पानी से, ना स्टीम से। कंप्लीटली अनरिएक्टिव टुवर्ड्स वाटर है। कौन? लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड रिएक्ट ही नहीं कर रहे। अच्छा, तो फिर यहां पर कंक्लूजन क्या आ रहा है? ना तो इनका ऑर्डर बता पा रहा हूं, ना ही इनका ऑर्डर बता पा रहा हूं, क्योंकि ये रिएक्ट ही नहीं कर रहे। ये कर रहे हैं तो ये बहुत पुअर रिएक्शन शो कर रहे हैं, ये बिल्कुल ही रिएक्ट नहीं कर रहे। अब इनका ऑर्डर कैसे बताऊं, कौन ऊपर कौन नीचे? भाई लेड और कॉपर के बीच में तो मेरे को पहले भी कंफ्यूजन था ना reaction of metals with oxygen में, मैं वहां पे भी नहीं बता पा रहा था। और साथ ही साथ इनका फर्दर ऑर्डर मैं कैसे बताऊं सिल्वर और गोल्ड का, पता ही नहीं मेरे को। सिल्वर गोल्ड प्लेटिनम का ऑर्डर कैसे बताऊं, रिएक्शन ही नहीं दे रहे थे ऑक्सीजन के साथ, पानी के साथ भी रिएक्ट नहीं कर रहे, कहां से बताऊं? पानी के साथ भी रिएक्ट नहीं करेंगे।
Silver, gold and platinum. अरे रिएक्ट ही नहीं करेंगे ना यार, कैसे बताऊं कौन ज्यादा रिएक्टिव है कौन कम रिएक्टिव है। तो बस एक कंक्लूजन आता है मेरे भी दिमाग में। कंक्लूजन क्या आता है सुनील भाई? मेरे दिमाग में कंक्लूजन आता है we can only arrange those metals that react with cold water और हॉट वाटर, बस। और वो भी डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी। यहां पर क्या हो जाएगा, सबसे तेज है पोटेशियम, फिर है सोडियम, फिर है कैल्शियम और फिर है मैग्नीशियम। मैं सिर्फ यहां से इतना कंक्लूजन ला सकता हूं कि पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम। जब मैंने metals का ऑक्सीजन से रिएक्शन कराया था तो मुझे यह पता था पोटेशियम सोडियम सबसे ऊपर होंगे, इन दोनों में से रैंक वन या रैंक टू कौन होगा ये नहीं पता था। कैल्शियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम बीच में होंगे, लेकिन थ्री फोर फाइव पे कौन होगा ये नहीं पता था। फिर जिंक, आयरन, लेड और कॉपर इनके नीचे होंगे, लेकिन इनकी रैंकिंग भी नहीं पता थी। यह पता था कि जिंक ऊपर होगा आयरन नीचे होगा, लेकिन फिर लेड और कॉपर का ऑर्डर नहीं पता था। फिर सिल्वर, गोल्ड और प्लेटिनम कहीं रिएक्ट ही नहीं कर रहे, ना ऑक्सीजन से ना पानी से। कहां पे ऊपर सिल्वर रखूं गोल्ड रखूं, सेकंड पे सिल्वर रखूं गोल्ड रखूं, या थर्ड पे सिल्वर रखूं गोल्ड रखूं, कहां पे रखूं किसको पता ही नहीं है। तो यहां से सिर्फ मैं यहां तक इतना ही कंक्लूड कर पा रहा हूं, ठीक है। अच्छा, एक ये सेटअप जरूर याद रख लेना कि metals की रिएक्शन जब हम स्टीम से करवाते हैं तो ये कुछ ऐसा सेटअप है हमारे पास, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, ये ग्लास वुल या फिर स्टील वुल होती है, ग्लास वुल या फिर आपके पास जो स्टील वुल होती है that is basically soaked in water. Glass wool या फिर स्टील वुल जो होती है उसको एकदम पानी के अंदर हम सोख लेते हैं और फिर यहां से हम इसको बेसिकली क्या करेंगे, गर्म करने लगेंगे, गर्म करेंगे। इसमें से जो पानी है वो बेसिकली स्टीम बन के यहां से बाहर आएगा, ठीक है। तो आपको जिस भी मेटल को स्टीम के साथ रिएक्ट करवाना है, आपने एक टेस्ट ट्यूब ले रखा है, क्लैंप कर रखा है, मतलब यहां पे फिक्स कर रखा है स्टैंड पे। यहां पर आपने एक स्टील या फिर ग्लास वुल ले रखा है जो कि पानी के अंदर सोक्ड है। आप जैसे ही इसको गर्म करना स्टार्ट करेंगे, इसमें से क्या बाहर आएगी, इसमें से स्टीम बाहर आने लगेगी, स्टीम बाहर आने लगेगी, स्टीम बाहर आने लगेगी। ये क्या है बेटा, स्टीम है। ये क्या है बेटा, स्टीम है, वेपर फॉर्म ऑफ वाटर। ये आपके मेटल से रिएक्ट करेगी, मेटल से रिएक्ट करेगी तो यहां पर क्या बनेगा, मेटल का ऑक्साइड बनेगा, साथ ही साथ हाइड्रोजन गैस निकलेगी। यही तो बताया था आपको, ये देखिए metal plus steam will give metal oxide plus hydrogen gas. तो जैसे ही आपके पास यहां पर आपने मेटल रखा है, आपने स्टील वुल या ग्लास वुल रखा है, इसको आप गर्म कर रहे हैं, इसमें से स्टीम बाहर निकलेगी, मेटल से इंटरेक्ट करेगी तो मेटल ऑक्साइड बना लेगा। मेटल क्या कर लेगा, मेटल, मेटल ऑक्साइड बना लेगा। साथ में यहां पर क्या निकलेगी, हाइड्रोजन गैस निकलेगी।
ये हाइड्रोजन गैस को हमने यहां पर क्या कर दिया है, डिलीवरी ट्यूब से पानी के अंदर हम लेकर जा रहे हैं। यहां पे इस ट्यूब में पानी है। अब हमें यह पता है कि जो भैया हमारी हाइड्रोजन गैस है पानी में इनसॉल्यूबल है, तो यहां पर इकट्ठी होती जाएगी। हाइड्रोजन गैस जो है, hydrogen gas is lighter than water and insoluble in water. Sunil भैया यहां पे हाइड्रोजन गैस ऊपर जाएगी तो पानी नीचे आएगा, बिल्कुल। अब आपने यहां पर ग्लास वूल और स्टील वूल के अंदर क्या कर रखा है बेटा, आपने इसको पानी में सोखा हुआ है, इधर आपने मेटल सैंपल रखा है, इसमें आपने यहां पर इसको गर्म किया, इसके अंदर जो पानी है वो स्टीम बन के जैसे ही इसके ऊपर जाएगा ये मेटल ऑक्साइड साथ में हाइड्रोजन गैस बनाएगी, हाइड्रोजन गैस को डिलीवरी ट्यूब से हमने पानी के अंदर दे दिया है। अब यहां पर एक्चुअली में आप देखेंगे तो क्या हो रहा है, जैसे जैसे हाइड्रोजन गैस आएगी तो ये बबल्स धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाएंगे। क्यों जाएंगे? क्योंकि हाइड्रोजन गैस पानी से लाइटर है, हाइड्रोजन गैस इनफैक्ट आपकी हवा से भी हल्की है, तो ऊपर की तरफ जाएगी। एंड दूसरा इनसॉल्यूबल है ना पानी में, घुलेगी नहीं तो ऊपर जाएगी, यहां पर इकट्ठी होती जाएगी। पानी का क्या होता जाएगा, यहां पर क्या होता जाएगा, नीचे की तरफ आएगा। तो हाइड्रोजन गैस धीरे धीरे यहां पर इकट्ठी होती जाएगी, पानी नीचे आता जाएगा। इससे टेक्निकली एक फिनोमिना है डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर। क्या बोलते हैं इसे, क्या बोलते हैं? Downward displacement of water. क्या बात कह दी सुनील भैया, आईसीएसई वाले भी समझ पा रहे होंगे। डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर कहते हैं। ऐसा क्यों होता है? अरे हाइड्रोजन मेरे राजा बेटा पानी से हल्की है और दूसरा घुलती नहीं है, तो घुलती नहीं है तो ये बबूले इसमें घुलेंगे नहीं, ये बबूले ऊपर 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 जाएंगे। अब इनको जगह चाहिए, ये यहां पे जैसे जैसे जगह लेंगे पानी नीचे आएगा, पानी नीचे आता रहेगा। Water will move down, water will move down, और इसे हम क्या कहते हैं? डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर कहते हैं। तो हाइड्रोजन गैस यहां पर क्या करेगी, कैसे मिलती है हमें? डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर से मिलती है कि भैया पानी में घुल नहीं रही है, पानी से हल्की है तो ऊपर जाएगी। अब ये जगह घेरेगी, जैसे जैसे जगह घिरती जाएगी पानी नीचे आता जाएगा। डाउनवर्ड डिस्प्लेसमेंट ऑफ वाटर। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? चलो, तो ये डायग्राम इंपॉर्टेंट है, डायग्राम इज इंपॉर्टेंट, याद रखना। एक बार प्रीवियस ईयर में सवाल आ चुका है इसके ऊपर, डायग्राम इज इंपॉर्टेंट। अब बताओ, अब ये तो बहुत सरल सी बात है यार, ये तो बहुत सरल सी बात है। मेरे को बताओ सोडियम पोटेशियम को हम मिनरल या केरोसिन ऑयल में क्यों स्टोर करते हैं? मैंने कितनी बार बताई यार बात। ए, ये, ये तो आंसर बताओगे नहीं, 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 नहीं। हम बताओ केरोसिन या मिनरल ऑयल में क्यों स्टोर करते हैं सोडियम पोटेशियम को? अरे बहुत सिंपल सी बात है यार सुनील भैया, केरोसिन या फिर मिनरल ऑयल में क्यों स्टोर करते हैं? अरे यार भैया यार ये तो बहुत सिंपल है यार भैया यार, बिल्कुल बिल्कुल ब्रेक देंगे, थोड़ी देर के अंदर देंगे ब्रेक, थोड़ी देर में देंगे ब्रेक। हाँ अरे ये नॉटी बॉयज हैं, कौन मैं बताता हूं देखो। तो सोडियम और पोटेशियम कौन है? मान लो कि, मान लो सोडियम और पोटेशियम कौन है, तुम समझना, एनालॉजी समझना, तुमको एक मिनट में समझ में आएगा। लो भैया एनालॉजी देना एक बार, देखो बेटा एनालॉजी देता हूं तुमको, एनालॉजी देखो। देख राजा बेटा, सोडियम और पोटेशियम तू कौन है? यू, आप हो। और एयर, और एयर के अंदर बेसिकली क्या होती है? ऑक्सीजन एंड मॉइस्चर, ठीक है ना। हाँ ये आपके नॉटी दोस्त है, नॉटी दोस्त। देखो बेटा सोडियम और पोटेशियम आप हो, एयर यानी कि एयर में होता है ऑक्सीजन और मॉइस्चर। अब दिक्कत यह है कि पोटेशियम और सोडियम जैसे ऑक्सीजन और मॉइस्चर के कांटेक्ट में आते हैं धमाका कर देते हैं। आपको मैंने बताया reaction of sodium and potassium with किससे? ऑक्सीजन से। रूम टेम्परेचर पे रखा, ऑक्साइड बनाया, आग लग गई। उसी प्रकार मॉइस्चर से रिएक्ट करेंगे फटाफट से आग लग जाएगी। हाँ क्या बात है, ठीक है। हाँ तो फिर, तो फिर यहां पर, यहां पर केरोसिन या फिर मिनरल ऑयल क्या है? केरोसिन या फिर मिनरल ऑयल यहां पर क्या है? केरोसिन या मिनरल ऑयल क्या है? पेरेंट्स है। खत्म काम। तुम्हारे मम्मी पापा, तुम्हारे मम्मी पापा क्या करते हैं बेटा? ये तुम हो, ये तुम्हारे नॉटी दोस्त है, ये पेरेंट्स है। तो तुम्हारे पेरेंट्स क्या करते हैं? तुमको इनके कांटेक्ट में आने से रोकते हैं ना। हाँ, पेरेंट्स नॉटी दोस्तों के कांटेक्ट में आने से रोकते हैं। हाँ, सोडियम और पोटेशियम को हवा के कांटेक्ट में आने से रोकेगा कौन? मिनरल ऑयल या केरोसिन ऑयल। तो sodium and potassium are highly reactive metals and react with air, react with air, ठीक है, that is react with air, that is oxygen और मॉइस्चर। मॉइस्चर का मतलब हो गया H2O, oxygen is O2, समझे छोटू, एंड इट कैचेस फायर। तो अगर मेरे राजा बेटा हवा के कांटेक्ट में आ गए तो ऑक्सीजन और मॉइस्चर मिल जाता है भैया, आग लग जाती है। तो अगर मुझे इनके कांटेक्ट को रोकना है तो मैं इनको ऑयल में रख देता हूं, तो prevent the supply of air, there kept in kerosene और मिनरल ऑयल। अरे भैया इनको रूम टेम्परेचर पे हम रख देते हैं खुला, तो स्पॉन्टेनियस कंबशन शो करते हैं। स्पॉन्टेनियस कंबशन मतलब मैंने माचिस की तीली लगाई नहीं, उसके बिना ही ये जल गया। रूम टेम्परेचर पड़े पड़े इसने आग लगा ली, खुद को खुद ही जला दिया, स्पॉन्टेनियस कंबशन।
लेकिन हमें ऐसा लगता है इसके पीछे क्या है, ये दोनों आ जाते हैं और ये इसको जला देते हैं। तो तुम्हारे मम्मी पापा को क्या है पता है, ये पेरेंट्स यानी केरोसिन या फिर मिनरल ऑयल, इनको पता है कि ये नॉटी दोस्त यानी ऑक्सीजन और मॉइस्चर से कांटेक्ट में आएंगे तो ये बिगड़ जाएगा, खराब हो जाएगा। तो इसीलिए वो तुमको क्या करते हैं, अपने अंदर समा के रखते हैं, प्रोटेक्ट करके रखते हैं। तो उनकी बात मान लो, उनकी बात मान लो। अब आ जाओ आगे की बात। बस अब ये, ये वाला टॉपिक खत्म होने वाला, ब्रेक दूंगा, ये टॉपिक तो खत्म कर लूं राजा बेटा। बस मेरे को कितना समय देना है, सात इक्यावन हो रही, सवा आठ तक मैं कैसे भी करके खत्म कर दूंगा, सवा आठ तक गारंटी करके खत्म कर दूंगा। बस अब मेरी बात को ध्यान से सुनना। अब फिर उन्होंने बोला कि यार देखो, अभी तक पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम का ऑर्डर हमने सेट किया, बाकी, बाकी के लिए फिर कुछ और करना पड़ेगा। तो बोले एसिड से रिएक्शन करवाते हैं। अब बोले एसिड से रिएक्शन करवाएंगे तो इसके लिए तो सिंपल कंसेप्ट हमको पता है। बोले क्या कंसेप्ट है? बोले देखिए हमारे पास है मेटल। बोले हाँ। बोले हमारे पास मान लीजिए है डाइल्यूट का एसिड, ठीक है बहुत बढ़िया। देखिए ये बनाता है मेटल का सॉल्ट। बोले बहुत बढ़िया। बोले साथ ही साथ ये निकालता है हाइड्रोजन गैस। बोले बहुत बढ़िया। अब बोले कि अच्छा ये देखिए आप, ये तो आपका कंसेप्ट है, लेकिन ये कौन शो करेगा? तो उनने बोला कि ये तो वही शो करेगा, ये तो वही शो करेगा possible when, when reactivity of metal is greater than hydrogen of acid. ये तो राजा बेटा सिर्फ तभी पॉसिबल है जब इस मेटल की रिएक्टिविटी इस एसिड में प्रेजेंट हाइड्रोजन से ज्यादा होगी, तो इस हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके मेटल का सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस बनाएगा। बोले ठीक है। बोले लेकिन इस कंसेप्ट से हम कैसे पता लगाएंगे, हाइड्रोजन तो पानी के साथ भी निकल रही थी, पता कैसे लगाएंगे कौन रिएक्टिव है कौन नहीं है? बोले रुको तो, बात ही नहीं सुनते हो रे यार, रुक तो जाओ। बोले अच्छा ठीक है रुक गए, बताओ। बोले देख दूसरा कंसेप्ट भी आएगा यहां पे, पहला ही है दूसरा है। बोले ठीक। बोले देखिए होगा क्या, the more reactive metals do not react with the same vigour. Same vigour का मतलब हो गया सेम स्पीड के साथ रिएक्ट नहीं करेंगे, सेम विगर विद एसिड्स। जो ज्यादा रिएक्टिव होगा क्या वो सेम स्पीड से रिएक्ट करेगा एसिड के साथ? उनने कहा नहीं, जो ज्यादा रिएक्टिव होगा ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, जो कम रिएक्टिव होगा वो थोड़ा धीरे रिएक्ट करेगा। बोले हाँ। तो बोले इससे क्या साबित करना है? बोले सुनो तो, अब देखो जब ये रिएक्ट करेंगे तो यहां बबूले निकलेंगे। बोले हाइड्रोजन में आग नहीं लग रही, यहां पे बबूले निकल रहे हैं। बोले हाँ। बोले पोटेशियम सोडियम को हटा दो, वो तो एक्सप्लोजन दे देंगे। देखिए आपको पोटेशियम और सोडियम और कैल्शियम इनका तो ऑर्डर पता है, इनको हटा दो नहीं तो आग लगा देंगे, नहीं तो।
यहां पर आएंगे, यहां पर भी आग लगा देंगे, क्योंकि इस रिएक्शन में अगेन हीट तो निकलती है। तो पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम को हटाइए आप, अब इनकी बात कीजिए। बोले अच्छा ठीक है। तो बोले हम कैसे पता लगाएंगे? देखिए जैसे ही मेटल डाइल्यूट एसिड से रिएक्ट करेगा, मेटल का सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस निकालेगा। उन्होंने कहा हां। जो ज्यादा रिएक्टिव होगा वो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा। बोले हां। बोले तो जो ज्यादा रिएक्टिव होगा वो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा तो ज्यादा जल्दी बबल्स निकालेगा ना, सेम अमाउंट ऑफ टाइम में ज्यादा बबल्स निकाल देगा। बोले हां। बोले मान लीजिए 30 सेकंड का समय देते हैं और जो metals को हमें देखना है कि उनकी रिएक्टिविटी का ऑर्डर क्या है, same amount of acid, same concentration of acid में metals को डिप कर देते हैं, जिसके ज्यादा बबल्स निकलेंगे वो जीत गया, क्योंकि जिसके ज्यादा बबल्स निकल रहे हैं मतलब उसने ज्यादा हाइड्रोजन निकाली, उतने समय में ज्यादा रिएक्टिव है। बोले क्या बात है यार, ये तो एफरवेसेंस अब आपको पता है, एफरवेसेंस का मतलब क्या होता है? Evolution of gas in form of bubbles with fizzing and foaming, यानी गैस आपके बबल्स के फॉर्मेट में निकलेगी along with fizzing and foaming, झाग भी निकलेगा। ठीक है, हाँ। तो बोले फिर तो एक काम करते हैं। बोले क्या काम करना है? बोले देखिए बहुत सरल सी बात है, 1 2 3 4 5 6 टेस्ट ट्यूब लिया आपने। बोले ठीक, सबको सेम लेवल तक आपने को भरना है। अब इसको कैसे भरूं मैं? एक काम करते हैं, इस वाले को क्रॉस कर दीजिएगा, इधर वाले को यहां से स्टार्ट करता हूं, एक टेस्ट ट्यूब और बना देता हूं इधर, ठीक। हाँ। अब देखिए सेम अमाउंट ऑफ एसिड लेके चलते हैं, इतना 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 इतना, सेम अमाउंट ऑफ एसिड, क्या बात है, same amount of acid, same amount of acid आपने लिया, क्या बात है। तो सबसे पहली कंडीशन आपको क्या करनी है, देखिए कंडीशंस को भी सेम करूंगा, same amount and concentration of acid, substance तो सेम ले लिया, अब सेम कंडीशन करनी है। दूसरा, सबसे पहले इन टेस्ट ट्यूब्स के अंदर आपने बराबर अमाउंट में एसिड लिया, बराबर कंसंट्रेशन में, सेम एसिड सेम सब्सटेंस, ठीक है ना। हाँ, अब इसके अंदर आप क्या गिराएंगे, इसके अंदर आपने क्या गिराया, इसके अंदर आपने क्या गिराया, इसके अंदर आपने क्या गिराया और इसके अंदर आपने क्या गिराया।
मान लीजिए इसके अंदर आप गिराते हैं, सबसे पहले इधर आता है मैग्नीशियम, इधर आता है एल्यूमिनियम, इधर आता है जिंक, इधर आता है आयरन, इधर आता है लेड, इधर आ जाता है बेसिकली आपका सी यू, ए जी या फिर ए यू, ये आपका आ जाता है, तीनों में से कोई एक। ठीक जी। गिराना कब है? कंडीशन सेम होनी चाहिए, है ना। We will, we will drop metals at same time, है ना, एंड ऑब्जर्व फॉर 30 सेकेंड्स। मतलब देखिए यहां पर पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम को लाने की जरूरत नहीं, क्योंकि काफी ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी भी निकाल देंगे और उससे एक्सप्लोजन हो जाएगा। तो उनकी हमें पता है, हम क्या करते हैं, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, copper, silver और गोल्ड को ले लेते हैं। Same amount and same concentration of acid, substance आपका सेम है। कंडीशंस देखिए, कंडीशन सेम कैसे है मैं आपको बताऊं। कंडीशन यानी same amount and concentration, condition आपकी सेम है, drop at the same time, condition सारी सेम होनी चाहिए। अब आपने यहां पे सेम अमाउंट लिया है, सेम कंसंट्रेशन लिया है, सेम समय पे आप इनको पटकेंगे इसके अंदर और 30 सेकंड तक ऑब्जर्व करेंगे। सेम सब्सटेंस क्या है? Acid, which is the same substance here, acid. तो यहां पर क्या है, जो ग्रीन से लिखा है दैट इज सेम सब्सटेंस, और जिसको हमने व्हाइट से मार्क किया है that is basically same condition. समझ में आ रहा है? पढ़ाई थी ये बात कि अगर आप सेम कंडीशन पे सेम सब्सटेंस से मेटल को रिएक्ट कराते हैं तो जो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, ज्यादा amount of heat energy release करेगा। सुनील भाई यहां पे हीट भी निकलेगी क्या? हां यहां पे हीट भी तो निकलेगी। तो जो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, तो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा तो ज्यादा अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन निकालेगा तो ज्यादा रिएक्टिव। सिमिलरली जो ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा साथ में ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी यानी हीट और लाइट भी निकाल सकता है, तो जो ज्यादा हीट निकालेगा वो भी आपका क्या बोलेंगे आप, ज्यादा रिएक्टिव बोलेंगे। पढ़ाया था, पढ़ाया था, हाँ। अब देखो, अरे बाप रे, इसके ऊपर आ गया क्या? अरे यार ये तो गलत हो गया, ये इसके ऊपर कैसे आ गया भाई? And same concentration of acid. अब इसको मार्क कर लीजिए ऐसे, ठीक है। Same amount and same concentration of acid, we will drop metals at the same time and observe for 30 seconds. अब आप क्या ऑब्जर्व करेंगे ध्यान से देखिए, आप ये ऑब्जर्व करेंगे कि मान लीजिए आपने यहां पे मैग्नीशियम को डाला, आपने यहां पर क्या किया, सेम साइज का मेटल भी डाला, एल्यूमिनियम का, जिंक डाला, आयरन डाला, लेड डाला, और यहां पर आपने क्या डाला, कॉपर, सिल्वर या फिर आपने गोल्ड डाला। अब देखिए ध्यान से सुनना, कंडीशन सेम यानी कि same amount and concentration, same time पे गिराएंगे, कंडीशन सेम है, सेम सब्सटेंस एसिड, metals ये रहे, सेम टाइम पे हम डिप करेंगे, कर दिया। हाँ, अब यहां पर, यहां पर, यहां पर क्या हम ऑब्जर्व करते हैं कि यहां पर जो बबल्स निकलेंगे सबसे ज्यादा निकलेंगे, 30 सेकंड में सबसे ज्यादा बबल्स निकलेंगे, फिर उसके बाद इसमें निकलेंगे, उसके बाद इसमें निकलेंगे, उसके बाद इसमें निकलेंगे, उसके बाद इसमें निकलेंगे, इधर निकलेंगे ही नहीं, नो बबल्स। अब इससे क्या समझ में आता है, याद कीजिए जब रिएक्टिविटी सीरीज का बिल्ड करना सिखाया था तभी बता दिया था कि अगर आपने सेम कंडीशन यहां पर ली है, same amount of same amount and concentration, same time, तो सेम कंडीशन हो गई, सेम सब्सटेंस आपका एसिड हो गया, आपने एसिड सेम सब्सटेंस आपने ले लिया। अब आपके metals यहां पर रिएक्ट करेंगे तो जो मेटल ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, ज्यादा अमाउंट ऑफ हाइड्रोजन गैस निकाल देगा 30 सेकंड में। आपने मैग्नीशियम को ड्रॉप किया, एल्यूमिनियम ड्रॉप किया, zinc, iron, lead and copper एक साथ सबको ड्रॉप किया, तड़ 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 तड़, 30 सेकंड में इसने इतने बबल निकाले, फिर इसने इतने निकाले, इसने इतने निकाले, इसने इतने निकाले, इसने इतने निकाले, इसने रिएक्शन ही नहीं करी। तो मैंने आपको बताया था ना कि ड्यूरिंग द सेम कंडीशन अगर आप मेटल को सेम सब्सटेंस से रिएक्ट करा रहे हैं तो जो ज्यादा रिएक्टिव मेटल होगा ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, ये ज्यादा तेज रिएक्ट कर रहा है, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, और जो ज्यादा रिएक्टिव होगा साथ ही साथ ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट भी निकालेगा, वो भी अभी प्रूव कर दूंगा मैं, ठीक है। तो सबसे पहले magnesium, aluminium, zinc, iron, lead reacts with dilute hydrochloric acid and the rate of formation of hydrogen bubbles is, सबसे ज्यादा मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक, फिर आयरन और फिर आपका लेड निकालेगा, ये ऑर्डर होगा, ठीक है जी भैया। तो यहां से यहां तक हम कितने metals को अरेंज कर पाएंगे, इतने metals को। कि हमने पोटेशियम हमें पता है सबसे ज्यादा रिएक्टिव, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम। यहां से हमें पता लगा कि मैग्नीशियम, उसके बाद एल्यूमिनियम, फिर जिंक, फिर आयरन, फिर लेड, एंड इनके बाद ऑब्वियसली आपका हाइड्रोजन होगा, क्योंकि ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करने का दम रख रहे हैं एसिड से, इसीलिए। अगेन अब यहां पर copper, silver, gold and platinum don't react with dilute acid.
तो इसीलिए हमें इनका ऑर्डर पता नहीं चलेगा। अच्छा सुनील भैया, आपने बोला था कि सेम कंडीशन पे सेम सब्सटेंस से अगर धातु रिएक्ट करते हैं तो जो ज्यादा रिएक्टिव होगा ज्यादा तेज रिएक्ट करेगा, ये हमें पता लग गया। ये ज्यादा बबल्स निकालेगा सेम टाइम में, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, साथ ही साथ ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट निकालेगा। तो इसका ये मतलब है कि ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी किसमें निकलेगी? मैग्नीशियम में, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक, फिर आयरन, फिर लेड। हाँ, क्योंकि आपकी कहीं ना कहीं जो रिएक्शन ये हो रही है मेटल प्लस डाइल्यूट एसिड वाली डिस्प्लेसमेंट है, तो वो एक्सोथर्मिक एंड रिडॉक्स भी तो होगी। हाँ, इतना तो आपको ये चीज पता है ना कि metal plus dilute acid will gives metal का सॉल्ट प्लस आपका हाइड्रोजन गैस। तो ये किस प्रकार की रिएक्शन है, कैसी रिएक्शन है ये सुनील भाई? ये आपकी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शंस है, साथ ही साथ डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन रिडॉक्स होती है सारी की सारी, एंड ये वाली एक्सोथर्मिक भी है, मतलब ये अपने अंदर से हीट भी निकालेगी, है ना, हीट भी निकालेगी, यानी प्लस हीट। तो हमें यह पता है जो ज्यादा रिएक्टिव होगा ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट निकालेगा। इससे भी हम पता लगा सकते हैं कि रेदर देन हम हाइड्रोजन के बबल्स को ऑब्जर्व करें, हम थर्मामीटर रख देते हैं, जिस केस में ज्यादा तेज रिएक्शन होगी 30 सेकंड में, वहां पर टेम्परेचर राइज ज्यादा होगा। अगर यहां पर मैं 30 सेकंड के लिए यहां पर थर्मामीटर को इसके अंदर रखता हूं और यहां पर जैसे ही metals को एक साथ डिप करता हूं, सबसे ज्यादा राइज इसमें आएगा, फिर इसमें, फिर इसमें, फिर इसमें, फिर इसमें, इधर आएगा ही नहीं। क्यों? जितना तेज रिएक्शन होगा उतना ज्यादा हीट, ऐसे अमाउंट ऑफ हीट जो रिलीज होगा वो भी घटता जा रहा है। क्या बात है भैया। तो यहां से ऑर्डर याद हो जाएगा क्या? We can also identify the most reactive metal by placing a thermometer या thermometer. The one in which the maximum rise in temperature is seen is giving the reaction at a faster rate in the same amount of time. So the order of amount of heat released will be सबसे पहले पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक, फिर आयरन, फिर लेड। ऐसे भी पता लगा सकते हैं। ये सब मैंने स्टार्ट करने से पहले आपको बेसिक्स पढ़ाए थे, आई होप ये सबको क्लियर है। ये सेकंड तरीके से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन अगेन आप इनके बारे में नहीं कुछ भी बता सकते। We can't tell their order, we can't tell order of this.
कोई दिक्कत नहीं है, अभी पता लगा लेंगे। लेकिन इसी के अंदर एक बढ़िया एक्सेप्शनल केस हमारे सामने आता है जिसको हम थोड़ा सा पढ़ना चाहेंगे। यहां पे क्या होगा अगर ये सारी reactions, what happens if the reaction takes place in the presence of dilute nitric acid? कोई बताना चाहेगा क्या मेरा दोस्त? कोई बताना चाहेगा मेरा दोस्त? कोई बताना चाहेगा मेरा दोस्त कि क्या होगा यहां पे? कोई मेरा दोस्त बताना चाहेगा ये बात? कोई बताना चाहेगा? Yes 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 yes, break देंगे, ब्रेक देंगे, ब्रेक देंगे, टेंशन मत लीजिए, भैया पढ़ा रहे हैं, भैया ने भी तो ब्रेक नहीं लिया बेटा, मैं भी तो खड़ा हूं, खड़ा होके बोल रहा हूं आप ही के लिए राजा बेटा, थोड़ी देर सह लीजिए ये सारी चीजें, है ना। हाँ, अब देखिए यहां पर क्या होगा, अगर आप मेटल की रिएक्शन डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ कराएंगे तो कुछ और होगा। अगर आपके पास मेटल मैग्नीशियम और मैग्नीज है, जब अभी अपन ये ऑब्जर्वेशन कर रहे थे तो इसमें हमने एसिड लिया था ना कि भाई एसिड ले लेंगे, same amount and concentration of acid. तो राजा बेटा आप नाइट्रिक एसिड मत लेना, क्यों मैं आपको बताता हूं। अगर मान लीजिए आपके पास मेटल मैग्नीशियम या फिर मैग्नीज है और आपने डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्शन करवा दी, तब तो उस केस में मेटल का सॉल्ट और हाइड्रोजन ही निकलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन यह बहुत ज्यादा डाइल्यूट होना चाहिए, वेरी डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड, तब तो आपका सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन ही निकलेगा। जैसे अगर आपके पास ये मैग्नीशियम है, आपके पास ये HNO3 है, रिएक्शन करेंगे, या हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करके बनाएगा मैग्नीशियम नाइट्रेट, साथ में बनाएगा हाइड्रोजन गैस। उसी प्रकार से मैग्नीज जो है वो भी आपका नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, बनाएगा मैग्नीज नाइट्रेट, एंड आपकी साथ में निकलेगी यहां पर हाइड्रोजन गैस। अब राजा बेटा बैलेंस करने की ट्रिक सिखा चुका हूं, ये नाइट्रेट पॉलीएटॉमिक आयन है, देख NO3 whole twice है, यहां पे NO3 single है, यहां ट्वाइस है, तो यहां दो लगा देंगे बेटा, क्या लगा देंगे, दो लगा देंगे, दो नाइट्रेट, दो नाइट्रेट, ये दो है तो यहां पर भी दो नाइट्रेट, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, एक मैग्नीशियम एक मैग्नीज, बैलेंस्ड है। अब इसको इंफॉर्मेटिव भी बना लेते हैं, solid solid dilute dilute aqueous aqueous Aqueous, aqueous, gas, gas, ठीक है जी। कोई और मेटल होता तो, कोई और होता तो क्या होता वो भी बता देता हूं। मान लीजिए अगर आप मैग्नीशियम और मैग्नीज के अलावा, मैग्नीशियम और मैग्नीज के अलावा लेते तो यहां पर अगर मान लीजिए इसके अलावा कोई और मेटल होता और यही आपका नाइट्रिक एसिड होता तो यहां पर सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस की जगह प्रोडक्ट कुछ और होते। क्या प्रोडक्ट होते सुनील भी आप वो बता दीजिए। देखो मैं बताता हूं क्या प्रोडक्ट होते हैं। तो other metals plus dilute nitric acid अगर आपने लिया तो सॉल्ट आप बोलेंगे कि बनेगा, बिल्कुल बनेगा। साथ में आप सोच रहे हो हाइड्रोजन गैस बनेगी, नहीं, हाइड्रोजन गैस ऑक्सीडाइज होके बना देगी पानी, और रिडक्शन होगा नाइट्रिक एसिड का तो वो बनाएगा NO, N2O या फिर NO2। क्या बोलना चाह रहे हो मैं बताता हूं। देख बेटा, जैसे ही कोई और मेटल अपन यूज करेंगे ना इसके साथ, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड के साथ, तो बेटा इसके साथ दिक्कत क्या है, ये काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। क्या है? स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। अब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम क्या है बेटा? किसी भी चीज जो बन रही है उसको ऑक्सीडाइज करने का, खुद रिड्यूस हो जाने का। तो ये क्या करता है, ये क्या करता है, ये यहां पर क्या करता है, इस चीज को ध्यान से देखना बेटा। ये क्या करता है, इसको ऑक्सीडाइज कर देता है। मतलब जो इवॉल्व हाइड्रोजन गैस है ना, evolved hydrogen gas oxidizes to H2O, मतलब हाइड्रोजन गैस को तो ऑक्सीडाइज कर देता है और खुद को क्या करता है, reduced to this. Oxidising agent है, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करेगा, खुद को रिड्यूस करेगा। अगर मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूं, सामने वाले को ऑक्सीडाइज करने का काम करूंगा, खुद को रिड्यूस करूंगा। तो ये क्या करता है राजा बेटा, ये सामने वाले को तो ऑक्सीडाइज करता है और खुद को क्या करता है, रिड्यूस करता है टू NO, N2O या फिर NO2 में। समझ में आ गई क्या बात? क्लियर है क्या बात? क्लियर है क्या बात? क्लियर है क्या बात? ठीक है, सही है, चलो <clears throat> बहुत बढ़िया। अब एक और चीज को समझते हैं, एक्वारीजिया क्या होता है, ध्यान से देखना। एक्वारीजिया लैटिन में एक्वारीजिया का हिंदी जो English का मतलब आप बोलूं, नॉट हिंदी मतलब अंग्रेजी मतलब क्या है, इसका अंग्रेजी मतलब क्या है, जो पांच कंसेप्ट यहां को पढ़ाऊंगा जल्दी से ध्यान से देखेंगे। सबसे पहला इसको बोलते क्या है, इसको बोलते हैं रॉयल वाटर। क्या बोलते हैं? Royal water. Aqua regia sort of आपका एक लैटिन नेम है जिसका मतलब होता है रॉयल वाटर। रॉयल इसीलिए क्योंकि ये रॉयल मेटल या प्रीशियस metals के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उनकी रिएक्शन कराने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है।
अब ये क्या होता है? It is nothing but a mixture. ये दूसरी चीज आ गई, दूसरी चीज आ गई हमारे पास यहां पर, ये क्या है? Mixture of concentrated nitric acid and hydrochloric acid in the ratio one is to three. मतलब कि अगर मैं बोलता हूं कि मेरे पास 75 मिलीलीटर HCl है और उसमें अगर तुमने 25 मिलीलीटर HNO3 डाल दिया, कॉन्सेंट्रेटेड, कॉन्सेंट्रेटेड HNO3 डाल दिया, तो ये जो मिश्रण बनेगा ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा एक्वारेजिया। एक्वारेजिया जो कि एक लैटिन शब्द है, इसका मतलब होता है रॉयल वाटर। रॉयल वाटर इसलिए क्योंकि रॉयल metals के लिए यूज किया जाएगा। अभी कहां यूज करेंगे बताऊंगा। अब ये क्या होता है? ये एक मिश्रण होता है कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिनका रेशियो होता है वन is to three. पिचहत्तर मिलीलीटर अगर मान लीजिए आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और 25 मिलीलीटर आपका कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड है, तो इस मिक्सचर को एक्वारीजिया कहेंगे। अब तीसरी चीज, it is a highly corrosive and fuming liquid. ये तीसरी बात, highly corrosive and fuming liquid, जिसमें से फ्यूमिंग शब्द का मतलब क्या होता है? बच्चा पूछता है फ्यूमिंग क्या होता है। देख बेटा फ्यूमिंग का मतलब क्या होता है? फ्यूमिंग का मतलब होता है जो अपने अंदर से रिलीज फ्यूम्स, रिलीजेस फ्यूम्स। अब फ्यूम्स क्या होती है फर्दर, अगर आपको याद हो तो उस दिन जब मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा था, बॉटल खोलते उसमें से धुआं निकल रहा था, उसमें से गंदी बदबू आती है और वो हार्मफुल भी होती है गैस। तो unpleasant harmful gases, unpleasant harmful gases. तो जब आप Chemistry के अंदर देखते हो ना, कोई बॉटल वॉटल खोलते हो तो भाई साहब खतरनाक ऐसा धुआं वुआं निकलने लग रहा है, तो वो गैसेस होती हैं, उनका ओडर अनप्लीजेंट होता है एंड हार्मफुल होती है वो। तो एक्वारीजिया लैटिन शब्द है जिसका मतलब है रॉयल वाटर, जो कि मिश्रण है कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड का वन is to three का मिक्सचर। 25 मिलीलीटर अगर नाइट्रिक एसिड है तो 75 मिलीलीटर तुम्हारा कॉन्सेंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड होगा। काफी ज्यादा कोरोसिव, यानी कि तुम्हारी स्किन पे गिर गया या किसी चीज पे गिर गया तो उसको डैमेज कर देगा, खराब कर देगा, या परमानेंटली आप कह सकते हैं डेटीरियोरेट कर देगा। साथ ही साथ फ्यूमिंग लिक्विड है, इसमें से काफी ज्यादा आपका क्या निकलता है, फ्यूम्स निकलता है, यानी अनप्लीजेंट हार्मफुल गैसेस निकलती है। अच्छा, उसके बाद it is one of the few reagents. Reagents का मतलब क्या होता है? रिएजेंट्स का मतलब होता है कि कोई ऐसा केमिकल सब्सटेंस जो किसी रिएक्शन को ऑकर कराए, ठीक है ना। Chemical substance, chemical substance, chemical substance that ensure to start a reaction. अभी आप लोगों के लिए इतना काफी है कि भाई वो एक रिएक्शन को स्टार्ट करवा दे। अब उसमें कभी-कभी ऐसा भी कंडीशन होती है कि वो एक स्पेसिफिक सब्सटेंस को ढूँढने के लिए हम कर रहे होते हैं, जैसे रिएजेंट कहते हैं। Now it is one of the few reagents that can dissolve gold and platinum. Gold and platinum को अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, है ना। Normal acids can't do this, normal acids can't do this, can't do this alone. भाई अकेले तो नहीं कर सकते। यहां पर दो कंसंट्रेटेड एसिड का मिश्रण हमने यूज किया है जिसमें कि ये घुल जाते हैं, समझ रहे हो, जिसके अंदर ये घुल जाते हैं या रिएक्शन वहां पर करते हैं। अब इससे जो पांचवी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको यहां पर बताना चाह रहा हूं वो भी सुनना। तुम्हारे घर के बाहर तुमको चूना लगाने के लिए कुछ लोग आते हैं, चूना लगाने आते हैं सुनील भैया घर के बाहर लोग, चूना लगाने आते हैं सुनील भैया घर के बाहर लोग आते हैं ना, भाभी जी भाभी जी आपके कंगन लाइए, झुमके लाइए, हम चमका देंगे। तो बेटा वो हमको चमका के निकल जाते हैं। क्यों, मैं बताता हूं। वो एक्चुअली में एक्वारीजिया लेकर आते हैं। आपका गोल्ड और प्लेटिनम और किसी चीज में तो घुल नहीं रहा, नॉर्मल एसिड में नहीं घुलता या रिएक्ट नहीं करता, उसके अंदर वो क्या है, रिएक्शन करता है, घुल जाता है। फिर वो उनके पास एक सॉल्युबल फॉर्मेट में आ जाता है, फिर उससे वो गोल्ड को एक्सट्रैक्ट करते हैं। क्या करेंगे, ऐसे लेंगे गोल्ड, डिप करके बोलेंगे मैडम लो नया हो गया। तो एक्चुअल हुआ क्या राजा बेटा, मैं आपको बताऊं, मम्मी को बताना, वैसे तो मम्मी को पता होगा या पापा को बताना, उन दोनों को तो वैसे बेटा पता ही होगा, जीवन में काफी एक्सपीरियंस्ड है। आपको नया पता लग रहा है, बट अगर आपके माता पिता को ना पता हो तो बोलना कि घर के बाहर जो आते हैं ना चूना लगाने के लिए, हम पॉलिश कर देंगे, कुछ पॉलिश नहीं करते, लूट के निकल जाते तुमको। अब मान लो तुमने ऐसे गोल्ड का आर्टिकल दिया, बोले मेरा ये बैंगल है, है ना, या मान लो तुमने दिया झुमका, अरे झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में, ये झुमका तुमने दिया, ये सोने का झुमका था, ठीक है, ये इतना बड़ा ऐसे सोने का, ये ऐसे मस्त, इसमें ऐसे डिजाइन विजाइन है बढ़िया सा, और ये इसमें ऐसे पहनने का, ठीक है। ओ भाई साहब ये सोने का झुमका दिया तुमने, अब झुमका क्या करेगा ना वो, वो अरे मैडम जी क्या मस्त झुमका आपने लिया, देखो ऐसे बावड़ा बनाएंगे तुमको, अरे मैडम जी कितना बढ़िया सुंदर तो आपने ये लिया है, आ हा हा मजा आ गया, मजा आ गया, है ना, बातों में उलझ जाएंगे। और फिर इसको क्या करेंगे राजा बेटा, इसको इसके अंदर डाल देंगे टपाक, और टपाक करके यूं बाहर निकालेंगे। ऐसे कहेंगे आपका झुमका मैडम जी, और मैडम जी कितना सुंदर ना, मैडम जी, मैडम जी कितना सुंदर है मैडम जी, ये लो, ऐसे मैडम जी कितना सुंदर है, और कितना सुंदर है मैडम जी, ये लो। वो आंटी जी लेकर कहेंगे ओ हो हो भैया ये तो चमकने लगा। बीच में पहुंचना भी पड़ेगा, ध्यान रखना, काफी कोरोसिव है, डायरेक्ट हाथ पे लोगे हाथ गायब कर देगा, ध्यान रखना। हाँ तो ये सीधा हाथ में नहीं लेना, कोरोसिव है भैया, डायरेक्ट हाथ में लिया तो हाथ जल जाएगा। हाँ तो वो पोंछ के देगा तुमको, उसको निकालेगा, पानी में डालेगा, फिर निकाल के देगा, लो मैडम दो। वो आंटी जी लेके गई, ओ भाई साहब मारते चमकने लग गयो।
पहले मैडम आपने 100 ग्राम का दिया था, अब 90 ग्राम का बचा वो, क्योंकि इसके ऊपर की जो टाट थी वो घुल गई, घुल गई, तो ये थोड़ा ऐसे छोटा हो गया आएगा, लेकिन आपको दिखेगा नहीं कि छोटा हो चुका है, ये ऐसा हो गया अब, है ना। हाँ, अब ये पहले से हल्का हो गया। अब आप जाओगे सुनार के पास, कहोगे मेजर करना, वो कहेगा मैडम ये तो 90 ग्राम हो गया। आप कहोगे ये इतना घिस कैसे गया? वो घिस नहीं गया बेटा, वो पॉलिश करके ले गए। ये इसका जो बचा हुआ था वो यहां घुल गया और वो कंपाउंड के फॉर्मेट में आ जाता है। तो इसकी जो टाट थी वो खा गया इसके अंदर, यूं निकाल के दे दिया तुमको। अब अंदर की सरफेस आ जाती है, inner surface of gold is visible, है ना, it starts to shine and it seems like gold is polished, but it is not. कोई पॉलिश वॉलिश नहीं किया बेटा। पॉलिश का मतलब होता है उसके ऊपर एक लेयर लगा के चमकाना। यहां पर वो तुम्हारी बाहर की लेयर ले गया, अंदर की लेयर जो है नहीं नहीं है। अरे बेटा ये बाहर की लेयर है ना, अब इतनी बाहर की लेयर वो ले गया तो अंदर की चमकीली लेयर बाहर आ गई, तो वो कहोगे ओ चमकने लग गया हमारा गोल्ड तो चमकने लग गया। कुछ नहीं चमक रहा भैया, वो डिसॉल्व हो गया, निपट गया तुम्हारा गोल्ड, ठीक है। हाँ, तो ऐसा ncert एक्सरसाइज में एक सवाल भी है, तो तुमको डिटेक्टिव बन के खोजना है, डिटेक्टिव बन के तुमने खोज लिया। Inner surface of gold is visible, it starts to shine and it seems like gold is polished, but it is not. Gold polish नहीं हुआ है, ठीक है जी भैया, ठीक है बेटा, ठीक है बेटा, ठीक है। चलो अब potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, यहां तक तो अरेंज कर दिया। बाकी कॉपर वगैरह को अरेंज करना है, आ जाओ कर लेते हैं। तो लास्ट तरीका था reaction of metals with solutions of other metals, यानी salt solution of other metal से हम रिएक्शन कराएं, ये चौथा तरीका है। पहला रिएक्शन विद ऑक्सीजन, दूसरा रिएक्शन विद वाटर, तीसरा रिएक्शन विद डाइल्यूट एसिड, चौथा reaction of metals with salt solution of other metals. ठीक है, बहुत बढ़िया। अब देखो बेटा, देखना, मेटल ए यानी धातु ए, इसको डाला salt solution of metal B में, क्या बात है, बना salt solution of metal A, क्या बात है, और साथ में बना मेटल बी, आहा क्या बात है, मजा आ गया।
इस बेसिस पे पता लगाएंगे कौन रिएक्टिव कौन कम रिएक्टिव। अरे कौन सा Concept है यार, ओनली पॉसिबल, ये कब पॉसिबल है? If reactivity of A is greater than B. अरे याद है ना, आयरन प्लस कॉपर सल्फेट, तो आयरन का रिएक्टिविटी कॉपर से ज्यादा है तो आयरन सल्फेट प्लस कॉपर। तो अब इससे पता लगाने वाले हैं आगे की चीजों का, जो ज्यादा रिएक्टिव होगा डिस्प्लेस करेगा, जो नहीं होगा नहीं कर पाएगा। अच्छा, तो पहले तो ये कंफर्म कर लेते हैं कि भैया कॉपर जो है वो लेड से कम रिएक्टिव है, ये वेरीफाई कर लेते हैं। तो ये वेरिफिकेशन कर लेते हैं, verification that Pb is more reactive than copper. ठीक, तो आपने सिल्वरी ग्रे लेड को अगर आपने blue green solution of copper chloride के अंदर अगर डाला, देखिए when a strip of lead metal is introduced in the blue green solution of copper chloride, lead ज्यादा रिएक्टिव है कॉपर से तो इसको डिस्प्लेस करके बनाएगा लेड क्लोराइड। तो ये सोल्यूशन कैसा होता है, कलरलेस सोल्यूशन बन जाता है। एंड साथ ही साथ इस कलरलेस सोल्यूशन में, कलरलेस सोल्यूशन में ये रेडिश ब्राउन कॉपर भी आपको देखने के लिए मिलता है। टॉकिंग अबाउट लेड, ये सिल्वरी ग्रे मेटल होता है। फर्स्ट Chapter में भी रिएक्शन पढ़ाई थी। तो अगर आपने कॉपर क्लोराइड का ब्लू ग्रीन कलर का सोल्यूशन लिया है, लेड को उसमें डाला, lead being more reactive than copper will displace it to form lead chloride and lead chloride and copper, तो ये कलरलेस हो जाएगा, रेडिश ब्राउन कॉपर, ये ब्लू ग्रीन सोल्यूशन था। तो ये ब्लू ग्रीन कलर का सोल्यूशन जो है फाइनली आपको यहां पर देखते हुए नजर आएगा कि ये कैसा हो चुका है, ये कलरलेस हो चुका है। तो इससे साबित होता है कि लेड का रिएक्टिविटी कॉपर से ज्यादा है। चलो लेड ने अपनी इज्जत रख ली है, ठीक है। चलो अब यहां पर ये तीन रिएक्शंस को अगर आप एनालाइज करते हैं, पहला, दूसरा और ये तीसरा। अब ये तीन रिएक्शन से क्या आपको देखने के लिए मिलता है, ध्यान से देखिए। अब मैंने क्या किया है, सिल्वर का रिएक्शन कॉपर नाइट्रेट से कराया, गोल्ड का रिएक्शन कॉपर नाइट्रेट से कराया, कोई रिएक्शन नहीं हुई। ओ भाई साहब, सिल्वर का रिएक्शन कॉपर नाइट्रेट से, गोल्ड का रिएक्शन कॉपर नाइट्रेट से करवाया, नो रिएक्शन। ठीक, एक और रिएक्शन करवाता हूं मैं, ध्यान से देखना। कॉपर रेडिश ब्राउन मेटल होता है, इसको अगर मैंने डाला कलरलेस सॉल्यूशन के अंदर सिल्वर नाइट्रेट के, तो मैं यहां पर क्या देखता हूं कि एक नीले कलर का सॉल्यूशन मुझे मिलता है, साथ में ये सिल्वरी ग्रे मेटल मुझे मिल जाएगा। क्या बात है, सिल्वरी ग्रे मेटल।
तो जैसे ही, ध्यान से सुनना राजा बेटा, जैसे ही कॉपर का वायर, रेडिश ब्राउन कलर का तार, नॉट प्यार, रेडिश ब्राउन कलर का जो कॉपर का वायर है, इसको मैंने colourless solution of silver nitrate में डाला तो सोल्यूशन कैसा हो जाएगा बेटा? नीला हो जाएगा, क्योंकि यहां पर क्या बन रहा है, देखिए कॉपर अगर सिल्वर से ज्यादा रिएक्टिव होगा तो इसको डिस्प्लेस करके क्या बनाएगा? कॉपर नाइट्रेट, और साथ में सिल्वर अलग हो जाएगा। अगर कॉपर सिल्वर से ज्यादा रिएक्टिव है तो उसको डिस्प्लेस करेगा ना, तो बनाएगा कॉपर नाइट्रेट प्लस सिल्वर। अब ये सोल्यूशन हो जाएगा नीले कलर का और सिल्वरी ग्रे, आपके पास सिल्वर बाहर आ गया। हाँ, अब अगर आप यहां पर कंक्लूजन्स पे आए तो भैया कंक्लूजन पे आते हैं। देखिए कंक्लूजन, कंक्लूजन पहला और तीसरे का देखिए, वन एंड थर्ड। इससे मेरे दिमाग में एक बात आ रही है, कौन ज्यादा रिएक्टिव है, कॉपर की सिल्वर? जल्दी से बताओ, कॉपर की सिल्वर? तुमसे पूछ रहा हूं, सिल्वर ज्यादा रिएक्टिव है या copper? Obviously, obviously, obviously reactivity of copper is greater than that of silver. दूसरा, गोल्ड और कॉपर की भी रिएक्शन नहीं हो रही है, यानी यहां पर गोल्ड जो है कॉपर को डिस्प्लेस नहीं कर पा रहा है। तो सेकंड वाले से मुझे यह पता लगता है, यह पता लगता है कि जो रिएक्टिविटी है वो कॉपर की ज्यादा है गोल्ड से। साथ ही साथ मुझे यह पता लगता है कि लेड के नीचे है, लेड के नीचे है हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के नीचे है कॉपर। लेड के नीचे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के नीचे कॉपर क्यों है? क्योंकि कॉपर जो है एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता है। Metal plus dilute acid will give metal salt plus hydrogen gas plus heat. हमने वहां पर यह सीखा था वही मेटल एसिड के साथ या डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करेगा जो हाइड्रोजन से ज्यादा रिएक्टिव है। तो लेड तक तो हमने ऑब्जर्व किया कि रिएक्ट कर रहे थे, कॉपर नहीं कर रहा था, सिल्वर गोल्ड प्लेटिनम नहीं कर रहे थे। इसका मतलब लेड के बाद हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के बाद कॉपर। कॉपर क्यों होगा? लेड के बाद कॉपर है और इन सब में सबसे ऊपर कौन है? कॉपर, क्योंकि ये इससे भी रिएक्टिव और इससे भी रिएक्टिव है, तो कॉपर तो ऊपर फाइनलाइज हो गया। अब यहां पर एक चीज और मेरे दिमाग में आती है जो आपने बचपन में पढ़ी है क्लास एट्थ में, और मैं आपको अभी और बताऊंगा उस चीज के बारे में। सिल्वर जो होता है, सिल्वर यानी जो एजी होता है, ये नेचर में फ्री यानी कि एलिमेंटल as well as combined, यानी कि कंपाउंड फॉर्म में मिलता है। अभी मेटलर्जी में भी बताऊंगा। But AU is always found in elemental state. इससे क्या साबित होता है सुनील भाई? इससे यह साबित होता है राजा बेटा, सिल्वर हमेशा एलिमेंटल स्टेट में नहीं मिलेगा, कभी कंबाइंड स्टेट में ही मिलेगा, लेकिन गोल्ड हमेशा सिंगल रहेगा, कंपाउंड कभी नहीं बनाएगा। इससे यह पता लगता है कि जो सिल्वर है वो बेसिकली क्या है, ज्यादा रिएक्टिव है आपके गोल्ड से। Reactivity of silver is greater than that of gold. Silver का रिएक्टिविटी गोल्ड से ज्यादा है, यहां से यह प्रूव होता है। तो अब हमारे दिमाग में रिएक्टिविटी सीरीज आ जानी चाहिए, potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium. Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, silver, gold. कुछ और metals और भी ऐड कर देंगे अभी अपन। तो इससे फाइनल हमारी रिएक्टिविटी सीरीज बनती है, ये वाली जो फर्स्ट Chapter में बताई थी। अब इसको याद करने की एक देसी ट्रिक आपको दे दूंगा मैं। फर्स्ट Chapter में ये सीरीज आती है, मैंने कहा था तीसरे Chapter में सिखा दूंगा कैसे बनती है, अभी सिखा रहा हूं। बोला था, वादा किया था, वादा पूरा कर रहा हूं। और उसके बाद अच्छा साढ़े आठ हो गई क्या, पांच मिनट और खाना खाने जाना फिर, ठीक है। बस ये ट्रिक बता दूं फिर खाना खाने जाना, ध्यान से। तो मेरा एक दोस्त है जिसका नाम है प्रतीक। प्रतीक की गर्लफ्रेंड जो है वो है पंजाबी, और मेरे को और प्रतीक को घूमने जाना है। तो मैं प्रतीक को बोलता हूं, प्रतीक भाई देखो यार अपन तो गरीब आदमी, गाड़ी वाड़ी है नहीं यार भैया यार। प्रतीक भाई बोले हाँ यार वो तो बात सही है यार भैया यार। मैं भैया यार मैडम को बोलो यार दो दिन उधार पे गाड़ी दे दे यार भैया यार, पेट्रोल डला लेंगे गाड़ी में घूम के आएंगे। अब कैसे बोलेंगे अपन भाई, कुड़ी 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 लड़की कुड़ी कुड़ी, हाँ कुड़ी कुड़ी, बोले हाँ हाँ आगे, बोले कुड़ी नाल कार मांगो अल्टो। वो कह रहा है बेटा बड़ा आदमी बन गया, बड़ा तेरी सोच भिखारी हो जैसी। मैंने कहा भैया यार उनके वो ओडी है, मर्सिडीज है, ऑल्टो में काम चल जाएगा भैया, जाना ही तो है मथुरा तो जाना है, दर्शन करके आने कृष्ण जी के, कृष्ण जन्मभूमि जा रहे हैं, दर्शन ही तो करने यार भैया यार। और कार नहीं देगी तो भैया ट्रेन से जाएंगे यार, नहीं तो ट्रेन भी नहीं तो बस से जाएंगे भैया यार, पर ट्राई तो करें। कूड़ी नाल कार मांगो अल्टो, ऑडी ऑडी मत मांगना, देगी नहीं मैडम, दो दिन उधार पे चाहिए, जिसको फिर लेकर हम चले अब यहां पर मरकरी ऐड कर रहा हूं क्योंकि आगे रिफाइनिंग में काम आएगा। आपकी बुक में रिएक्टिविटी सीरीज में इसके बारे में रिएक्शंस गिवन नहीं है, इसीलिए यहां पर कंसीडर नहीं किया था मैंने। मथुरा साथ घूमने, भाई का नाम, भाई का नाम पीटी, पीटी से आया प्रतीक, प्रतीक, मेटल का नाम प्लेटिनम। याद कर लो, जरूरत नहीं पड़ने वाली प्लेटिनम वगैरह की अभी, ठीक है ना। मतलब केमिकल रिएक्टिविटी सीरीज में या रिएक्टिविटी एक्टिविटी सीरीज में जरूरत नहीं पड़ने वाली, आगे मेटलर्जी में पड़ेगी थोड़ी बहुत। तो metals कौन कौन से हो गए? देखो बेटा ध्यान से सुनना बेटा, कुड़ी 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 यानी पोटेशियम, कुड़ी यानी पोटेशियम, नाल, इनको इस तरफ पे मार्क करता जाता हूं जैसे उनके केमिकल सिंबल्स है ताकि तुम्हें याद रहे। कुड़ी, नाल, कार, मांगो, अल्टो, जिसको फिर लेकर हम चले मथुरा साथ घूमने, Prateek. Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold, platinum. याद रहेगा जी भैया, याद रहेगा जी भैया, याद रहेगा जी भैया। और विदेशी ट्रिक, ओ भैया मैं तो बहुत ज्यादा विदेशी आदमी हूं, मेरे को ऐसी हिंदी वाली ट्रिक समझ में नहीं आती, और तू English ट्रिक ले ले यार, दिक्कत क्यों ले रहा है? देख आजा, देख बेटा, please please stop calling me a cute. Cute अभी आगे काम आएगा मेटलर्जी में। Zebra, I like her calling mute smart goat Pablo, इसके बाद आएगा ये, ठीक है ना। हाँ, please stop calling me a cute zebra, I like her calling mute smart goat Pablo. भैया ये क्यूट से क्या है बेटा? ये क्यूट से कार्बन है। अभी मेटलर्जी में तेरे काम आएगा, देख मैं तेरे को बताऊंगा कि कार्बन एक रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है। किसकी तरह काम करता है? रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करता है। तो जो इसके नीचे है इन सबको रिड्यूस कर देगा तेरा कार्बन, ठीक है। तो सबसे मोस्ट रिएक्टिव, फिर कम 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 कम, ऐसे होता है रिएक्टिविटी सीरीज में।
तो please stop calling me a cute zebra, I like are calling mute smart goat Pablo. Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, hydrogen, copper, mercury, silver, gold, platinum. समझ गया बेटा? समझ गया? हाँ यार टॉपिक खत्म ही नहीं हो रहे हैं यार, चीटिंग हो जा रही है। चलो आओ, <clears throat> लगता है इसके बाद खत्म है बस, जहां तक मुझे याद आ रहा है। बस ये एक दो स्लाइड और ले लो, दस मिनट का ब्रेक देता हूं, पंद्रह मिनट का दे दूंगा, खाना खा लेना। मम्मी को बोला मम्मी पंद्रह मिनट और, मम्मी बस पंद्रह मिनट और, नहीं पंद्रह मिनट तो नहीं, दस मिनट और, एट फोर्टी फाइव पे दे दूंगा। मम्मी दस मिनट और, बढ़िया गर्म खाना खाऊंगा मैं आप लोगों के साथ बैठ के, माता पिता के साथ बैठ के खाना खाइए बेटा, बहुत जरूरी है वक्त। मैं माता पिता से दूर रहता हूं तो मुझे पता है खाना भी साथ नहीं खा पाते हैं, पर ठीक है आप हैं तो उस चीज का एडवांटेज उठाइए। ध्यान से देखिए, पहला पहला नॉन मेटल अगर ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो नॉन मेटल का ऑक्साइड, ये जरूरी क्यों है? ncert एक्सरसाइज में एक सवाल है, chemical properties of metal and non metal को डिस्टिंग्विश कीजिए। तो जब मेटल ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो metal oxide, non metal oxygen से रिएक्ट करेगा तो भी नॉन मेटल का ऑक्साइड लिखना है। जैसे कार्बन, जैसे सल्फर, ये सॉलिड, ये सॉलिड, जलाएंगे इसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में गैस, इसको भी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जलाएंगे तो गैस क्या निकलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड गैस। यहां क्या निकलेगा? SO2 gas. क्या बात है। अच्छा ये तो ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं, पानी से रिएक्ट करेंगे क्या? देखो non metal generally don't react with water. क्यों भैया? Because they can't displace hydrogen of water. अरे पानी में प्रेजेंट हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर पाते, इसीलिए रिएक्शन नहीं करते। याद रहेगा, non metals आपके पानी से रिएक्शन नहीं करते क्योंकि वो पानी में प्रेजेंट हाइड्रोजन को डिस्प्लेस नहीं कर पाते। Similarly they don't react with acids as well, they don't react with acids too because, because they can't displace hydrogen of acids. Similarly acids में प्रेजेंट हाइड्रोजन को भी डिस्प्लेस नहीं कर पाते, इसीलिए एसिड से भी रिएक्ट नहीं करेंगे, पानी से भी रिएक्ट नहीं करेंगे, ऑक्सीजन से रिएक्ट करके नॉन मेटल का ऑक्साइड बना देंगे। तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको सेकंड चैप्टर में पहले ही पढ़ा चुका हूं, याद है? एसिड रेन याद आ रहा है? एसिड रेन वही है, नॉन मेटल का ऑक्साइड। राजा बेटा उठाइए, carbon dioxide gas, sulphur dioxide gas, sulphur trioxide gas, nitrogen dioxide gas. पानी में घोल दीजिए, जैसे बारिश के पानी में घुलते हैं। बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे मेघा बरसो, अरे बरसो रे मेघा मेघा बरसो रे। सोचो एक आदमी मेघ की वे-, वेट करा, अरे मेघा मेघा बरसो, पता चलो ऊपर से एसिड रेन गिर रही है। भाई साहब अम्ल वर्षा सेकंड चैप्टर में पढ़ा है, जाकर देखना राजा बेटा, पूरा फील दिलाया उसके अंदर। तो क्या एसिड बनाएगा ये? H2CO3 carbonic acid, ये बनाएगा सल्फ्यूरस एसिड। राजा ये बेटा ये क्या बनाएगा? Sulphuric acid. Sulphurous acid oxidise होके सल्फ्यूरिक एसिड बना लेता है। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि सल्फर डाइऑक्साइड ऑक्सीडाइज हुआ तो सल्फर ट्राइऑक्साइड बना, पानी में घुला तो सल्फ्यूरिक एसिड बन गया। ये भी चीज मैंने बताई थी। अब ये भाई अपने दो एसिड बनाता है, कितने एसिड बनाता है? दो बनाता है, HNO2 और HNO3। ठीक, तो नॉन मेटल का ऑक्साइड अगर पानी में डिसॉल्व होता है तो एसिड का निर्माण यानी अम्ल का निर्माण करता है। CO2 plus H2O will give H2CO3 carbonic acid, SO2 plus H2O will give H2SO3 sulphurous acid, SO3 plus H2O, अगर ये SO2 oxidise होगा तो SO3 बनेगा, पानी में मिलेगा तो सल्फ्यूरिक एसिड, वरना आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि H2SO3 oxidise होकर ये दे सकता है, एक ही बात है। NO2 plus H2O will give nitrous and nitric acid. नाम लिख देता हूं, कंफ्यूजन नहीं आएगा, वैसे बता चुका हूं सेकंड चैप्टर के अंदर, इस चैप्टर का टॉपिक नहीं है। कार्बोनिक एसिड, सल्फ्यूरस एसिड। भैया फिर आपने क्यों बताया? एक प्रत्यूष वाला क्वेश्चन है ncert एक्सरसाइज में, प्रत्यूष ने सल्फर का पाउडर जलाया, SO2 gas निकली, फिर कौन सा एसिड बनेगा? प्रत्यूष का आंसर करने के लिए बताया, ताकि ncert एक्सरसाइज के सवाल भी निपटा लो तुम। ठीक है राजा बेटा, नाइट्रिक एसिड ये खुद से ही ऑक्सीडाइज हो जाता है, ऑक्सीडाइज होकर नाइट्रिक एसिड दे देता है। ठीक है जी भैया, तो नॉन मेटल के ऑक्साइड पानी में घुलेंगे तो एसिड का निर्माण यहां पर करेंगे।
एक दिमाग लगाने वाली बात यह भी है कि अगर ये एसिडिक है, वाटर क्या है, न्यूट्रल नॉन मेटेलिक ऑक्साइड होगा, न्यूट्रल नॉन मेटल का ऑक्साइड होगा। सोच के देखो, ये न्यूट्रल नॉन मेटल का ऑक्साइड है, ये एसिडिक नॉन मेटल का ऑक्साइड है, तभी तो एसिड का निर्माण हो रहा है। अगर पानी न्यूट्रल ना होता तो न्यूट्रलाइजेशन भी हो सकती थी, अगर वो बेस होता तो। समझ गए? चलो फटाफट बताओ, पोल ले लो, पोल ले लो जल्दी से, पोल पे आंसर करना, पोल पे, पोल पे आंसर करना जल्दी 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 जल्दी। नहीं बेटा ये कंसंट्रेटेड इतने ज्यादा नहीं होते, काफी ज्यादा डाइल्यूटेड एसिड्स होते हैं, ठीक है। Are non metallic oxides only acidic in nature. अब मेरे को है ना एकदम सही आंसर चाहिए, बिल्कुल भी ऐसा मत करना कि मेरे को डिमोटिवेट कर दो कि अरे यार सुनील भैया के बालक इन गलत आंसर करके चले गए। पढ़ा चुका हूं, मेरे बालक को बिल्कुल सही आंसर दोगे तुम। आर नॉन मेटल के ऑक्साइड्स एसिडिक इन नेचर, क्या नॉन मेटल के ऑक्साइड सिर्फ एसिडिक है? अरे सेकंड चैप्टर में पढ़ाया, अभी जस्ट बताया दो मिनट पहले, अभी दो मिनट पहले बताया। नो, बहुत बढ़िया। अर्पित सिंह, उड़ान, बीना, हिमांशु, अर्पित, आकाश, खुशी, प्रियांशु, ब्रोकन जाट, अंश एंड अभिजीत, क्या बात है। उड़ान बैच का पावर, क्या बात है, उड़ान की लेगेसी, क्या बात है। नहीं अरे यार राजा बेटा, ये नॉन मेटल का ऑक्साइड एसिडिक, अरे ये भी तो नॉन मेटल का ऑक्साइड है न्यूट्रल, तो ये दोनों ही तो हो सकते हैं, एसिडिक और न्यूट्रल दोनों हो सकते हैं। ये एसिडिक ये न्यूट्रल, तभी तो एसिडिक बना सब्सटेंस। अरे ये देखो ना यार, नॉन मेटल के ऑक्साइड दोनों हो सकते हैं ना यार, एसिडिक भी हो सकते हैं। अरे एसिडिक ऑक्साइड कौन कौन से होते हैं, अरे बताना यार। देख बेटा, CO2 हो सकता है, NO2 हो सकता है, SO2 हो सकता है, SO3 हो सकता है, एटसेट्रा। बेटा इधर न्यूट्रल भी तो हो सकता है यार, न्यूट्रल भी तो हो सकता है नॉन मेटल का ऑक्साइड कौन सा? देख carbon monoxide, nitrogen monoxide, nitrous oxide, पानी, खत्म बात। तो नॉन मेटल के ऑक्साइड एसिडिक भी हो सकते हैं और न्यूट्रल भी हो सकते हैं। अरे भाई CO2, NO2, SO2, SO3, और इधर देख, इधर देख, इधर देख, CO, NO, N2O, H2O, carbon monoxide, nitrogen monoxide, dinitrogen monoxide, और सरल भाषा में नाइट्रस ऑक्साइड भी कहते हैं इसको, डाईहाइड्रोजन मोनोऑक्साइड, ये carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, sulphur trioxide. Clear सी बात है, समझ में आया क्या? ठीक है, चल आगे चलते हैं बाबू। लिख दे बेटा एक बार आए फटाफट से लिख दे, चैट बॉक्स में आए लिख दे।
फिर ब्रेक, अब ब्रेक, अब ब्रेक, हाँ break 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 break. उड़ानियंस भी आ गए हैं और वॉरियर्स भी आ गए हैं। चलो भैया आए आए आए, चलो अब तुमको एक काम करते हैं, 10 प्लस 5 मिनट का ब्रेक देते हैं, यानी पूरे पूरे 15 मिनट का ब्रेक दे रहे हैं तुमको। कितनी देर का? पूरे पूरे 15 मिनट का। बेटा तुम बढ़िया से खाना वाना खा के आओ, बढ़िया से एकदम मस्त खाना खाने का, जी ललचाने का। 15 मिनट में बढ़िया से खाना वाना खा के आओ, ठीक है बेटा। कितना टाइम हो रहा है? पौने नौ और नौ बजे मिलेंगे, आयोनिक कंपाउंड खत्म करेंगे 9 से 10 के बीच में, और 10 से 12, अरे भाई सब 2 घंटे मेटलर्जी खत्म करेंगे, ठीक है बेटा। चलो जाओ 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 जल्दी जाओ।
मित्रगण, प्यारे प्यारे बालकों, मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, जल्दी से बता दीजिए अगर आप मुझे देख पा रहे हो और सुन पा रहे हो तो एक बार चैट बॉक्स में जल्दी से आए लिख देंगे, यस।
और देखिए यहां पर मैं आपको जो जो चीजें बता चुका हूं, एक बार पहले आए लिख दो फटाफट से। सर जल्दी आ गए बेटा, 9 बजे एग्जैक्ट बोला तो 9 बजे आया था मैं, एक मिनट आगे हो गया, चलो एक मिनट आगे हो गया, कोई बात नहीं, दिल पे नहीं लेना यार, भैया आ गए। आए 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 आए, जल्दी से अपने दोस्तों को, भाई बहनों को बुला लीजिए फटाफट से। सुनील भैया आ गए हैं, जल्दी से। क्या लग रहा है खाना खा के सो गए क्या बालक? जल्दी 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 आ जाओ राजा बेटा, आ जाओ। अच्छा, आप लोगों के लिए एक बढ़िया इंफॉर्मेशन और भी है। मान लीजिए कि आपके घर में कोई छोटा आपका भाई या बहन है जो क्लास 1 से लेके 5th तक का बच्चा है, है ना, या आपके कोई रिश्तेदार है जो 1 से लेके 5th तक में बच्चा पढ़ता है, तो अब उनके लिए भी Physics Wallah उन्हें बेहतरीन ढंग से पढ़ाने के लिए आ गया है। उसका एक बढ़िया यूट्यूब चैनल आया है पीडब्ल्यू फंडू, अगर आप हो सके तो उसे जरूर से देखिएगा चैनल को, ठीक है। चलिए आ गए, हाँ चलो आ जाओ बालक फटाफट से। देखो एक भाई कह रहा है प्रमोशन, भाई मैं प्रमोशन नहीं करता, जागरूकता फैलाता हूं। जागरूकता फैलाने और प्रमोशन करने में अंतर है। अगर मैं आपको फोर्स करूं कि आपको ये करना है, ये प्रमोशन हुआ, करना ही करना करना। जागरूकता फैला रहा हूं, ऐसा है, अच्छा लगे तो देखना, नहीं लगता कोई बात नहीं, ठीक है। चलो तो अब क्या है, मेटल और नॉन मेटल का आपने बायोडेटा देख लिया। पहले बायोडेटा देखा, यानी बायोडेटा देखा आपने, फिजिकल प्रॉपर्टीज देख ली, कैसे दिखते हैं, आउटर अपीयरेंस, बिहेवियर कैसा है, फिर रिएक्शंस कैसी कैसी करते हैं अलग अलग, वो भी आपने देख लिया। लेकिन ये दोनों खुश है, कह रहे हैं मेटल गाना कर रहा है, पैदल चल रहा हूं, गाड़ी चाहिए, जीवन के सफर में सवारी चाहिए। मेटल बोल रहा है नॉन मेटल को। अब यह गाना सुन के नॉन मेटल बोल रहा है ठीक है भैया, तो अपन साथ में रहेंगे तो क्या बनेगा बेटा, आयोनिक कंपाउंड बनेगा बेटा। कौन सा कंपाउंड? Ionic compound. ओ भाई साहब, आयोनिक कंपाउंड बन जाएगा मेटल और नॉन मेटल से। कैसे, मैं बताता हूं बेटा, मैं बताता हूं बेटा। आयोनिक कंपाउंड, सबसे पहले तो इनमें आयोनिक बॉन्ड होता है। आयोनिक बॉन्ड का मतलब क्या हो गया राजा बेटा, ये एक प्रकार का केमिकल बॉन्ड हो गया। जैसे कोवेलेंट बॉन्ड था ना बेटा, जेम्स बॉन्ड नहीं कह रहा, कोवेलेंट बॉन्ड और आयोनिक बॉन्ड। तो कोवेलेंट बॉन्ड एक प्रकार का क्या था, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन था। तो ये भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ही होगा। Force of attraction, chemical bond का मतलब क्या होता है, force of attraction that keeps atoms, atoms हो सकते हैं, आयंस हो सकते हैं या मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, together is known as chemical bond. अब आयोनिक बॉन्ड में आयंस को एक साथ रखेगा, वो वाला जो केमिकल बॉन्ड होगा इसे बेसिकली आयोनिक बॉन्ड कहेंगे।
तो आयोनिक यौगिक या आयोनिक कंपाउंड में आयोनिक बॉन्ड होता है जो एक प्रकार का केमिकल बॉन्ड है, यानी एक ऐसा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो आयंस को एक साथ बांधे रखता है, है ना। यानी ये वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, वो प्यार है जो metals और non metals को साथ में बांधे रखता है। लेकिन प्यार के लिए कुछ त्याग करना पड़ता है। तो अब यहां पे क्या त्याग होगा? ठीक है, यहां पे त्याग क्या होगा? यहां पे त्याग यह होगा कि मेटल कंप्लीट ट्रांसफर करेगा इलेक्ट्रॉन का। There is a complete transfer of electron from metal to non metal. ये मान लीजिए नॉन मेटल, ये मान लीजिए metal. So there is a complete transfer of electron from metal to non metal, जिस वजह से अब मेटल से इलेक्ट्रॉन गया है तो वो बनाएगा कटायन, और नॉन मेटल पे इलेक्ट्रॉन आया तो वो बनाएगा अनायन, नेगेटिवली चार्ज्ड आयन। अरे वाह भैया, ये तो हमने पढ़ा है। और ये पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन, आहा मजा आ गया। समझ में आ रहा है? तो अब यहां पर एक दूसरे को जांचने और परखने के बाद मेटल और नॉन मेटल का ब्याह हो रहा है। तो मेटल और नॉन मेटल का ब्याह हो रहा है, तो मेटल से कंप्लीट ट्रांसफर हो रहा है इलेक्ट्रॉन का नॉन मेटल पे। यानी आप ऐसे समझ सकते हैं वरमाला है मेटल के हाथ में, इधर नॉन मेटल खड़ा है, खड़ी है मतलब, और इसने वरमाला जैसे ही डाली तो अब ये पति बन गया और ये पत्नी बन गई, ये कटायन बन गया, ये अनायन बन गया। समझ में आया क्या? याद रहेगा क्या? हाँ याद रहेगा। ऐसी एनालॉजी से इंटरेस्टिंग बनती है Chemistry, याद रहेगा तुमको। कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन या electrons from metal to non metal resulting in the formation of cation और एनायन, तो इसे बोलते हैं बेसिकली आयोनिक कंपाउंड। यानी एक कटायन होगा और एक अनायन होगा, इसे आयोनिक कंपाउंड कहते हैं। चैप्टर टू में भी पढ़ाया था। चलिए सुनील भैया एग्जांपल दीजिए। देखो बेटा, सोडियम क्लोराइड पढ़ाया था सेकंड चैप्टर में भी, सोडियम क्लोरीन। तो इनके नामकरण भी मैंने सिखाया था कि कटायन का नाम तो न्यूट्रल जो एलिमेंट होता है वैसा ही होगा। न्यूट्रल एलिमेंट का नाम क्या होता है? सोडियम, तो सोडियम ही होगा कटायन का नाम। अनायन के नाम के आखिरी में आईडी का एंडिंग आ जाता है तो नाम बनता है सोडियम क्लोराइड। एक्टिविटीज आपकी मेजरली कवर होती जा रही है बेटा, अभी जितनी भी एक्टिविटीज थी सब कवर होते हुए आई है, यहाँ पे सब कवर होते हुए आई है, टेंशन मत लो। तो अब ये कैसे बन रहा है इसको ध्यान से देखना। सोडियम का केमिकल सिंबल होता है Na और क्लोरीन का केमिकल सिंबल होता है Cl। Atomic number यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन्स कितने हैं, पॉजिटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स कितने हैं, वो समझिए। इसके पास है 11, इसके पास है 17। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स न्यूट्रलाइज करने के लिए इसके पास है 11, इसके पास है 17। सोडियम के पास नंबर ऑफ प्रोटॉन्स 11 है, इसके पास नंबर ऑफ प्रोटॉन 17 है। न्यूट्रलाइज करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स 11 है और इसके पास 17 है। कॉन्फ़िगरेशन बनती है two comma eight comma one, इसकी बनती है टू कॉमा एट कॉमा सेवन। ठीक है, बहुत बढ़िया। अब अगर आप ये Concept नंबर वन हो गया, Concept नंबर टू देखिए, सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? एक, और इसके में कितना है? सात, एक इलेक्ट्रॉन है। क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में आप देखिए क्रॉस से बना रहा हूं इलेक्ट्रॉन्स, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को आप डॉट या क्रॉस से बना सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, क्योंकि आपके केमिकल रिएक्शंस में मेजरली वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स पार्टिसिपेट करते हैं। ये वाले इलेक्ट्रॉन्स, ये कौन से हैं? ये वाले इलेक्ट्रॉन्स कौन से हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, यानी सबसे बाहर वाली शेल के इलेक्ट्रॉन्स है। ठीक, इस पे एक है और इस पे सात है। अब सोडियम स्टेबल होने के लिए क्या करता है? एक इलेक्ट्रॉन को दान कर देगा तो इसके आउटर मोस्ट शेल में आठ हो जाएंगे, तो सोडियम क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन का दान कबूल करेगा। अब एक इलेक्ट्रॉन अगर गया तो पॉजिटिव चार्ज तो ग्यारह है, नेगेटिव चार्ज दस, अब ग्यारह की जगह दस हो जाएगा। आप मुझे बताइए, पॉजिटिव चार्ज यानी नंबर ऑफ प्रोटॉन ग्यारह है, इलेक्ट्रॉन भी ग्यारह थे, two comma eight comma one. Stable होने के लिए कि भाई मेरे आउटर मोस्ट शेल में आठ हो जाएं, मैं नियॉन के जैसा बन जाऊं, ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज करने के लिए रेडी हो जाएगा। तो दस इलेक्ट्रॉन और ग्यारह प्रोटॉन, यानी पॉजिटिव चार्ज तो ग्यारह है और नेगेटिव चार्ज दस है, तो इस पे एक का इंबैलेंस क्रिएट होगा जिसको आप ऐसे लिखते हैं वन प्लस। अच्छा, अब यह कह रहा है कि मुझे आउटर मोस्ट में आठ करने हैं, octet rule, octet rule, octet rule, मेरे आउटर मोस्ट में आठ होने चाहिए। ऑक्टेट रूल क्या है? अगर आपकी outer most shell other than K है, आउटर मोस्ट शेल या valence shell other than K है, एट इलेक्ट्रॉन्स इन दैट। तो ऑक्टेट रूल ये कहता है कि अगर आपकी outer most shell other than K है तो आप उस शेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स लाने की कोशिश करोगे। अब इसके आउटर मोस्ट शेल एम है तो ये इसको हटाएगा ताकि आउटर मोस्ट में कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इसके आउटर मोस्ट में यहां पे सात है तो यहां पर ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर सकता है। यहां पे आप ये भी सोच सकते हो यहां पे ये सात क्यों नहीं गेन करेगा, नहीं गेन कर सकता सात इलेक्ट्रॉन, ग्यारह प्रोटॉन अठारह इलेक्ट्रॉन को झेल नहीं पाएंगे। तो इसके लिए बेटर है कि एक को लूज करे और इसके लिए बेटर है कि एक को गेन करे, तो ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लेगा। तो यहां पर कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार पांच छह सात और ये आठ।
वन माइनस का चार्ज हो जाएगा। देखिए बहुत सिंपल सी मैंने बात बोली, सोडियम स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्लोरीन स्टेबल होने के लिए एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा। आउटर मोस्ट शेल में अगर इनकी outer most shell other than K होगी तो ये आठ इलेक्ट्रॉन्स करने की कोशिश करेंगे। अब ये कैसे करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो आउटर मोस्ट में आठ, ये एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो आउटर मोस्ट में आठ। इसने एक गेन किया, इसने एक लूज किया तो प्रोटॉन्स यानी पॉजिटिव चार्ज ग्यारह और इलेक्ट्रॉन्स बचे दस, तो यहां पर वन बैलेंस का इंबैलेंस क्रिएट हो गया, वन प्लस का। उसी प्रकार इसने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया तो दो आठ और ये हो जाएगा आठ, यानी अठारह इलेक्ट्रॉन और सत्रह प्रोटॉन। पॉजिटिव चार्ज सत्रह है, नेगेटिव अठारह है, तो वन माइनस का ओवरऑल इंबैलेंस क्रिएट हो गया। तो ये क्या बना, ये बना कटायन, ये बना अनायन। समझ गए? ये क्या बना, ये आपका बना कटायन और ये आपका क्या बना, ये आपका बना अनायन। तो ये दोनों क्या है, आयोनिक कंपाउंड है कि भाई मेटल ने कंप्लीट ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन दे दिया नॉन मेटल को और नॉन मेटल ने ले लिया। जब इसने इलेक्ट्रॉन दिया तो ये कटायन बना, इसने लिया तो ये अनायन बन गया। This is known as ionic compound. ठीक है बेटा जी। अब क्या आता है, एग्जाम में आपसे पूछा जाता है कि इसका लुईस, इसका लुईस इलेक्ट्रॉन डॉट या फिर क्रॉस सिंबल बना दीजिए फटाफट से। तो कुछ नहीं करना है, देखिए बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल है। ये आपके पास सोडियम था भैया, हाँ जी भैया, एक इलेक्ट्रॉन था, हाँ जी भैया, इधर से आ गई बेटा क्लोरीन, हाँ जी भैया, एक दो तीन चार पांच छह सात। क्लोरीन ने बोला भैया मेरे को एक इलेक्ट्रॉन दे दो, मैं स्टेबल हो जाऊंगी। ये ले भैया, तू भी ले ले एक इलेक्ट्रॉन। तो देखो बेटा सोडियम पे वन प्लस का ओवरऑल चार्ज आ गया, जी भैया। क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया, एक दो तीन चार पांच छह सात और ये आठ, वन माइनस का चार्ज आ गया। कटायन का नाम कैसे लिखते हैं, मैंने क्या बताया, सबसे पहले कटायन का नाम लिखते हैं। कटायन का नाम कैसे लिखते हैं, न्यूट्रल एलिमेंट का नाम क्या है, Na का नाम क्या है, सोडियम, तो कटायन का नाम भी सोडियम होता है। फिर अनायन का नाम लिखेंगे, आखिरी में आईडी की एंडिंग लगा दीजिए, क्लोरीन है तो इसकी जगह क्या हो जाएगा, क्लोराइड हो जाएगा। समझ में आ गई क्या बात, क्लियर है बात, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, सॉर्टेड। चलो दूसरा करेंगे, magnesium chloride, magnesium chloride MgCl2।
अगेन वही चीज, कंसेप्ट नंबर पहला, ये कौन है राजा बेटा? ये है मैग्नीशियम। ये कौन है बेटा? ये है क्लोरीन। एटॉमिक नंबर या फिर number of protons, proton number 12 positive particle, यहां पर 17 पॉजिटिव पार्टिकल। न्यूट्रलाइज करने के लिए same number of negatively charge particle होते हैं। भाई 12 पॉजिटिव है तो 12 नेगेटिव, 17 पॉजिटिव है तो 17 नेगेटिव। कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा राजा बेटा? ये के, ये एल, ये एम। तो राजा बेटा कितना हो गया कॉन्फ़िगरेशन? ध्यान से देखना, 2 8 2, 2 8 और 7। आउटर मोस्ट शेल क्या है? ये है। तो इनको क्या बोलते हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कहते हैं। क्या बोलते हैं? वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। क्या बात है, बहुत बढ़िया। सुनील भाई ये भी आउटर मोस्ट में 8 लाने की कोशिश करेंगे। हाँ मेरे राजा बेटा देखो ये मैग्नीशियम है, आउटर मोस्ट में कितना है बेटा? 2 इलेक्ट्रॉन। डॉट से बना दो। भैया मैं क्रॉस से बनाना चाहता हूं, बना लूं? हाँ बेटा क्रॉस से बना ले, एक ही बात है, रटना थोड़ी है। अब देख बेटा, भैया ये आउटर मोस्ट में 8 लाना चाहता है तो 6 गेन कर सकता है क्या? अरे नहीं करेगा भाई। 12 पॉजिटिव पार्टिकल, 12 प्रोटॉन है और 6 और गेन कर लिए तो इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? 2 8 2 प्लस 6 18। 12 प्रोटॉन 18 इलेक्ट्रॉन को होल्ड नहीं कर सकते। ऊपर से इलेक्ट्रॉन इतने बढ़ जाएंगे कि उनके बीच में रिपल्शन बढ़ेगा, तो ये अनस्टेबल होगा। तो ये यूजुअली क्या करेगा? अपने 2 इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा। और metals वैसे भी इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की टेंडेंसी रखते हैं। अब बेटा इसने 2 इलेक्ट्रॉन लूज कर दिए, प्रोटॉन कितने हैं? 12, और इलेक्ट्रॉन कितने बचे? 10। तो 12 पॉजिटिव चार्ज और 10 नेगेटिव चार्ज, 2 का इंबैलेंस है, यानी कि यहां पर 2 प्लस, यानी कि 2 प्रोटॉन ज्यादा है than the number of electron. इसने कितने इलेक्ट्रॉन्स को लूज किया? 2 इलेक्ट्रॉन्स को लूज किया। ठीक जी भैया। क्लोरीन की बात करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7। क्लोरीन सुनील भैया एक इलेक्ट्रॉन गेन करता है, 1 2 3 4 5 6 7 और ये 8, और स्टेबल हो जाता है। तो यहां पर आपका मैट्रिक्स कैसे बैठेगा सुनील भैया? ये कटायन बनेगा और ये अनायन बनेगा। सुनील भैया ये कैसे पॉसिबल है? मैग्नीशियम स्टेबल होगा जब वो 2 इलेक्ट्रॉन दान करेगा, लेकिन क्लोरीन तो एक ही ले सकता है। अब यहां पर क्या होगा? तो देखो यहां पर क्या होगा, बहुत सिंपल सी बात है। मैग्नीशियम अपना नुकसान नहीं करेगा, मैग्नीशियम क्लोरीन के साथ एक डील करेगा। क्या डील करेगा? तो इसका लुईस इलेक्ट्रॉन डॉट या क्रॉस सिंबल, या स्ट्रक्चर जिसको बोलते हैं वो हम बनाते हैं। ये बैठा है मैग्नीशियम, कितने इलेक्ट्रॉन्स लेकर? दो इलेक्ट्रॉन्स लेकर बैठा हुआ है। यहां पर एक क्लोरीन आया, इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स है आउटर मोस्ट में? सात इलेक्ट्रॉन्स है। ये क्लोरीन मैग्नीशियम को बोलता है मैग्नीशियम भैया, मैग्नीशियम भैया एक इलेक्ट्रॉन दो ना। वो कह रहा वो सुन, बोले क्या? बोले तुझे कितना चाहिए? बोले एक। बोले पर मैं दानी हूं, मैं मेटल हूं, मैं दो दूंगा तो खुश रहूंगा। तो बोले पर मैं तो ले एक ही सकती हूं, मेरे पेट में एक ही रोटी की जगह दो कैसे डाल दूं? वो बोलता है एक काम कर, तेरे जैसी एक और को लेके आ। बोले ठीक है, अपने जैसी एक और क्लोरीन को लेकर आता है। वो कह रहा ओके भैया ओके। मैग्नीशियम कहता देखो बेटा एक तुमको देंगे, एक बेटा तुमको देंगे। अब देखो, बोले दोनों क्लोरीन खुश? बोले हाँ। बोले मैग्नीशियम भी खुश? बोले कैसे? बोले मेरे को दो इलेक्ट्रॉन दान करने थे, Mg2 plus बनना था, बन गया मैं तो। क्लोरीन कह रहा भैया यार मैं भी यार इलेक्ट्रॉन गेन कर लिया यार भैया यार, यानी ये क्लोरीन एक दो तीन चार पांच छह सात, आठवां इसका एक इलेक्ट्रॉन का डॉट लगाओ। ये क्लोरीन एक दो तीन चार पांच छह सात, क्लोरीन का एक इलेक्ट्रॉन इसको मिला ना मैग्नीशियम का, डॉट लगाओ। ये वन का माइनस और ये वन का माइनस। हाँ जी भैया, इसका नाम क्या होगा राजा बेटा? पहले कटायन का नाम, कटायन का नाम न्यूट्रल एलिमेंट वाला ही रखते हैं, यानी मैग्नीशियम, और उसके बाद अनायन का नाम लिखते हैं। अनायन के नाम के आखिरी में आता है मैग्नीशियम क्लोराइड। तो एक मैग्नीशियम और दो क्लोरीन यहां पर प्रेजेंट होंगे। समझ में आ गई क्या बात? समझ में आ गई क्या बात? क्लियर है क्या बात? मैं फिर से बताता हूं, ध्यान से सुनना। ये मेटल, ये नॉन मेटल, एटॉमिक नंबर यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने होते हैं बेटा? बारह। इसका एटॉमिक नंबर यानी कि नंबर ऑफ प्रोटॉन कितना है बेटा? सत्रह। न्यूट्रलाइज करने के लिए नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने बेटा? बारह। इधर कितने बेटा? सत्रह। Configuration two comma eight comma two, configuration two comma eight comma seven. Outermost shell के इलेक्ट्रॉन कितने बेटा? दो और सात, इधर दो इधर सात, ये दो और इधर सात। भैया मैग्नीशियम स्टेबल होने के लिए आउटर मोस्ट में आठ चाहता है, अब छह तो गेन नहीं कर सकता, इस दो को लूज करेगा, दो को लूज कर दिया। अब इलेक्ट्रॉन्स बचे दस और प्रोटॉन्स हुए बारह, तो दो का इंबैलेंस हो गया टू प्लस। उसी प्रकार क्लोरीन के पास है सात, क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन और चाहिए तो कितने हो जाएंगे? आठ हो जाएंगे। यहां पे सात लूज तो कर नहीं सकता, पॉसिबल नहीं है, एक गेन कर लेगा, अनायन बन जाएगा। अब एक मैग्नीशियम दो क्लोरीन से रिएक्ट करेगा, एक इलेक्ट्रॉन इसको, एक इलेक्ट्रॉन इसको, MgCl2 बन जाएगा।
ठीक है, इधर भी लिख दीजिए। और ये आयोनिक कंपाउंड्स है बेटा। अब देखिए sodium oxide Na2O, Na2O sodium oxide होता है बेटा। इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं बेटा, जल्दी से आइए फटाफट से मेरे साथ साथ, एक मेरे साथ साथ सवाल करो तो और समझ में आएगा, मेरे साथ करो। सोडियम का केमिकल सिंबल क्या है बेटा? पहले Na, oxygen का क्या बेटा? O। अगर तुमको प्रोटॉन, एटॉमिक नंबर ये सब नहीं पता बेटा तो पहले बेसिक्स पढ़ो फिर इस चैप्टर को देखना। एटॉमिक नंबर Z यानी प्रोटॉन नंबर 11, इसका कितना होता है? 8। न्यूट्रलाइज करने के लिए नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल कितने होंगे? 11 और 8, 11 और 8। ठीक, कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगी? Two comma eight comma one, इसकी हो जाएगी टू कॉमा सिक्स। जी भैया, ठीक है जी भैया। बेटा सबसे आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स सुनील भाई 1 और 6 वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, सबसे बाहर वाले शेल के इलेक्ट्रॉन्स। जी कंसेप्ट 1 तो ये था। कंसेप्ट 2, स्टेबल होने के लिए क्या करेगा सोडियम? सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में कितना इलेक्ट्रॉन? एक इलेक्ट्रॉन। ये इसे एक इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो प्रोटॉन्स कितने हो जाएंगे? प्रोटॉन तो 11 ही है, इलेक्ट्रॉन 10 हो जाएंगे। नेगेटिव चार्ज 10 का, पॉजिटिव चार्ज 11 का, एक प्लस का इंबैलेंस, साथ में एक इलेक्ट्रॉन। आहा मजा आया भैया। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन क्या बात है, बहुत बढ़िया राजा बेटा। ऑक्सीजन कितना वैलेंस इलेक्ट्रॉन है बेटा? देखो गिनो, 1 2 3 4 5 6। बेटा कितना घटकेगा पेट में? नॉन मेटल है, आदत है घटकने की, या तो शेयर करेगा या घटकेगा, या तो गेन करेगा या शेयर करेगा। ये यहां पर क्या करेगा? जब आयोनिक कंपाउंड की बात होगी और मेटल आ गया तो फटाफट से बोलेगा इलेक्ट्रॉन दे दे, और अगर इसको कुछ नहीं मिलेगा तो ऑक्सीजन ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग करके O2 बनाता है। समझे छोटू, पढ़ाया था कार्बन कंपाउंड्स में। ऑक्सीजन को या क्लोरीन को जब मेटल नहीं मिलता तो आपस में बॉन्ड बना लेते हैं, ऑक्सीजन O2 बनाता है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन से कनेक्ट होता है, क्लोरीन क्लोरीन से कनेक्ट होता है। अब मान लो इसको मेटल मिल जाएगा तो दो इलेक्ट्रॉन निपटाएगा इसके, और क्या बनाएगा बेटा? 1 2 3 4 5 6 7 8, 2 माइनस का चार्ज। क्या बात है बेटा, ये क्या है राजा बेटा? अनायन। सुनील भी अनायन क्यों बना? अरे बेटा नेगेटिव पार्टिकल कितना था? 2 और 6, इसको आउटर मोस्ट में 8 करने के लिए 2 और चाहिए, तो कितने हो जाएंगे? 2,8।
दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, पॉजिटिव पार्टिकल आठ है, प्लस आठ माइनस दस, तो टू माइनस का इंबैलेंस आ गया। यानी कि ये ये बताता है कि दो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है नंबर ऑफ प्रोटॉन से, ये ये बताता है कि एक प्रोटॉन ज्यादा है देन द नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन से, ये मतलब है। अब भैया ये स्टेबल कैसे होंगे फिर, ये तो समझ नहीं आ रहा। अरे यार बहुत सिंपल है, देख, लुईस इलेक्ट्रॉन डॉट या फिर क्रॉस सिंबल। अब देख बेटा ध्यान से देख, ये एक सोडियम, ये एक ऑक्सीजन, इसके पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अब ऑक्सीजन ऐसे भ्रमण कर रहा था कि अरे यार मेरे को एक सोडियम मिल जाए तो मजा आ जाए। बेटा पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, पढ़ाई कर लो, सही कह रहा है वो बच्चा, सर पढ़ा रहे हैं, पढ़ाई कर लो, बोर्ड के पेपर में फिर डिस्ट्रैक्ट होगे, नहीं आंसर कर पाओगे, डिस्ट्रैक्ट है कुछ आंसर नहीं कर पाओगे अगर अभी डिस्ट्रैक्ट हो जाओगे तो। क्यों टाइम वेस्ट करना है भाई, तुमको इतना सीरियसली हम पढ़ा रहे हैं ना, उसका इज्जत करो और पढ़ाई करो, क्यों टाइम वेस्ट करते हो। देखो इधर ध्यान से देखना बेटा, बेटा इस संसार में हमेशा कहता हूं फ्री एक ही चीज है, समय, और समय ही सबसे ज्यादा मूल्यवान होता है। समय फ्री है, आगे चल के समय ही सबसे ज्यादा महंगा पड़ेगा। अब आज पढ़ाई नहीं करोगे परसेंट कम आएगा, तो हमें नंबरों के लिए कुछ बोलता नहीं, पर मान लो तुम्हारा साठ से भी कम आया तो पहली बात तो कोई बैंक तुमको लोन नहीं देगी, आगे की पढ़ाई रुक जाएगी। क्यों खुद के लिए दिक्कतें बढ़ानी है, पढ़ाई कर लो यार। अब देखो ऑक्सीजन बोल रहा है सोडियम को, देख सुन, मेरे को दूसरा ऑक्सीजन मिल जाता तो मैं उसके साथ इलेक्ट्रॉन शेयर करता हूं, पर तू मिल गया तो तेरे से तो गेन करूंगा, तेरे से गेन करूंगा और तेरे से लॉस होगा। लूज एंड गेन, ये लूज करेगा ये गेन करेगा। सोडियम कहेगा पर मैं तो एक ही दे सकता हूं, अरे चुप, एक और लेके आ सोडियम को, एक और लेके आ। बोले मतलब, बोले लेके आ, ओके भैया सॉरी लेके आता हूं। हाँ ऑक्सीजन धमका रहा है इन दोनों को, देख तेरा एक इलेक्ट्रॉन और तेरा भी एक इलेक्ट्रॉन ले लूंगा। अच्छा हाँ दोनों का एक एक इलेक्ट्रॉन लूंगा मैं, अच्छा ओके कोई बात नहीं भैया यार ले लो यार, अब गुस्सा क्यों कर रहे हो यार भैया यार, भैया यार गुस्सा करने वाली बात थोड़ी है यार भैया यार, आप इलेक्ट्रॉन ही तो ले लो, ले लो यार, हम तो इलेक्ट्रॉन देकर खुश हैं। एक पहले वाले सोडियम का, एक इस वाले सोडियम का, ओहो हो दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा आ गया, टू माइनस, इधर सोडियम बेटा इसके ऊपर चार्ज आ गया वन पी प्लस, दूसरा वाले पे भी आएगा क्या वन पी प्लस।
फॉर्मूला क्या बनता है बेटा इसका? Na2O। समझे? ऑक्सीजन को स्टेबल होने के लिए दो इलेक्ट्रॉन का जरूरत है। सोडियम बोल रहा है मेरे पास तो एक ही एक्स्ट्रा है जो मैं दूंगा, जैसे ही दे दूंगा तो मैं भी स्टेबल हो जाऊंगा। तो दूसरे सोडियम को बुलाया इसने, एक इसने दिया एक इसने दिया, Na2O। समझ में आ गई मेरी बात? समझ में आ गई? पहले लिखते हैं कटायन का नाम, कटायन का नाम न्यूट्रल एलिमेंट के नाम का ही लेते हैं। अब ये सोडियम का कटायन है, अगर मैं आपसे पूछूं कि इसका न्यूट्रल एलिमेंट का नाम क्या होता तो आप बोलते सोडियम। हाँ तो बेटा लिख दे नीचे सोडियम। अनायन के नाम के आखिरी में आईडी की एंडिंग लगा दे बेटा तो नाम बन जाएगा सोडियम ऑक्साइड, ये नाम होगा। अब यहां पर इनके नामकरण में di, mono, di, tri, tetra, penta नहीं लगता है। जिनने मुझसे एडवांस नॉमेनक्लेचर, एडवांस Chemistry पढ़ी है वो इस चीज से रिलेट कर पा रहे होंगे कि कभी भी डाई, मोनो, टेट्रा, पेंटा जो ग्रीक प्रीफिक्सेस हैं आयोनिक कंपाउंड के नॉमेनक्लेचर में इस्तेमाल नहीं होते हैं। कि जैसे डाई सोडियम मोनोऑक्साइड ऐसा नहीं, ये कोवेलेंट कंपाउंड में यूज होंगे। चलो इतनी बातें सभी को समझ में आ रही है राजा बेटा? सबको समझ में आ रही है? जी भैया। चलो अब देखो प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, उसके बाद आयोनिक कंपाउंड खत्म। सिर्फ पांच से दस मिनट का और बचा, ध्यान से देख लो। फिजिकल नेचर आयोनिक कंपाउंड्स का, generally they are brittle solids. Brittle solids का मतलब क्या है कि अगर आपने इनके ऊपर फोर्स या प्रेशर अप्लाई किया तो चटक जाएंगे, टूट जाएंगे। It means they break into pieces when the pressure is applied. तो जनरली आपके आयोनिक कंपाउंड्स ब्रिटल सॉलिड्स होते हैं। ब्रिटल सॉलिड्स यानी सॉलिड स्टेट में है लेकिन ब्रिटल है, फोर्स या प्रेशर अप्लाई करोगे चटक जाएंगे, टूट जाएंगे पीसेस के अंदर। अब ऐसा क्यों होता है यह भी बता देता हूं, रीजन क्या है। आयोनिक कंपाउंड में कटायंस अनायंस होते हैं। फॉर एग्जांपल इमेजिन कीजिए कटायन अनायन का अरेंजमेंट कुछ ऐसा है, कटायंस अनायंस का अरेंजमेंट कुछ ऐसा है, आपने जैसे ही फोर्स अप्लाई किया फटाक, तो आपने इसके ओरिजिनल जो अरेंजमेंट था उसको डिस्टर्ब कर दिया। अब ये सिमिलर चार्जेस एक दूसरे के सामने आ जाएंगे। सिमिलर चार्जेस जैसे ही एक दूसरे के सामने आते हैं तो क्या होता है सुनील भाई, क्या होता है, ये एक दूसरे को धक्का मारते हैं, एक तो ये इस तरफ और ये इस तरफ, इसीलिए पीसेस में टूट जाते हैं। आयोनिक कंपाउंड ब्रिटल सॉलिड्स होते हैं। अगर आपने फोर्स अप्लाई किया, जैसे आपने मान लीजिए फोर्स अप्लाई किया, अब ये सेम चार्जेस क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, same charges repel each other.
ठीक है, तो कोई अगर आपको बोलता है कि ब्रिटल सॉलिड्स क्यों होते हैं, तो आप उसको यह बताना कि यहां पर एक परफेक्ट अरेंजमेंट या ओरिएंटेशन होती है आयोनिक क्रिस्टल्स की, आयोनिक सब्सटेंसेस की, आयोनिक कंपाउंड्स की। अगर आपने इसको डिस्टर्ब करने की कोशिश करी तो जो सिमिलर चार्जेस एक दूसरे के सामने आने की वजह से रिपेल करेंगे और रिपेल करने की वजह से क्लीवेज होगा, या आप कह सकते हैं कि ये टूट जाएंगे या ब्रेक अपार्ट हो जाएंगे आपके क्रिस्टल्स। ठीक है, तो इसी की वजह से क्या होगा, forces of repulsion break the crystals apart. पहली बात I hope आपको क्लियर हो गई होगी, सरल सी बात थी, मैंने बता दी। दूसरा, melting point and boiling point. Melting and boiling point आपको किस चीज का इंडिकेटिव मेजर है? अगर किसी चीज को मेल्ट करने के लिए मुझे 100 डिग्री सेल्सियस देना पड़ रहा है और दूसरी चीज को मेल्ट करने के लिए 200, किसी को 300, इसका मतलब यह है कि वहां पर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उतना ज्यादा है कि उसको ओवरकम करने के लिए मुझे उतना ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी देना पड़ता है। तो यहां पर क्या होता है, high melting and boiling point है, as a sufficient amount of energy is required to break the strong covalent bonds. तो इनको इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं या स्ट्रॉन्ग आयोनिक बॉन्ड भी बोलते हैं। अब एक्चुअली में ये इलेक्ट्रोवेलेंट या आयोनिक बॉन्ड क्या है? Strong electrostatic force of attraction है। Strong electrostatic force of attraction between cations and anions. आप मुझे बताइए आयोनिक कंपाउंड किससे बना हुआ है? आप कहेंगे सुनील भैया कटायंस और अनायंस से। कटायंस पे चार्ज क्या है? पॉजिटिवली चार्ज्ड है। उसी प्रकार अगर मैं आपसे पूछूं अनायंस पे चार्ज क्या है, तो मेरे राजा बेटा कहेंगे सुनील भैया ये नेगेटिवली चार्ज है। मैं कहूंगा वाह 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 क्या बात है बेटा, बहुत बढ़िया। तो ये पॉजिटिवली चार्ज है, ये नेगेटिवली चार्ज है, इनके बीच में एक स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, नहीं छोड़ूंगा। अब अगर तुम्हारे को इनके बॉन्ड को तोड़ना है तो तुमको बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी देनी पड़ेगी ताकि ये बॉन्ड अपना छोड़े। इनको मेल्ट करने के लिए या इनको बॉइल करने के लिए आपको काफी ज्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी देनी पड़ेगी, क्योंकि इनके बीच में जो बॉन्ड है these are strong electrovalent या strong ionic bonds, which is nothing but the strong electrostatic force of attraction between cations and anions. तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग फोर्स है, ठीक है जी भैया। तीसरा, तीसरा ध्यान से देखना बेटा इधर, ध्यान से देखना बेटा इधर।
आयोनिक कंपाउंड इलेक्ट्रिसिटी शो करते हैं, बिल्कुल अभी दिखाऊंगा बेटा। क्लास कब खत्म होगा सर? स्कूल जाना है बेटा, स्कूल। अच्छा कल रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस, क्या बात है। नहीं नहीं यार कल तो स्कूल जाना चाहिए, थोड़ी देर में कर देंगे यार, क्यों लोड ले रहे हो? अभी तो साढ़े नौ बजे, ढाई घंटा और चला लेंगे क्लास, क्या बारह बजे खत्म कर देंगे। आ जाओ, जल्दी कर देंगे, जल्दी कर देंगे, टेंशन मतलब जल्दी करेंगे, कोशिश करेंगे जल्दी खत्म कर दें। तो generally soluble in water, generally soluble in water and insoluble in solvents like kerosene and petrol. अब मैंने आपको पढ़ाया है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में, अगर आपने नहीं पढ़ा, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो पहले कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स में जाइए, वहां पर मैंने सोप का जो स्ट्रक्चर समझाया था, वहां बताया था कि जो सोप मॉलिक्यूल का जो हेड होता है वो आयोनिक होता है, वो पानी में घुल जाता है क्योंकि पानी भी क्या है, पोलर है, और आयोनिक जो चीज है वो भी पोलर है, पोलर मतलब पोल्स। तो मैं आपको ये चीज भी बहुत डेप्थ में बताता हूं। सबसे पहला मैंने यहां पर लिखा जनरली सॉल्युबल इन वाटर, क्योंकि आयोनिक कंपाउंड के सबसे पहले तो एक्सेप्शंस यहां पर है कि सारे के सारे पानी में सॉल्युबल नहीं होंगे, not all are soluble in water. अगर सारे सॉल्युबल होते तो प्रेसिपिटेट नाम की चीज बनती नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको बोलता हूं बेरियम सल्फेट, है ना, मैं आपको बोलता हूं लेड आयोडाइड, है ना, बेरियम सल्फेट, लेड आयोडाइड, ठीक है, उसके बाद कैल्शियम कार्बोनेट, कॉपर सल्फाइड, बहुत सारी चीजें एटसेट्रा। तो ये बेसिकली क्या है, फॉर्म्स प्रेसिपिटेट। याद आया, ये प्रेसिपिटेट बना लेते हैं, रिएक्शन के बाद बन रहे थे, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के बाद। तो not all are soluble in water, forms precipitate when formed after, after a chemical reaction, यानी कि इनसॉल्युबल सॉलिड्स होते हैं। तो सबसे पहली चीज तो मेजरली ये पानी में सॉल्युबल है, लेकिन सारे के सारे सॉल्युबल नहीं है। तो पहला statement generally soluble in water, मतलब most of the ionic compounds पानी में सॉल्युबल होते हैं। अगेन एक्सेप्शन यहां पर बैठता है। ये इसका पहला पार्ट। दूसरा पार्ट जो आपको यहां पे समझना है, अब देखिए आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं, आयोनिक कंपाउंड जो होते हैं वो बेसिकली कैसे होते हैं। Ionic compounds are polar. Polar का मतलब कि इनके ऊपर पोल्स होते हैं, कटायनिक पोल यानी कि एक पोल ये हो गया कटायन और दूसरा पोल हो गया अनायन, ठीक है ना।
अब वाटर जो होता है, वाटर जो होता है, water is also polar. Ionic compounds polar है, कटायन और अनायन, यानी कि पोल्स बनते हैं ना भाई, कटायन अनायन तो एक पोल बन गया, पॉजिटिव नेगेटिव ये पोल्स बन गए। वाटर भी आपका पोलर है, मैंने आपको पढ़ाया था, वाटर आपका पोलर है, तो आयोनिक कंपाउंड नहीं है, कोवेलेंट कंपाउंड है, लेकिन पोलर है। लाइक डिसॉल्व लाइक, एक जैसा एक जैसे में घुल जाता है, and hence most of ionic compounds, most of ionic compounds dissolve in water. ठीक है, आयोनिक कंपाउंड्स पोलर है, मतलब इनके पास पोल्स है, ये कटायन अनायन ये पोल्स हो गए इनके। वाटर भी आपका पोलर होता है, ये मैंने आपको पढ़ाया है, था वो कोवेलेंट कंपाउंड है, लेकिन स्टिल उसके ऊपर पार्शियल पोल्स बनते हैं, partial positive partial negative, carbon compounds देख लेना, वहां पढ़ाया है। इसीलिए लाइक डिसॉल्व लाइक, एक जैसा एक जैसे में घुल जाता है, इसीलिए आयोनिक कंपाउंड्स पानी के अंदर घुल जाते हैं, most of the ionic compounds. Kerosene petrol वगैरह में नहीं घुलते क्योंकि ये नॉन पोलर है। इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बनता है, काफी बार पूछा गया है। Ionic compounds conduct electricity in the molten, या जिसको हम बोलते हैं फ्यूज्ड, फ्यूज्ड या फिर मोल्टन फॉर्म में करते हैं, एक्वस फॉर्म में भी करते हैं। It does not conduct electricity in the solid form as the ions are immobile in the solid state. अब फ्यूज्ड या फिर मोल्टन स्टेट क्या होता है और एक्वस फॉर्म क्या होता है, ध्यान से समझना। मान लीजिए मेरे पास सोडियम क्लोराइड का सॉलिड है और इसको मैं हीट करता हूं कितने डिग्री सेल्सियस पे, 800 डिग्री सेल्सियस पे हीट करता हूं, तो ये मेरा बन गया NaCl liquid. उसी प्रकार ये NaCl मेरे पास सॉलिड है, इसको मैंने पानी में डिसॉल्व कराया, डिसॉल्व्स इन वाटर, ये पानी में घुल जाएगा तो ये बनाएगा NaCl aqueous. पहले वाला चीज क्या है, मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म है। समझ में आ रहा है क्या? पहले वाला क्या है सुनील भाई, मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म है। अब आपने सोडियम क्लोराइड सॉलिड ले लिया बेटा, और इसको अगर आपने हीट किया 800 डिग्री सेल्सियस पे, तो ये सोडियम क्लोराइड लिक्विड बन गया। मतलब आपके पास सॉलिड था, आपने हीट किया इसको 800 डिग्री सेल्सियस पे, ये सोडियम क्लोराइड लिक्विड बन गया। ठीक है, उसी प्रकार मेरे राजा बेटा इस चीज को समझिए आप, अगर मेरे पास, अगर मेरे पास सोडियम क्लोराइड सॉलिड है और अगर इसको मैं पानी में डिसॉल्व करता हूं, पानी में डिसॉल्व करता हूं तो NaCl aqueous बन जाता है, यानी पानी में डिसॉल्व होकर यह NaCl aqueous कहलाता है, इसको एक्वस फॉर्म कहते हैं। अब इन दोनों ही फॉर्म में क्या होता है, कटायंस एंड अनायंस, यानी Na1 plus and Cl1 minus are free to move. जब आपने सॉलिड को पिघला के लिक्विड बनाया या सॉलिड को पानी में डिसॉल्व करके एक्वस फॉर्म बनाई, दोनों ही केसेस में अब ions are free to move, free to move. Cations कहां जाएंगे? Cations move to cathode, anions move to anode. तो कटायन कैथोड पर जाकर क्या करेंगे बेटा? कटायंस कैथोड पर जाकर क्या करेंगे और अनायंस एनोड पर जाकर क्या करेंगे? यहां पर होता है ऑक्सीडेशन, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स को लॉस करना, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स। और यहां पर होगा कैथोड पे रिडक्शन, सेकंड चैप्टर में भी पढ़ाया था, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स। तो अब जैसे ही आपने इसको पिघला दिया या पानी में घोल दिया तो ions are free to move, इधर उधर मूव कर सकते हैं। कटायन कैथोड पे जाएंगे, अनायन एनोड पे जाएंगे, कैथोड पे होगा रिडक्शन यानी गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और वो इलेक्ट्रॉन्स कहां से आ रहे होंगे? एनोड से आ रहे होंगे। तो एनोड पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, अनायन एनोड पे गया, इलेक्ट्रॉन्स लूज किए, वो इलेक्ट्रॉन्स ट्रेवल करके कैथोड पे आएंगे, वहां पर कटायन गया, कटायन ने एक्सेप्ट कर लिए, इस वजह से एक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बैठा रहता है। भाई एनायन एनोड पे गया, इलेक्ट्रॉन्स लूज किए, वो कैथोड पे आए इलेक्ट्रॉन्स, कटायन गया कैथोड पे, उसने गेन किए, ऐसे फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बना रहता है। ठीक है, सॉलिड फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों नहीं करेंगे? They do not conduct the electricity in the solid form as the ions are immobile. Immobile का मतलब क्या हो गया? Can't move. अब जब मूव ही नहीं कर सकते तो सॉलिड स्टेट में बिजली का कंडक्शन नहीं होगा। तो याद रखिए आयोनिक कंपाउंड्स बिजली कंडक्ट कब करते हैं? या तो मोल्टन या फ्यूज्ड फॉर्म हो या फिर एक्वस फॉर्म हो। ठीक है बेटा, समझ में आ गई बात? जी भैया समझ में आ गई बात, कोई दिक्कत नहीं है। समझ में आ गई? समझ में आ गई? चलो क्लियर। चलो बेटा सैंपल पेपर का सवाल लगाओ जल्दी बेटा, राजा बेटा। ए, ये सी, ये बी और ये डी। ठीक है, जल्दी लगाओ बेटा, इस साल के सैंपल पेपर का सवाल लगाओ जल्दी से।
जल्दी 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 जल्दी, बहुत बढ़िया। Soldier boy Shubham, Pawan from Udan, Bhavya, Joshika, Alone boy, Purvi, Atharv, Anushka and Riya. Joshika नाम मुझे याद है, मैंने लिया था नाम, क्या बात है, ठीक है। तो Na2O के अंदर क्या होगा राजा बेटा, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया, Na2O के अंदर क्या होगा, दो तो सोडियम के कटायन होंगे और एक ऑक्सीजन का अनायन होगा, है ना। दोनों कटायनों पे वन प्लस का चार्ज होगा और यहां पर माइन, अब इन्होंने माइनस टू लिखा है, यूजुअली आयन के जब चार्ज लिखते हैं तो टू माइनस, पहले आपका क्या आता है मैग्नीट्यूड आता है, बाद में चार्ज आता है। ये एक तरीके से ऑक्सीडेशन स्टेट को ऐसे लिखते हैं, ठीक है ना। आयंस को कैसे लिखते हैं, पहले मैग्नीट्यूड बाद में चार्ज। ऑक्सीडेशन स्टेट में पहले चार्ज बाद में मैग्नीट्यूड, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो CBSE सैंपल पेपर 2023-2024 3 नंबर का सवाल क्या बोल रहा है? An element M with electronic configuration 3 combined separately with chlorine and sulfate anions, ठीक है। Write the chemical formulas of the compound formed, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास क्या है यहां पर, केमिकल सिंबल, ये है M और यहां पर हो जाएगा Cl one minus, दूसरा हो जाएगा M और दूसरा हो जाएगा SO4। चलिए इनके चार्जेस को नीचे लिखते हैं, वन माइनस है और यहां पर टू माइनस है ना, तो चार्ज लिख लेते हैं यहां पे। सबसे पहले चार्ज कितना कितना है, क्लोरीन के ऊपर जो चार्ज है वो है वन माइनस, सल्फेट के ऊपर जो चार्ज है वो है टू माइनस। इनकी वैलेंसी को नोट कर दीजिए, valency is just the magnitude, याद रखिए वैलेंसी सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड एक, सिर्फ मैग्नीट्यूड दो, खत्म काम। अब M की बात करें तो M क्या करेगा, M को अगर आउटर मोस्ट शेल, इसकी आउटर मोस्ट शेल क्या है KLM, अगर इसको यहां पर आउटर मोस्ट में आठ चाहिए तो या तो यहां पर वो क्या कर ले, पांच गेन कर ले, जो इंपॉसिबल है, तीन को लूज कर लेगा तो ठीक हो जाएगा, तीन को लूज करेगा तो थ्री प्लस का चार्ज आ जाएगा, इन तीन को लूज करेगा तो M के ऊपर थ्री प्लस का चार्ज आ जाएगा।
क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन तेरह थे, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन तेरह थे, इसने तीन लूज कर दिए ताकि आउटर मोस्ट में आठ हो जाए। तो थ्री प्लस का चार्ज, वैलेंसी क्या हो जाएगी, जस्ट द मैग्नीट्यूड थ्री। इसको करेंगे क्रिस, इसको करेंगे क्रॉस, इसका सबस्क्रिप्ट बनेगा वन, जिसको लिखने की जरूरत नहीं है। इसका सबस्क्रिप्ट क्या बन जाएगा, थ्री बन जाएगा। इसका सबस्क्रिप्ट क्या बनेगा, टू, और इस ओवरऑल का सबस्क्रिप्ट बन जाएगा क्या, इस ओवरऑल का सबस्क्रिप्ट बन जाएगा तीन। ठीक है जी भाई, बहुत बढ़िया। ये बनेगा M C L three, ये बनेगा M two S O four whole thrice. ठीक है जी भाई, इतना आपने बोला, इतना हमने कर दिया। Predict with the suitable, suitable reason the nature of the bond formed by element M in general. अब देखिए तुम्हारे सिलेबस और इस सवाल के हिसाब से आयोनिक बॉन्ड बनेगा। सीनियर ग्रेड में जाओगे तो फजान रूल लग जाएगा यहां पे, ठीक, हाँ एक्सेप्शंस लग जाएंगे, पर ठीक है अभी तुम्हारे हिसाब से बिल्कुल बताता हूं। Predict with the suitable reason the nature of the bond formed by the element M in general. Cation anion cation anion. तो अगर मैं इसको पार्ट वन मानता हूं, पार्ट टू क्या होगा? बॉन्ड कौन सा बनेगा राजा बेटा, कौन सा बनेगा सुनील भैया? आयोनिक बॉन्ड। जेम्स बॉन्ड मत लिख के आ जाना, ठीक है। How will the electrical conductivity of the compounds vary with respect to M? Electrical conductivity कैसी वेरी करेगी? तो आपके आयोनिक बॉन्ड मतलब कि ये कंपाउंड जो बनेंगे कौन से बनेंगे? आयोनिक कंपाउंड बनेंगे। अब इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हमने बता रखी है, ठीक है ना, कि कंडक्ट्स इलेक्ट्रिसिटी इन मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म। एग्जाम में आंसर ऐसे लिखते हैं जैसे मैं बता रहा हूं तुमको, ध्यान से देखो, ऐसे ही आंसर लिखना होता है, ज्यादा पैराग्राफ नहीं लिखना होता। एंड एक्वस फॉर्म और don't conduct electricity in solid form. Reason भी आप बता सकते हैं कि इसके अंदर क्या होगा, ions are free to move. और फिर आप जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया वो भी बता सकते हैं कि कटायन कैथोड पे जाएगा, अनायन एनोड पे जाएगा, एनोड पे ऑक्सीडेशन, कैथोड पे रिडक्शन, जो बताया वो लिख सकते हो। And ions are not free to move, ये आपको समझना पड़ेगा।
तीन पार्ट थे सवाल के, तीनों समझा दिए। An element M with electronic configuration 2,8,3 combined separately with Cl1 minus and SO4 2 minus. तो अगर यहां पर ये तीन इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्या आउटर मोस्ट में आठ आ जाए तो यह हो जाएगा M three plus, इसके ऊपर थ्री प्लस का चार्ज आएगा, चार्ज थ्री प्लस थ्री प्लस, इधर वन माइनस दे रखा है, इधर टू माइनस दे रखा है, वैलेंसी कितनी हो जाएगी? Just the magnitude, only magnitude three, only magnitude one, only magnitude three, only magnitude two, criss cross, subscript one subscript three, one लिखने की जरूरत नहीं होती तो एमसीएल थ्री, टू और थ्री लिख दिया जी भाई, फॉर्मूला बन गया जी भाई बन गया। दूसरा किस प्रकार का बॉन्ड बना भैया? एक ने इलेक्ट्रॉन दिया, दूसरे ने लिया, आयोनिक बॉन्ड। आयोनिक बॉन्ड की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, आयोनिक कंपाउंड की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ये है कि मोल्टन या फ्यूज्ड फॉर्म में इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं, एक्वस फॉर्म में भी करते हैं, क्यों? Ions are free to move. Solid form में नहीं करते, ions are not free to move, खड़े रहेंगे एक जगह पे। अब जब तक कोई कटायन कैथोड पे नहीं जाएगा, अनायन एनोड पे नहीं जाएगा, तो इलेक्ट्रॉन्स का लॉस एंड गेन कैसे होगा, फ्लो कैसे बनेगा, समझे जी। एक ncert activity discussion, activity number 3.13, थोड़ी सी डिफरेंट है, ध्यान से देख लो, थोड़ी सी डिफरेंट एक्टिविटी है, ध्यान से देख लो। Take samples of sodium chloride, potassium iodide, barium chloride और any other salt from the science laboratory ले लेंगे। इनकी फिजिकल स्टेट क्या है? सिंपल लिख देना, फिजिकल स्टेट क्या है? Solid. Take a small amount of sample on the metal spatula. Chemistry का जो चम्मच होता है स्पैचुला कहते हैं, उस पर केमिकल्स को लेते हैं, थोड़ा चपटा चम्मच होता है। And heat directly over the flame, सीधा फ्लेम के ऊपर रख के जलाना है। Repeat with other samples, what did you observe? अब ये पूछ लेते तो did the sample impart any colour to the flame, do these compound melt? ऐसे उठाता है cbse क्वेश्चन, उठा लिया तो। Try to dissolve the samples in water, water में सॉल्यूबल होंगे, आयोनिक कंपाउंड पढ़ा चुका हूं, पेट्रोल में नहीं होंगे, केरोसिन में नहीं होंगे, ठीक है ठीक है। पर क्या सारे के सारे पानी में घुलेंगे? Potassium iodide, sodium chloride, barium chloride, यहां पर जो तीनों है, तीनों तीनों पानी में घुल जाएंगे, ठीक। Make a circuit as shown in the figure and insert the electrodes into the solution. What do you observe? Test Test the other salt samples into this manner. What is your inference about the nature of these compounds? ध्यान से देखिए क्या है ये। अब इससे रिलेटेड सवाल, What is the physical state of the salt taken? तो सारे के सारे जो सॉल्ट्स हैं सॉलिड स्टेट में होंगे। क्या ये सैंपल्स कुछ कलर इंपार्ट करेंगे to the flame on heating? क्या इनको हीट करते समय कुछ कलर इंपार्ट करेंगे? ये डिफरेंट था इसीलिए लेके आया मैं।
तो देखिए अगर आप सोडियम के सॉल्ट को जलाते हैं, आगे चल के इसको फ्लेम टेस्ट कहते हैं, अगर आप सोडियम के सॉल्ट को जलाते हैं तो सोडियम का सॉल्ट क्या है, गोल्डन येलो फ्लेम से बर्न करता है। अब इसके पीछे एक्साइटेशन थ्योरी है कि भैया सोडियम का इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाएगा, हाई एनर्जी लेवल पे जाएगा, अनस्टेबल होगा, एनर्जी इमिट करके लोअर एनर्जी लेवल पे आएगा, इस वजह से फ्लेम का कलर गोल्डन येलो होगा। जैसा अपन ने जब जलाया था गोल्डन येलो फ्लेम से जल रहा था सोडियम, हाँ। पोटेशियम को जलाओगे तो लाइलेक कलर की फ्लेम से जलता है, हाँ। ऐसे ही कैल्शियम को जलाते हैं तो ब्रिक रेड कलर की फ्लेम, मैंने बताया था ना कैल्शियम जलाते हैं तो व्हाइट ब्राइट व्हाइट फ्लेम होती है, ऊपर एक रेडिश टिंज होता है। और कॉपर के सॉल्ट्स को जलाओगे तो पीकॉक ब्लूइश ग्रीन फ्लेम होती है। ये कलर्स याद कर लो कि अगर सोडियम के सॉल्ट्स को बर्न कर रहे हैं तो गोल्डन येलो फ्लेम, पोटेशियम के सॉल्ट्स में पेल पर्पल या फिर लाइलेक कलर का फ्लेम, कैल्शियम के सॉल्ट्स में ब्रिक रेड कलर का फ्लेम और कॉपर के सॉल्ट पे पीकॉक ब्लूइश ग्रीन कलर का फ्लेम। ठीक है जी भैया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद यहीं पर आंसर मैंने दे दिया था कि क्या ये पानी के अंदर सॉल्यूबल होंगे? यस, ये पानी के अंदर सॉल्यूबल होंगे, पेट्रोल और केरोसिन में नहीं होंगे। मेक अ सर्किट, यानी क्या ये बिजली कंडक्ट करेंगे? Yes, they will conduct electricity, they will conduct electricity, they will conduct electricity in aqueous and molten, जिसको हम लोग फ्यूज्ड फॉर्म भी कहते हैं, तो वहां पर बिजली कंडक्ट करेंगे करेंगे करेंगे। समझ में आ गई बात? क्लियर हो गई बात? अब एक बार लगा दो आए भैया के सुनील भैया ये बात समझ में आ गई, लगा दो एक बार आए। तुमको जितनी भी डिफरेंट चीजें हैं सब मैं कराता जा रहा हूं। पेपर हल्का सा भी इधर उधर हुआ तो तुम इधर उधर नहीं होगे भैया, ये इंश्योर कर रहे हैं, ठीक है ना। तुम वहां पर रिजिडिटी के साथ खड़े रहोगे और हर एक सवाल का आंसर करके आओगे, ये मैं इंश्योर करूंगा। क्या भैया आप इसमें और चीजें पढ़ा सकते हो? और भी बहुत सारी चीजें पढ़ाई जा सकती है, बट अभी एग्जाम पे फोकस करके पढ़ा रहे हैं। जो उड़ान में थे उन्हें पता है दस लेक्चर में चैप्टर खत्म हुआ है, डेढ़ डेढ़ घंटे के दस लेक्चर हुए थे। सोचो कितना कम करके बता रहे हैं, बट इससे तुम्हारा बोर्ड निपटेगा हंड्रेड परसेंट। ठीक है मेरे भाई, आगे चले। चलो, Last second topic metallurgy. Metallurgy जल्दी से चालू करो भैया, मेटलर्जी चालू करो फटाफट से। तो मेटलर्जी क्या है दोस्त? ये बेसिकली आपकी branch of science that deals, branch of science that deals with extraction of metals profitably and conveniently. बेटा सेशन लंबा जा सकता है, खाना आपने खा लिया है, गरम गरम दूध मम्मी को बोल दीजिए आपको प्रोवाइड करें, हल्दी वाला गरम दूध पीना है, और साथ ही साथ अगर ड्राई फ्रूट्स हो पाए तो यूजुअली ड्राई फ्रूट्स सोक करके खाते हैं, मतलब पानी में भीगे हुए खाए जाते हैं। अगर आपके पास चने हैं तो चने ले लीजिए मम्मी से, है ना, और दूध ले लीजिए हल्दी वाला, साथ में रखिए, चने चबाते जाइए, दूध पीते जाइए और क्लास का लुत्फ उठाते रहिए, एंजॉय करिए। तो ये वो ब्रांच है साइंस की जो डील करती है with the extraction of metals profitably and conveniently. यानी यहां पर हम ये डील करेंगे कि भाई अर्थ के क्रस्ट से हम metals को निकालें, लेकिन बिना घाटे के और आसानी से। ठीक है, चलो तो शुरुआत करेंगे अब एक सवाल के साथ। जल्दी से सवाल का आंसर चैट बॉक्स में दे दीजिए, पोल में ज्यादा समय लगता है, जल्दी जल्दी हमें खत्म करना है, तो पोल में ज्यादा समय व्यर्थ नहीं करेंगे। The metals obtained from sea water are in, या the metals, the metals obtained from sea water are in. अब सी वाटर में जो metals होते हैं वो किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं, मतलब समुद्र के पानी से अगर आप निकालेंगे तो कैसे होंगे, समुद्र के पानी में किस तरीके से प्रेजेंट होंगे, क्या वो एलिमेंटल फॉर्म में होंगे क्या कंपाउंड फॉर्म में होंगे? सीधी सी बात है, समुद्र के पानी के अंदर क्या होंगे, कंपाउंड फॉर्म में होंगे। देखिए metals के यूजुअली दो सोर्सेज हैं, metals के दो सोर्सेज हैं। एक तो आपके अर्थ का क्रस्ट, जमीन की तीन लेयर है, क्रस्ट, मेंटल, कोर। क्रस्ट यानी जमीन, लिथोस्फीयर, ये मेजर सोर्स है जहां से आपके मैक्सिमम आप कह सकते हैं आप एक्सट्रैक्शन करते हैं metals का, मेजर सोर्स ऑफ metals. और दूसरा क्या है, दूसरा है समुद्र का पानी, ये क्या है, माइनर सोर्स है। कैसा सोर्स है, माइनर सोर्स है। ठीक है भैया, अब इनमें ये किस सोर्स के अंदर प्रेजेंट होते हैं भाई? अगर आपका metals जो है earth crust major source, sea water minor source. अब समुद्र के पानी में किस तरीके से प्रेजेंट होते हैं? Water soluble salts, सॉल्ट का मतलब सुनते ही तुम्हें आना चाहिए आयोनिक कंपाउंड, पानी में घुलने वाले कंपाउंड्स, वाटर सॉल्युबल सॉल्ट्स यानी वाटर सॉल्युबल आयोनिक कंपाउंड्स होंगे, जैसे for example NaCl, KCl, MgCl2, CaCl2 etcetera. तो जो आपके metals हैं, ये देखिए metals, ये रहे metals, ये पानी के अंदर, समुद्र के पानी के अंदर, ये जो समुद्र का पानी है इसके अंदर ये वाटर सॉल्युबल सॉल्ट यानी पानी में घुले हुए हैं और ये आयोनिक कंपाउंड है। तो जैसे सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये मेटल है। किस फॉर्मेट में राजा बेटा? कंपाउंड के फॉर्मेट में। ये कंपाउंड है ना राजा बेटा, ये कंपाउंड है ना, आयोनिक कंपाउंड है बेटा, ठीक है बेटा जी। तो metals के दो सोर्सेज है धातुओं के, एक तो जमीन फाड़ के निकालो, अब जमीन फाड़ के ऐसे नहीं कि चीर के, जमीन के अंदर से एक्सट्रैक्ट करना, और दूसरा समुद्र के पानी से एक्सट्रैक्ट करना। ये मेजर सोर्स, ये माइनर सोर्स, ठीक जी। अब दूसरा सवाल बेटा, metals like gold and platinum are always found in, जैसे metals आपके धातु है गोल्ड और प्लेटिनम, क्या हमेशा एलिमेंटल फॉर्म में होंगे, कंपाउंड फॉर्म में होंगे? जल्दी बताओ। एक बच्चा कह रहा है सुनील सर मेरी शादी करनी है। अरे बेटा तुम्हारी उम्र कितना हुआ है, हैं? और हम के शादी डॉट कॉम खोल के बैठने क्या बेटा, जो हम ब्याह करेंगे तुम्हारा। बेटा पिताजी का नंबर देना, बताते अभी इनको ब्याह करने का मन कर रहा है। पिताजी कपड़े धोने वाली सोंटी होती, दो लगाएंगे बेटा, ब्याह का मन उतर जाएगा। ब्याह करने का मन कर रहा है। यार देखो जीवन में कुछ बने नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी आई नहीं, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना चाह रहे, रिस्पॉन्सिबल बन के रिस्पॉन्सिबिलिटी लो। ब्याह करना छोटी मोटी बात है, ब्याह करना है। बाल विवाह चल रहा है क्या यहाँ पे? बालिका वधू लानी है तुमको, है? पढ़ाई करो बेटा, पढ़ाई करो बेटा। गोल्ड प्लेटिनम कैसे रहते हैं बेटा? एलिमेंटल फॉर्मेट में रहते हैं। और ये देखो शादी करनी है, मेरे से आके बातें कर रहा, मेरी ब्याह करा दो जी। का मैंने कोई कंपनी खोली क्या है ब्याह करने की? ऐसी होती तो पहले खुद करता मैं। एक बालक आके कह रहा हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी, फ्यूचर चाहते हो क्या तुम लोग, हैं? ब्याह हुआ नहीं, मैरिज एनिवर्सरी मतलब मेरा ब्याह 25 जनवरी को होने वाला है, क्या बात है फ्यूचर में, तभी तो मैरिज एनिवर्सरी भी। तो तुम इतना फ्यूचर से आए हो तो ये बता दो मेरे बालक होंगे नन्हे मुन्ने, उनका नाम क्या होगा, है? क्या नाम होगा उनका? अलग ही। ओ इनको बोर्ड के नंबर के पेपर वेपर बताओ इनको यार, कहां से कौन सा, इतना क्यों पढ़ाना, फिर वो बताओ जो वो पढ़ाता हूं मैं, नंबर आएंगे वहीं से। तुम जाओ एक काम करो, साइंस के पेपर 2 मार्च को जाके बता के आना कहां कौन सवाल आने वाला मेटल नॉन मेटल से, वही करा देते हैं भैया यार, क्यों इतना लोड लेना है, है ना।
हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी। भाई साहब बैठे शादी वादी करने का भी होगा जब हो जाएगी, होई सोई जो राम रची रखा क्यों करी तरक बड़ा भी शाखा, होना होगा जब हो जाएगा दोस्त, राम जी ने जब लिखी होगी तब हो जाएगी। मेरा ब्याह करा दो, मेरा ब्याह करा दो। इधर मैं आप यहां मैंने मेटल नॉन मेटल का ब्याह करा दिया जो तुम कह रहे हो, ओ अच्छा मैंने मेटल नॉन मेटल का ब्याह करा जो तू कह रहा भाई तू मेरा ब्याह करा दो, वाह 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 वाह, ये ब्याह तो मैंने बहुत बार कराया। हम्म। ले बेटा ले, इधर एग्जाम में लिख के मत आ जाना मेटल और नॉन मेटल का ब्याह हुआ आयनिक कंपाउंड बना, जीरो मार्क्स मिलेंगे, जीरो। समझाने के लिए बताता हूं मैं ये। अब देख बेटा मेटल जो है वो दो तरीके से मिलते हैं, दो तरीके से। एक होती है जिसको बोलते हैं फ्री स्टेट यानी अकेला नेटिव स्टेट, या फिर प्योर स्टेट। सिंपल यानी एलिमेंटल फॉर्म, अकेला अकेला रहना चाहता हूं मैं, फ्री स्टेट, फ्री अकेला छोड़ दो मुझे, प्योर नेटिव यानी एलिमेंटल फॉर्म। तो बेटा gold and platinum are always found in elemental form. ठीक है बेटा, ये बहुत ज्यादा अनरिएक्टिव है इसीलिए हमेशा अकेले मिलते हैं। अब metals आपको कंबाइंड फॉर्म में भी मिल सकते हैं, यानी कि कंपाउंड फॉर्म में मिल सकते हैं, जैसे कि ऑक्साइड है ना, जैसे कि आपके क्लोराइड, जैसे कि आपके कार्बोनेट एटसेट्रा, ऐसे भी मिल सकते हैं, अकेले भी मिल सकते हैं और दुकेले भी मिल सकते हैं। तो जो आपके metals होते हैं वो free state, native state, pure state यानी एलिमेंटल फॉर्म यानी अकेले मिल सकते हैं और दुकेले भी मिल सकते हैं, ऑक्साइड, क्लोराइड, कार्बोनेट ऐसे भी मिल सकते हैं। ठीक है बेटा, अब देख इन दोनों बातों को मैं जोड़ता हूं, पहला गिव अ थॉट और दूसरा गिव अ थॉट को जोड़ दिया तो कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है भैया आपने क्या बताया, metals का major source earth crust, minor source sea water. Metals दो स्टेट में मिलते हैं, free as well as combined, free state और कंबाइंड स्टेट अर्थ क्रस्ट में। So major source of metals चाहे वो फ्री स्टेट में हो यानी कि एलिमेंटल स्टेट, चाहे वो कंबाइंड स्टेट में हो यानी कि कंपाउंड की फॉर्म में, इज द अर्थ क्रस्ट। तो जो मेजर सोर्स है metals का, चाहे फ्री स्टेट में हो चाहे कंबाइंड स्टेट में हो, वो अर्थ क्रस्ट है। और जो माइनर सोर्स है metals का वो है समुद्र का पानी।
जिसके अंदर कुछ metals like sodium and potassium आपके सोल्यूबल सॉल्ट्स के फॉर्मेट में प्रेजेंट होंगे, ठीक है ना। Which form soluble salts also found to occur in the sea water, ठीक है, ये रिपीटेड लाइन है, हटा दीजिए, ठीक। तो metals के दो सोर्स हैं, अर्थ क्रस्ट और sea water. Earth crust major source, sea water minor source. Metals earth crust में दो तरीके से मिलते हैं, कैसे? Free state, native state, pure state यानी सिंगल, और रिलेशनशिप में यानी कंबाइंड फॉर्म में, कंपाउंड के फॉर्म में, ऑक्साइड, सल्फाइड, क्लोराइड, ऐसे। क्या बात, बहुत बढ़िया। अब एक कंक्लूजन और लिखो राजा बेटा, ये किस किस फॉर्म में मिलते हैं ये भी लिखना ध्यान से, ध्यान से देखना इसको। ये क्या है, उसके बाद ये क्या है, उसके बाद ये क्या है, और उसके बाद ये क्या है। अब देखो बेटा, सबसे पहला ये होते हैं metals ऑफ हाई रिएक्टिविटी। क्या होते हैं बेटा ये? ये होते हैं metals ऑफ हाई रिएक्टिविटी। ये क्या होते हैं? Metals ऑफ मीडियम रिएक्टिविटी। ये क्या होते हैं? Metals ऑफ लो रिएक्टिविटी। और ये क्या होते हैं? Metals ऑफ लीस्ट रिएक्टिविटी। अब देखो बेटा, metals of high reactivity, metals of medium reactivity, metals of low reactivity and metals of least reactivity. High reactivity, medium reactivity, low reactivity and least reactivity किस फॉर्म में पाए जाते हैं? Metals of high reactivity always in combined form. Combined form का मतलब कि कंपाउंड के फॉर्मेट में। Metals of medium reactivity always in combined form. Metals of low reactivity दोनों में free as well as combined form. Metals of least reactivity free form.
देख रहे हो रिएक्टिविटी का ऑर्डर ऊपर से नीचे घट रहा है। ऑलवेज इन फ्री, प्योर या फिर नेटिव स्टेट, यानी कि elemental form. Potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium are the metals of high reactivity, सबसे ज्यादा रिएक्टिव। फिर उसके बाद zinc, iron, lead metals of medium reactivity, copper, mercury, silver metals of low reactivity, gold and platinum metals of least reactivity. ये हमेशा कंबाइंड फॉर्म में होंगे, ये भी कंबाइंड फॉर्म में होंगे, free as well as combined form, always in the free, pure या फिर नेटिव स्टेट। ठीक है, क्लियर है बात? क्या बात है, ठीक है, चलो आ जाओ अगले टॉपिक पे। अब मिनरल क्या होते हैं? मिनरल्स क्या होते हैं? metals यानी कि बेटा मेरे धातु, occur naturally in the form of elements. Elements यानी जिसको हम बोलते हैं कि भाई या तो वो फ्री स्टेट में हो और कंपाउंड्स यानी कि बेसिकली कंबाइंड फॉर्म में हो। तो metals नेचुरली ऑकर करते हैं in the form of elements और compounds in the earth's crust और सी वाटर। ये हो गया मेजर सोर्स और ये हो गया माइनर सोर्स। तो इनको हम क्या बोलते हैं राजा बेटा? इनको हम बोलते हैं मिनरल्स। तो जो metals हमारे एलिमेंटल फॉर्म या कंबाइंड फॉर्म में होते हैं, यानी कि कंपाउंड के फॉर्म में होंगे, चाहे अर्थ के क्रस्ट में हो चाहे समुद्र के पानी में हो, इनको मिनरल्स कहते हैं। दूसरी बात, ये तो हो गई पहली बात, ये हो गई दूसरी बात। अब जो अर्थली एंड रॉकी इंप्योरिटीज होती हैं, अर्थली एंड रॉकी इंप्योरिटीज, जैसे कि आपका सैंड हो गया, जैसे कि आपका लाइमस्टोन हो गया, etcetera. So the earthly and the rocky impurities that are associated with the mineral are called gangue or matrix. तो आपके मिनरल के साथ जो अर्थली इंप्योरिटीज लाइक सैंड होगा, लाइमस्टोन होगा, जुड़ा हुआ है, इसे गैंग या मैट्रिक्स बोलते हैं। इसे, इसे गंगू गंगू मत बोलना, मैं पहले ही कह रहा हूं, this is not Gangu Gangu. बालक बोलते हैं इसीलिए बता रहा हूं, इसको गैंग बोलते हैं, G A N G, gang. तुम लोग बोलते हो, बच्चा लोग भी लाइक गंगू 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 भी लाइक गैंग भी लाइक, बेटा गंगू तो नहीं हूं मैं, At least I am not Gangu. Gang बोल के इज्जत तो रख लो। So this is nothing but gangue, G A N G, gangue. समझ में आया क्या? मजा फिर आया क्या? जी भैया आ गया समझ में। This is gangue, not Gangu Gangu, समझे? This is not Gangu Gangu, this is gangue. चलो अब राजा बेटा आंसर करो। तुम्हारे समक्ष दो मिनरल्स है, let us consider two minerals, clay जिसके अंदर एल्यूमिनियम है, बॉक्साइट जिसके अंदर एल्यूमिनियम है। तुम्हारे पास दो मिनरल्स है, ये है ए और ये है बी। अब हम, हम हमारे पास दो मिनरल्स है, क्ले और बॉक्साइट। हम किससे, from which we will extract aluminium, हम इसमें से किसमें से एल्यूमिनियम को एक्सट्रैक्ट करेंगे? ए या बी? अरे वाह वाह वाह, अपने बच्चे ओपी हैं यार एकदम। बॉक्साइट से करेंगे। किससे करेंगे? किससे करेंगे? बॉक्साइट से करेंगे। अब bauxite contains aluminium, extraction is done from this only. ऐसा क्यों? ऐसा क्यों बताता हूं। तो metals are extracted from some minerals only because clay के अंदर भी एल्यूमिनियम है, क्ले भी मिनरल है, बॉक्साइट के अंदर भी एल्यूमिनियम है, बॉक्साइट भी मिनरल है। एक्सट्रैक्शन सिर्फ बॉक्साइट से होगा एल्यूमिनियम का, क्ले से नहीं होगा। क्यों बताता हूं। पॉइंट यह है कि जो आपका प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन है, the process of extraction of metal from that mineral is not economical. अगर हम किसी चीज से कर रहे हैं और किसी मिनरल से नहीं कर रहे हैं तो रीजन यह है, मान लीजिए जिससे नहीं कर रहे हैं, so process of extraction of metal from that mineral is not economical. जिससे सस्ता नहीं पड़ेगा, जिससे सस्ता पड़ेगा उससे करेंगे, समझ गए? So metals are extracted from some minerals only because the process of extraction of, of metal from that mineral is economical. वहां से एक्सट्रैक्ट करने का रीजन क्या है कि वहां से सस्ता पड़ता है, तो हम वहां से करेंगे जिससे सस्ता पड़ेगा, जिससे नहीं पड़ेगा वहां से नहीं करेंगे, ठीक है। दूसरा, इसी स्टेटमेंट को ही चेंज कर देते हैं। Metals are extracted from metal <clears throat> are extracted from some minerals only because metals are extracted from some minerals only because the process of extraction from that mineral is not economical, सस्ता नहीं है, and there are certain impurities that are difficult to remove, यानी इनकन्वीनियंट हो जाता है, inconvenient to remove, to remove. तो सिर्फ कुछ से इसीलिए रिमूव करते हैं। देखिए अगर मैं किसी से कर रहा हूं और किसी से नहीं कर रहा हूं, <clears throat> and not from every mineral, ठीक है। तो यहां पर मैंने स्टेटमेंट को सही कर दिया। कहने का तात्पर्य यह है कि metals को सिर्फ कुछ मिनरल से एक्सट्रैक्ट किया जाता है और कुछ से नहीं किया जाता, and not from every mineral because the process of extraction of metal from that mineral is not economical. The, there are certain impurities that are difficult to remove. पहला कि भैया एक्सट्रैक्शन का प्रोसेस सस्ता नहीं है, जिस मिनरल से उससे नहीं करेंगे। दूसरा, ऐसी कुछ इंप्योरिटीज है जिनको डिफिकल्ट है रिमूव करना, यानी इनकन्वीनियंट प्रोसेस बन जाता है। अब इनकन्वीनियंट है तो बेसिकली ज्यादा स्टेप्स लगेंगे, ज्यादा स्टेप्स लगेंगे, ज्यादा पैसा लगेगा, ज्यादा रिसोर्सेज, ज्यादा एनर्जी, ज्यादा पैसा, वो नहीं करना, ठीक है। <clears throat> तो कंक्लूजन क्या है यहां पर? The minerals, the minerals from which metals can be extracted economically and conveniently are called ores. ठीक है, ऐसे मिनरल्स जिनसे कि मेटल को हम एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं सस्ते तरीके से और आराम से, इन्हें हम बोलते हैं ओर। मेरी बात समझ में आई क्या? जैसे फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यहां पर लिखता हूं क्ले और यहां लिखता हूं बॉक्साइट। क्या ये दोनों मिनरल है? हाँ। दोनों में एल्यूमिनियम है? हाँ। पर इन दोनों में से और कौन है? ये और नहीं है और ये और है। समझ गए? इसका मतलब all ores are minerals but all minerals are not ores. All ores are minerals but all minerals are not ores. ये मिनरल तो है लेकिन ये ओर नहीं है, ये है। जितने मिनरल्स होंगे वो ओर तो होंगे, ये अगर ओर है तो मिनरल भी है, पर सारे मिनरल्स ओर नहीं होंगे। ठीक है ना? क्लियर है बात? क्लियर है बात? जी भैया।
क्लियर है बात? जी भैया। तो minerals from which the metals can be extracted economically and conveniently are called ores. तो ऐसे मिनरल्स जिनसे कि हम मेटल को कन्वीनियंटली निकाल पाए और प्रॉफिटेबली निकाल पाए, इनको हम ओर बोलेंगे। तो हम ये भी कंक्लूजन ले सकते हैं कि ये वैसे दोनों मिनरल है, लेकिन ओर इनमें से यही है। तो all ores are minerals but all minerals are not ores. समझ में आ गई बात? जी भैया। Also it is interesting to note that ores of most of the metals exist as oxide. ठीक है ना? और इसके पीछे रीजन ये भी है because oxygen is a very reactive element and is abundantly found in the earth's crust, most abundant in earth's crust. अगर आपसे पूछता है सबसे ज्यादा अर्थ के क्रस्ट में पाया जाने वाला एलिमेंट, याद रखिए ऑक्सीजन। इसीलिए मोस्ट ऑफ द metals जो है उनके जो ओर्स हैं वो ऑक्साइड के फॉर्मेट में होते हैं। क्यों? एक तो ऑक्सीजन बहुत रिएक्टिव है, बहुत ज्यादा प्रेजेंट है, और दूसरा बहुत ज्यादा रिएक्टिव है। तो जो मोस्ट ऑफ द metals है उनके ओर्स जमीन के अंदर जो है ऑक्साइड के फॉर्म में है, ये आप समझ लीजिए। ठीक है, क्लियर है जी भाई जी? बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर है। चलो फिर आगे चलते हैं। अब ये ओर्स की कुछ कॉमन metals के ओर्स हैं, इनको फटाफट से आप याद कर लीजिए। देखिए बिल्कुल एकदम जितना आपने सिलेबस का है थोड़ा और एक्स्ट्रा भी है, याद करेंगे। मेटल का नाम है सोडियम, इसके नेम ऑफ ओर का नाम है रॉक सॉल्ट, फॉर्मूला है NaCl। मेटल का नाम है एल्यूमिनियम, ओर का नाम है bauxite, Al2O3 dot twice of S2O। NaCl sodium को क्या बोलती है पता है? NaCl सोडियम को बोलती है तेरी ओर तेरी ओर तेरी ओर, हाय रब्बा। इसकी ओर कौन है? कौन है? Na की ओर कौन है? NaCl। उसके बाद जिंक का ओर कौन सा है? जिंक ब्लेंड और कालामाइन। वैसे केलामाइन है, कैलामाइन बोलते हैं, काला माइन मत बोलना। देखो बच्चों के साथ रह रहे के मैं ही बोलने का, ऑफलाइन बच्चा कहता था भैया वो काला माइन, अरे कैलामाइन है वो, काला माइन नहीं है भाई। जिंक ब्लेंड इज ZnS और कैलामाइन इज ZnCO3। ऐसे ही मेरा दोस्त है आयरन, हेमेटाइट यानी कि Fe2O3, magnetite is Fe3O4, iron pyrite is FeS2, siderite is FeCO3। उसी प्रकार लिमोनाइट वगैरह और भी बहुत सारे हैं, तो यहीं पर ही फोकस करेंगे। कॉपर, कॉपर का और है copper glance that is Cu2S, cuprite that is Cu2O and copper pyrite that is CuFeS2। उसके बाद मरकरी का और है सिन्नाबार HgS।
लेड का और है गैलेना यानी पीबीएस, ठीक है, पीबीएस। चलो बहुत बढ़िया। अब हमें जो डिस्कस करने वो बता देता हूं। जिंक ब्लेंड यानी कि ZnS और कैलामाइन ZnCO3 हम डिस्कस करेंगे। उसी प्रकार हम इन दोनों के बारे में भी वहां पर एक डिस्कशन करेंगे। उसी प्रकार हम कॉपर ग्लैंस यानी कि Cu2S से कॉपर के एक्सट्रैक्शन की चर्चा करेंगे। उसी प्रकार सिन्नाबार यानी कि HgS से भी मरकरी की एक्सट्रैक्शन की डिस्कशन करेंगे। Cinnabar is HgS, copper glance is Cu2S, zinc blende is ZnS, calamine is ZnCO3, bauxite is Al2O3 dot twice H2O, rock salt is NaCl। इससे आज का एक्सट्रैक्शन की चर्चा करेंगे, ठीक है। एक जगह पे मैं हेमेटाइट यानी Fe2O3 का डिस्कशन भी आपसे करूंगा, तो ये भी हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है बात? जी भैया। चलो अब ध्यान से सुनना, एक्सट्रैक्शन को स्टार्ट कर रहे हैं, पहले स्टेप को स्टार्ट कर रहे हैं। क्या है पहला स्टेप? ध्यान से सुनोगे समझ में आ जाएगा। एक बार ध्यान से सुनोगे समझ में आ जाएगा। कॉमन फॉर ऑल, सब में कॉमन है। ध्यान से सुनना, कॉमन फॉर ऑल, ध्यान से सुनना बेटा, कॉमन फॉर ऑल, ध्यान से सुनना। Crushing and grinding of ore, क्या होता है क्रशिंग? सबसे पहले होता है क्रशिंग ऑफ ओर। तुमने ओर निकाला, अब सबसे पहले होगी उसकी क्रशिंग, फिर होगी उसकी grinding. Crushing of ore and then राजा बेटा grinding of ore. Crushing of ore में क्या होता है, ये आपका ऐसे एक पार्ट होगा मिल का और ये एक फिक्स्ड पार्ट है, मतलब that can not move. और ये दूसरा पार्ट है जो आपका न्यूमेटिक हो सकता है, यानी कि एयर पावर्ड हो सकता है या हाइड्रोलिक हो सकता है, वाटर पावर्ड हो सकता है। इसे कहते हैं हैमर मिल। क्या कहते हैं राजा बेटा? हैमर मिल कहते हैं। हैमर मिल क्या बोलते हैं? हैमर मिल। तो राजा बेटा ध्यान से सुन, सबसे पहले ओर को ऐसे रख दिया हमने, ये ओर को ऐसे रख दिया, रख दिया, हाँ। अब इसको क्या करेंगे ना अपन, ऐसे ये ऐसे ऐसे ऊपर नीचे मूव करेगा, ये तो ये फिक्स्ड ही रहेगा। और ये वाला पार्ट ऐसे ऐसे देखो, ये है ना, जैसे मान लो ऐसे पड़ा हुआ है, ये ऐसे फिक्स्ड है नीचे वाला पार्ट, ये और है मान लो, ये ऊपर वाला पार्ट ऐसे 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 पड़ेगा। तो सुनील भैया यहां पर ये ऐसे पड़ेगा तो कौन सा फोर्स लगता है? इस फोर्स को बोलते हैं इंपैक्ट फोर्स। फिजिक्स में पढ़ा होगा इंपैक्ट फोर्स। इंपैक्ट फोर्स पड़ते ही क्या होगा? इंपैक्ट फोर्स पड़ते ही ओर पे क्या होगा? ओर पे जैसे ही इंपैक्ट फोर्स पड़ेगा ऑन ओर, तो ओर क्या हो जाएगा? ओर बोलेगा भैया मैं तो क्रश हो गया। क्या हो जाएगा? क्रश्ड ओर हो जाएगा। क्रश्ड ओर का मतलब क्या है? छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट हो जाएगा, स्मॉलर पीसेस में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक, हाँ। तो क्रशिंग ऑफ ओर के अंदर क्या होता है दोस्त? क्रशिंग ऑफ ओर, और दूसरा है grinding of ore. Crushing of ore में क्या होता है? आपने ओर को हैमर मिल के अंदर रखा, अब इसका बेस तो फिक्स्ड है, और ये आपने हैमर मिल का ऊपर वाला पार्ट ऐसा, रंगीलो मारो ढोलना ढोलना, अरे तो ये जो फोर्स पड़ेगी that is known as impact force, तपाक। तो ये छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट होगा। इंपैक्ट फोर्स ओर पे पड़ेगी, और पे इसमें पड़ेगी और छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट होगा, क्रश्ड ओर। आ हा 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 हा, क्या बात है, मजा आ रहा मैंने तो। अच्छा फिर फिर अब देखो, अब क्या करेंगे भैया? यार ये तो मस्त चीज लग रही है यार भैया, यार भैया यार ये तो ओपी लग रहा है, ओपी लग रहा है। हाँ ये देखो बेटा अभी ओपी और लगेगा अभी। हाँ अब अपन ने क्या किया ना बेटा, ये जो छोटे छोटे टुकड़े थे ना, ये छोटे छोटे जो टुकड़े थे, हाँ इनको अपन ने ये ऐसा बढ़िया सी मस्त चक्की के बीच में रख दिया है, ठीक है ना। छोटे छोटे टुकड़े थे यहां से जो क्रश्ड ओर था हमारे पास, ठीक है, क्रश्ड ओर जो था, क्रश्ड ओर, इसको हमने क्या कर दिया, ग्राइंडर में रख दिया है। कौन सा, ये क्या है, what is this, this is grinder. अब देखिए सबसे पहले आपने करी क्रशिंग, क्रशिंग में आपने ओर को यहां पे रखा, हैमर मिल ने इसको मारा, ये छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट हो गया। अब क्या होगा ना बेटा, अब क्या होगा, ये भाई साहब आपका ऐसे ऐसे घूमेंगे, ठीक है ना, ये ऐसे घूमेंगे, जैसे ये यूं घूम रहा है, ये यूं घूम रहा है, यूं, ठीक है, ऐसे ऐसे घूमेंगे, समझ रहे हो? ये देखो, रंगीलो मारो ढो लड़ा आ ढो लड़ा आ रे, ये देख बेटा ऐसे समझ, इंपैक्ट एट्रीशन, रंगीलो मारो ढो लड़ा आ डो लड़ा आ रे, impact attrition, impact attrition, impact attrition. क्या मतलब है इसका? अरे बेटा एट्रीशन फोर्स लगेगा। अरे तो इससे क्या होगा? ये एट्रीशन फोर्स किस पे लगेगा? तुम्हारे क्रश्ड ओर के ऊपर। तुमने क्रश्ड ओर दिया था, हाँ, अब ये क्रश्ड ओर क्या हो जाएगा? ये क्रश्ड ओर पल्वराइज्ड हो जाएगा या बेसिकली पाउडर्ड फॉर्म में आ जाएगा, पाउडर्ड फॉर्म में आ जाएगा। अब जैसे आपने क्रश्ड ओर को ग्राइंडर के अंदर रखा, ये ग्राइंड कर देगा, ग्राइंड कर देगा, ग्राइंड कर देगा, ग्राइंड कर देगा, तो एट्रीशन फोर्स लगेगा क्रश्ड ओर के ऊपर, तो ये पाउडर बन जाएगा। टेक्निकल भाषा में इंडस्ट्री में पल्वराइज्ड कहते हैं। जब आप इंडस्ट्री में जाएंगे तो वहां पर कोल के पाउडर्ड फॉर्मेट को भी पल्वराइज्ड फॉर्मेट कहा जाता है। इंडस्ट्री में पाउडर्ड फॉर्म को पल्वराइज्ड फॉर्मेट कहा जाता है राजा बेटा। तो ओर को बिल्कुल पाउडर पाउडर कर देंगे। कैसा? पाउडर पाउडर। कैसे? देखो, इंपैक्ट एट्रीशन, रंगीलो मारो ढो लड़ा आहा ढो लड़ा आ रे, impact attrition, impact attrition, impact attrition. समझ में आया? हाथ लाल हो गए बेचारे। चलो कोई बात नहीं, तुमको समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत नहीं। तो पहला step crushing and grinding of ore, बढ़िया। दूसरा कंसंट्रेशन, बेनिफेक्शन और ड्रेसिंग ऑफ ओर, यानी गंदगी को भगाना है, स्वच्छता को अपनाना है। अब जमीन से ओर को निकाला है तो गैंग को हटाना पड़ेगा ओर से। अरे गंदगी लगी हुई है ना ओर में, पहले ओर को पाउडर कर दिया, हाँ कर दिया, पहले क्रशिंग करी फिर ग्राइंडिंग करके पाउडर बनाया, हाँ, अब उसकी साफ सफाई करनी है। मेरे को यह मत बोलने लगना पानी डाल दो, हर गंदगी पानी से नहीं हटती, बताया था ना, एग्जाम्पल भी दिया था। अब तेल लगा लोगे हाथ पे, ग्रीस लगा लोगे तो पानी से हट जाएगा? नहीं, सरफेस एक्टेंट लगाना पड़ेगा, क्लेंजिंग एजेंट लगाना पड़ेगा, तभी हटेगा। हाँ, उसी प्रकार इनसे भी गंदगी हटानी पड़ेगी। Before extracting the metal it is important to remove Gangu नहीं, गैंग, गैंग और मैट्रिक्स। ये क्या होते हैं सुनील भैया? अर्थली इंप्योरिटीज, बताया था अभी। अरे जमीन से निकाल रहे हो तो साफ सुथरे थोड़ी होके निकलेंगे। तुम थोड़ी देर मिट्टी में उल्टे लौट जाओ, बोलो भैया मैं मिट्टी में उल्टा लौट के आऊंगा तो तुम्हारे पे मिट्टी नहीं चिपकेगी? हाँ, तुम तो उसको जमीन से निकाल रहे हो, मिट्टी नहीं लगेगी उस पर? लगेगी ना। सैंड होगा, लाइमस्टोन होगा, लगे हुए होंगे ना, तो हटाना पड़ेगा ना। गुड, समझदार बच्चे।
अब इसकी सेपरेशन की प्रिंसिपल क्या होती है भैया? ये ओर से गंदगी हटाने के प्रोसेस में टेक्निक क्या है भाई? ओर है, ओर के साथ ये गैंग या मैट्रिक्स चिपका हुआ है, कैसे हटाओगे, कैसे? तो कुछ ना कुछ डिफरेंस ढूंढना पड़ेगा उनकी, या तो फिजिकल प्रॉपर्टी में या तो केमिकल प्रॉपर्टी में। इसमें या तो उनकी फिजिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस ढूंढना पड़ेगा या केमिकल प्रॉपर्टी में डिफरेंस ढूंढना पड़ेगा। किसके? गैंग एंड ओर के। गैंग एंड ओर के फिजिकल या केमिकल प्रॉपर्टीज में डिफरेंस ढूंढेंगे अपन, और उस डिफरेंस के बेसिस पे उनको सेपरेट कर देंगे। ओर अलग, गैंग अलग, ओर और गैंग, ओर और गैंग, ओर और गैंग अलग। अब इसकी सेपरेशन टेक्निक्स जैसे फ्रॉथ फ्लोटेशन, हाइड्रोलिक वॉशिंग है ना, या बेसिकली लीचिंग, मैग्नेटिक सेपरेशन, कक्षा बारहवीं ग्यारहवीं में आएंगे, बारहवीं general principles and isolation of metal. पर आपको एक हल्का हल्का मैं आइडिया देता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल एक हल्का हल्का मैं आइडिया देता हूं, एक हल्का हल्का आइडिया देता हूं। ये प्रिंसिपल मैंने आपको बताया अभी। हाँ, मान लीजिए मेरे पास पल्वराइज्ड ओर आता है सुनील भाई, pulverised ore, finally grounded ore या फिर जिसको बोलते हैं pulverised ore, crushing and grinding of ore, उसके बाद क्या करना है? गंदगी को हटाना है, स्वच्छता को लाना है। हाँ, अब ये पल्वराइज्ड ओर को अपन लेकर आए हैं, लेकिन ये मैग्नेटिक रोलर वगैरह क्या है? देख बेटा, मान ले यहां पर जो ओर है पल्वराइज्ड फॉर्मेट में जो ओर है, है ना, ये पूरा का पूरा ही पल्वराइज्ड है। तो मैं ऐसा लिखता हूं ओर और गैंग, सिर्फ इतना डिफरेंस बताता हूं तेरे को, ओर और गैंग। अब ओर जो है वो तेरा मैग्नेटिक है और गैंग जो है वो नॉन मैग्नेटिक है, मतलब एक चुंबक पे आकर्षित होगा और एक नहीं होगा। तो इनको किससे सेपरेट करेंगे? मैग्नेटिक सेपरेशन से सेपरेट करेंगे। यही तो बता रहा हूं इतनी देर से बेटा, अपन को यह पता होना चाहिए कि इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी के डिफरेंसेस। तो कुछ को तो फिजिकल प्रॉपर्टी के डिफरेंस पे आप डिफरेंस अलग कर सकते हो ओर एंड गैंग को, और कुछ में आपको केमिकल प्रॉपर्टी के डिफरेंस के बेसिस पे अलग करना पड़ेगा। ठीक है, जैसे मैं आयरन की बात करता हूं ना, और मेरे पास क्या है? हेमेटाइट है, Fe2O3।
ठीक है ना। तो उस केस में अपन क्या कर सकते हैं, ये यूज कर सकते हैं। अब ये जो अपने पास ये और है ना, ये, ये खुद, ये, ये बेसिकली क्या है, मैग्नेटिक होता है, और इसके साथ जो गंदगी है वो नॉन मैग्नेटिक है, तो भैया क्या करेंगे, मैग्नेटिक सेपरेशन यूज कर लेंगे। मतलब देख बेटा, ये रोलर जो है मैग्नेटिक है, कैसा है, चुंबकीय मैग्नेटिक रोलर, यानी कि चुंबकीय रोलर है, मैग्नेटिक रोलर है ये, ठीक है बेटा। हाँ, अब देख, मान ले कि यहां से पाउडर्ड ओर आ रहा है, ये पल्वराइज्ड और क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग के बाद यहां से आ रहा है। अब जो तेरा गैंग है वो तो नॉन मैग्नेटिक है, तो वो तो उछल के इधर चला जाएगा, लेकिन यहां पर जो ओर है वो मैग्नेटिक है, तो वो क्या करेगा, इस पे चिपके रहने की कोशिश करेगा इधर, और फिर ग्रेविटी के एक्शन से नीचे जाके गिरेगा इधर। तो मैग्नेटिक वाला तो इधर आ गया और नॉन मैग्नेटिक वाला इधर चला गया, इस तरीके से सेपरेट होंगे। तो concentration of ore, benefaction of ore, dressing of ore, या इसका एक और नाम होता है, चौथा नाम लिख लो, एनरिचमेंट ऑफ ओर, ठीक है। उसमें अगर अपन को अलग करना है, अगर गैंग को ओर से अलग करना है, तो हमें डिफरेंसेस ढूंढने पड़ेंगे इनके फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी के बीच में, और इसके बेसिस पे हम इनको सेपरेट कर देंगे, ठीक है। समझ में आ गया जी भैया? ठीक है, क्लियर है बात जी। अब एक बार यहां तक समझ में आ गया तो आए भैया की बौछार लगाना फटाफट से, आगे चालू करूंगा मैं जल्दी से। यहां तक मेटलर्जी समझ में आ रही है कि आधा घंटा हुआ है मेटलर्जी चालू किए हुए, समझ में आ रही है क्या? दिमाग पे लग रही है कुछ कुछ, बैठ रही दिमाग में? देख बेटा, जो आखिरी तक रुकेगा ना वही जीतेगा। <clears throat> ब्रेक मिलेगा लेकिन थोड़ी देर और लगेगी, ग्यारह बजे आपको ब्रेक मिल जाएगा गारंटी के साथ। दस पैंतीस हो रहा है, ग्यारह बजे तक कोशिश करूंगा कि आपको ब्रेक कैसे भी दे दूं, कोशिश करूंगा। अब देखिए तीसरा स्टेप क्या है। पहला step crushing and grinding of ore, दूसरा स्टेप कंसंट्रेशन या फिर बेनिफेक्शन ऑफ ओर या enrichment of ore, again common for all metals, ये स्टेप कॉमन रहेगा, लिख लो। दो steps, crushing and grinding of ore और दूसरा कंसंट्रेशन, बेनिफेक्शन, ड्रेसिंग या एनरिचमेंट ऑफ ओर, ये कॉमन रहेगा। अच्छा, इसको कंसंट्रेशन ऑफ ओर क्यों बोलते हैं? अरे भाई तुम इंप्योरिटी हटा दोगे तो रिलेटिवली ओर की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, इसीलिए भी बोलते हैं।
after impurities are removed, ये भी लिख लो, impurities are removed, concentration of ore, भाई पहले के कंपैरिजन में अगर मिट्टी बहुत ज्यादा थी और ओर का कंपैरिजन अगर अपन कर रहे थे तो रिलेटिवली कम था, मिट्टी या लाइमस्टोन, जो सैंड लाइमस्टोन हटा दिया अपन ने या जो गैंग हटा दी तो ओर की रिलेटिवली कंसंट्रेशन बढ़ गई, concentration of ore relatively increases पहले के मुकाबले, इसीलिए कंसंट्रेशन ऑफ ओर बोलते हैं। ड्रेसिंग मतलब एक तरीके से साफ सफाई करना, जैसे तुम्हारे जख्म की ड्रेसिंग करते हो उसी प्रकार ओर की साफ सफाई करना। चलो अब देखिए extraction of low reactivity metals, low reactivity metals यानी कि Cu, Hg और Ag। Extraction of medium reactivity metals मतलब कि जिंक, आयरन और lead. Metals of high reactivity यानी potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium. अब इनकी कैसे कैसे एक्सट्रैक्शन होगी ये हम जानेंगे। और फिर जो सबसे नीचे हैं least reactive metals like gold and platinum, ये तो बेसिकली हमेशा आपके फ्री या फिर नेटिव स्टेट में ही रहेंगे, तो इनको तो हटा देते हैं, ठीक है। तो extraction of low reactivity metals यानी कि Cu, Hg, Ag, extraction of medium reactivity metals यानी कि Zn, Fe और Pb, और extraction of high reactivity metals यानी पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, इनकी रिएक्टिविटी यानी इनके एक्सट्रैक्शन के प्रोसेसेस को हम जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। So let's start with extraction of metals from concentrated ore, और metals क्या है, लो रिएक्टिविटी। अब हम मेटल की एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं कंसंट्रेटेड ओर से। पहला क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग कर दिया, फिर कंसंट्रेशन कर दिया, कंसंट्रेशन के बाद कंसंट्रेटेड ओर मिला जिसमें मिट्टी या अर्थली इंप्योरिटीज कम है। अब तीसरे स्टेप में क्या करेंगे, ध्यान से सुनना। तो Cu, Hg, Ag are the metals of low reactivity. Let's discuss how copper and mercury are extracted from their most common ore, that is the sulfide ores. इनके सल्फाइड ओर्स हम इनको कैसे एक्सट्रैक्ट करेंगे, आइए इसको जानते हैं, ठीक है। तो इसका जो सल्फाइड ओर था मैंने आपको क्या बताया था, copper glance, that is Cu2S, and इसका जो सल्फाइड ओर जिसका डिस्कशन हमें करना है उसका नाम है सिन्नाबार, यानी बेसिकली HgS। कॉपर ग्लैंस यानी Cu2S, सिन्नाबार यानी HgS।
एक सवाल, अब कॉपर की एक्सट्रैक्शन हम लोग Cu2S यानी कॉपर ग्लांस से पढ़ने जा रहे हैं और मरकरी की एक्सट्रैक्शन सिन्नाबार यानी HgS से पढ़ने जा रहे हैं। अब इस चीज को समझने से पहले हम ये समझते हैं, it is easy to extract metal from its oxide और इट्स कार्बोनेट एंड सल्फाइड। किससे इजी पड़ती है? ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो it is easy to extract a metal from its oxide rather than the sulphide और कार्बोनेट। क्यों? Because यहां पर थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है मेटल को एक्सट्रैक्ट करना, it becomes more inconvenient, ठीक है ना। It is easy to extract a metal from its oxide rather than sulphide और कार्बोनेट। सो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा बेटा, हमें सबसे पहले कार्बोनेट या सल्फाइड को मेटल के ऑक्साइड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर आपके पास मेटल कार्बोनेट या मेटल का सल्फाइड है, इससे मेटल की डायरेक्ट एक्सट्रैक्शन आपका टीडियस प्रोसेस हो जाएगा, लंबा प्रोसेस हो जाएगा, इनकन्वीनियंट प्रोसेस हो जाएगा। लेकिन अगर आप इसको ऑक्साइड बना के इससे मेटल निकालेंगे तो ज्यादा आसान पड़ेगा, ठीक है ना। Because इन दोनों से क्या होता है, अगर मैं यहां पर बात करता हूं आपके कार्बोनेट, एक मिनट, अगर मैं यहां बात करता हूं कि अगर आपका कार्बोनेट या बेसिकली आपका सल्फाइड, तो रीजन यह है इनकन्वीनियंट और डिफिकल्ट होता है। लेकिन ऑक्सीजन यानी ऑक्साइड से मेटल की एक्सट्रैक्शन रिलेटिवली इजियर है। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि प्रॉफिटेबली यानी इकोनॉमिकली और दूसरा कन्वीनियंटली हम निकाल पाए। एक तो हमें प्रॉफिट हो, और प्रॉफिट कैसे होगा, जब नंबर ऑफ स्टेप्स कम होंगे, रिसोर्सेस कम खर्च होंगे, समय कम खर्च होगा, प्रॉफिटेबल तब बनेगा, यानी कन्वीनियंट प्रोसेस होना चाहिए, ठीक है जी। अब आइए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। एक और चीज को समझना पड़ेगा आपको यहां पे। अब मेटल सल्फाइड या मेटल कार्बोनेट को कन्वर्ट करना पड़ेगा मेटल ऑक्साइड में। यहां पर पहले समझते हैं कि मेटल सल्फाइड को मेटल ऑक्साइड कैसे बनाएंगे। तो इस प्रोसेस का नाम होता है रोस्टिंग। क्या नाम होता है दोस्त? रोस्टिंग। क्या नाम है दोस्त? रोस्टिंग। अब इस प्रोसेस के अंदर क्या होता है, strongly heating the sulphide ore in the excess of air below the melting point of metal. यानी अगर आपको सल्फाइड ओर को ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है तो एक्सेस ऑफ एयर में हीट करना, लेकिन below the melting point of metal, तो मेटल सल्फाइड मेटल ऑक्साइड बन जाएगा। कहने का तात्पर्य क्या है कि अगर आपके पास मेटल का सल्फाइड है और अगर आप इसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बढ़िया से हीट करते हैं तो ये आपको मेटल का ऑक्साइड दे देगा, साथ ही साथ ये आपको सल्फर डाइऑक्साइड गैस दे देगा। क्या बात है, ये आपका Concept फर्स्ट था, ये आपका Concept फर्स्ट है। This is roasting. मैंने क्या बोला, अगर आपका मेटल सल्फाइड या मेटल कार्बोनेट हो तो पहले ऑक्साइड बना लीजिए। अब मेटल सल्फाइड से मेटल ऑक्साइड बनाने के प्रोसेस को रोस्टिंग कहते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बहुत ज्यादा हीट करेंगे, लेकिन मेटल के मेल्टिंग पॉइंट से नीचे हीट करना, तो क्या बनेगा, मेटल का ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड बनेगा। तुम कहोगे हां, मैं भी कहूँगा हां, बहुत बढ़िया, तुमने हां कहा, मैंने भी हां कहा, तुमने कहा हां तो हमने भी कहा हां, ठीक है। इसके साथ एक दूसरा पॉइंट और आता है सुनील भाई, अगर मेटल के ऑक्साइड से मेटल चाहिए, क्या अगर इस मेटल के ऑक्साइड का रिडक्शन करवाएँ तो, रिडक्शन का मतलब क्या हुआ कि सुनील भाई अगर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन करवाएँ तो, मतलब अगर इससे ऑक्सीजन रिमूव कर दूँ तो क्या इसको रिडक्शन कहूँगा? मान लीजिए मैं मेटल ऑक्साइड हूँ, आपने मेरे से ऑक्सीजन को हटा दिया, या तो आप मेरे पे हाइड्रोजन ऐड कीजिए तो रिडक्शन, या ऑक्सीजन को हटा दीजिए तो रिडक्शन होगा, है ना? हाँ बिल्कुल सही। तो रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, मेटल में। अब सुनील भाई यूजुअली रिडक्शन करवाने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट का इस्तेमाल करना पड़ता है। भाई इसके साथ एक रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत पड़ेगी और ये कन्वर्ट हो जाएगा। लेकिन यहां पर क्या होगा बेटा, in case of metals of low reactivity the metal oxide automatically reduces to the metal on action of heat. यानी कि आपका मेटल ऑक्साइड जो मेटल में कन्वर्ट होगा सिर्फ हीट पे ही हो जाएगा, ऑन हीट पे ही हो जाएगा, ये हीट पे हो जाएगा कन्वर्ट। इससे कहते हैं ऑटो रिडक्शन। मतलब आपको यहां पर किसी रिड्यूसिंग एजेंट को इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। समझ रहे क्या बात है, ये ऑटो रिडक्शन दे देगा। मतलब आपने इसको हीट करा, भाई आपने मेटल सल्फाइड को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट किया, metal oxide plus sulphur dioxide, ये हीट की वजह से मेटल ऑक्साइड भी आपका मेटल में कन्वर्ट हो गया, ऑटो रिडक्शन हो गया। आपको स्पेसिफिकली कोई रिड्यूसिंग एजेंट नहीं देना पड़ेगा कि हाँ भाई तू ये ले और तू कन्वर्ट हो, रिड्यूस हो, नहीं, अपने आप हो जाएगा। क्या बात है, ये तो बहुत ही ओपी चीज है, बहुत ही ओपी चीज है। अब आइए कॉपर के बारे में पढ़ते हैं फटाफट से।
अब देखिए कॉपर के केस में पहला स्टेप क्या होगा? पहला स्टेप और दूसरा step crushing and grinding of ore, दूसरा step concentration of ore. Fix है, फिक्स है। और अगर मैं ले रहा हूं यहां पर कौन सा और जो हम बात कर रहे हैं वो कौन सा है? Cu2S, यानी कॉपर ग्लांस, सल्फाइड ओर है। ठीक, चलो चालू करते हैं। कॉपर ग्लांस से कॉपर को निकालना है, पहला step crushing and grinding of ore, दूसरा step crushing, uh, concentration of ore. अब सल्फाइड है तो सुनील भाई सल्फाइड को सबसे पहले ऑक्साइड बनाइए। पहला स्टेप क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग कर दिया, दूसरा कंसंट्रेशन कर दिया। अब और देखेंगे, सल्फाइड है ऑक्साइड ही कार्बोनेट, सल्फाइड है तो भाई तू पहले ऑक्साइड बन, कार्बोनेट है तो पहले ऑक्साइड बन, सल्फाइड है तो पहले ऑक्साइड बनाएंगे। अब सल्फाइड से ऑक्साइड बनाने के प्रोसेस को क्या कहते हैं? रोस्टिंग कहते हैं। तो तीसरा स्टेप रोस्टिंग है। तो जैसे ही मेटल के सल्फाइड को अपन एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन यानी एयर के प्रेजेंस में हीट करेंगे, एक्सेस ऑफ एयर और एयर में 20.95% ऑक्सीजन आपने हीट किया मेरे दोस्त, ये देगा आपको मेटल का ऑक्साइड, साथ ही साथ ये आपको देगा सल्फर डाइऑक्साइड। क्या बात है, मेटल सल्फाइड को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हीट किया तो metal oxide plus sulphur dioxide gas मिल गई। क्या बात है। पहला स्टेप क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग कर दिया, कंसंट्रेशन कर दिया, सल्फाइड और आया। मैंने आपको बोला सल्फाइड को पहले ऑक्साइड बनाओ, ऑक्साइड बनाओ, ऑक्साइड बनाओ, ऑक्साइड बनाओ, बना दिया? हाँ बना दिया। ऑटो रिडक्शन हो जाएगा यहां पे। मतलब तुम करना क्या चाह रहे थे, तुम यहां पर सल्फाइड को ऑक्साइड बनाना चाह रहे थे, यही कर रहे थे। अब तुमने यहां पर जैसे ही हीट किया, अब मान लो कि यहां पर 100 ग्राम ये था, 50 ग्राम कॉपर ऑक्साइड बना। अब ये बचावा जो है ये क्या करने लगता है, ये क्या करने लगा, फॉर एग्जाम्पल ये जो बना है ये अब पूरी तरीके से यहां पर कन्वर्ट नहीं होगा, इसको ऐसा समझना कि मान लो कि ये 100 ग्राम था, एग्जाम्पल ले रहा हूं एकदम लेमन लैंग्वेज में, ये 50 ग्राम ये बना। अब ये 50 ग्राम क्या है, इस बचे हुए से रिएक्ट कर रहा है, रिएक्ट कर रहा है, तो यहां पर तुमको डायरेक्टली क्या मिल जाएगा, कॉपर, और यहां पर सल्फर डाइऑक्साइड गैस मिलेगी। यानी इसने खुद से ही रिमूवल कर दिया ऑक्सीजन का, ऑटो रिडक्शन कर दिया खुद का, खुद से ही रिमूवल कर दिया ऑक्सीजन का, और यहां पर यह मेटल में कन्वर्ट हो गया। उसके बाद लास्ट स्टेप होगा हमारा कौन सा, रिफाइनिंग ऑफ मेटल। तो पहला स्टेप ये था, पहला और दूसरा, तीसरे के बाद चौथा अपने आप हो गया, चौथे के बाद पांचवा होगा मेटल की सफाई करने का, जो मैं आपको बताऊंगा। ठीक जी, अब इसकी एनालॉजी सुनो, जिसको भी समझ में आती है बहुत बढ़िया तरीके से तो सुनना। मेरा प्यार था सल्फर, सुनील भैया सल्फर के साथ थे। फॉर एग्जांपल, ऐसा समझना, अभी इससे गलत इंफ्लुएंस नहीं होना, सिर्फ समझने के लिए बता रहा हूं, ध्यान से देखो। मेरा प्यार था सल्फर, पापा को पता लग गया, पापा बोले ब्रेकअप तो कराना पड़ेगा। अब पापा ने क्या किया, बोला कि हीट करवाओ इसको, रिलेशनशिप तोड़वाना पड़ेगा। हमारा रिलेशनशिप थोड़ा कच्चा हुआ, ऑक्साइड बना। अब ये जैसे ही बन गया इतने में मैं देख लिया पापा को, मैं पापा, पापा ने बोला ये डंडा पड़ा है, जरूरत है क्या? डंडा मतलब रिड्यूसिंग एजेंट। मैंने कहा पापा रिड्यूसिंग एजेंट की जरूरत नहीं है, पापा डंडे की जरूरत नहीं है, मैं तो ऐसे ही ब्रेकअप कर लूंगा, ऑक्सीजन कौन हो तुम, खत्म। मतलब मेरा प्यार बहुत कमजोर था, लो रिएक्टिविटी मेटल हूं ना, इतना स्ट्रांग बॉन्ड नहीं बनाऊंगा, कहूंगा चले जाओ तुम, पापा इज इंपॉर्टेंट, समझ गए? हाँ। तो यहां पर बिना डंडा बिना बंदूक पापा ने बोला, हमने बाद ने पापा ने डंडा ऐसे दिखा, हमका डंडा की जरूरत ही नहीं है। रिड्यूसिंग एजेंट क्या होता है, व्हाट इज रिड्यूसिंग एजेंट, चाहिए ही नहीं। ऑक्सीजन कौन हो तुम, कहां से आए, कौन हो तुम, कहां से आए तुम, हम तो गैया जा रहे हैं, हम तो अकेले अकेले रहेंगे, हम जानते ही नहीं ऑक्सीजन को। Oxygen who are you, who are you oxygen, bond broken, breakup done, breakup done, मैं जानता ही नहीं हूं। ऑटो रिडक्शन, पापा डंडा दिखा रहे हैं कि रिड्यूसिंग एजेंट दूं, मैंने कहा पापा जरूरत ही नहीं बॉन्ड तोड़ने के लिए, मैं मेटल या ऑक्सीजन, आपके डंडे की जरूरत ही नहीं है, आपने बस हीट दी, काम खत्म, दूर, अलग हो गए हम। चलो बहुत बढ़िया, राजा बेटा हूं, पापा की बात मानता हूं मैं। अब देख बेटा, cbse ने यह सवाल पूछा 2013 में, how is copper obtained from Cu2S, give reactions. Last slide, just last slide पे जाना, सारी स्टेप्स दे रखे हैं, लिखकर आ जाएगा बेटा। 2013 में सवाल आया था, हो जाएगा। आगे चलते हैं बेटा। अब यही मरकरी, अब ये और रिएक्टिव और कम रिएक्टिव मेटल है, मरकरी तो और कम है, तो ये तो पापा के आने से पहले पापा मरकरी, ये ऑक्सीजन, अरे भग भग भग, breakup on spot, auto reduction, जल्दी जल्दी, तो मेरे पापा आ जाएंगे यार, मेरे पापा बहुत खतरनाक आदमी है, मेरे पापा बहुत खतरनाक आदमी है। तो यहां पर मरकरी का कौन सा और है राजा बेटा, सिन्नाबार, सिन्नाबार एच जी एस।
पहली दूसरी स्टेप तो सेम ही रहेगी राजा बेटा, समझदार है तू। कौन सी रहेगी पहली और दूसरी स्टेप बता जल्दी बता। Crushing and grinding of ore, दूसरा कंसंट्रेशन ऑफ ओर। अब ये सल्फाइड ओर है, पहले क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग करा, फिर कंसंट्रेशन करा, अब सल्फाइड ओर है। अब हमारे दिमाग में आना चाहिए सल्फाइड ओर है, कंसंट्रेशन के बाद क्या करना है तेरा, तुझे पहले ऑक्साइड बनाना है। पापा ने प्लान बताया है कि पहले ऑक्साइड बनाएंगे तो ब्रेकअप आसान होगा, ऑक्साइड बनाएंगे तो ब्रेकअप आसान होगा। अब पापा ने तरकीब लगा दी, पापा ने कहा इसकी रोस्टिंग करवाओ, रोस्टिंग करवाओ छोरे की, रोस्टिंग करवा दी पापा ने। मेटल के सल्फाइड को एक्सिस ऑफ एयर में हीट कर दिया, भाई साहब बन गया मेटल का ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड। अब ये जैसे ही बन रहा था इतने में मैंने पापा को देखा और पापा में मुझे काल नजर आया। पापा ऐसे डंडा ले खड़े थे, पापा ने बस ऐसे किया, रिड्यूसिंग एजेंट डंडा है, पापा ने ऐसे किया, जरूरत है क्या? मैं कहा, मैं कहा मैं एच जी ओ हूं पापा, इतना वीक बॉन्ड है, ये देखो कौन ऑक्सीजन बाय, तो ऑटो रिडक्शन बेटा, ऑटो रिडक्शन, अपने आप रिडक्शन होगा बेटा, और इतना जल्दी रिडक्शन होगा भाई साहब दूर, ऑक्सीजन तुम जाओ यहां से, कौन हो तुम, जानता ही नहीं हूं मैं तुमको, तुम हो कौन मैं तुमको जानता ही नहीं हूं। अभी ये पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है ना, मान लो 100 ग्राम था, इसमें से 50 ग्राम में भी कन्वर्ट हुआ है, बचा हुआ इससे रिएक्ट करेगा, बोलेगा भैया जल्दी ऑटो रिडक्शन करो, ऑक्सीजन से दूर जाना है। ये एच जी और एसओ टू ये लिक्विड स्टेट में मिलता है, बताया था। हाँ, अभी इससे ये भी नहीं रहा जा रहा, बोले अरे ये बने ना बने भैया मैं तो टूट जाऊंगा, एच जी एस तू भी हट, मैं तो डायरेक्टली बॉन्ड ब्रेकअप करूंगा, ऑक्सीजन से बात भी नहीं कर रहा, ब्रेकअप ब्रेकअप ब्रेकअप, पापा ने बोला है ब्रेकअप, पापा मेरी जान, पापा मेरी जान, गाना गाने लगा, कहो मेरे पापा मेरी जान है, पापा डंडा ले खड़े थे, रिड्यूसिंग एजेंट ले खड़े थे, और इतना वीकर बॉन्ड है, कह रहा मैं लो रिएक्टिविटी मेटल हूं पापा, डंडे की जरूरत नहीं, ऑटो रिडक्शन, अरे auto oxygen bye, don't say hi, bye bye bye, सीधा बॉन्ड तोड़ेंगे, बाय, नहीं चाहिए भैया। किसी ने पूछा रिएक्शन का टाइप, बोलना थर्मल डिकम्पोजिशन, कौन सी थर्मल डिकम्पोजिशन? हाँ, अरे बॉन्ड तोड़ दिया भैया, single reactant multiple product, bond broke करो। नीचे भैया ब्रेकअप, भैया ब्रेकअप, नीचे भैया, भैया ब्रेकअप, पापा आ गए सामने डंडा ले, ब्रेकअप।
उसके बाद क्या करना, साफ सफाई करेंगे। पापा ने ब्रेकअप कराया, घर ले गए, बोले नहा धो के बैठ जा बेटा। Refining of metal, purification of metal, साफ सफाई कर रहा है मेरे दिमाग की। मैं कहा ठीक है कोई बात नहीं। अब देखो, name the ore of mercury, क्या तुमको नहीं पता? Cinnabar, HGS, how it is being extracted from its ore, last slide जाकर खोल के देखो, करा दिया पूरा पूरा हो गया। हाँ, 5 नंबर का सवाल। चलो आगे चलेंगे, सारे स्टेप्स की समरी ले लो फटाफट से। पहला, crushing and grinding of ore, crushing and grinding of ore. दूसरा, कंसंट्रेशन ऑफ ओर। अब अगर कंसंट्रेटेड ओर सल्फाइड है तो, सल्फाइड है तो ऑक्साइड बनाएंगे, यानी कि रोस्टिंग करेंगे। कंसंट्रेटेड ओर अगर सल्फाइड है तो रोस्टिंग करके ऑक्साइड बनाएंगे। अब जैसे ही हम ये ऑक्साइड बना रहे थे, यहां पर ऑटो रिडक्शन हो गया, यानी मेटल ऑक्साइड सीधा मेटल में कन्वर्ट हुआ और उसके बाद प्यूरिफिकेशन या रिफाइनिंग करेंगे। क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग, फिर कंसंट्रेशन। अगर और सल्फाइड और है, अगर और सल्फाइड और है तो रोस्टिंग, यानी कि मेटल सल्फाइड प्लस ऑक्सीजन, यानी मेटल सल्फाइड को एक्सेस ऑफ एयर में हीट करेंगे below the melting point of metal, तो metal oxide plus sulphide oxide मिलेगा। हाँ, अब यहां पर ये ऑटो रिडक्शन करेगा, बोलेगा ब्रेकअप, पापा डंडा लेके आ गए रिड्यूसिंग एजेंट, तू हट जा, यूं ही हट जा पापा, बिना उसके ब्रेकअप, ऑटो रिडक्शन हो गया, बिना रिड्यूसिंग एजेंट के metal oxide metal plus oxide में टूट गया। एंड then आखिरी स्टेप रिफाइनिंग और प्यूरिफिकेशन ऑफ मेटल। याद रहेगा? हाँ, इतना लिख के आओगे तो cbse क्या बोलेगा? CBSE टीचर्स टू वॉरियर्स, क्या बोलेंगे आपको? वो कहेंगे भाई आपका नॉलेज तो कमाल है भाई, क्या बात है भाई, आपका नॉलेज तो कमाल है यार भाई यार। बेटा क्लास और चलेगी थोड़ी देर, क्षमा चाहूंगा, क्या करूं, सिलेबस है इसके अंदर, इस चैप्टर में काफी कंटेंट है और सब कुछ पढ़ाना है, तो कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी करें। आइए अब जिंक, आयरन एंड लेड के बारे में बात करते हैं। तो zinc, iron and lead are the metals of medium reactivity which are found in the form of their oxides, their sulphides और देयर कार्बोनेट्स। ठीक है, ऑक्साइड्स के फॉर्म में भी होंगे, सल्फाइड्स के फॉर्म में भी होंगे, कार्बोनेट्स के फॉर्म में भी होंगे। तो will the first two steps will be the same in this case as well, जो पहले दो स्टेप्स है यहां पर भी होंगे, crushing and grinding of ore, crushing and grinding of ore and concentration of ore, क्या यहां पर होगा?
जल्दी बताओ, A B A B A B A B A B A B A B, yes और नो, यस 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 और no. Yes. Will the first two steps will be the same in this case as well? Yes, this will be the same. अब बताओ दूसरा, अब बताओ सल्फाइड और कार्बोनेट को पहले ऑक्साइड बनाएंगे या नहीं? A is yes, B is no. जल्दी से बताओ बेटा, सल्फाइड को या कार्बोनेट को पहले ऑक्साइड बनाएंगे या नहीं? ऑब्वियसली बनाएंगे, ऑब्वियसली क्या करेंगे? बनाएंगे, यस। तो आओ सीखते हैं। अब मेटल सल्फाइड को मेटल ऑक्साइड बनाने के प्रोसेस को रोस्टिंग कहते हैं। उसी प्रकार मेटल कार्बोनेट को मेटल ऑक्साइड बनाने के प्रोसेस को कैल्सिनेशन कहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले it is used for sulphide ore, that is roasting. It is used for carbonate ore, that is calcination. इसमें क्या करते हैं, सल्फाइड ओर को एक्सेस ऑफ एयर के प्रेजेंस में हम लोग हीट करते हैं, लेकिन below the melting point of metal. Carbonate ores को स्ट्रांगली हीट करेंगे, लेकिन absence of air below the melting point of metal. इसको एक्सेस ऑफ एयर में हीट करते हैं below the melting point of metal. इसको एब्सेंस ऑफ एयर में हीट करते हैं below the melting point of metal. Ore को हीट करते हैं। तो यहां पर होता क्या है बेटा, जो आपका मेटल सल्फाइड है पढ़ाया था, वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है एंड बनाता है metal oxide plus sulphur dioxide gas. उसी प्रकार यहां पर तो लैक ऑफ ऑक्सीजन है बेटा, तो मेटल कार्बोनेट टूटता है मेटल के ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस में। यह कैसी रिएक्शन है बेटा? थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है बेटा, थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है बेटा। ठीक है बेटा जी भैया। देखिए दोनों ही केसेस में आपको क्या मिल रहा है बेटा, मेटल का ऑक्साइड मिल रहा है बेटा। यहां पर भी क्या मिल रहा है बेटा, मेटल का ऑक्साइड मिल रहा है बेटा, ये रहा। तो अगर मेटल के सल्फाइड को मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है तो रोस्टिंग, मेटल के कार्बोनेट को अगर मेटल के ऑक्साइड में कन्वर्ट करना है तो कैल्सिनेशन। ये सल्फाइड ओर के लिए, ये कार्बोनेट ओर के लिए। यहां पे ओर को आप स्ट्रांगली हीट करेंगे in the presence of oxygen, लेकिन मेल्टिंग पॉइंट ऑफ मेटल से नीचे हीट करना। यहां पर आप स्ट्रांगली हीट करेंगे in the absence of air below the melting point of metal. Metal sulphide oxygen से रिएक्ट करके metal oxide plus sulphur dioxide देगा, मेटल कार्बोनेट थर्मल डिकम्पोजिशन से metal oxide plus carbon dioxide gas देगा।
यहां पे सल्फर डाइऑक्साइड गैस निकलेगी, यहां पर कौन सी गैस निकलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड गैस, है ना जी। cbsE 2013 में सवाल आया था difference between roasting and calcination, last slide पे समझा रखा है, ठीक। चलो now extraction of medium reactivity metals, that is for example zinc. तो जिंक का एक्सट्रैक्शन हम करते हैं जिंक ब्लेंड से, ZnS। अब देखिए पहले दो स्टेप सेम रहेंगे, crushing and grinding of ore, concentration of ore. अब ओर जो हमारे पास आया सल्फाइड का ओर आया है, तो यहां पर हम उसके लिए क्या करेंगे? रोस्टिंग करेंगे। क्या करेंगे बेटा? रोस्टिंग करेंगे। देखिए step one and step two, step one and two तो आपके सेम रहेंगे। स्टेप थ्री आपका क्या हो जाएगा? स्टेप थ्री आपका रोस्टिंग हो जाएगा, जहां पर आप क्या करेंगे? जिंक के सल्फाइड को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में यानी एक्सेस ऑफ एयर में अगर आप हीट करेंगे, यही यही बताया था अभी, ये देखो strongly heated in the excess of air, excess of air मतलब यहां पर 20.95% ऑक्सीजन का कंसिडरेशन लिया जा रहा है, तो मेटल का ऑक्साइड प्लस सल्फर डाइऑक्साइड देगा। Crushing and grinding of ore, concentration of ore, roasting, metal sulphide को मेटल ऑक्साइड में कन्वर्ट कर रहे हैं। उसी प्रकार अगर इसी का ही, अगर इसी का ही हमारे पास क्या हो, कैलामाइन हो, यानी ZnCO3 हो बेटा। ZnCO3 अगर मेरा और है, ध्यान से सुनना बेटा, इसको अगर अपन ने हीट किया तो ये ZnO plus CO2 बना देगा। Metal carbonate on heating will give metal oxide plus carbon dioxide, thermal decomposition reaction है। ये देखो यहां पर भी लिखी हुई है, थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, ठीक है। चलो, क्या यहां पर फर्स्ट दो स्टेप सेम रहेंगे? स्टेप वन एंड टू आपका सेम रहेगा। अगर कंसंट्रेशन के बाद और कार्बोनेट का है तो स्टेप थर्ड क्या हो जाएगा? कैल्सिनेशन हो जाएगा। एक डाउट आता है बच्चों के दिमाग में, क्या डाउट आता है वो भी बता देता हूं, ध्यान से देखना। मान लीजिए सर और हेमेटाइट है, हेमेटाइट, जैसे मान लीजिए सुनील भैया Fe2O3 है, तो Fe2O3 के केस में रोस्टिंग और कैल्सिनेशन होगा क्या? अरे क्यों होगा रोस्टिंग और कैल्सिनेशन क्यों हो रहा है भाई? सल्फाइड और को ऑक्साइड बनाने के लिए, कार्बोनेट और को ऑक्साइड बनाने के लिए, तो यहां पर क्या होगा? नो रोस्टिंग और कैल्सिनेशन, याद रखना।
नो रोस्टिंग और कैल्सिनेशन, याद रखना, ठीक है। चलो अब आफ्टर रोस्टिंग और calcination we get metal oxide. Now what next? अब देखो, crushing and grinding of ore कर दिया, कंसंट्रेशन ऑफ ओर कर दिया। क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग के बाद, कंसंट्रेशन के बाद अगर सल्फाइड था तो रोस्टिंग कर दी, कार्बोनेट था तो कैल्सिनेशन कर दिया, मेटल ऑक्साइड था तो कोई दिक्कत नहीं। अब मेटल ऑक्साइड को अगर आपको मेटल में कन्वर्ट करना है तो क्या करना पड़ेगा? सुनील भैया, metals ऑफ लो रिएक्टिविटी में तो ऑटो रिडक्शन हो रहा था, अब यहां पे ऑटो रिडक्शन नहीं होगा। अब यहां पर मेरा प्यार गहरा होता जा रहा है, तो पापा के डंडा दिखाने से कुछ नहीं होगा। पापा को डंडा यानी कि reducing agent like carbon and aluminium का इस्तेमाल करना पड़ेगा। इसको याद रखिए, इसका नाम है डंडा और इसका नाम है बंदूक, ठीक है, इसका इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। क्या बात है, डंडा और बंदूक दोनों का इस्तेमाल यहां पर पापा को करना पड़ेगा। अब आइए समझते हैं। <laughs> अब पहला प्रोसेस क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग, दूसरा कंसंट्रेशन। अगर और था सल्फाइड तो रोस्टिंग करके मेटल ऑक्साइड बनाया, अगर और था कार्बोनेट तो कैल्सिनेशन करके मेटल ऑक्साइड बनाया, और मेटल ऑक्साइड है तो ठीक है। अब मेटल ऑक्साइड आसानी से ऑटो रिडक्शन तो देगा नहीं कि भाई ऑटो रिडक्शन में भाई मेटल अलग ऑक्सीजन अलग, नहीं। अब पापा को डंडा मारना ही पड़ेगा। अब पापा बोले ओए छोड़, मैंने कहा नहीं नहीं छोड़ूंगा। पापा बोले रोक। पापा ने कार्बन नाम का डंडा मारा बेटा बॉन्ड तोड़ने के लिए, बॉन्ड टूट गया। समझाने के लिए ये, हाँ रियल लाइफ पे मत कहना कि भैया आपकी लाइफ में ऐसा हुआ, नहीं, समझाने के लिए बता रहा हूं। तो रिडक्शन ऑफ मेटल ऑक्साइड, इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है removal of oxygen from metal. अरे राजा बेटा, रिडक्शन ऑफ मेटल ऑक्साइड का क्या मतलब होता है कि भाई साहब आपके मेटल से आपने ऑक्सीजन, मतलब मेटल ऑक्साइड से, ये मेटल ऑक्साइड है, इससे ऑक्सीजन को हटा दिया, इसका रिडक्शन हो गया। बाय कार्बन यानी कोक। कोक क्या होता है? पोरस यानी कि holes, and amorphous lacking fixed geometrical shape.
तो ये बेसिकली पोरस यानी जिसके अंदर छेद है और अमॉर्फस यानी जिसके अंदर कोई फिक्स्ड ज्योमेट्रिकल शेप है, वो वाला फॉर्म है कार्बन का। कोक बेसिकली क्या है? पोरस यानी जिसके अंदर छेद है एंड अमॉर्फस यानी जिसका कोई फिक्स्ड शेप है। तो पोरस एंड अमॉर्फस फॉर्म है कार्बन का। साथ ही साथ दूसरी चीज, दूसरी बात क्या है सुनील भाई, ये बहुत सस्ता है और आसानी से अवेलेबल है, चीप एंड इजीली अवेलेबल है, ठीक है। अब इस रिडक्शन को कहां करवाया जाता है बेटा, इस प्रोसेस को कि भाई reduction of metal oxide by carbon आप कर रहे हैं, इसको स्मेल्टिंग बोलते हैं। और ये कहां पे करवाया जाता है? ये करवाया जाता है स्मेल्टर के अंदर। कहां पे करवाया जाता है? स्मेल्टर के अंदर। क्या भैया यहां पे मेटल लिक्विड स्टेट में आता है? शत प्रतिशत। मेल्टिंग और स्मेल्टिंग में क्या अंतर है? मान लीजिए कोई सॉलिड सब्सटेंस है, आपने हीट किया, वो लिक्विड बन गया, तो ये फिजिकल चेंज हुआ। जैसे आपने बर्फ को पिघलाया, पानी बन गई, पहले भी H2O था, अभी भी H2O है। लेकिन अगर मैं मेटल के ऑक्साइड को हीट करूं, मेटल के ऑक्साइड को मैं किसी रिड्यूसिंग एजेंट के प्रेजेंस में हीट करूं, और अगर मुझे मेटल लिक्विड स्टेट में यानी कि मॉल्टन फॉर्म में मिलता है, तो इसे स्मेल्टिंग कहते हैं, केमिकल प्रोसेस है ये। अब देखिए यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, अब मुझे मान लीजिए जिंक का ऑक्साइड मिल चुका है, है ना, तो मैंने क्या किया, मेरा जिंक का ऑक्साइड लिया और उसको कार्बन के प्रेजेंस में हीट कर दिया। अब मैंने आपको एक रिएक्टिविटी सीरीज English में याद करी थी, please stop calling me a cute zebra, cute zebra. Carbon is over zinc, that means it can replace it to form zinc liquid plus carbon monoxide gas. Zinc oxide plus carbon, carbon यहां पर रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करेगा, यानी इससे ऑक्सीजन हटा लेगा, खुद ने गेन कर लिया और ये जिंक लिक्विड फॉर्म में आएगा। आपकी किताब में सॉलिड लिखा है, मुंह पे बोल रहा हूं, आपकी किताब में सॉलिड लिखा है, लेकिन स्मेल्टर का मतलब ही यही हुआ कि यहां पर ये लिक्विड फॉर्म में मिलेगा। फर्दर इसकी रिएक्शन इससे आगे होती है, फर्दर रिएक्शन आगे भी होती है, मतलब फर्दर रिएक्शन का मतलब अब ये कार्बन मोनोऑक्साइड जो है बेटा, ये कार्बन मोनोऑक्साइड भी आपका क्या है, रिड्यूसिंग एजेंट की तरह काम करती है। ठीक है, दो ऑक्सीजन ये रहे, एक कार्बन एक कार्बन एक जिंक एक जिंक, ऐसा। ठीक है बेटा जी भैया। तो जिंक आपका जो मेटल है वो कौन सी स्टेट में मिलता है? आपको लिक्विड स्टेट में मिलता है। नोट कर लीजिए, लिक्विड स्टेट में मिलता है। सुनील भैया बुक में तो सॉलिड लिखा है, भाई तू सॉलिड लिख के आ जाना, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैं क्यों कर, इनकरेक्ट बताऊं। स्मेल्टिंग अगर इसको बोल रहे हैं तो ये स्मेल्टर में होती है। स्मेल्टिंग का मतलब है कि मेटल यहां पर मोल्टन फॉर्मेट में मिलेगा, लिक्विड फॉर्मेट में मिलेगा आफ्टर अ केमिकल रिएक्शन। देखो बेटा, केमिकल चेंज के बाद मिल रहा है। समझ में आ गई बात? बिल्कुल बिल्कुल, खत्म कर देंगे, जल्दी खत्म कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है बेटा, चलो अब एक चीज को एनालाइज करते हैं। मैं आपसे एक सवाल और पूछता हूं बेटा, सवाल सारे करवाऊंगा तभी तो खत्म करूंगा ना। Is this a redox reaction? मैं आपसे पूछता हूं क्या ये रिडॉक्स रिएक्शन है? मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं क्या ये रिडॉक्स रिएक्शन है? ये ऊपर वाली, पहले वाली की अगर बात करूं, नीचे वाली भी है ऊपर वाली भी है, लेकिन आपसे पूछता हूं हां या ना। यस ऑब्वियसली है, यस, ए यस और बी नो। तो ऑब्वियस आंसर क्या है? Yes it is a redox reaction. कैसे? शॉर्ट में एनालिसिस देखिए आप। कार्बन से कार्बन मोनोऑक्साइड की तरफ अगर अपन जाते हैं और यहां से जिंक ऑक्साइड से जिंक की तरफ जाते हैं, तो यहां पर क्या हो रहा है बेटा? एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है। ध्यान से देखिए, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन का क्या मतलब हुआ? ऑक्सीडेशन हुआ। जिसका होता है ऑक्सीडेशन वो किसकी तरह एक्ट करता है? Reducing agent. मैंने आपको पहले ही बताया था ये रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट करेगा। इधर से क्या हुआ? रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, यानी यहां पर क्या हुआ? रिडक्शन हुआ। ये ऑक्सीडेशन हुआ, ये रिडक्शन हुआ। कैसी रिएक्शन है? रिडॉक्स रिएक्शन है। समझ में आ गई क्या बात? क्लियर है क्या बात? क्लियर है बात? जी भैया, ये मिटा देता हूं, बहुत सारा टेक्स्ट हो रहा है इस वजह से आप कंफ्यूज ना हो जाएं, इसके लिए हटा रहा हूं। ठीक है, ये रिडक्शन, ये ऑक्सीडेशन। जो ऑक्सीडाइज हुआ वो रिड्यूसिंग, रिड्यूसिंग एजेंट, और जिसका रिडक्शन हुआ वो किसकी तरह रिएक्ट करता है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह रिएक्ट करता है। Addition of oxygen, oxidation, reducing agent, removal of oxygen, reduction, oxidising agent. ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब आगे चलते हैं। अब देखो बेटा, अब अगर मेरा प्यार और गहरा हो गया तो, पहले तो पापा को डंडा मारना पड़ा ब्रेकअप करने के लिए, कार्बन लेके आए। अब अगर मान लीजिए, अब अगर मान लीजिए और प्यार गहरा हो गया तो metals above zinc are reduced by, तो जो metals जिंक के ऊपर है उनको रिड्यूस करने के लिए फिर आपको क्या करना पड़ता है, एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करना पड़ता है, और इस मेथड को एल्यूमिनोथर्मी कहते हैं। अब बाबूजी कह रहे हैं बेटा डंडे से नहीं मानेगा, बंदूक लानी पड़ेगी बेटा, क्योंकि और बॉन्ड स्ट्रांग हो गया। मैं कह रहा मैं तो नहीं छोड़ूँगा, मैं तो नहीं छोड़ूँगा, मैं तो नहीं छोड़ूँगा, मैं तो नहीं छोड़ूँगा, मैं तो नहीं छोड़ूँगा। पापा के ठीक है बेटा, बंदूक लाएँगे। और का नाम क्या है? पायरोलूसाइट, यह है मैग्नीज डाइऑक्साइड, ठीक है बेटा। हाँ, अब देखो बेटा, इसको जैसे ही एल्यूमिनियम की प्रेजेंस में अपन ने हीट किया, हीट करते ही क्या हुआ, अब देखो आपको यह पता है कि एल्यूमिनियम का रिएक्टिविटी जो है इससे ज्यादा है, तो ये क्या करेगा, ये ऑक्सीजन के साथ यहां पर बॉन्ड बना लेगा और मैग्नीज यहां पर अकेला हो जाएगा, है ना। जैसे आपको याद होगा कि सुनील भैया मैग्नीज है, मोहित भैया, और ये है सिमाइला। तो सुनील भैया ने मोहित भैया को रिप्लेस करा, सुनील भैया सिमाइला प्लस मोहित भैया। अब यहां पर बहुत ज्यादा हीट के निकलने की वजह से क्या होगा, मैग्नीज इन लिक्विड स्टेट, ये पिघल जाएगा इन लिक्विड स्टेट, ठीक है जी। भैया अगर एल्यूमिनियम की प्रेजेंस में हीट करते हैं तो प्रोसेस को क्या बोलते हैं, एल्यूमिनोथर्मी कहते हैं, कि भाई एल्यूमिनियम की प्रोसेस, एल्यूमिनियम की प्रेजेंस में हीट किया तो मैग्नीज डाइऑक्साइड। अब अगर ऐसा ऑक्साइड है हमारे पास जिस जो metals, यानी ऐसे मेटल का ऑक्साइड है जो बेसिकली जिंक से ऊपर है, तो उस केस में हम लोग एल्यूमिनियम का इस्तेमाल करते हैं। तो एल्यूमिनियम यहां पर क्या करेगा, इस मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस करेगा और Mn plus Al two O three plus heat निकलेगा। अब यहां पर ऐसा क्यों हो रहा है ये आपको पता ही है कि ऑब्वियसली रिएक्टिविटी जो है वो एल्यूमिनियम की ज्यादा है मैग्नीज से, इस वजह से यहां पर क्या हो रहा है, एक मेटल मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है, एक मेटल मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन यहां पर हो रहा है, ठीक है भैया। ये यहां पर हीट भी निकल रही है तो क्या एक्सोथर्मिक होगा, जल्दी से बताएँगे, एक्सोथर्मिक होगा, एक्सोथर्मिक होगा? हाँ जी भैया एक्सोथर्मिक भी होगा। भैया क्या ये रिडॉक्स रिएक्शन है? हाँ ये रिडॉक्स रिएक्शन भी है। प्रूव कर दीजिए भैया एक बार। देखिए बेटा प्रूव करते हैं इसको एक बार। देखिए thrice of M N O two plus four A L, इसको अगर आपने हीट किया तो ये thrice of M N liquid plus twice of A L two O three solid plus heat.
अब सुनील भैया यहां पर इधर हीट लगाना जरूरी है, ये यहां पे जितना हीट आप दे रहे हैं उससे कई गुना ज्यादा हीट यहां पर निकलता है, इसीलिए इसको एक्सोथर्मिक भी कहते हैं। जितना आपने हीट दिया उससे कई गुना ज्यादा हीट निकलेगा, that's why it is considered as exothermic. अब यहां पे ध्यान से देखना, इधर से इधर गया सुनील भाई, तो यहां पर क्या हुआ, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है। Removal of oxygen, removal of oxygen को क्या बोलते हैं, रिडक्शन बोलते हैं। और जिसका रिडक्शन होता है वो बेसिकली क्या कहलाता है, वो कहलाता है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्या कहलाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। उसी प्रकार यहां पर एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन हुआ बेटा, तो इसको क्या बोलेंगे, ऑक्सीडेशन। जिसका हुआ ऑक्सीडेशन वो क्या कहलाएगा सुनील भैया, रिड्यूसिंग एजेंट कहलाएगा। तो बेटा लगा दो reducing agent. Removal of oxygen, reduction यानी oxidising agent, addition of oxygen oxidation यानी कि ये क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट हो गया। तो रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, एल्यूमिनियम है। Aluminium is the reducing agent, MnO2 is basically the oxidizing agent. Is it a redox? 100% it is a redox reaction. ठीक है, ठीक है, क्लियर है, ठीक जी। अब इसी के अंदर तुमको, अब कार्बन हमने क्यों नहीं यूज किया in the case of manganese, in the case of manganese हमने कार्बन क्यों नहीं यूज किया? मतलब मेरा प्यार इतना गहरा हो चुका है, अब MnO2 बन चुका हूं मैं, पापा को बंदूक लानी पड़ी। यहां पर एल्यूमिनियम क्या था बेटा, यहां पर aluminium, what is aluminium, that is nothing but बंदूक। मैं बहुत रिएक्टिव हो गया हूं भाई, बहुत स्ट्रांग बॉन्ड बन गया है। कार्बन एंड डंडे से मान नहीं रहा मैं, डंडा मार दिया उन्होंने, कुछ नहीं हुआ। तो यहां पर aluminium is more reactive than manganese, it means it can easily displace them and forms, it means it can easily displace manganese and forms aluminium oxide. Doing the same cannot be satisfactorily done with carbon. समझ गए? पिताजी ने डंडे का भी इस्तेमाल कर लिया लेकिन कुछ नहीं हुआ। प्यार गहरा है। पहले तो ऐसा हो रहा था जब प्यार कमजोर था ऑटो रिडक्शन, फिर थोड़ा प्यार गहरा हुआ तो रिड्यूसिंग एजेंट यानी कि कार्बन यानी कि डंडा, और गहरा हुआ तो डंडा भी काम नहीं कर रहा, बंदूक यानी एल्यूमिनियम आ गया उससे। हाँ, अब एक और चीज इसी एल्यूमिनोथर्मी के अंदर एक और चीज। अब मान लीजिए कि यहां पर अगर मैं पाउडर्ड एल्यूमिनियम लेता हूं, आपका पाउडर्ड मेटल लेता हूं, पाउडर्ड एल्यूमिनियम, और यहां पर अगर मैं लेता हूं एक मेटल का ऑक्साइड, सुनील भैया Fe2O3 को तो आप कार्बन से भी रिड्यूस कर सकते थे, आप कर सकते हैं। आप Fe2O3 को कार्बन से रिड्यूस कर सकते हैं, हां हां कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अभी मैं आपको जो एप्लीकेशन समझा रहा हूं इस रिएक्शन की वो समझिए। आपने पाउडर्ड मेटल को लिया और यहां पर आपके पास मेटल ऑक्साइड, ये कौन से कलर का होता है? रेडिश ब्राउन कलर का मेटल ऑक्साइड होता है। ये भी पाउडर में ही है, रेडिश ब्राउन है, ये रेडिश ब्राउन पाउडर है। अब इस रेडिश ब्राउन पाउडर के साथ आपने पाउडर्ड मेटल यानी मेटल ऑक्साइड के साथ आपने पाउडर्ड मेटल लिया है। ये मेटल ऑक्साइड आपका यहां पर रेडिश ब्राउन पाउडर है, एल्यूमिनियम लिया है आपने। अब इनको आप क्या करेंगे? इग्नाइटेड बाय मैग्नीशियम रिबन, इनकी रिएक्शन को by magnesium ribbon, magnesium ribbon को आपने जलाया, रेडिश ब्राउन कलर का Fe2O3 का पाउडर है, उसके अंदर आपने पाउडर्ड मेटल एल्यूमिनियम का डाला हुआ है, आपने क्या कर दिया? आग लगा दी। अब यहां पर जो एल्यूमिनियम है आपको पता है इसका रिएक्टिविटी ऑक्सीजन एल्यूमिनियम आयरन से ज्यादा है। Reactivity of F, reactivity of aluminium is greater than that of Fe। इस वजह से यहां पर क्या होगा, एक मोर रिएक्टिव मेटल एक लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस करेगा, तो रिएक्शन किसका एग्जांपल है? मेटल मेटल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का एग्जांपल है बेटा। सुनील भैया, मोहित भैया, सिमाइला, सुनील भैया और सिमाइला, साथ में मोहित भैया, साथ में बहुत ज्यादा हीट। इस हीट की वजह से क्या हो जाएगा? इन लिक्विड फॉर्म में आएगा ये, in liquid state, in liquid state आ जाएगा ये। तो अगर आपने मेटल के ऑक्साइड, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर इस केस में, इस केस में Fe2O3 मैंने मेटल का ऑक्साइड लिया, रेडिश ब्राउन पाउडर, साथ में मैंने पाउडर्ड मेटल लिया एल्यूमिनियम का, इस मिक्सचर को मैंने इग्नाइट किया जलते हुए मैग्नीशियम रिबन से। एल्यूमिनियम ने डिस्प्लेस किया यहां पर Fe को and it forms aluminium oxide, साथ में Fe and heat. अब ये जो Fe है लिक्विड स्टेट में, जस्ट because इतना ज्यादा हीट निकलेगा, ये रिडॉक्स भी है एंड साथ ही साथ यहां पर याद रखना एक्सोथर्मिक भी है। अब इतना ज्यादा हीट निकलेगा बेटा कि तुम्हारा जो मेटल है वो बेसिकली पिघल जाएगा, मोल्टन स्टेट में आ जाएगा। कौन सी स्टेट में आ जाएगा? मोल्टन स्टेट में आ जाएगा।
कौन सी स्टेट में आ जाएगा? मोल्टन स्टेट में आ जाएगा। अरे बाप रे, कौन सी स्टेट में आ जाएगा? मोल्टन स्टेट में आ जाएगा। ठीक है, इसके बारे में चलो वैसे भी मैंने पीछे लिखा हुआ है, मोल्टन स्टेट में आ जाएगा। अब इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? इस रिएक्शन का एक नाम और है, the reaction is therefore used for welding the broken parts of iron machinery, railway tracks etcetera. The reaction is known as thermite reaction because large amount of heat is generated. Thermite क्यों बोलते हैं? Therm, large amount of heat is generated. ठीक है, इसीलिए इसको बोलते हैं क्या? इसको बोलते हैं थर्माइट रिएक्शन। तो थर्माइट रिएक्शन में क्या होता है? आपके पास एक मेटल की ऑक्साइड है, आपके पास पाउडर्ड मेटल है। अब ये मेटल की ऑक्साइड फॉर एग्जांपल Fe2O3 है, that is reddish brown in colour. मेरे पास एल्यूमिनियम है, मैं इन दोनों को क्या करता हूं? इग्नाइट करता हूं मैग्नीशियम रिबन से। Aluminium being more reactive than Fe of Fe2O3 will displace it to give Al2O3 plus Fe। अब यहां पर बहुत ज्यादा हीट के निकलने की वजह से ये क्या हो जाएगा? लिक्विड स्टेट में आ जाएगा। अब बहुत ज्यादा हीट निकल रही है तो इस रिएक्शन को थर्माइट रिएक्शन भी हम लोग कहते हैं। ठीक है, अब थर्माइट रिएक्शन क्या है? एक प्रकार की कैसी रिएक्शन है जहां पर एक मोर रिएक्टिव मेटल एक लेस रिएक्टिव मेटल को डिस्प्लेस कर रहा है। Metal metal displacement, exothermic and redox reaction है। वैसे ये रेलवे ट्रैक्स को जोड़ने के लिए भी काम में आती है। यहां पर आपका मोल्टन Fe आ जाएगा, ये देखिए ठंडा होने के बाद सॉलिडिफाई हो जाएगा, ये रहा पिघला हुआ लोहा आ जाएगा ना। Fe आपका कौन सी स्टेट में आ रहा था? देखो मोल्टन स्टेट में आ रहा था, सॉलिडिफाई हो जाएगा ठंडा होने पे, बढ़िया से मस्त। ठीक जी भैया, तीन नंबर का सवाल आया था बेटा, देखो सैंपल पेपर में तीन नंबर का, MnO2 plus Al will gives Mn uh, liquid plus Al2O3 plus heat. Give reason why the above reaction is known as a thermite reaction. Thermite reaction क्यों बोलेंगे इसको? इसको थर्माइट रिएक्शन क्यों बोलेंगे? बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट निकलेगी। भैया थर्माइट हम कब बोलते हैं? जब बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट निकलेगा। देखिए यहां पर भी लिखा है मैंने, थर्माइट का मतलब क्या होता है? Large amount of heat is generated. जब इतना ज्यादा हीट निकले कि आपका मेटल मोल्टन स्टेट में आ जाए, इसे क्या बोलते हैं? थर्माइट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थर्माइट बोलते हैं। ठीक है, identify the substance oxidise and reduce in the above reaction करा चुका हूं। Give a reason why aluminium is preferably used in thermite reactions, बता दिया आपको। एल्यूमिनियम जो है वो मोर रिएक्टिव मेटल है ना भाई, MnO2 में एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया, मोर रिएक्टिव मेटल है, इजीली डिस्प्लेसमेंट कर देगा। भाई अगर मैं बॉन्ड नहीं ब्रेकअप कर रहा, मेरे पापा ने बंदूक दिखाई, इजीली छोड़ दिया एल्यूमिनियम। ठीक है, चलो Now medium reactivity metals का जल्दी से एक बार फटाफट से यहां पर समरी देख लेते हैं। सबसे पहला crushing and grinding of ore is common, then concentration of ore is common. तीसरा क्या था, ओरली देखो, सल्फाइड ओर है तो रोस्टिंग, कार्बोनेट ओर है तो कैल्सिनेशन, ऑक्साइड ओर है तो ठीक है, ठीक है ना। सल्फाइड ओर के लिए रोस्टिंग, कार्बोनेट ओर के लिए कैल्सिनेशन, कन्वर्ट हम किसमें कर रहे हैं, मेटल ऑक्साइड में कर रहे हैं। और अगर मेटल ऑक्साइड है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कन्वर्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, ना रोस्टिंग होगी ना कैल्सिनेशन होगी। अब ऑक्साइड में आ गया, उसके बाद क्या करेंगे, reduction of metal oxide to metal using reducing agent. अब ये दो तरीके से हो सकती है, एक हमने कराई स्मेल्टिंग और एक हमने कराई एल्यूमिनोथर्मी। ये किसके थ्रू होती है, using aluminium as reducing agent, बंदूक डंडा यूजिंग कार्बन, कार्बन में स्पेसिफिकली कौन सा, कोक। ठीक है, क्लियर है बात। Crushing and grinding of ore, concentration of ore, अगर सल्फाइड है तो रोस्टिंग, रोस्टिंग से हमने ऑक्साइड बनाया, कार्बोनेट है तो कैल्सिनेशन से मेटल ऑक्साइड बनाया, मेटल ऑक्साइड है तो कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इसका रिडक्शन करवाएंगे, रिडक्शन कराने के लिए रिड्यूसिंग एजेंट, कार्बन का इस्तेमाल किया तो स्मेल्टिंग, एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया तो एल्यूमिनोथर्मी, उसके बाद आपके पास refining and the purification of metal. क्या बात है। अब बस 10 मिनट का एक लास्ट ब्रेक लेंगे, उसके बाद स्टार्ट करेंगे, देखते हैं कौन आखिरी तक टिकता है। लेक्चर आपका साढ़े ग्यारह हो रही है, साढ़े ग्यारह, ग्यारह पैंतीस तक का ब्रेक लेते हैं, मैं भी कुछ खा पी लेता हूं। High reactivity metals, refining, corrosion and ways to prevent it, ठीक है, इतना वाला पार्ट हम कर देंगे। ठीक, चलिए अब इसमें भी कुछ और एक्स्ट्रा बहुत सारी चीजें मैं लाया हूं तो उनको हटा लेते हैं और फिर इसको स्टार्ट करेंगे। कुछ और भी बहुत एक्स्ट्रा एनोडाइजिंग वगैरह मैं लेके आया हूं, आपका समय जाएगा, बोर्ड में आएगा नहीं, कोई रिलेवेंट नहीं है वो चीज़, तो उन चीज़ों को हटा देते हैं। चलिए, मतलब जितना काम का है उतना हम पढ़ा दें, वो वाली चीज़ है अब, क्योंकि समय कम है। आइए दोस्तों, एक दस मिनट का ब्रेक लेना चाहेंगे, उसके बाद इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए, तो एक दस मिनट का ब्रेक और उसके बाद हम मिलते हैं। बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें ले आए थे, अब कुछ कुछ जो एक्स्ट्रा होगा वो हटाएंगे, cbse ओरिएंटेड रखेंगे। ग्यारह पैंतीस हो चुके हैं, ग्यारह पच्चीस, ग्यारह पैंतीस पे फिर से मुलाकात होगी। दस मिनट का ब्रेक है, आ जाइए। सिर्फ दस मिनट का ब्रेक लेंगे, फिर वापस मिलते हैं यहीं पर ही, वापस स्टार्ट करेंगे, रिज्यूम करेंगे सारी चीजों को। जस्ट अ टेन मिनट ब्रेक मेरे लिए, आपके लिए, है ना। मैं भी पानी वानी पी लूं, दस मिनट के बाद मुलाकात होगी। दस मिनट बाद आपसे मुलाकात करने आता हूं।
दोस्तों मेरी आवाज आ रही है क्या? आ रही है तो दोस्त एक बार आए लिख दो फटाफट से, जल्दी से आए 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 जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से फटाफट से लिख दीजिए। बेटा सैंपल पेपर के सवाल करवा चुका हूं राजा बेटा, सैंपल पेपर डिस्कस करवाता हूं, जो कंसेप्ट करवा दिया उसके जस्ट बाद बताया कि सैंपल पेपर का सवाल है ये। जैसे ही मैंने आपको Concept पढ़ाया उसके जस्ट बाद सैंपल पेपर आया, बता दिया कि सेम Concept पढ़ा चुका हूं, उसको देखना एक बार, है ना बेटा। जाकर एक बार अच्छे से चेक करेंगे तो आपको नजर आ जाएगा, वो मैं करवा चुका हूं, एक बार आप फिर से देखना, आपको सारी चीजें दिख जाएगी। सेशन में सारे सवाल करा चुका हूं, जितने सैंपल पेपर में आए सब हो चुके हैं, ठीक है ना। अब बस एक इलेक्ट्रोलाइसिस वाला बचा है, वो भी दिखा दूंगा, इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग वाला। अब देखो बेटा, extraction of high reactivity metals कैसे करना है, ध्यान से सुनेंगे। High reactivity metals like potassium, sodium, calcium, magnesium and aluminium, ये हैं आपके metals of high reactivity. Let's discuss how they are extracted. अभी हम हेलाइड्स की जगह, हेलाइड्स में सिर्फ क्लोराइड्स की बात करेंगे, how they are extracted from their chlorides and oxides. अब high reactivity metals like potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, इनको हम इनके ऑक्साइड्स और हेलाइड्स से, हेलाइड्स में क्लोराइड से कैसे निकालते हैं और इनके ऑक्साइड से कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं, इसकी चर्चा करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि इनकी अगर हम बात करें तो ये हमारे पास क्या है, NaCl से हमें इसको एक्सट्रैक्ट करना है, इससे एल्यूमिनियम ऑक्साइड से हमें एक्सट्रैक्ट करना है, इसकी चर्चा हम करेंगे। ये मैं आपको बताऊंगा, इसके बारे में आपको सोचना है, ठीक है। सेम प्रोसेस लगेगा, कोई डिफिकल्ट चीज नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए, after concentration of ore can we use reduction of metal oxide through reducing agents like carbon. अब मान लीजिए कि सबसे पहले crushing and grinding of ore होता है, फिर कंसंट्रेशन ऑफ ओर होता है। अब मान लीजिए हाई रिएक्टिविटी metals के हेलाइड्स यानी कि आपके क्लोराइड और ऑक्साइड्स हैं, तो क्या आप वहां पे रिड्यूसिंग एजेंट्स लाइक कार्बन का इस्तेमाल कर सकते हैं? याद रखना नहीं। अब अगर मेरे पापा, अब मेरा प्यार और गहरा हो चुका है, तो अब अगर पापा डंडा लेके आते हैं यानी कार्बन और बंदूक लेके आते हैं यानी एल्यूमिनियम, तो भी इन रिड्यूसिंग एजेंट से मुझे अलग नहीं कर पाएंगे। Now I will be like डंडा बंदूक ले लो जो लेना है, कुछ नहीं होगा।
So the oxides and chlorides, the oxides and the chlorides of highly reactive metals are quite stable. बेटा ये बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं। अब यहां पर जो मेरा बॉन्ड बन चुका है वो बहुत स्टेबल, बहुत स्ट्रांग बन चुका है, and therefore it can not be reduced by any reducing agent like carbon and aluminium. यानी ना तो पापा के डंडे से ब्रेकअप होगा और ना ही पापा की बंदूक से ब्रेकअप होगा। So they have more affinity, they have more affinity for oxygen या फिर क्लोरीन। अब यहां पर जो मेटल है it has more affinity, यानी कि attraction, bonding for oxygen and chlorine. अभी तो क्या हो रहा था भाई, पहले तो ऐसा था कि जब बहुत लो रिएक्टिविटी मेटल था, बहुत कच्चा प्यार था, सिर्फ डंडा देगा उतने डर में अपन तो हार गए भाई, हल्का सा हीट हुआ ब्रेकअप। फिर अगली बार में डंडे का इस्तेमाल हुआ यानी रिड्यूसिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट यानी कार्बन, उसका इस्तेमाल हुआ और मेटल ऑक्साइड से मेटल बना। फिर अगली बार में रिड्यूसिंग एजेंट और भारी हुआ यानी एल्यूमिनियम, क्योंकि बॉन्ड थोड़ा सा स्ट्रॉन्गर हो गया था, बंदूक का इस्तेमाल करना पड़ा ब्रेकअप के लिए। अब ना तो बंदूक ना तो डंडा, डरेंगे नहीं, सच्चा है प्यार। क्यों? It has more affinity for oxygen and chlorine. देख रहे हो बेटा, कच्चे प्यार से सच्चे प्यार तक की कहानी सुना दी तुम्हें, कच्चे प्यार से सच्चे प्यार तक की कहानी। अब ज्यादा बॉन्डिंग है ऑक्सीजन और क्लोरीन को लेकर, नहीं छोड़ेंगे, नहीं होगा ब्रेकअप मेटल का। पापा बोले रुको बेटा। अब इसमें यह चीज आती है कि क्या कैल्सिनेशन और रोस्टिंग होगा इसके लिए, तो नो कैल्सिनेशन और रोस्टिंग याद रखना, क्योंकि यहां पर हम क्लोराइड एंड ऑक्साइड की बात कर रहे हैं। नो कैल्सिनेशन और रोस्टिंग is used here, याद रखना, ठीक है बेटा। अरे कैल्सिनेशन किसके लिए होता है? कार्बोनेट को ऑक्साइड बनाने के लिए। रोस्टिंग होता है सल्फाइड और को ऑक्साइड बनाने के लिए। भाई वो ऑक्साइड और क्लोराइड है, क्या करना है यहां पे, लगेगा क्या ये? नहीं लगेगा। पापा बोले देख बेटा तू नहीं मान रहा, मैंने कहा नहीं। पापा कहे रुको, इसको बिजली के झटके लगाने पड़ेंगे, ना डंडे से डर रहा है ना बंदूक से डर रहा है, अब बिजली के झटके खा और तेरा ब्रेकअप होगा। मैंने कहा पापा ब्रेकअप नहीं होगा, ये NaCl है, ब्रेकअप नहीं होगा। पापा कहे बेटा बिजली के झटके लगेंगे तो Cl भी अलग और Na अलग, अपन माने ही नहीं। पापा को एकदम श्योरिटी थी। पापा ने बोला देख बेटा अभी तेरे को झटके देता हूं मैं। पापा झटके देने आ गए। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन, भाई साहब ये कौन सा नया रिडक्शन है? पापा ये चीटिंग है, पहले आप रिड्यूसिंग एजेंट लेके आए, कार्बन डंडा दिखा रहे थे, आपने ब्रेकअप कर दिया। फिर आप एल्यूमिनियम लाए, बंदूक दिखाई, अब मेरा प्यार गहरा हो गया तो आप बिजली के झटके दोगे? हाँ, वो कह रहे हाँ बेटा आप देख तेरे को बिजली के झटके दूंगा मैं।
The electrolytic reduction is a type of electrolysis. Electrolysis का मतलब क्या होता है बेटा? यानी इलेक्ट्रिसिटी देकर। लाइसिस का मतलब क्या होता है बेटा? ब्रेकडाउन। अरे बिजली के झटके देकर तोड़ रहे हैं हमको। पापा कह रहे हैं ब्रेकअप तो होगा, बिजली के झटके देकर होगा। अपन कह रहे हैं यार ये क्या है? तो क्या कर रहे हैं पापा? पापा बोल रहे हैं पहले इनको क्या करो, इनके ऑक्साइड और क्लोराइड को मोल्टन फॉर्म में लेकर आओ और फिर उनको इलेक्ट्रिकली रिड्यूस करो। मतलब एक्वस फॉर्म नहीं बोला बेटा, मोल्टन या फ्यूज्ड फॉर्म। NaCl solid को 800 डिग्री सेल्सियस पे हीट किया तो क्या बनेगा? क्या बनेगा? फ्यूज्ड फॉर्म बनेगा। क्या कह रहे हैं आपको मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म लेनी है, एक्वस नहीं बोला है, फिर से सुन लो। मोल्टन या फ्यूज्ड फॉर्म बताया भी था कि भाई NaCl solid को मान लो बेटा 800 डिग्री सेल्सियस तक हीट करता हूं तो NaCl liquid मिलेगा। हाँ भैया, पापा कह रहे हैं कि सबसे पहले इनको मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म में लाओ। पापा हार थोड़ी मानेंगे, कह रहा भाई इनको मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म में लेके आओ, फिर ब्रेकअप होगा। सीरियस हो गए पापा। पापा के देख बेटा, मैं कहूं हाँ जी पापा, ब्रेकअप तो नहीं होगा। पापा के बेटा फ्यूज्ड स्टेट में आया तू? मैंने कहा हाँ पापा, फ्यूज्ड या फिर मोल्टन स्टेट में आ गया मैं। पापा के आ गया? मैंने कहा हाँ आ गया। अच्छा बेटा इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में उतर जा। मैं कहा लो पापा, इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में भी उतर गया पापा, कोई दिक्कत नहीं है पापा। क्या होगा पापा इससे? कुछ नहीं होगा पापा, पापा कुछ नहीं होगा, है ना। क्या होगा बेटा तुम बताओ। पापा को एकदम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि ब्रेकअप तो होगा। अब इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में पापा ने हमें मोल्टन स्टेट में डाल दिया, जहां पर एक इलेक्ट्रोड पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है। पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड हुई मेटल की इलेक्ट्रोड को एनोड कहते हैं और नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड हुई इलेक्ट्रोड को कैथोड कहते हैं। ये बेसिकली क्या है? कैथोड। ये बेसिकली क्या है? एनोड। एनोड के ऊपर चार्ज कौन सा है भाई? कौन से पोटेंशियल से कनेक्टेड है? पॉजिटिव पोटेंशियल से कनेक्टेड है। और ये नेगेटिव पोटेंशियल से कनेक्टेड है बैटरी के, है ना। अब हम बढ़िया एकदम घूम फिर रहे थे भैया। मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म में क्या होता है? Ions are free to move. अपन तो आराम से घूम रहे थे, अपन को लगा अरे कुछ नहीं होगा यार, कुछ भी नहीं होगा। अपन ने डंडे को हरा दिया, यानी कार्बन से रिड्यूस नहीं कर पाए, एल्यूमिनियम यानी बंदूक को हरा दिया, बिजली के झटके क्या कर लेंगे। यह हमारी सबसे बड़ी भूल थी, यह ब्रेकअप का रीजन है हमारा।
क्या है ब्रेकअप में? देखिए अब क्या होता है, अब क्या होगा। एनोड, एनोड पे क्या होता है बेटा? एनोड पे होता है सुनील भैया ऑक्सीडेशन। अरे वाह मेरे राजा बेटा, बहुत बढ़िया सुनील भैया। ऑक्सीडेशन का मतलब होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स। अच्छा बेटा, पापा एकदम गेम खेल गए, पॉजिटिव नेगेटिव। अब यहां पर क्लोरीन को बुला लिया इधर, आजा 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 आजा, हमको बिजली के झटके दिए। क्लोरीन यहां से गई खच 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 इधर, क्लोरीन इधर गई खच खच खच। अरे पापा क्या कर रहे हो? पापा रुकी नहीं रखा, ब्रेकअप करा मानूंगा आज ब्रेकअप। क्लोरीन जैसे ही यहां गई तो क्या हुआ क्लोरीन के साथ? ये Cl one minus, हाँ, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन दान करेगी Cl plus electron. और बेटा अगर दो क्लोराइड होते तो, तो भैया जी Cl two plus twice electron. अरे भाई साहब ये तो खतरनाक गेम चल रहा है। ये इलेक्ट्रॉन तो यहां से उठ के कहां जाएगा? अब ये जाएगा कैथोड की तरफ। क्लोराइड के अनायन को क्लोरीन का गैस बना दिया उन्होंने, और क्लोरीन को गैस बना हवा में उड़ा दिया कि क्लोरीन बेटा एट एनोड उड़ जाओ बेटा, जो तुम्हारी रियलिटी थी वही तुम्हारी रियलिटी तुमको वापस देता हूं। पहले Cl2 ही था ना ये, हम दोनों का रिएक्शन हुआ तो NaCl बना। हाँ पापा बिजली के झटके लगा के अलग कर रहे हैं, देख रहे हो ना, ये इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी की मदद से तोड़ रहे हैं हमको। अब ये नेगेटिव पोटेंशियल पे है तो यहां से सोडियम का कटायन भगते हुए इधर जाएगा, कहां जाएगा? भगते हुए इधर जाएगा। अब कैथोड पे क्या होता है बेटा? At cathode reduction gain of electron या फिर इलेक्ट्रॉन्स। अब देखो बेटा, वहां से जो इलेक्ट्रॉन आएगा, अब मैं कटायन हूं, मैंने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया तो मैं वापस सोडियम बन गया, और इनिशियली मैं सोडियम था, ये क्लोरीन थी, हमारी रिएक्शन हुई थी तो हम ये अनायन और कटायन बनते। याद करो आयनिक कंपाउंड कैसे बना था? मेटल ने इलेक्ट्रॉन दिया था नॉन मेटल को, मेटल ने इलेक्ट्रॉन दिया था नॉन मेटल को, तो ये कटायन या अनायन, पापा ने अनायन को वापस क्लोरीन बना दिया एलिमेंटल फॉर्म में, कटायन को वापस सोडियम बना दिया। पापा जीत गए, पापा वॉन, सुनील भैया गॉन, येट कैथोड। बाप रे, ब्रेकअप हो गया भैया का। बिजली के झटके देके ब्रेकअप करा, बिजली के झटके देके। भाई साहब बहुत ही गलत ब्रेकअप, बिजली के झटके देके ब्रेकअप हुआ, समझे? याद हो गया? याद हो गया? हाँ, ब्रेकअप हो गया कि नहीं हुआ? हाँ भैया हो गया। याद रहेगी ये बात? हाँ, इसको ऐसे ही याद रखना है, कभी नहीं भूलोगे बेटा। Chemistry को ऐसे याद रखोगे तो नहीं भूलोगे।
ठीक है, तो यहां पर आपको क्या मिलने लगेगा, सोडियम मेटल यहां पर डिपॉजिट होने लगेगा। ये सोडियम मेटल यहां डिपॉजिट हो रहा है। क्या बात है। अब मुझे फटाफट से हाँ ना में इसका आंसर करना बेटा, दोनों पढ़ा चुका हूं। Will the products be obtained, will the same products be obtained if you do electrolysis of aqueous sodium chloride? अगर एक्वस सोडियम क्लोराइड का इलेक्ट्रोलाइसिस करूंगा तो क्या सेम प्रोडक्ट मिलेंगे क्या? क्या सेम प्रोडक्ट मिलेंगे क्या? हाँ या ना? हाँ या ना? देखो कंफ्यूज हो गए, आया मजा? ये देखो आंसर क्या है ना। बेटा एक बात बताना रे मेरा राजा बेटा, जब तुम इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ ब्राइन सोल्यूशन करते हो, ब्राइन सोल्यूशन क्या होता है मेरा राजा बेटा? ओ राजा बेटा, एक्वस सोल्यूशन ही तो होता है सोडियम क्लोराइड का, aqueous solution of sodium chloride. हाँ, जब आप एक्वस फॉर्म का इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं तो इस केस में आपको प्रोडक्ट क्या मिलते हैं? इस केस में प्रोडक्ट मिलते हैं NaOH, chlorine and hydrogen. Chlor alkali process है बेटा, समझ रहे हो? पढ़ाया है, ये क्लोर एल्कली प्रोसेस है। What is the name of the process? This is nothing but chlor alkali process. इसीलिए तुमको बोला था कि यहां पर हम लोग मोल्टन या फिर फ्यूज्ड फॉर्म यूज कर रहे हैं, और यहीं पे अगर आप इलेक्ट्रोलाइसिस ऑफ मोल्टन NaCl करेंगे, मोल्टन या फिर फ्यूज्ड NaCl करेंगे, फ्यूज्ड NaCl, तो ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा NaCl liquid, और ये ब्राइन सोल्यूशन क्या हो जाएगा? इसका मतलब क्या है? NaCl aqueous. NaCl aqueous की इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे तो NaOH chlorine and hydrogen gas मिलेगा, लेकिन इसका इलेक्ट्रोलाइसिस करोगे तो बेसिकली क्या मिलेगा? सोडियम एंड क्लोरीन गैस मिलेगी। कहां कहां मिलेगी? ये मिलेगा कैथोड के ऊपर, ये मिलेगा कहां पे? एनोड के ऊपर। याद रहेगी क्या बात? याद रहेगी क्या बात? याद रहेगी क्या बात? क्लियर है बात? क्लियर है बात? याद रहेगी बात? याद रहेगी बात? ये बेसिकली कहां मिलता है? नियर द कैथोड, ये एनोड, ये कैथोड। कितनी बार पढ़ा दिया भाई ये? Cathode anode near the cathode, cathode anode, याद रहेगी बात? चलो, अरे इसको डिलीट कर देते हैं भाई को, ठीक है, डिलीट। चलो आ जाओ फटाफट से आगे चलेंगे। चलिए भैया, नाउ इनके स्टेप्स सिर्फ तीन स्टेप में यहां पर काम हो जाएगा बेटा। पहला step crushing and grinding of ore, दूसरा कंसंट्रेशन ऑफ ओर, और तीसरा इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। क्यों भैया यहां पर प्योरिफिकेशन या रिफाइनिंग की जरूरत नहीं है? नहीं है। This is not at all required here. यहां पर crushing and grinding of ore आप करेंगे, कंसंट्रेशन ऑफ ओर करेंगे, डायरेक्ट इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करेंगे। इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से आपको सीधा प्योर मेटल मिलेगा। क्या मिलेगा? Pure metal. आपको बीच में कुछ और करने की जरूरत नहीं है। चलो नाउ रिफाइनिंग या फिर प्योरिफिकेशन ऑफ मेटल। तो रिफाइनिंग या फिर प्योरिफिकेशन ऑफ मेटल किसके लिए होती है? For low and medium reactivity metals, low, medium and least reactivity metals, तीनों के लिए। Low, medium and least reactivity metal. अब लास्ट स्टेप है रिफाइनिंग या फिर प्योरिफिकेशन ऑफ मेटल, यानी कि साफ सफाई, गंदगी हटाने का लास्ट अभियान। कंसंट्रेशन प्रोसेस से पूरी तरीके से गंदगी नहीं हट पाती है। अब ये बिल्कुल लास्ट स्टेप से बिल्कुल कंप्लीट गंदगी हटाने का तरीका हम यहां पर डिस्कस करेंगे। Metals obtained after extraction still contain some impurities which are removed by. तो ये काफी सारे प्रोसेसेस हैं, ये तो अभी हमारे कोर्स में नहीं है, not in course as of now. एक हमारे कोर्स में है जो कि है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, जो आपका बेसिकली कॉपर के लिए यूज होता है, जिंक के लिए यूज होता है, सिल्वर के लिए यूज होता है, ठीक है ना, आपका टिन के लिए, निकल के लिए एटसेट्रा, ये इन सब के लिए यूज किया जाता है आपका प्रोसेस, ठीक है। कॉपर के लिए यूज होगा, जिंक के लिए यूज होगा, गोल्ड के लिए यूज होगा, टिन के लिए यूज होगा, निकल के लिए यूज होगा। भाई गोल्ड की साफ सफाई तो करोगे ना, निकालोगे जमीन से तो डायरेक्ट तो यूज नहीं करोगे, साफ सफाई करनी पड़ेगी। हाँ, तो इस प्रोसेस से हम कर सकते हैं। So metal obtained after extraction still contains some impurities which are removed by electrolytic refining, ठीक है। तो इसमें जैसे for example copper, zinc, gold, tin, nickel, इनके लिए हम ये मेथड को यूज करेंगे। अब देखिए करना कैसे, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कॉपर के लिए यूज करता हूं तो मैं कैसे यूज करूंगा, ध्यान से सुनना। तो यहां पर मेरे पास एक सेटअप है, ये सेटअप में मेरे पास क्या है, इस टैंक को इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक कहता हूं, ध्यान से देखना। ये टैंक जो मैंने यहां पर यूज किया है इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक के, उसके अंदर कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन लिया है।
भैया टैंक लिया इलेक्ट्रोलाइटिक, हाँ। So the setup consist of an electrolytic tank. एक बात याद हुई, हाँ। इसके अंदर कॉपर सल्फेट लिया, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन लिया। अब दिमाग में यह आना चाहिए कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग किसके लिए कर रहे हैं, कॉपर की कर रहे हैं। कॉपर की रिफाइनिंग कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में कॉपर सल्फेट की क्या जरूरत है सुनील भैया, बताऊंगा अभी। यहां पर कॉपर सल्फेट किस तरीके से काम करता है बेटा, कॉपर सल्फेट यहां पर एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह काम करता है, यानी कि ये आयंस में ब्रेक हो जाता है एंड फर्दर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन करता है, फर्दर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन करता है। इसे बेसिकली कहते हैं इलेक्ट्रोलाइट। कॉपर की इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग के लिए इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में कॉपर सल्फेट को हमने डाला, जो इलेक्ट्रोलाइट है आयंस में टूट जाता है। कॉपर सल्फेट को इसीलिए यूज किया क्योंकि जिस मेटल की आप रिफाइनिंग करेंगे, metal salt here is copper sulphate, because refining of copper is being done here. जिस मेटल की आप रिफाइनिंग करना चाहते हैं उसी का मेटल सॉल्ट एज इलेक्ट्रोलाइट आप इस्तेमाल करेंगे। मान लीजिए आप इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग अगर जिंक की कर रहे होते तो सॉल्ट भी जिंक का आता। अगर आप रिफाइनिंग कॉपर की कर रहे हैं तो इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में कॉपर का ही सॉल्ट होगा जो इलेक्ट्रोलाइट की तरह एक्ट करेगा। ठीक है जी भाई। दूसरा स्टेप, अब यहां पर एक बहुत मोटा सा जो ब्लॉक है इंप्योर कॉपर का आपने लगाया है, जो कि पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्टेड है। A thick block of impure copper metal जिसको साफ करना है, it is connected to the positive terminal, that is it will behave as anode. अब इसको आपने पोटेंशियल सोर्स जो आपका है उसके पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया, मतलब कि ये एनोड की तरह बिहेव करेगा। किसकी तरह बिहेव करेगा? Behave as anode. किसकी तरह बिहेव करेगा? Behave as anode. उसी प्रकार मेरे दोस्त, a thin strip of pure copper metal is connected to the negative terminal and it will behave as cathode. एकदम पतली कॉपर की स्ट्रिप आप यहां पर यूज करेंगे, ये पतली कॉपर की स्ट्रिप आप यूज करेंगे एकदम, और इसको आप नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। इसका मतलब ये किसकी तरह एक्ट करेगा? एज कैथोड बिहेव करेगा।
समझा पाया? इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक लिया आपने, इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक के अंदर इलेक्ट्रोलाइट लिया, जिस मेटल सॉल्ट का, जिस मेटल का आप रिफाइनिंग कर रहे हैं उसी का मेटल सॉल्ट लिया इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक में एज इलेक्ट्रोलाइट। एनोड पे आपने इंप्योर कॉपर लिया, कैथोड पे आपने प्योर पतला कॉपर का स्ट्रिप लिया। याद हुई इतनी बात? हाँ भैया। अब देख राजा बेटा, यहां पे ध्यान से देख, ये तीसरा पॉइंट था, ध्यान से देख बेटा। कुछ ऐसा सेटअप बनेगा जहां पर ये बेसिकली आपका impure copper, impure copper block anode की तरह बिहेव करेगा। ये एकदम प्योर कॉपर की स्ट्रिप, पतली प्योर कॉपर स्ट्रिप, ये कैथोड की तरह बिहेव करेगी, ठीक है। Positive terminal, negative terminal. Electrolyte आपके पास यहां पर क्या है? कॉपर सल्फेट, ठीक है जी। अब देखिए इलेक्ट्रोलाइट सबसे पहले क्या करेगी, आपके पास कॉपर सल्फेट एक्वस है, इसका मतलब ये आयंस में टूटेगी, Cu2 plus aqueous plus SO4 two minus aqueous. अभी आपका मेजर फोकस किस पे होना चाहिए? इस पे होना चाहिए। ये क्या कर रहा है? So this is nothing but an electrolyte. Electrolyte का काम क्या होता है? आयंस में ब्रोकन डाउन हो जाती है इजीली। तो यहां पर कॉपर सल्फेट इलेक्ट्रोलाइट है, वो इजीली आयंस में स्प्लिट हो जाएगी, टूट जाएगी, डिसोसिएट हो जाएगी into ions, that is basically Cu2 plus and SO4 two minus, ठीक है, डन। अगली चीज क्या होगी, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, अगली चीज क्या होगी, बहुत ध्यान से देखना। अब देखो एट कैथोड, अब तो याद हो गया होगा कैथोड पे होता है सुनील भाई रिडक्शन, और रिडक्शन का मतलब होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स। ये पहली चीज, ये दूसरी चीज। अब हमारा जो कैथोड है दोस्त वो किस पे है? वो नेगेटिव, यहां पर ये नेगेटिव पोटेंशियल पे ये रहा, ये पॉजिटिव पोटेंशियल पे है, ये रहा, ठीक है। हाँ, कैथोड, ये pure copper strip will behave as cathode, यानी नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है जी भैया, यानी यहां पर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होगा। अब ध्यान से देखना, ये Cu2 plus के जो कटायंस है, ये, ये कटायंस जो है सॉल्यूशन में, ये, ये बेसिकली यहां से ट्रेवल कर कर जाएंगे कहां पर? आपके कैथोड के ऊपर जाएंगे। कहां पर जाएंगे? कैथोड पे जाएंगे।
ठीक है, कहां पर जाएंगे बेटा? कैथोड पे जाएंगे। तो ये हो जाएगा Cu2 plus. अब ये यहां पर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, यहां पर इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और ये बन जाएगा Cu solid. अब दिमाग में सवाल ये आता है कि सुनील भैया इसको इलेक्ट्रॉन मिलेंगे कहां से, इसको इलेक्ट्रॉन मिलेंगे कहां से? ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन मिलेंगे कहां से? जैसे ये तो आपका चलो एक्वस हो गया है ना, इसको ऐसे लिख देते हैं Cu2 plus, ये aqueous plus twice of electron will give copper solid. लेकिन इसको इलेक्ट्रॉन मिलेंगे कहां से? तो ये इलेक्ट्रॉन कहां से मिलेंगे, इसके लिए आप ये देखिए, एनोड भी है आपके पास, तो एनोड के ऊपर क्या होता है सुनील भाई? एनोड के ऊपर क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है। और ऑक्सीडेशन क्या होता है सुनील भाई? लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स होता है। ठीक है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन या फिर इलेक्ट्रॉन्स होता है। ठीक है भैया, कॉपर जो यहां पर है, यहां पर जो कॉपर है वो कॉपर क्या करेगा, यहां पर दो इलेक्ट्रॉन्स को दान करेगा और वो कॉपर सॉल्यूशन में एंटर करेगा एज Cu2 plus aqueous. समझ रहे हो? अरे यहां पर आपने इंप्योर कॉपर का ब्लॉक लगाया है ना, तो यहां पर वो जो कॉपर है वो इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन्स को। अब ये इलेक्ट्रॉन्स यहां से आके कैथोड पे आ रहे हैं, अब ये सॉल्यूशन में कूद जा रहा है, क्या करेगा? सॉल्यूशन में कूद जाएगा। इसने बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स को यहां पर लूज किया, एनोड पे oxidation, loss of electrons, electrons को लूज किया और ये बेसिकली इलेक्ट्रोलाइट में आपका एंटर कर गया। साथ ही साथ ये जो दो इलेक्ट्रॉन्स यहां पर ट्रेवल करके आ रहे हैं कैथोड पे, ये यहां से जो कटायन था वो यहां से गया सोल्यूशन से, यानी यहां से कॉपर ने इलेक्ट्रॉन दिया, वो सोल्यूशन में आया, सोल्यूशन में जो कॉपर का कटायन था वो बेसिकली कैथोड पे गया और उसने इलेक्ट्रॉन्स गेन कर लिए। तो एक तरीके से विद टाइम क्या होने लगेगा, यहां पर विद टाइम क्या होने लगेगा, with time as process proceeds, तो cathode becomes thicker, anode becomes thinner. खत्म बात। जैसे जैसे अपन आगे चलते जाएंगे होगा क्या, कैथोड आपका मोटा होता जाएगा, एनोड आपका पतला होता जाएगा, कैथोड मोटा एनोड पतला। जैसे जैसे प्रोसेस प्रोसीड करता जाएगा वैसे वैसे क्या होता जाएगा, ये आपका विद टाइम यहां पर कॉपर एक्यूमुलेट करता जाएगा, तो ये मोटा होता जाएगा विद टाइम, कैथोड बिकम्स थिकर, यानी यहां पर कॉपर डिपॉजिट होता जा रहा है, तो यह बेसिकली धीरे धीरे मोटा होता जाएगा और एनोड धीरे धीरे वक्त के साथ साथ गलता जाएगा, कमजोर होता जाएगा। ये रहा, विद टाइम कमजोर होता जा रहा है। अब इनमें से कुछ इंप्योरिटीज ऐसी होती हैं, देखिए इंप्योर एनोड है, इंप्योर कॉपर का ब्लॉक है, तो कुछ गंदगी भी होगी यहां पे, तो इसमें से कुछ गंदगी ऐसी होती है जो सोल्यूशन में घुल जाती है और कुछ नहीं घुलती। जो नहीं घुलती वो यहां पर आ जाती है, इसके नीचे। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं एनोड मड। जो गंदगी आपकी नहीं घुलती है, इनसॉल्यूबल इंप्योरिटी है, वो एनोड के नीचे जाकर बैठ जाती है और उसे बोलते हैं एनोड मड। अरे इसके अंदर कुछ तो गंदगी होगी ना, तो जो नहीं घुल सकती सोल्यूशन में वो नीचे बैठ जाती है, इंप्योर मड, इसे बोलते हैं एनोड मड। बता भी देता हूं, दो प्रकार की इंप्योरिटीज है, सॉल्यूबल और insoluble. Insoluble impurities like silver and gold won't dissolve into the electrolyte and will deposit below the anode as anode mud. जो नहीं घुल सकते वो यहां पर एनोड के नीचे बैठ जाएंगे एनोड मड बन के, और जो बेसिकली घुल जाएंगे वो जैसे आयरन इंप्योरिटी होगा यहां पे, फॉर एग्जाम्पल इधर आयरन इंप्योरिटी है, आयरन, तो आयरन क्या करेगा ना, आयरन खुद को ऑक्सीडाइज करेगा, इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगा and will jump into the solution as Fe2+ and Fe3+. अब यहां पर क्या है बेटा, अगर आयरन इंप्योरिटी है तो वो भी इलेक्ट्रॉन लूज करके सोल्यूशन में कूद जाएगा, लेकिन सिल्वर और गोल्ड यहां पर इलेक्ट्रॉन्स लूज नहीं कर सकते, इनसॉल्यूबल है तो सीधे नीचे जाकर बैठ जाएंगे। ठीक है, सीधे नीचे जाकर बैठ जाएंगे। जैसे जैसे तुम्हारा प्रोसेस प्रोसीड होगा, ये यहां से कॉपर इधर की तरफ जाएगा कटायन बन के, ये धीरे धीरे गलता जाएगा, तो यहां पर इंप्योरिटी नीचे डिपॉजिट होती जाएगी एज एनोड मड, जो घुल नहीं रही है, जो घुल रही है वो सोल्यूशन में चली जाएगी। क्लियर है? बहुत बढ़िया। रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। रिपब्लिक डे 26 ऑफ जनवरी की आपको हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आवाज बैठ चुकी है मेरी, गणतंत्र दिवस है आज, इसकी हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। चलिए, आज के दिन झंडे को फहराया जाता है, होइस्ट किया जाता है कि अनफर्ल किया जाता है? रिपब्लिक डे के दिन क्या होता है? आप नेशनल फ्लैग को होइस्ट करते हैं या बेसिकली अनफर्ल करते हैं? बताइए। इंडिपेंडेंस डे पे अनफर्ल होता है या होइस्ट होता है? मतलब झंडा चढ़ता है या झंडा खुलता है? कहां पे कौन सी चीज होती है?
होइस्ट होता है। <laughs> चलो तुम्हारा आज का होमवर्क है, गूगल गूगल खेलो, देखें कितना तुमको ज्ञान है। cbsE के सैंपल पेपर के 3 नंबर का सवाल, a reddish brown metal X when heated in air gives a black compound Y। Reddish brown metal है कॉपर, हीट करोगे copper oxide, which when heated in the presence of hydrogen gives X back. CuO plus hydrogen will give Cu plus H2O। Chapter 1 का है, मिक्स्ड क्वेश्चन आएंगे, पहले ही कहा था ये चैप्टर 1 का है। उसके बाद X is refined by the process of electrolysis. This refined form of X is used in the electrical wiring. Identify X and Y, draw the label diagram to represent the process of refining of X. तो ये डायग्राम यहां से आएगा, ये डायग्राम मैंने आपको बता दिया, पढ़ा दिया पहले, ये डायग्राम का आंसर है। यहां तक समझ में आ गया तो एक बार आए भैया लिख दो। अब लास्ट टॉपिक आज का, सिर्फ और सिर्फ आधे से पौन घंटे में निपटा दूंगा सेशन को, गल-, गारंटी के साथ। गलती बोलने वाला था, गलती के साथ, गलती नहीं गारंटी के साथ। <laughs> गलती के साथ बोलने वाला था, गलती के साथ, गलती के साथ क्यों, गारंटी के साथ। 12:10, हाँ 1 बजे तक हो जाएगा। <clears throat> चलो, corrosion, its types and the ways to prevent it. सरल भाषा में पढ़े लिखे लोग इसे संक्षारण कहते हैं, कोरोजन कहते हैं। अब कोरोजन आपको चैप्टर 1 में भी मैंने आपको पढ़ाया था, हल्का से रिकैप दूंगा। So it is a surface deterioration, या आप कह सकते हैं सरफेस का डिग्रेडेशन प्रोसेस है। सरफेस डेटीरियोरेशन या डिग्रेडेशन प्रोसेस है metals का, जिसमें कि वह more stable form like oxides, sulphides या कार्बोनेट्स में कन्वर्ट हो जाते हैं due to the attack of atmospheric gases. सभी को पता है metals को मजा आता है ये करने में। जैसे मान लीजिए ये आपका मेटल है, ठीक है, है ना, और ये मान लीजिए आपके एटमॉस्फेरिक गैसेस हैं, एटमॉस्फेरिक गैसेस, ठीक है। अब ये बेसिकली आपकी नॉन मेटेलिक है, इनको accept, love to accept electrons, इनको एक्सेप्ट, इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट करने में मजा आता है। अब ये बिल्कुल लेमन टर्म्स में मैं आपको समझाना चाह रहा हूं, उस तरीके से आप समझिए। तो ये एटमॉस्फेरिक गैसेस जो है इनको इलेक्ट्रॉन्स एक्सेप्ट करने में मजा आता है। साथ ही साथ अगर हम मेटल की बात करें तो मेटल को लव टू डोनेट इलेक्ट्रॉन्स, इसको इलेक्ट्रॉन्स को दान करने में मजा आता है। ये इलेक्ट्रॉन्स को अगर दान करेगा तो ये स्टेबल हो जाएगा। तो इसको इलेक्ट्रॉन देने में मजा आता है, इसको इलेक्ट्रॉन लेने में मजा आता है। तो ये लेने और देने के चक्कर में क्या हो जाता है, इनके सरफेस पे यहां पर लेयर बन जाती है, भाई ये मेटल से ज्यादा स्टेबल लेयर है, क्योंकि मेटल को तो मजा आता है भैया कंपाउंड बनाने में। तो मेटल ने क्या कर दिया, ऑक्साइड की लेयर चढ़ा दी खुद के ऊपर, कार्बोनेट की लेयर चढ़ा दी खुद के ऊपर, सल्फाइड की लेयर चढ़ा दी खुद के ऊपर, और उसको मजा आ रहा है। भाई मेटल को तो मजा आता है इलेक्ट्रॉन दान करने में, इसको तो मजा आता है इलेक्ट्रॉन दान करने में, और इन एटमॉस्फेरिक गैसेस को मजा आता है इलेक्ट्रॉन लेने में। अब ये देगा और ये लेंगे तो इस प्रोसेस में क्या हो जाएगा, इस सरफेस पे एक कंपाउंड बन जाएगा, चाहे वो ऑक्साइड हो, कार्बोनेट हो, सल्फाइड हो, ये बन जाएगा। अब ये ज्यादा स्टेबल फॉर्मेट है, लेकिन इसके वजह से होता क्या है, मेटल लूजेस इट्स लस्चर, जो कि प्योर स्टेट में होता है। मेटल जब प्योर स्टेट में होगा, फ्री स्टेट में होगा, तभी चमकता है। अगर उस पर कोई कंपाउंड वंपाउंड बन गया तो वो कभी नहीं चमकेगा, याद रखना। मेटल तभी चमकता है जब वो फ्री स्टेट में हो, कंबाइंड स्टेट में नहीं चमकेगा, ठीक है। तो ये एक डिसएडवांटेज भी है, इसीलिए हम कहते हैं सरफेस का डेटीरियोरेट होना या फिर खराब होना। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिससे इसकी अपनी सरफेस को खराब करता है, खुद की चमक को खुद खोता है, यह है कोरोजन या संक्षारण। अब देखिए कोरोजन और उसके प्रकार। सबसे पहला कोरोजन का प्रकार है टाइप ऑफ कोरोजन। कोरोजन के प्रकार के टाइप का नाम है रस्टिंग, यानी जंग लगना। अब जब आपका लोहा रिएक्ट करता है मॉइस्ट एयर से, मॉइस्ट एयर में क्या है, ऑक्सीजन और मॉइस्चर। मॉइस्ट मतलब गीली, मॉइस्चर मतलब H2O, और एयर में है ऑक्सीजन भी। ऑक्सीजन और मॉइस्चर से रिएक्ट करके खुद के ऊपर हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड यानी रस्ट की लेयर चढ़ा देता है, इसे रस्टिंग कहते हैं। सबसे पहले कोरोजन का एक प्रकार है रस्टिंग, जिसमें लोहा एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन गैस और मॉइस्चर से इंटरेक्ट करके खुद के ऊपर एक लेयर चढ़ा लेता है हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड की। अब यहां पर यह नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एक्स, मतलब इनकी कुछ भी वैल्यू हो सकती है, डिपेंडिंग अपॉन दिस यहां पर यह वैल्यू चेंज होती रहेगी। अब ये जो रेडिश ब्राउन कलर की लेयर है मेरे दोस्त, ये वाली जो लेयर है ये रस्ट कहलाती है, रस्ट, ये रेडिश ब्राउन लेयर। इसका रंग कैसा है दोस्त, रस्ट का जो रंग है वो देखिए कैसा है, रेडिश ब्राउन है। लोहा आपका सिल्वरी ग्रे होता है, ये रेडिश ब्राउन होती है रस्ट, ठीक है। लोहा सिल्वरी ग्रे होता है, एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन और मॉइस्चर से रिएक्ट करके हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड यानी रस्ट का निर्माण करता है खुद के ऊपर, ठीक है जी भैया, समझ में आ गया जी भैया। अब देखिए थोड़ा आगे चलते हैं।
जल्दी से आंसर कीजिए। Can rusting happen without having any one factor that is oxygen और वाटर वेपर? अगर मान लीजिए दोनों में से एक फैक्टर ना हो तो क्या रस्टिंग होगी? हाँ या ना? हाँ या ना में आंसर कीजिए, हाँ या ना में आंसर कीजिए, फटाफट से हाँ या ना में आंसर कीजिए जल्दी से, यस और नो। चलो एक पोल देता हूं, तुम्हारी नींद खुल जाएगी जल्दी से। एक पोल पे आंसर करो, तुम्हारी नींद खुल जाएगी जल्दी से। सोना नहीं है बेटा, मैं भी नहीं सोया हूं। जब टीचर जग रहा है तो तुमको भी जगना है बेटा। मैंने फिर से बोला था, नींद चैन को त्यागोगे तभी तो बेटा भागोगे। जब नींद चैन को त्यागोगे तभी तो बेटा भागोगे। Can rusting happen without having any one factor? Correct answer is no, नहीं हो सकती रस्टिंग। बहुत बढ़िया। Alone boy, dream IAS, Ryu के, Roshan, Ahana, Mayank, Prakhar, ex legend and Purvi. क्या बात है दोस्तों, बहुत बढ़िया, क्या बात है। क्या रस्टिंग हो सकती है without having any one factor? नहीं हो सकती दोस्त, नहीं हो सकती, नहीं हो सकती रस्टिंग, नहीं हो सकती, याद रखिए, ठीक है। चल, for rusting to happen both factors that is oxygen and water vapour या water are required. For rusting to happen, that is rusting होने के लिए ऑक्सीजन एंड वाटर वेपर या फिर वाटर का होना हंड्रेड परसेंट जरूरी या रिक्वायर्ड है। समझ रहे? हाँ, चलिए एनालिसिस भी कर लेते हैं, एनालिसिस कर लेते हैं जल्दी से, फटाफट से एनालिसिस चालू करेंगे, जल्दी से आइए फटाफट से। सुनील भैया, क्या इस केस में रस्टिंग होगी? बताएंगे बच्चे। एक टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब में हवा है, टेस्ट ट्यूब में पानी है, रस्टी आयरन नेल्स क्या जंग लगेगी? ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली। देवांगनी ने बोला है हाँ, भानु प्रताप ने बोला है हाँ, क्या बात है दोस्त, बिल्कुल लगेगी। क्यों? देख राजा बेटा, जंग लगने के लिए क्या चाहिए? एयर। एयर के अंदर क्या है बेटा? सुनील भैया, एयर कंटेन्स ऑक्सीजन। बेटा दो फैक्टर की जरूरत है, ऑक्सीजन तो ये प्रेजेंट है, डन। दूसरा बेटा वाटर भी तो प्रेजेंट है, डन। तो इस केस में क्या हो जाएगा? अरे यार ये टेक्स्ट कहां बीच में आ जाता है यार। तो पहली चीज है बेसिकली पानी, वाटर is present, yes.
Air that contains oxygen is present, yes. तो क्या रस्टिंग हो जाएगी? हंड्रेड परसेंट हो जाएगी। अरे हवा है, हवा में ऑक्सीजन है और साथ ही साथ पानी है, पानी में भी डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन होता है, तो बढ़िया तरीके से सब कुछ अवेलेबल है, रस्टिंग हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा केस एनालाइज करते हैं, ध्यान से देखिए, दूसरा केस एनालाइज करते हैं। यहां पर आपके पास है हवा, यहां पर आपके पास है एक लेयर ऑफ ऑयल और यहां पर आपके पास है बेसिकली पानी। तो आपने क्या किया है, और पानी भी कैसा है, boiled distilled water, boiled distilled water है, यानी कि आपके पास आपने एक पानी को बहुत ज्यादा गर्म कर दिया है, उसमें लोहे की कील डाली है, फिर लेयर ऑफ ऑयल डाली है और ऊपर हवा तो वैसे ही प्रेजेंट है। तो अब क्या होगा, रस्टिंग होगी नहीं होगी? क्या बात है, बहुत समझदार प्यारे बच्चे हैं, बहुत अच्छे बच्चे हैं मेरे, बहुत बढ़िया बेटा। सबसे पहली बात, एयर फ्रॉम अबव, इस एयर में क्या है, कंटेन्स ऑक्सीजन। तो क्या एयर फ्रॉम अबव आ सकती है? नो। अरे ये आएगी कैसे यहां पर, ये आएगी कैसे यहां पर? ये तेल की लेयर है, इसको आने नहीं देगी, तो हटा दो। मैं आपको दो केस बताऊंगा, ध्यान से देखना, मैं आपको दो केस बताऊंगा। अगर आपको नॉर्मल वाटर दे दिया जाए तो क्या होगा वो भी बताऊंगा। Contains oxygen, this air contains oxygen from above, but ये आ सकती है? नो। क्या ये आ सकती है? नहीं आ सकती। क्या ये हवा इससे कांटेक्ट में आ सकती है? नहीं आ सकती। ठीक, अब बॉइल्ड वाटर में क्या होता है, देखिए बेटा, बॉइल्ड वाटर में क्या होता है। बॉइल्ड वाटर का मतलब क्या होगा कि आपने पानी के टेम्परेचर को बढ़ाया, अब टेम्परेचर को बढ़ाया तो सॉल्युबिलिटी यानी जो गैसेस उसमें घुली हुई होगी वो घटती है। सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस जो होती है बेटा वो रिड्यूस कर जाती है। तो इसी वजह से यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा, अगर इसकी एनालिसिस करूं बॉइल्ड वाटर की तो इसमें वाटर तो प्रेजेंट है यानी H2O तो है, लेकिन इसके अंदर ऑक्सीजन नहीं है, नो डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन। सुनील भैया पानी में ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है? हाँ बेटा, पानी में ऑक्सीजन डिसॉल्व होती है। अब बेटा अगर आपने पानी को बहुत ज्यादा गर्म कर दिया, ठीक है ना, इधर लिख दीजिए ऑक्सीजन, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन नो। अगर आपने पानी को बहुत ज्यादा उबाल दिया, टेम्परेचर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस घट जाती है। अब अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया तो सॉल्युबिलिटी ऑफ गैस घटी, यानी कि सिर्फ पानी है, ऑक्सीजन है ही नहीं। अब देखिए ऊपर से ऑक्सीजन आ नहीं सकती, पानी में ऑक्सीजन है नहीं, सिर्फ पानी ही है, तो नो रस्टिंग will happen.
बट सुनील भैया अगर एग्जामिनर को थोड़ा सा घुमाना होगा सवाल को तो कैसे घुमाएगा? एग्जामिनर आपको यह बोलेगा ऊपर हवा है, बीच में तेल है, नीचे पानी है। अब तुम जैसे नीचे पानी देख के बोलोगे अरे यार तो जंग नहीं लगेगी, लेकिन सुनो पानी कैसा है बेटा, ये तो बॉइल्ड वाटर था, लेकिन अगर मैं नॉर्मल वाटर ले लूं तो, अब नॉर्मल वाटर में क्या होता है ना मेरे राजा बेटा, पानी तो होता ही होता है, साथ ही साथ राजा बेटा क्या होता है, डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन भी होगी। समझ गया, समझ गया राजा बेटा? हाँ जी। तो अगर उसने ऐसा कहा कि डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है तो प्यारे बेटा रस्टिंग विल हैपन। समझ में आ गई मेरी बात? अगर उन्होंने बोला बॉइल्ड डिस्टिल वाटर, तब तो आप बिल्कुल सही हो कि हवा ऊपर से नीचे आ नहीं सकती, मतलब इसके अंदर जो ऑक्सीजन है वो नीचे आ नहीं सकती। पानी को अपन ने गर्म कर दिया तो ऑक्सीजन वैसे ही हट गई है यहां से, जंग लगेगी नहीं। लेकिन बेटा अगर यहां पर आपने नॉर्मल वाटर लिया होता तो पानी है और उसके अंदर डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन है तो रस्टिंग हो जाती। अब तीसरा केस एनालाइज करो राजा बेटा, क्या इस केस में रस्टिंग होगी? अब यहां पे हवा है जो सूखी है, सूखी क्यों है? क्योंकि यहां तुमने एक ड्राइंग एजेंट का इस्तेमाल किया है, एनहाइड्रस कैल्शियम क्लोराइड। अब ये मेरे को मत बोलना ड्राइंग और डिहाइड्रेटिंग एजेंट क्या होता है, बहुत डेप्थ में पढ़ा चुका हूं भाई। बस एंड करेंगे, बस एंड करेंगे। No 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 no, क्या बात है, क्या बात है, no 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 no, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। Will rusting happens in this case? नहीं, इस केस में रस्टिंग नहीं होगी। क्यों? देखिए बेटा, ये ड्राइंग एजेंट है, एब्जॉर्ब्स मॉइस्चर फ्रॉम एयर। हवा में भी मॉइस्चर होता है ना, उसको एब्जॉर्ब कर लेगी। हवा में मॉइस्चर तो होता ही है बेटा, उस मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कौन कर लेगा? ये एब्जॉर्ब कर लेगा। तो आप बेसिकली यहां पर क्या है, ऑक्सीजन तो है इन एयर, पर H2O नहीं है भाई। जितना भी मॉइस्चर यहां पे हवा में होगा ये एब्जॉर्ब कर गया, तो यहां पर सिर्फ हवा है, मॉइस्चर है ही नहीं। अच्छा, अगर ये आपसे ये चीज पूछता, ये आपसे ये चीज पूछता कि मान लीजिए नॉर्मल या फिर मॉइस्ट एयर के लिए पूछता कि ऐसी हवा जो थोड़ी गीली है उसमें जंग लगेगी, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए? आपका एनालिसिस होना चाहिए कि ऑक्सीजन है क्या उसमें? हाँ बिल्कुल है। मॉइस्चर है क्या? अब देखो मॉइस्चर यहां भी होगा, लेकिन ये तो एब्जॉर्ब कर गया तो मॉइस्चर खत्म हो गया, तो यहां पर मॉइस्चर होगा, आप कहोगे हां मॉइस्चर भी होगा, तो इसीलिए यहां पर क्या हो जाएगा, रस्टिंग विल हैपन। इसीलिए हवा में पड़े पड़े भी उसमें जंग लग जाती है लोहे में।
इसीलिए हमको लोहे पे पेंट करना पड़ता है, ग्रीस लगाना पड़ता है, ऑयल लगाना पड़ता है। नॉर्मल पड़े पड़े भी जंग लग जाती है, क्योंकि एयर में प्रेजेंट ऑक्सीजन और मॉइस्चर रिएक्ट कर लेगा। मॉइस्चर मतलब एच टू रिएक्ट कर लेगा। ठीक है, चलो अब दूसरा टाइप ऑफ कोरोजन फटाफट से बताइए सुनील भैया, पढ़ाया था आपको दूसरी, second type of corrosion is tarnishing. अब इसमें कॉपर मेरा दोस्त जो है वो रिएक्ट कर लेता है मॉइस्ट कार्बन डाइऑक्साइड गैस से इन द एयर। मॉइस्ट मतलब कि यहां पर हुआ H two O, carbon dioxide मतलब सी ओ टू और एयर का मतलब ऑक्सीजन। तो अपने ऊपर copper carbonate, basic copper carbonate की लेयर चढ़ा देता है। यानी कि अगर कॉपर की हम बात करें तो उसको अगर carbon dioxide gas, oxygen gas और मॉइस्चर मिल जाए, moist carbon dioxide gas in air, moist carbon dioxide gas in air, यानी कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन और मॉइस्चर मिल गया कॉपर को, तो वो क्या बना लेगा? वो बना लेगा C U C O three dot C U O H whole twice. इसको बोलते हैं बेसिक कॉपर कार्बोनेट, या फिर क्या बोलते हैं, अनदर नेम क्या है, कॉपर कार्बोनेट हाइड्रोक्साइड। क्या बोलते हैं? Copper carbonate hydroxide, copper carbonate hydroxide. ठीक है, अब जब फ्रांस ने दिया था ना ये स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी दिया था तो रेडिश ब्राउन का था। ये स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो था आपका, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जो था इनिशियली कैसा था? इनिशियली रेडिश ब्राउन, कॉपर का था ना तो रेडिश ब्राउन था, but now green in colour. कौन से कलर का है? ग्रीन। अच्छा, इस लेयर को क्यों क्या बोलते हैं? इस लेयर को, इस लेयर का एक नाम है, जैसे रस्ट को बोलते हैं क्या भाई? अगर रस्टिंग होती है तो लेयर का नाम है रस्ट, टार्निशिंग होती है तो लेयर का नाम होता है patina. Patina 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 patina. समझ में आ गई बेटा? पटीना, हाँ वही वही, तू समझ रहा है, सही समझ रहा है, पटीना। हाँ, और नहीं पट रही तो अच्छी बात है बेटा, पढ़ाई कर, फालतू की चीजें मत कर, समझ रहा है? हाँ बेटा, जीवन नहीं है अभी ये सब चीजें करने का, पढ़ाई लिखाई करो, है ना, डिस्ट्रैक्शन मत लाओ जीवन में, समझ गया? हाँ, क्या बात।
आजा बेटा, अब एक सवाल करा देता हूं तेरे को मस्त वाला, ncert का एक्सरसाइज का। You must have seen tarnished copper vessels being cleaned with lemon or tamarind juice. Explain why these sour substances are effective in cleaning the vessels. Copper के बर्तन टार्निश हो जाते हैं, ग्रीन कलर की लेयर चढ़ा देते हैं, तो इसे नींबू से साफ किया जाता है या इमली के जूस से साफ किया जाता है, ऐसा क्यों? सिंपल सा पॉइंट ये है, सिंपल सा पॉइंट ये है कि लेमन के जूस में क्या होता है, सिट्रिक एंड एस्कॉर्बिक एसिड होता है। टैमरिंड के जूस में क्या होता है, यानी जो टैमरिंड होता है उसके जूस में टार्टरिक एसिड होता है। इमली के रस में क्या होता है बेटा, इमली के रस में क्या होता है, इमली के रस में टार्टरिक एसिड होता है। लेमन में सिट्रिक एंड एस्कॉर्बिक, टैमरिंड में टार्टरिक एसिड। अब देखो बेटा, कॉपर कार्बोनेट हाइड्रोक्साइड का नेचर क्या बताया था, बताया था बेसिक कॉपर कार्बोनेट बोलते हैं। Copper carbonate hydroxide formed on copper is basic in nature. ये एसिडिक और ये बेसिक, एसिडिक और बेसिक, तो क्या हो जाएगा, एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगी और एक soluble salt along with water is formed. एक सॉल्यूबल सॉल्ट बन जाएगा जो पानी में घुल जाएगा। भाई आपके कॉपर के बर्तन पे बेसिक कॉपर कार्बोनेट है, आपने एसिडिक सब्सटेंस लाइक नींबू या टैमरिंड लगाया, एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन होगी एसिड और बेस के बीच में, सॉल्यूबल सॉल्ट और वाटर बन जाएगा। इस तरीके से आप उसको हटा सकते हैं। भाई घुल जाएगा पानी के अंदर, हटा दोगे, साफ करोगे तो गायब हो जाएगा। इस तरीके से कॉपर के बर्तन साफ हो जाते हैं। चलो लास्ट ये है टार्निशिंग के अंदर, टार्निशिंग ऑफ सिल्वर। अब मेरे प्यारे बच्चों, सिल्वर जो होता है वो रिएक्ट करता है hydrogen sulphide gas present in the air, यानी कि H2S and oxygen gas से रिएक्ट करके खुद के ऊपर सिल्वर सल्फाइड की लेयर चढ़ाता है। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस जिसकी रॉटन एग लाइक स्मेल होती है, सड़े हुए अंडे जैसी smell, rotten egg like smell होती है ये, एंड एयर में present oxygen gas, hydrogen sulphide and oxygen gas से रिएक्ट करके ये खुद के ऊपर सिल्वर सल्फाइड की लेयर चढ़ा देता है। किसकी? सिल्वर सल्फाइड की, ठीक है, सिल्वर सल्फाइड की लेयर चढ़ा देता है, साथ में मॉइस्चर निकलता है। अब ये जो लेयर है कौन से कलर की है? ये आपके ब्लैक कलर की है। अगेन ये लेयर क्या है? प्रोटेक्टिव लेयर है, तो इसका नाम होता है पटीना।
टार्निशिंग के केस में जब भी लेयर बनेगी तो उसे पटीना कहेंगे। कौन से कलर की है? देखो बेटा काले कलर की है, दिख रही है काले कलर की लेयर, ये देखो काले कलर की, ये देखो काले कलर की, ठीक है। तो कॉपर की टार्निशिंग होगी तो ग्रीन कलर की लेयर बनेगी, सिल्वर की टार्निशिंग होगी तो ब्लैक कलर की लेयर बनेगी, और आयरन की रस्टिंग होगी तो रेडिश ब्राउन कलर की लेयर बनेगी। अब pros and cons of corrosion पढ़ा चुका हूं पिछले चैप्टर में भी, मतलब पहला चैप्टर जो था उसमें। भैया बहुत लेट हो गया, बस हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, कटके निकल रहे हैं हर जगह से, मजा आ रहा है। पर आ जाओ बेटा। अरे बिना त्याग के कुछ नहीं होता जीवन में, त्याग तो करना पड़ता है। भैया भी त्याग कर रहे, बिना खाना खाए खड़े हैं यहाँ पे, सिर्फ पानी और स्नैक्स इस पे चल रहे हैं हम भी। त्याग हम करेंगे तभी आप भी त्याग करेंगे और तभी इसका रिजल्ट मिलेगा, बिना त्याग के कुछ नहीं होता दोस्त। प्रोज ऑफ कोरोजन, अब पटीना बहुत बढ़िया लेयर है। पटीना एक प्रोटेक्टिव लेयर है, seems to be helpful for some of the metals like copper which on oxidation forms an impervious protective layer. Impervious का मतलब क्या होता है? इम्पेनिट्रेटेबल, यानी कि आसानी से टूटती नहीं है और प्रोटेक्ट करती है। That protects further corrosion, here tarnishing of the metal. बेटा अगर एक बार मेटल के ऊपर बन गई तो ये मेटल को नहीं छोड़ती है, ठीक है ना। इम्परवियस प्रोटेक्टिव लेयर, एक तो आप इसके बारे में ये लिख सकते हैं, दूसरा it sticks to the metal, ये मेटल के ऊपर चिपक जाती है। क्या है बेटा? ये मेटल के ऊपर चिपक जाती है, तो ये ना टूटने वाली प्रोटेक्टिव लेयर है जो मेटल पे चिपकी रहती है। अब मेटल पे चिपकी भी रहेगी ना तो अंदर वाले कॉपर के मेटल को प्रोटेक्ट करेगी कि भैया तू टेंशन मत ले, मेरा कोरोजन हो गया, बेसिक कॉपर कार्बोनेट बन चुकी हूं, अंदर तू सेफ है, तू खुश रह। लोग स्पेशली पटीना चढ़वाते हैं बिल्डिंग्स के ऊपर, ये देखो यहां पर स्पेशली पटीना चढ़वाई जाती है because ये बहुत बढ़िया प्रोटेक्टिव लेयर है, ये मेटल के ऊपर चिपकी हुई रहती है और इनपेनिट्रेटेबल यानी कि ना टूटने वाली लेयर है, ये सरफेस पे चिपकी हुई रहेगी तो अंदर वाले मेटल को बचाती है। क्या बात है। यही अगर मैं बात करूं कॉन्स ऑफ कोरोजन यानी नेगेटिव पार्ट ऑफ कोरोजन, तो हमेशा बोलूंगा रस्टिंग। ये तो बहुत ही घटिया प्रोसेस है, बहुत घटिया प्रोसेस है, बताया था लास्ट क्लास में भी केमिकल रिएक्शंस एंड इक्वेशन में। तो रस्ट जो है वो क्या है, फ्लेकी यानी नॉन स्टिकी लेयर है, साथ ही साथ वो बहुत ज्यादा ब्रिटल है, अब रस्ट के साथ दिक्कत क्या है कि वो सरफेस पे चिपकती नहीं है, पपड़ी बन के नीचे गिरने की कोशिश करती है, ठीक है ना। अगर किसी चीज पे जंग लग गई है ना, तुम हल्की सी लात मारो, देखो वो पपड़ी नीचे गिर जाएगी। तो ये सरफेस पे चिपकती नहीं है और बहुत ब्रिटल है, हल्का सा प्रेशर लगा टूट जाएगी। एंड पील्स ऑफ, ये आराम से पील होके नीचे गिर जाती है, पपड़ी बन के नीचे गिर जाती है। रस्ट जब बनती है, अब जैसे क्या पटीना बनती है तो वो सरफेस पे चिपकी भी रहती है, छोड़ती नहीं अंदर वाले मेटल को। ये क्या करती है, जैसे ही बनेगी ना, अब ये उतरने की कोशिश करेगी, पपड़ी बन गई। तो इससे होता क्या है सुनील भाई, इससे दिक्कत क्या है? अरे बेटा इससे दिक्कत ये है कि अब अंदर वाले मेटल को, फ्रेश आयरन लेयर को मॉइस्चर और ऑक्सीजन के लिए एक्सपोज कर देती है। कहती है अब और इस पर भी आके अटैक करो। अब जैसे कॉपर के केस में क्या होगा, ये कॉपर है अंदर वाला, इस पे पटीना बन गई, अब ये इसको छोड़ेगी नहीं, तो ये अंदर वाला मेटल बचा हुआ रहेगा ना, इसको कवर करके रखा है। अब ये रस्ट होगी ना तो क्या होगी, पपड़ी बन के ऐसे गिर जाएगी। तो अब यहां पे ऑक्सीजन और मॉइस्चर अंदर वाले लोहे को आके रिएक्ट करेंगे, फिर वहां पे रस्ट बनेगी, फिर वो नीचे गिरेगी, ऐसे करते करते लोहा गल जाएगा। So this continuous cycle makes the iron objects weak and can collapse buildings, bridges, break oil pipelines and more. ये देखो ऐसे बाल्टी में छेद कर दिया, ये देखो ये पपड़ी पपड़ी बन बन के गिरती जाएगी गिरती जाएगी, ये देखो ऐसे गल जाता है लोहा। तो ये तो क्या है, बहुत ही घटिया प्रोसेस है आपका कोरोजन, बहुत घटिया प्रोसेस है कोरोजन का। ये जो प्रकार है रस्टिंग, ये बहुत घटिया प्रोसेस है, ठीक है। अब बिल्कुल लास्ट टॉपिक पे अपन आए भैया, लिख दो फटाफट से बस। अब अपना आधे घंटे का सेशन भी नहीं बचा, 20 मिनट का बचा है, जल्दी से लिख दो आए भैया, फटाफट आए भैया लिख दो, 20 मिनट का सेशन बचा है। तीन मेथड पढ़ाऊंगा, काम खत्म। आए भैया लिख दो। क्या बात है, अभी भी 1400 बच्चे लगभग अपने साथ जुड़े हुए हैं। यह है तुम्हारा डेडिकेशन, तुम्हारे लिए ही आता हूं मैं, दिल जीत चुके हो तुम मेरा। बस ये प्यार और तुम्हारे पढ़ाई को लेकर जो ईमानदारी है उसको बनाए रखना। परमात्मा देख रहे हैं, हमेशा तुम पे कृपा बनी रहेगी। मुझे भी देख रहे हैं तो मेरे पे भी कृपा रहेगी, क्योंकि मैं मेहनत कर रहा हूं, क्योंकि मेरा कर्म और धर्म यह है, अगर मैं ईमानदारी से कर रहा हूं और तुम्हारा कर्म और धर्म पढ़ाई और तुम ईमानदारी से कर रहे हो, आज नहीं तो कल परमात्मा इस चीज का आउटपुट तुम्हें देंगे। विश्वास करना, याद रखना भाई की इस बात को। अगर तुम पढ़ रहे हो, अगर चैटिंग कर रहे हो तो कुछ नहीं मिलेगा, पढ़ाई कर रहे हो तो बहुत कुछ मिलेगा। क्या बात है, मजा आ गया दोस्त, मजा आ गया, बहुत बढ़िया दोस्त, बहुत बढ़िया। अब देखिए कोरोजन को प्रिवेंट करने के कुछ तरीके। सुनील भी आपने बोला था फर्स्ट चैप्टर में कि थर्ड में बताऊंगा, तो थर्ड में आ गया हूं तो बता रहा हूं। अब देख राजा बेटा, तीन तरीके मैं तेरे को बताऊंगा। मतलब अब आगे वाली ग्रेड्स में जाएगा तो बेटा और अच्छे अच्छे मेथड सीखेगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में और मेथड सिखाएंगे। तीन मेथड मैं बताता हूं, एक है बैरियर मेथड, दूसरा है सेक्रीफाइजल मेथड और तीसरा है अलॉइंग। ठीक है, तो इसको मैं कहानी से सुनाता हूं।
कहानी से सुनाता हूं। मैं आयरन, मैं आयरन, मैं आयरन। मेरे दो दोस्त, एक का नाम है अनुज, एक का नाम है अग्रज। एक ऑक्सीजन एक मॉइस्चर। लेकिन ये मेरे नॉटी दोस्त है, मेरी मम्मी नहीं चाहती मैं इनके कांटेक्ट में आऊं। तो जैसे मेरे घर, घर पे आते हैं और घंटी बजाते हैं टिंग टोंग, मैं आयरन, ये ऑक्सीजन और मॉइस्चर, टिंग टोंग, मम्मी जाती है, हाँ अनुज अग्रज बेटा सन्नी तो घर पे नहीं है, ओके आंटी, भेज दिया इनको, मम्मी ने भेजा। ये कौन सा मेथड है बेटा? ये बैरियर प्रोटेक्शन है बेटा, बैरियर प्रोटेक्शन। सो यहां पर क्या होता है, in this a layer is introduced between iron and the factors that cause rusting, that is oxygen and water vapor, या फिर जिसको हम बोलते हैं वाटर। समझ रहे हो? अरे भैया लोहा और लोहे को खराब करने वाले जो फैक्टर्स है वाटर या वाटर वेपर, इनके बीच में एक लेयर इंट्रोड्यूस अपन कर देते हैं, इससे बैरियर प्रोटेक्शन कहते हैं। अब इसके तरीके क्या हैं, या तो आप पेंट कर दीजिए, या फिर आप पेंटिंग कर दीजिए, या फिर आप ऑयलिंग या फिर ग्रीजिंग कर दीजिए, कुछ इस प्रकार से। जैसे मैं एनालॉजी देता हूं, याद रहेगी तुम्हें जिंदगी भर कभी नहीं भूलोगे। देख बेटा, ये है सुनील सर, कौन है बेटा ये? एसबी, तुम्हारे प्यारे प्यारे, तुम्हारे प्यारे प्यारे एसबी है ये। एसबी मतलब आयरन। ये आए नॉटी दोस्त, ये आए नॉटी दोस्त, ये देख इनके चेहरे देख के नहीं लग रहा, हाँ इनके चेहरे देख के नहीं लग रहा, ये ये देख चेहरे देख के देख इनके, देख कितना चेहरे थे एकदम मस्ती चेहरे से टपक रही इनके, है ना। देखा अब देख बेटा ध्यान से सुन भैया, ये कौन बेटा? ये ऑक्सीजन। ओ हो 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 हो, तुम हो नॉटी बॉय। और ये वाटर या फिर बेटा वाटर वेपर, यानी जिसको मॉइस्चर भी कहते हैं, ठीक है बेटा, सब एक ही नाम है। अब इनके नाम भी दूसरे दूसरे कलर से लिखते हैं तो याद रहेगा। अब देख बेटा, ये है सुनील भैया, कौन है बेटा? ये सुनील भैया। और ये क्या है? अग्रज बोल रहा हूं, अजगर नहीं बोल रहा, ठीक है ना। हाँ उस दिन मैं पेड बैच में अजगर अजगर बोलने लग गया था, वो इसका नाम ही ऐसा है, इसको बचपन से हम अजगर ही बुलाते हैं, इसका नाम अग्रज है, इसका हम अजगर बुलाते हैं क्लास में। हाँ मतलब बचपन से हम इसको अजगर ही बुलाते हैं। अब वो अजगर देख रहा होगा तो मैसेज कर दिएगा मेरे को। अब अग्रज निकलता नहीं ना, अनुज छोटा भाई, अग्रज मतलब बड़ा भाई, ये दोनों भाई हमारे साथ ही रहते थे बचपन से, इसको हम अजगर बुलाते थे, है ना। हाँ तो अजगर और अनुज और अग्रज, अनुज और अग्रज ये आए मेरे घर पे बिगाड़ने के लिए, टिंग टोंग। तो मम्मी आई, अरे बेटा, अरे बेटा, ये मम्मी आ गई।
ये मेरी मम्मी आई, ठीक है बेटा। हाँ, तो <clears throat> ये क्या है बेटा? ये है पेंट, या बेटा तू मान इसको ऑयल, या तू मान इसको बेटा ग्रीस, ठीक है। हाँ, अब ये कौन है? सुनील भैया की माता जी है। मां, मां भगवान स्वरूप होती, परमात्मा को जब धरती पे खुद को दिखाना था उन्होंने मां का स्वरूप लिया। तो अब देख बेटा क्या हुआ, ये बैरियर है इन दोनों के बीच में, ये मम्मी जी मेरे को इनके कांटेक्ट में आने नहीं दे रही। अरे मम्मी मेरे को इनके कांटेक्ट में आने नहीं दे रही। ये सुनील भी एस भी बैठे हैं अंदर में किताब खोल के बैठा हूं, हाँ मैं पढ़ाई करूंगा पढ़ाई करूंगा, आयरन हूं। बाहर घंटी बजी, मैंने कहा मम्मी अनुज और अग्रज आए हैं। मम्मी कह रही चुप अंदर बैठ, मैं जा रही हूं। मम्मी बैरियर पेंट ऑयल और ग्रीस ऑक्सीजन और मॉइस्चर के कांटेक्ट में आने नहीं दे रही, जंग नहीं लगेगी। लेकिन ये कब तक चलेगा? मम्मी जब घर पे नहीं भी तो अनुज और अग्रज ने कहा आंटी कब तक बचाओगे, आप घर पे नहीं होगे तो फिर क्या करोगे, छोरे को ले जाएंगे हम तो। तो अनुज और अग्रज का सवाल क्या है? Are painting and greasing the permanent solutions to prevent rusting? Aunty ji आप बार बार गेट बंद कर देते हो, क्या यह परमानेंट सोल्यूशन है? छोरा बाहर तो निकलेगा, हमसे मिलेगा, तो क्या परमानेंट सोल्यूशन है? अरे नहीं है। मम्मी को भी पता था, मम्मी भी यही कह रही है टेम्पररी सोल्यूशन, क्योंकि जैसे ही मेरे राजा बेटा as soon as paint oil और ग्रीस इज रिमूव्ड, खत्म काम, गेम ओवर। अनुज और अग्रज आ जाएंगे मेरे कांटेक्ट में, oxygen and moisture will get in touch with iron. अब यार एक बात बताओ, यहां पर तो मम्मी थी, मम्मी पेंट ऑयल या ग्रीस है, मैं आयरन हूं, अनुज और अग्रज ऑक्सीजन और वाटर वेपर है। मम्मी थी तब तक तो बचाएगी, बैरियर प्रोटेक्शन, पेंट ऑयल और ग्रीस। अब मम्मी घर पे नहीं है, फिर घंटी बजी तो क्या होगा? टिंग टोंग, मैं चला गया। अब मम्मी ने बात पापा को बता दी कि सुनो जी, पापा जी कह रहे हाँ बोलो, अपना सन्नी ना बिगड़ गया है, मेरे घर पे नाम सन्नी है, अपना सन्नी तो बिगड़ गया है। क्यों? अरे वो अनुज अग्रज के साथ घूमने लग गया, वो उसका कोरोजन कर देते हैं, रस्टिंग कर देते हैं, हाइड्रेटेड फेरिक ऑक्साइड बन जाता है, उसका रस्ट बन जाता है, छोरा तुम्हारा बिगड़ जाएगा। पापा के ऐसे कैसे बिगड़ जाएगा, मैं हूं ना, मैं हूं ना। पापा आ गए बीच में कि आप देख सेक्रीफाइसल प्रोटेक्शन मेरा।
पापा कह रहे हमारे होते हुए ऐसे कैसे बिगड़ेगा, छोरे को पहले झटका देके रिलेशनशिप में निकाला मैंने। पापा क्या कह रहे, कह रहे छोरे को पहले झटके देके इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन से इसका ब्रेकअप कराया, क्लोरीन से अलग किया, ये फिर से बिगड़ने लग गया क्या? मेरे को वो भाई साहब पिताजी आ गए बीच में, अब तो खतरनाक प्रोटेक्शन होगा, सेक्रीफाइजल प्रोटेक्शन। अब इसमें क्या होता है बेटा, in this a layer of more reactive metal is placed on a less reactive metal. अरे बाप रे, is placed on a less reactive metal. अब देखो बेटा, अब देखो बेटा, यहां पर होता क्या है इससे, the more reactive prevents oxygen and water to come in contact with iron. तो ये तो मम्मी भी कर रही थी। पहली चीज, एक लेस रिएक्टिव मेटल पे एक मोर रिएक्टिव मेटल की आपने लेयर चढ़ा दी। अब ये लेयर क्या करेगी, ऑक्सीजन और मॉइस्चर और कांटेक्ट में नहीं आने देगी। ये तो बैरियर प्रोटेक्शन में भी हो रहा था। अब यहां पर ट्विस्ट क्या है, gets corroded in place of iron. अरे बाप रे, आप ये कहना चाहते हो कि पापा अनुज और अग्रज को रोकेंगे मेरे कांटेक्ट में आने से, साथ ही साथ पापा बोलेंगे रे तुमको क्या करना है, अंकल मस्ती करनी है, चलो मेरे को लेके चलो। यानी पापा का कोरोजन होगा मेरी जगह पे, समझ रहे हो तुम? देखो मम्मी ने क्या किया, बैरियर प्रोटेक्शन, मम्मी थी पेंट, मम्मी खड़ी हो गई, मैं इधर पीछे, ऑक्सीजन और मॉइस्चर आगे, कांटेक्ट में आने नहीं दिया। लेकिन अगर जैसे ही मम्मी हटी, ये दोनों मेरे को पकड़ लेंगे, है ना। हाँ, अब पापा ने अलग गेम खेला, पापा बोले मैं बीच में आऊंगा, इन दोनों को इसके कांटेक्ट में नहीं आने दूंगा, साथ ही साथ मैं एक और चीज करूंगा, तुमको क्या करना है, अंकल मस्ती करनी है, पेड़ पे चढ़ना है। मेरे पापा बोले ले चल, लेके चल बेटा मेरे को, मेरे साथ मस्ती कर। मेरे पापा ज्यादा मस्ती खोर है बेटा, चले गए उनके साथ, वो दोनों खुश, मैं बच गया। यही होता है सेक्रीफाइसल प्रोटेक्शन। इसका एक तरीका है गैल्वेनाइजेशन। अरे समझ में आ रही है क्या स्टोरी, मजा आ रहा है क्या स्टोरी में? हाँ समझ में आ रही है स्टोरी? हाँ। अब देख बेटा, ये मेरे पापा हैं, रुक जा बहुत बड़ा बनाता हूं थोड़ा, छह फीट एक इंच की इंसान है, थोड़ा लगना भी चाहिए ना। हाँ ये देख बेटा, ये मेरे बाबूजी, my father. हाँ पिताजी, ये तो देख के गुस्सा गुस्सा मत करना पिताजी। ये कौन है बेटा, ये कौन है? ये ये पापा है सुनील भैया के, ठीक है बेटा, इसको समझो तुम। ये यहां पर क्या है, ये है जिंक फॉर एग्जाम्पल, और ये पतला दुबला सा छोटा सा मानुस कौन है? हाँ ये सुनील भैया है। अब बेचारा बच्चा डरा हुआ सा है। और ये दो नोटी बॉयज आए यहाँ पे, दो नोटी बॉयज आ गए यहाँ पे। एक का नाम क्या है, एक का नाम है ऑक्सीजन। देखो हंस रहा है, देखो इसके चेहरे की हंसी बता रही है, छोरे को बिगाड़ के मानूंगा मैं। इसका नाम क्या, अजगर।
और इसका नाम क्या? अनुज। समझ गया बेटा? हाँ। अब देख बेटा, ये दोनों आए मेरे को बिगाड़ने के लिए। पापा के रुको, तुम्हारा सेक्रीफाइजल प्रोटेक्शन दिखाता हूं मैं। पापा बोले देख, पहले तो तुम दोनों को इसके कांटेक्ट में नहीं आने दूंगा जो बैरियर प्रोटेक्शन में हो रहा था। अब दूसरी बात सुन, वो कह रहे अंकल हमको खेलना है। क्या क्या खेलना है? क्या अंकल पेड़ पे चढ़ना है, निमोलिया तोड़ेंगे पेड़ पे चढ़ के। मेरे पापा के बोले चल बेटा पेड़ पे चढ़ना तेरे को, हाँ ले चल, इसको मत लेके जा, इसको नहीं बिगाड़ना, इसकी जगह मैं सेक्रीफाइस करता हूं। मैं, मेरे पापा कह रहे मैं सेक्रीफाइस करता हूं, तू मेरे को लेके चल, मेरे को कोरोड कर दे, मेरे को टार्निश कर दे, लेकिन मेरे छोरे को छोड़ दे। चलेगा मेरे पापा जी। यही होता है बेटा सेक्रीफाइसल में। अरे समझ में आया? तू जिंदगी भर नहीं बोलेगा प्यारे बेटा, समझ में आया कि नहीं आया? हाँ अब देख बेटा आजा, क्या करना है, समझ में आ रहा है? हाँ ये देख बेटा, अपन को ऐसे पिघला हुआ जिंक मेटल लेना है बेटा। ये मोल्टन जिंक, ओ हो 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 हो, ओपी हो गया है तो मजा आ गया। वो मोल्टन जिंक, वाह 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 वाह। ये मेरे बाबूजी, और ये कौन है? ये सुनील भैया। हाँ एकदम साफ, हाँ क्लीन आयरन पीस। हाँ इसमें से डिप करके और बाहर निकालना है बेटा। मान ले बेटा इसको कलर चेंज करते हैं, इसका नीले कलर का है, थोड़ा कलर डिफरेंस होगा तो समझ में आएगी बात। अब देख बेटा, और इसके ऊपर क्या लगा दिया बेटा? जिंक लगा दिया। क्या लगा दिया बेटा? जिंक लगा दिया। समझ में आया बेटा? जी भैया, ये जिंक, ये क्या है बेटा? ये बेटा आयरन है। वाह वाह वाह, मजा आ गया। ठीक है बेटा, हाँ समझ में आया? इस तरीके से सेक्रीफाइसल प्रोटेक्शन होता है। दिस इज नथिंग बट, जब आयरन के ऊपर जिंक चढ़ाते हैं, this is nothing but galvanization, है ना। तो गैल्वेनाइजेशन में क्या होगा कि पहले तो जिंक यहां पर क्या करेगा, जिंक ऑक्सीजन और मॉइस्चर को यहां पर कांटेक्ट में आने नहीं देगा, ऑक्सीजन और मॉइस्चर को कांटेक्ट में आने नहीं देगा। और दूसरा, दूसरा gets corroded, tarnishing of zinc will happen. ठीक है, तो बैरियर वाला प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करेगा, साथ ही साथ सेक्रीफाइस करेगा। मतलब पहले वाले केस में क्या हो रहा था, मम्मी सिर्फ इन दोनों के कांटेक्ट में आने नहीं दे रही थी मुझे, पापा क्या कर रहे हैं, इन दोनों के कांटेक्ट में आने से भी रोक रहे हैं और साथ ही साथ इनसे रिएक्ट भी कर रहे हैं, बोले आज तुम चलो मेरे साथ खेलो, ऐसे बचा रहे हैं। ठीक है, हाँ। अब देखो कुछ इस प्रकार के बकेट मिलते हैं, ड्रम्स मिलते हैं, शेड्स मिलते हैं। ये देखो, ये सब गैल्वेनाइज्ड आर्टिकल्स हैं बेटा। क्या है? गैल्वेनाइज्ड आर्टिकल्स है।
अब again is galvanization a permanent solution to prevent rusting? है क्या गैल्वेनाइजेशन एक परमानेंट सोल्यूशन है रस्टिंग को प्रिवेंट करने का? अब मान बेटा ऐसा सोच, पापा को कभी मीटिंग करने जाना पड़ा, पापा बिल्कुल ही अवेलेबल नहीं है, तो क्या परमानेंट सोल्यूशन थोड़ी होगा बेटा? है अनुज डरपोक कहीं का बाहर ही नहीं आ रहा है, वो अपन भी जोश में, अरे ऐसे कैसे डरपोक बोला, वो घसीट के ले जाएंगे, ले चल रहे खेलते पेड़ पे चढ़ते हैं। परमानेंट सोल्यूशन थोड़ी है, नहीं। Better than barrier but not permanent. अरे परमानेंट थोड़ी है यार, इसमें एक तो हाई मेंटेनेंस और चाहिए, क्या चाहिए? High maintenance, requires high maintenance, ये भी याद रखना। अब एक सवाल और पूछता हूं तुमसे, मजा आएगा। मान लो बेटा कि अगर लेयर ऑफ जिंक टूट जाए आयरन के ऊपर, तो क्या आयरन रस्ट करेगा या जिंक? मान लो हल्की सी लेयर टूट जाए, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल ये तुम्हारे पास आयरन है, यानी कि तुम्हारे सुनील भैया हैं, और ये तुम्हारे पास जिंक है। अब ये इमेजिन करो कि एक पर्टिकुलर जगह से यहां पर जिंक टूट चुका है, तो अब क्या होगा? क्या होगा? आयरन होगा, जिंक होगा। देखो कंफ्यूजन आ गया। अब देखो मैं बताता हूं, देख बेटा बहुत छोटा सा अगर क्रैक है और ये ऑक्सीजन है और ये मॉइस्चर है। अब देख बेटा ये अनुज, ये अग्रज, अग्रज अनुज है ना, हाँ। अब इमेजिन करो बेटा किसी दिन जिंक यानी मेरे पिताजी, उनकी तबीयत खराब हो गई। जिंक मतलब मेरे पिताजी, उनकी तबीयत खराब हो गई और वो खेलने नहीं जा पाए। इनका टाइम फिक्स है, मेरे पापा रोज शाम को पांच बजे खेलने जाते हैं अनुज अग्रज के साथ, और नहीं जावे तो वो घर आ जाएंगे। अब देखो उन्होंने क्या किया, अब मेरे बाबूजी की तबीयत खराब हो गई, मेरे पिताजी की तबीयत खराब हो गई है ना, वो नहीं जा सकते। अनुज और अग्रज घर पे आ गए, घंटी बजे टिंग टिंग, किसी ने रिप्लाई नहीं किया, गेट खोल के अंदर आए। अब जैसे गेट खोल के अंदर आए, देख रहे हो ये गेट खोल के अंदर आ रहे हैं, अंदर आए टा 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 टा, अंकल जी मिल गए। अरे अंकल जी, ओ अंकल जी क्या हो गया? वो कह रहा हो बेटा यार मेरे पैर में थोड़ी सी लग गई, मेरी तबीयत थोड़ी खराब है। अरे कोई दिक्कत नहीं अंकल जी यार, तुम चलो यार, मेरे पास नहीं आएंगे क्योंकि पापा ज्यादा मस्तीखोर, ज्यादा रिएक्टिव है, मैं तो कम रिएक्टिव हूं। ज्यादा मस्तीखोर, उनकी प्रायोरिटी कौन है? मेरे पापा उनकी प्रायोरिटी बन चुके हैं, क्योंकि पापा ज्यादा मस्ती करवाते हैं, मैं कम मस्ती करता हूं, मैं कम रिएक्टिव, पापा ज्यादा रिएक्टिव। अब वो क्या बोल रहे हैं, अरे अंकल जी, अरे तुम चलो यार, अंकल जी क्या कर रहे हो, तुम चलो नहीं तुम्हारे छोरे को ले जाएंगे। वो कह रहे वाले चलो मैं चलता हूं, समझे? हाँ।
तो zinc being more reactive than iron, अरे यहां पर ऑक्सीजन और मॉइस्चर को क्या चाहिए, ज्यादा रिएक्टिव बंदा, ज्यादा मस्तीखोर बंदा चाहिए। Than iron will tarnish, will tarnish on reacting with oxygen and moisture. Iron को कुछ नहीं होगा, ठीक है। ऑक्सीजन और मॉइस्चर की पहली प्रायोरिटी मेरे पापा ही हैं। जैसे ही अंदर घुसे पापा मिल गया, अरे अंकल जी चलो ना यार, ले गए। और यही अगर मेरे पापा लेसर रिएक्टिव होते मेरे से तो फिर क्या करते, अरे अंकल जी तुम हटो यार, छोरा कहां है तुम्हारा, ऐ चल। तो अगर तुम लेस रिएक्टिव मेटल मेरे पे चढ़ाओगे तो आयरन जाएगा, तुमने मोर रिएक्टिव मेटल चढ़ाया तो कोरोजन किसका होगा, टार्निशिंग किसकी होगी, मोर रिएक्टिव मेटल की होगी। याद रहेगा। हाँ, अब देख बेटा, पापा क्या कह रहे हैं, पापा कह रहे हैं यार ये रोज रोज तो मैं थक गया हूं यार, है ये छोरे बारह पंद्रह साल के छोरे हैं और मेरे को दौड़ाते रहते हैं। तो पापा कह रहे नहीं नहीं, इसका परमानेंट सोल्यूशन ढूंढो यार छोरे का, बैरियर प्रोटेक्शन नहीं करना ना सेक्रीफाइस करना। पापा के परमानेंट सोल्यूशन ढूंढो। मम्मी के क्या करना, बोले इसका ब्याह कर दो, इसका ब्याह कर दो, परमानेंट सोल्यूशन। बोले मतलब? अरे बोले देखो तुम्हारा छोरा है ये, बोले हाँ हाँ, बोले इसको इसका ब्याह कर दो। बोले मतलब? बोले इसका ब्याह कर देंगे ना, हाँ इसका ब्याह करवा देते हैं, इसका एक मिश्रण बना देते हैं, मिक्सचर, हाँ उसके बाद इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी, हाँ उसके बाद ये, ये बाहर नहीं जाएगा, हाँ बीवी होगी घर से तो जाएगा नहीं, समझ रहे हो, मिक्सचर बना दिया। अब तुमको ऐसे कहानी याद रहेगी, बैरियर प्रोटेक्शन मम्मी ने बचाया, सेक्रीफाइस पापा ने बचाया, लेकिन दोनों परमानेंट नहीं है। अब पापा के बोले इसका ब्याह करा दो, घर पे रहेगा, बाहर जाएगा नहीं, रिएक्शन होगी नहीं, प्रॉपर्टी चेंज हो जाएगी। अच्छा जो वो अलोए बना दो, अलोए देखो, देख रहे हो तुम, बकरा समझ रखा है मेरे को तो, कभी तो अंदर बैठा देते हैं, कभी खुद खेलने चले जाते हैं, कभी मेरा ब्याह करा रहे, देख रहे हो, ऐसे याद रहेगा तुमको। हाँ पूरी Chemistry ऐसे पढ़ेंगे बेटा अपन, अब तो खैर पूरी पढ़ ली। अलोइंग, अब इसमें क्या होता है भैया, इसमें क्या होता है भैया, इसमें क्या होता है भैया? हाँ देखो ब्याह हो गया ना, देखो तुम्हारी खुशी हो रही है, सुनील भैया ब्याह हो गया, मजा आ रहा तुम्हें। सुनील भैया की बायोडेटा देख ली तुमने आज, ब्याह भी देख लिया, बिजली के झटके खाते हुए देखा भैया को तुमने, सब देख लिया आज, क्या बात है। अब देख रहे हो तुम, इसमें अलोइंग करनी पड़ेगी, परमानेंट सोल्यूशन हो जाएगा। पापा जी कह रहा हूं इसको परमानेंट सोल्यूशन करा तो छोड़ेगा, बस पढ़ाई लिखाई करेगा ये।
काम करेगा, धंधा करेगा, फालतू चीजें नहीं। नो अनुज नो अग्रज, पापा परमानेंट इलाज करा दी मेरा यार, देख लो। हाँ, अलॉइंग में क्या होता है? टू और मोर देन टू metals और metals along with small amount of non metals are mixed. ओ भाई साहब ये क्या है? दो या दो से ज्यादा धातु या धातु विद स्मॉल अमाउंट ऑफ अधातुओं को मिक्स करते हैं, इसे अलॉय कहते हैं। और अलॉय क्या है? परमानेंट सोल्यूशन है फॉर कोरोजन, कोरोजन को रोकने का परमानेंट सोल्यूशन है। अब अलॉइंग में क्या होता है? अलॉय बनाते हैं बेटा। अब अलॉय के बारे में आप क्या जानते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आपको बताता हूं। आप अभी पढ़ते हैं कि ये होमोजीनियस मिक्सचर होता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं हेट्रोजीनियस भी हो सकता है। होमोजीनियस मिक्सचर और heterogeneous mixture, mixture of two और मोर देन टू metals, ठीक है ना, और metal with small amount of non metal. अब आपके दिमाग में सबसे पहले तो आ रहा होगा कि मिक्सचर का मतलब क्या होता है। मिक्सचर का मतलब होता है सरल भाषा में मिश्रण, यानी चीजों को मिक्स करना। अब दो तरीके से मिक्स होती हैं चीजें, एक कि होमोजीनियसली मिक्स हो यानी यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन हो, जिन चीजों को आप मिक्स कर रहे हैं उनका कॉम्पोजिशन बिल्कुल यूनिफॉर्म है, और दूसरा होता है हेट्रोजीनियस यानी कि नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है, यानी एक चीज एक जगह पे ज्यादा है दूसरी जगह पे कम है, एक चीज एक जगह पे कम है दूसरी जगह पे ज्यादा है। कहने का तात्पर्य मेरा क्या है मैं आपको वो सिखाता हूं। अगर मैंने बोला यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन तो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन से मेरा क्या मतलब है, क्या तात्पर्य है? मान लीजिए दो चीजों को आपने मिक्स किया है और यहां पर भी आप दो चीजों को मिक्स करते हैं। अब देखिए अगर दो चीजों का अगर आप मिक्स कर रहे हैं तो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन का मतलब क्या है, हर जगह एक समान कॉम्पोजिशन होगी। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म का क्या है, एक जगह पे चीज ज्यादा इकट्ठी हुई है, एक जगह पे बिल्कुल कम हुई हुई है। तो अलॉय होमोजीनियस या फिर हेट्रोजीनियस मिक्सचर होते हैं दो या दो से ज्यादा metals ऑफ टू और मोर देन टू metals, ठीक है ना, ऑफ टू और more than of two और मोर देन टू metals और metal with small amount of non metal. तो ये दोनों प्रकार के मिश्रण होते हैं। अभी आपके कोर्स में होमोजीनियस है, हेट्रोजीनियस का एक एग्जाम्पल भी मैं आपको दे देता हूं, आप सर्च कर लीजिएगा पर्लाइट। ये बेसिकली हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है आपका, याद रखिएगा। अब अलॉइंग आपका परमानेंट सोल्यूशन बन जाता है जहां पर आप metals या non metals को मिक्स कर रहे हैं। अब इसके ऑब्जेक्टिव क्या-क्या है वो भी आप देख लीजिएगा। ये ऑब्जेक्टिव मैं आपको यहां पर बताता हूं। सबसे पहले एक मिनट ध्यान से देखिए, ऑब्जेक्टिव्स क्या है। सबसे पहला हार्डनेस यानी कठोरता को बढ़ाना, पढ़ा चुका हूं कठोरता क्या होती है। टेंसाइल स्ट्रेंथ को बढ़ाना, मेल्टिंग पॉइंट को घटाना। देखिए हार्डनेस बढ़ाने के लिए आप अलॉइंग करते हैं, टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए करते हैं, मेल्टिंग पॉइंट घटाने के लिए करते हैं, increase the resistance to corrosion करने के लिए करते हैं, एंड साथ ही साथ इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को डिक्रीज करने के लिए करते हैं। इन सारी चीजों के लिए होती है। अब अगर आपको हार्डनेस बढ़ानी है तब भी आप अलॉइंग कर सकते हैं। आपको टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ानी है, टेंसाइल स्ट्रेंथ का मतलब होता है, अगर मैं टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करूं तो maximum load, maximum load that a substance can bear, substance can bear before fracture on application of tensile force. <coughs> अगर आप किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर टेंसाइल फोर्स को अप्लाई करते हैं, जैसे मान लीजिए अगर मेरे पास कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, और उसके ऊपर मैं बेसिकली क्या लगा रहा हूं, टेंसाइल फोर्स लगा रहा हूं, यानी खींच रहा हूं उसको, तो एक पॉइंट पे आने के बाद वो क्या करेगी, ऐसा कप एंड कोन अरेंजमेंट बनाने लगेगी, ठीक है ना, लंबी हो जाएगी, ऐसे स्ट्रेच हो जाएगी, और एक पॉइंट पे आने के बाद वो चीज आपकी क्या हो जाएगी, बिल्कुल ही टूट जाएगी। तो वो आपका मैक्सिमम लोड जो आप किसी भी सब्सटेंस पे अप्लाई करें, यानी कि आप इसको ऐसे खींच रहे हैं, तो ये मैक्सिमम कितना इस चीज को झेल सकता है टूटने से पहले, इसे टेंसाइल स्ट्रेंथ कहते हैं। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट के ऊपर ऐसे टेंसाइल फोर्स लगा रहा हूं तो ये कितना maximum load of tensile force आप कह सकते हैं, कितना मैक्सिमम टेंसाइल फोर्स झेल सकता है टूटने से पहले, फ्रैक्चर होने से पहले, इसे बेसिकली सब्सटेंस का टेंसाइल स्ट्रेंथ कहते हैं। तो अगर आपको किसी की टेंसाइल स्ट्रेंथ को बढ़ाना है तो आप ये कर सकते हैं।
अगर आपको किसी के मेल्टिंग पॉइंट को घटाना है तब आप कर सकते हैं। जैसे अभी मैं आपको बताऊंगा फॉर एग्जांपल सोल्डर का केस, तो वहां पे अपन ये करते हैं। अभी ये दोनों चीजें मैं आपको बताऊंगा स्टील का केस, तो स्टील एक अलॉय होता है, वहां पे ये अप्लाई होगा। रेजिस्टेंस टू कोरोजन में आपको बताऊंगा स्टेनलेस स्टील का केस, तो वहां पर ही आपको चीज समझ में आएगी। और ये चीज भी आपकी सत्य है कि अलॉय की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी मेटल से कम होती है, क्योंकि कहीं ना कहीं आप डिफरेंट एटम्स को जब मिक्स कर रहे हैं डिफरेंट कंडक्टिविटीज के, तो रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, इसीलिए कंडक्टिविटी घट जाती है। अलॉय की कंडक्टिविटी ओरिजिनल मेटल से हमेशा कम होगी बिकॉज ऑफ हाई रेजिस्टेंस, याद रखना। ठीक है बेटा, चलो अब देखो एक एग्जांपल देते हैं आपको। आपका जो प्योर आयरन होता है, अब यहां पर मैंने लिखा हुआ है वो, अब इसके ऊपर टेक्स्ट आ गया हमारा, तो प्योर आयरन जो होता है वो आपका सॉफ्ट होता है, stretches easily when hot and prone to rust. Pure iron जो आपका होता है, ठीक है ना, तो वो बेसिकली सॉफ्ट होता है, उसका बेसिकली लो टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है एंड प्रोन टू रस्ट, उस पे जंग लग जाती है। ठीक है, यही देखिए, यही चीज लिखी है मैंने यहां पे, soft stretches easily when hot, मतलब कि low tensile strength and prone to rust. अब अगर मैं इसको क्या कर दूं, अगर मैं इसको बेसिकली कार्बन के साथ अलॉय कर दूं, आयरन अलॉयड विद कार्बन, तो सुनील भाई इससे क्या होगा, यानी कि आपने स्टील बना दिया है, तो यहां पर ये क्या बन जाएगा, ये बेसिकली आपका हार्ड बन जाएगा, एंड साथ ही साथ हार्ड बनने के साथ ही साथ इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ इंप्रूव हो जाएगी, यानी ये आपका स्ट्रांग बन जाएगा। प्योर आयरन जो आपका होता है वो सॉफ्ट होता है, low tensile strength and prone to rust, जिसपे जंग लग जाती है, इजीली हम खींचेंगे तो टूट जाएगा और सॉफ्ट होता है। लेकिन जब आप इसको कार्बन के साथ अलॉय करते हैं, यानी अगर आप स्टील बनाते हैं, तो ये हार्ड एंड स्ट्रांग होता है, लेकिन इसमें अभी भी जंग लग जाएगी। Steel is prone to rust, steel में जंग लग जाती है। भैया हमारे घर पे बर्तनों पे तो नहीं लगती, बेटा तुम्हारे घर पे बर्तन स्टेनलेस स्टील के होते हैं, स्टील के नहीं होते, ध्यान रखना। अब अगर यही चीज आप स्टेनलेस स्टील पे करें तो स्टेनलेस स्टील किस चीज का मिक्सचर है? याद रखिए स्टेनलेस स्टील किसका मिक्सचर है? आयरन, क्रोमियम और निकल। प्रीवियस ईयर में काफी बार सवाल आया है, आयरन, क्रोमियम और निकल। अगर आप इन चीजों को मिक्स कर दें तो स्टेनलेस स्टील बनता है। स्टेनलेस स्टील ये बेसिकली इस पे जंग नहीं लगती, दूसरा ये बर्तन बनाने के काम में आता है। क्रोमियम का काम है कि ये रेजिस्टेंस टू कोरोजन प्रोवाइड करेगा कि जंग ना लगे, दूसरा इस पे स्टेन्स ना लगे, स्टेन्स, इसीलिए हम इसको कहते हैं स्टेनलेस, यानी इस पे नो दाग नो धब्बे बिकॉज ऑफ क्रोमियम, और ये प्रोवाइड करता है हार्डनेस। तो स्टेनलेस स्टील में iron plus chromium plus nickel होता है। क्या होता है बेटा? Iron plus chromium plus nickel होता है। याद रहेगी क्या बात? याद रहेगी क्या बात? Iron plus chromium plus nickel, nickel hardness देता है, chromium resistance to corrosion and prevents from getting stains, यानी दाग धब्बे। स्टेनलेस स्टील में जंग नहीं लगती है, यूटेंसिल्स बनाने के काम में आता है। बस अब देखिए cbse 2012, how do properties of iron change when a small quantity of carbon is mixed into it? Hard and strong बन जाता है, यानी टेंसाइल स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है, टेंसाइल स्ट्रेंथ इंक्रीजेस, आसानी से नहीं टूटता। Nickel and chromium are mixed into this, अभी जस्ट बताया निकल से क्या मिलती है? हार्डनेस मिलती है। इससे क्या मिलता है? Resistance to corrosion, resistance to corrosion, prevent from getting stains, दाग धब्बे नहीं लगने देता। तो अगर आप ये करोगे इसका मतलब आपने यहां पर स्टील बनाया है, और अगर आप ये करोगे इसका मतलब आपने स्टेनलेस स्टील बनाया है। स्टील हार्ड और स्ट्रांग होता है, टेंसाइल स्ट्रेंथ ज्यादा हो जाती है। निकल डालने से iron plus nickel plus chromium, तो निकल से हार्डनेस आती है और क्रोमियम से resistance to corrosion and prevent from getting stains. Hardness, resistance to corrosion and prevent from getting stains. आया हुआ है प्रीवियस ईयर में, करवा दिया आपको सवाल। अब देखिए कुछ और एक्स्ट्रा चीजें, छोटी छोटी सी बातें, ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। प्योर गोल्ड आपका 24 कैरेट गोल्ड होता है, pure gold is 24 carat gold, ठीक है, which is soft. Pure gold आपका बहुत ज्यादा सॉफ्ट होता है and hence it is not used to make jewellery.
प्योर गोल्ड जो सबसे प्योर है ना, 100% गोल्ड यानी 24 कैरेट गोल्ड है, बहुत ज्यादा सॉफ्ट होता है। तो अगर मान लीजिए कि आपके नेकलेस या झुमके या बैंगल्स उन पे आपको कोई पैटर्न छपवाना है, कोई स्टैंपिंग करवाने के भाई मेरे को ये पैटर्न बनवाना है, तो आप नहीं बना सकते, आप उस पर जैसे ही मारेंगे टूट जाएगा। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, 22 कैरेट गोल्ड को यूज करते हैं। 22 carat gold is the ornamental gold, यानी ज्वेलरी बनाने के काम में आएगा। तो इसमें क्या करते हैं, 22 पार्ट तो बेसिकली बाय वेट गोल्ड के लेते हैं और 2 पार्ट बाय वेट कॉपर और सिल्वर के लेते हैं। ये बेसिकली क्या प्रोवाइड करता है, provides strength, provides strength so that desired pattern can be imprinted on that. अरे जो भी हम पैटर्न उसके ऊपर बनाना चाहते हैं एटलीस्ट दे तो पाए। अगर वो सॉफ्ट होगा और जैसे मान लीजिए आपने स्टाम्प किया उसको, मतलब कि ऐसे पैटर्न देने की कोशिश करी, टूट जाएगा, बिखर जाएगा। तो हम बेसिकली क्या करते हैं, 22 पार्ट बाय वेट तो गोल्ड लेते हैं और 2 पार्ट बाय वेट जो है वो इधर कॉपर या सिल्वर लेते हैं ताकि वो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करे, सो that हम उस पर डिजायर्ड पैटर्न को बना सके। क्लियर है, याद रहेगी बात? चलिए <clears throat> फटाफट से आंसर कीजिए। Platinum, gold and silver, platinum, gold and silver are preferred to make jewellery because they are precious और royal metals, they are lustrous, maintain their lustre for a longer period of time as they are unreactive, they are cheap metals. जल्दी बताओ क्या होगा आंसर? आंसर क्या होगा? सी होगा। देखो प्लेटिनम, गोल्ड और सिल्वर को ज्वेलरी बनाने के लिए इसीलिए यूज करते हैं क्योंकि वो प्रीशियस या फिर रॉयल metals है। रॉयल या प्रीशियस metals क्यों बोलते हैं? अबुंडेंट बहुत कम है, इसीलिए काफी ज्यादा महँगे होते हैं, तो इसीलिए रॉयल metals. जैसे राजा महाराजा पहनते थे ना सोना चांदी, इससे दिखता तो कितना रॉयल है आदमी, है ना। तो ऐसा होना नहीं चाहिए बट ऐसा ही होता है। तो ये प्रीशियस या रॉयल metals है, साथ ही साथ बहुत ज्यादा चमकीले हैं, चमकते हैं, and they maintain their lustre for a longer period of time as they are unreactive. ये अपनी चमक को ज्यादा लंबे समय तक मेंटेन करके रखते हैं। तो ये तीन रीजन याद करना, प्रीशियस और royal metals, lustrous and maintain their lustre for a longer period of time, they are cheap metals. अरे भाई सस्ते होते तो हर कोई सोना खरीद लेता, रॉयल क्यों बोल रहे हैं, हर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता ना भाई। अब कुछ और common alloys, some more common alloys, some more alloys, बस ये लास्ट सेकंड स्लाइड है। <clears throat> अब हम बात करते हैं पीतल की, इसको बोलते हैं कांस्य।
जर्मन सिल्वर, इसके अंदर there is no silver. Solder, अब ध्यान से देखो, ब्रास जो होता है उसमें 80% तो कॉपर होता है और 20% जिंक होता है। ब्रॉन्ज में 90% कॉपर होता है, 10% टिन होता है। जर्मन सिल्वर की सबसे खास बात यह है कि उसमें सिल्वर नहीं है, उसके अंदर 60% कॉपर है, 20% उसमें जिंक है और 20% उसमें निकल है। तो उसका नाम जर्मन सिल्वर क्यों है? क्योंकि वो सिल्वर की तरह शाइन करता है, इसीलिए उसका नाम जर्मन सिल्वर है, क्योंकि वो सिल्वर की तरह शाइन करता है। लेड के अंदर 50%, ये सोल्डर में 50% लेड और 50% टिन है, ठीक है। अब इसके अंदर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी यह है कि इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है lower melting point than lead and tin. हमने क्या बोला, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ अलॉइंग में एक पढ़ा था रिड्यूस द मेल्टिंग पॉइंट। जो मेल्टिंग पॉइंट लेड का है और जो टिन का है, जब हम इनको मिक्स करते हैं तो रिजल्टेंट मिक्सचर का मेल्टिंग पॉइंट इन दोनों से कम है, इसे कहते हैं सोल्डर। अब ये इलेक्ट्रिकल वायर्स को ज्वाइन करने के काम में आता है, आपने देखा होगा ऐसे पतली सोल्डर की तार आती है, सिल्वरी ग्रे कलर की होती है, सिल्वरी कलर की होती है, और एक सोल्डर ऐसे गर्म सी मशीन होती है, इसको जैसे इस पे रखते हैं पिघल जाती है। फिर क्या करती है, वायर्स को या जॉइंट्स बनाने के काम में आती है। मदरबोर्ड के छोटे छोटे आपने सिल्वर सिल्वर डॉट्स देखे होंगे, यही वायर है, चीजों को जोड़ने काम में आती है। इसको कहते हैं सोल्डरिंग करना। तो सोल्डर एक अलॉय है, 50% lead 50% tin, melting point lower than lead and tin, wires को जोड़ने काम में आता है। उसी प्रकार जर्मन सिल्वर में 60% कॉपर, जिंक 20%, निकल 20%, शाइन्स लाइक सिल्वर, जंग इसमें लगती नहीं है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग में काम आता है। इसमें 90% कॉपर, 10% टिन, अभी इस पे फोकस नहीं करना। इलेक्ट्रोप्लेटिंग मतलब कि यूजिंग इलेक्ट्रोलाइसिस किसी के ऊपर दूसरे मेटल की लेयर को चढ़ाना। कॉपर 90%, टिन 10%, strong and resist corrosion, coins and bells बनाने काम में आता है। बेसिकली बेल मेटल आपका ब्रॉन्ज है। कॉपर 80%, 20% आपका जिंक, इसको ब्रास या पीतल कहते हैं, मैलेबल, स्ट्रॉन्ग, रेजिस्ट कोरोजन, बर्तन वगैरह बनाने काम में आता है, पीतल के बर्तन मिलते हैं। एक और आपको अलॉय यहां पर बता देता हूं जो कि आपके ncert एग्जाम्पलर में, alnico, alnico, aluminium nickel cobalt, aluminium nickel cobalt से बनता है ये। और एक और आपको बता देता हूं, यहां पर देखिए, the alloys of mercury with any other metal is called amalgam. जैसे अगर आपको किसी ने बोला व्हाट इज जिंक अमलगम, तो आप क्या बताएंगे उसको?
जिंक प्लस मरकरी का जो मिक्सचर होगा वो जिंक अमलगम है। मरकरी के साथ जब भी किसी और मेटल का मिक्सचर बनाएंगे अमलगम बोलेंगे, जैसे कि जिंक प्लस मरकरी। किसी ने अगर आपको बोला डेंटल अमलगम जो दांतों के अंदर भरा जाता है, तो वो क्या होता है? डेंटल अमलगम और कुछ नहीं होता मेरे राजा बेटा, सिल्वर प्लस मरकरी का मिक्सचर जो होता है डेंटल अमलगम होता है। दांत में जब कैविटी हो जाती है, टूथ डीके हो जाता है, तुमने ब्रश नहीं किया, एसिडिक हो गया, साढ़े पांच से पीएच कम हो गया, डीमिनरलाइजेशन होगा, दांत में कीड़े लगेंगे, खड्डा होगा, फिर उसका रूट कैनाल ट्रीटमेंट होता है, फिर उसको भरते हैं। तो silver plus mercury, Ag plus Hg, ठीक है बेटा जी। अब यहां तक अगर मेरी बात समझ में आ गई तो एक बार लिखना। एक बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, साढ़े बारह सौ बच्चे अभी भी हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। क्या बात है यार, तुम्हारा एटीट्यूड तो बहुत ही फाइटर वाला एटीट्यूड है, फाइटर हो यार, मजा आ गया। एक बार आई लिख दो, आई लिख दो। Finally chapter over. तो अब आपको एक बात कहना चाहूंगा, पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ आपकी Chemistry यहां पर मैं कंप्लीट कर चुका हूं। Chemistry is completed, ठीक है। अब आपको ईमानदार रहते हुए इंटेक्स्ट और एक्सरसाइज के सवाल सारे लगाने हैं, फिर एग्जाम्पलर के सारे सवाल लगाने हैं। एक सवाल Chemistry से ऐसा नहीं होगा जो आप पेपर में ना कर पाए। आप हर एक सवाल को कर पाएंगे, अटेम्प्ट करेंगे और बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर पाएंगे। मैंने मेरी तरफ से 200% ईमानदारी के साथ कंटेंट दिया है, एक भी सेशन छोटा नहीं है। सब सेशंस में theory, concept, ncert in text, ncert exercise, ncert exemplar, ncert activities, उसके बाद आपके CBSE sample paper, previous year के सवाल, ये सारी ऑफरिंग्स कवर करते हुए सेशन बनाए हैं। चेक कर लीजिए, हर एक चीज कवर्ड है। क्या बात है, बच्चे कह रहे हैं भैया हमको याद है आपने कहा था पोल लेंगे। पोल सिर्फ एक मोटिवेशन के लिए रखा था, मुझे पता है तुम मेरे साथ हो, तुम्हारे कमेंट पढ़ रहा हूं, इसी से काफी ज्यादा मोटिवेशन मिल रहा है। सात घंटा छप्पन मिनट तेरह सेकंड से ऊपर हो चुका है, लेकिन आप यहां पर मेरे साथ जुड़े हुए हैं। दिल से धन्यवाद, दिल से दिल से धन्यवाद। बस यही बात कहना चाहूंगा, परमात्मा भी यही कहते हैं, हार्डवर्क करते रहिए, ऑनेस्ट रहिए, आपको आपकी मेहनत का फल बहुत जल्दी मिलेगा। पेशेंस रखिएगा दोस्त, है ना। बस आप मेहनत करते चलिए, आपका धर्म और कर्म यही है, पढ़ाई करना, ईमानदारी से आप कर रहे हैं। दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी तरफ से Chapter यहां पर अंत है। एनोडाइजिंग करके एक टॉपिक है, छोटा सा ऑरेंज कलर के डब्बे का, जो मैंने इससे पहले वाले सेशन में पढ़ा है, तो अभी इसकी रिक्वायरमेंट है नहीं। ऑरेंज कलर के डब्बे से यूजुअली ncert कहता है मैं सवाल नहीं पूछूंगा, तो वो नहीं पूछता है, बट आपकी हर एक चीज यहां पर बाकी सब कुछ कवर्ड है जो इंपॉर्टेंट है।
तो बस इसी बात के साथ दोस्तों वॉरियर का आज आखिरी सेशन है और मैं ये कहना चाहूंगा, भैया ने आपके लिए 200% दिया है, Physics Wallah ने आपके लिए 200% दिया है, अब आपकी बारी है कि आप युद्ध को किस तरीके से लड़ते हैं। मेरा काम था एज अ गुरु कि मैं अपने वॉरियर्स को युद्ध की ट्रेनिंग दूं, मैं दे चुका हूं। मेरी तरफ से आपको पूरी तरीके से शस्त्रों का और शास्त्रों का ज्ञान मैं दे चुका हूं। अब आप किस तरीके से इसका इस्तेमाल करते हैं आपके ऊपर है। तो बस इसी बात के साथ दोस्तों करना चाहूंगा इस सेशन को यहीं पे अंत। वॉरियर में भैया से पढ़ने के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। मिलते हैं किसी और सेशन में किसी और दिन, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, stay healthy, stay awesome and always say जय जय Physics Wallah, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।